इंडियन कॉंट्राक्ट टाक्ट लगभग हर स्टेट जुडिश्री के सेलेबस का पाट है सो अब एक चीज ये जरूर आप थोड़ा से समझीएगा विद इंडियन कॉंट्राक्ट टाक्ट स्पेशली कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत easy to understand है क्योंकि एक तो contract एक ऐसा subject है जो आप काफी time से पढ़ते आ रहे हैं आप law entrance examination से पढ़ते आ रहे हैं इस subject को law graduation में भी आपने पढ़ा होगा judiciary की preparation के दौरान आपने पढ़ा होगा कुछ concepts ऐसे हैं जो easy हैं अराम से समझ में आते हैं बट क्योंकि भाई मैं हर student को address करके इस lecture को कर रहा हूँ मैं यह मान के चल रहा हूँ कि आपने जीवन में कभी contract पढ़ा ही नहीं है इस हिसाब से ही मैं इसको start करुआ तो essay students जेने थोड़ा बहुत जानकारी है जो थोड़ा पढ़ चुके हैं वो भी थोड़ा सब्र बनाए रखें क्योंकि मेरे पास बहुत सारी ऐसी चीज़े भी इस act के अंदर हैं जो शायद आपको भी समझने में problem हुई होगी जैसे for example priority of contract and priority of consideration अब यह जो priority of consideration है इसको लेके majority of law students के को जो जानकारी है priority of consideration की वो बहुत हद तक technically सही नहीं है priority of consideration से अगर आप यह समझते हैं कि third party भी consideration दे सकती है भारत में तो मैं आपको यह बात बता दूँ with all due respect कि यह बहुत सही चीज नहीं है तो ऐसी चीजों को भी हमें इस lecture में cover करना है इन points पे भी हम बात करेंगे जिसे nature of minus agreement है उसके बारे में थोड़ा सा ठीठा discussion हम लोग को करना है जिससे आपका वो जो concept है उस चीज से related वो completely मैं clear कर पाऊं इसे लिए easy चीजों को भी उतने ही समय और effort दे के अपन पढ़ेंगे और difficult चीजों को भी अगर आपको लग रहा है यह चीज आपको आती है तो भी थोड़ा सबर बनाये रखें बहुत सारी ऐसी चीजे आएंगी जो शायद आपने समझी नहीं होंगी आपको समझ भी पहले कोविट के बाद से यह सब भी बड़ा normal नहीं रहा है पहले जैसे यह सब होता था तो दो-चार दिन में ठीक हो जाता था बट कोविट के बाद जो changes आएं उसके बाद यह बहुत जल्दी ठीक होने वाली चीज़ें बचे नहीं बचे नहीं है इतना है कि अपन पढ़ सकते ह तो चलिए भाई जैसा मैंने आपको बताया ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान रखिए एक और बात थोड़ी सी ध्यान रखिएगा बीच में मैं आपके जो आपको अगर कोई चीज समझ में नहीं आई है कहीं कोई ऐसी चीज लग रही है आपको जो आपको समझने में प् mention नहीं है और हम उसको भी उसकी भी बात करेंगे बहुत सारे case laws मैं आपको बता मुगा जहां concept क्योंकि बहुत सारे concept नहीं होते हैं इंडियन contract tech में वह मैं आपको दूँगा तो सारी चीज़ें आप note down करते जाए प्री के point of आपन बात कर रहे हैं मैं पहले उस topic को complete कर लूँगा उसके बाद मैं आपके doubts ले लूँगा if required को कि होता यह है कि जब मैं पढ़ा रहा हूं बीच में आपका doubt आ रहा है आप तो रहूंत comment box में डाल देते हैं मुझे already वह बात बतानी होती है अपने lecture में आगे है तो जैसी मैं प्रदेश postponed होगा की नहीं होगा हो भी जाएगा तो क्या होए नहीं होगा तो भी होना है पढ़ना तो दोनों तरीके से तो contract पढ़ लेते हैं तो इन बातों का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा वैसे भी आप समझदार बच्चे हैं सब लोग राजवत्स हैं तो इतनी आपके अंदर है और वही मैं आपसे expect कर रहा हूँ चलिए अब बात करते हैं अपने इंडियन contract act की देखो सबसे पहले स्टाट्यूट के साथ जो भी किसी भी subject को हम पढ़ते हैं तो सबसे पहले हमको स्टाट्यूट का framework बनाना होता है ब्लूप्रेंट यार करना होता है में तो फिर मीनिंग समझना थोड़ा सा हमारे लिए आसान हो जाता है सेम चीज हम इंडियन contract act के साथ करेंगे ठीक पहले मैं आपको एक ओवर्वू दे देता हूँ इस इंडियन contract act का उसके बाद अपन एक एक करके provision को पढ़ना स्टार्ट करेंगे इसलिए तीन पार्ट मे है कि जो इंडियन contract act है जो contract का law है ये बाकियों से थोड़ ऐसा different है देखिए भाई ये एक civil law है और ये एक substantive law है जो rights and liabilities को बताता है या define करता है आपके rights और liabilities दो parties generally इसमें होती है इंडियन contract act में जिनके बीच में contract होता है और उस relationship को govern करने के लिए statute बनाया गया है एक exclusive च चीज इसके बारे में ये है कि जैसे आपने IPC पढ़ा या आपने law of taught पढ़ा होगा वहाँ क्या होता है सारी चीजने decide किसने कर दी law ने decide कर दी और आपको उपर impose कर दी गई है as it is Indian contract act इस मामले में थोड़ा अलग है क्यों अलग है क्योंकि Indian contract act parties को freedom देता है कि they can decide their terms उनका relationship किन टर्म से govern होगा उसकी freedom parties को दी गई है इसलिए Indian contract act थोड़ा सा different है हमारे बाकी laws से लेकिन इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि आपके पास absolute freedom है कि आप कुछ भी decide कर लिए so Indian contract act basically करता क्या है एक legal framework provide करता है उस framework के अंदर आप अपनी चीज़ें decide कर सकते हैं लेकिन उस framework के बाहर आप नहीं जाएंगे जैसे Indian contract act ने ये एक boundary line बना दी है अब इसके अंदर अगर दो parties हैं A और B इनको कोई contract करना है तो भाई आप अपने terms decide कर सकते हैं but these terms will be governed by the Indian contract act कुछ regulation उसमें है कि आप क्या नहीं कर सकते हैं क्या कर सकते हैं जैसे contract करने की freedom है आप किसी विक्ती के साथ contract कर सकते हैं लेकिन unlawful purposes का contract नहीं होना चाहिए आपका object unlawful नहीं होना चाहिए कि murder करने का contract आप कर रहे हैं इस तरीके का एक legal framework basically हमें Indian contract act provide करता है ठीक तो ये तो है कि Indian contract act है किसलिए और Indian contract act basically deal के सीज में करता है क्या purpose है so purpose है promises promises को regulate करता है क्योंकि भाई लोग क्या करते हैं promise कर देते हैं और उसको fulfill नहीं करते breach करते हैं तो इस पूरे promise के relationship को govern करता है हमारा law of contract कि कब एक legally enforceable promise existence में आएगा कैसे एक legally legally enforceable मतलब जिसको law comply करवाएगा अगर आप आपने promise कर दिया किसी से सामने वाले ने वो किया या नहीं किया आप आपने अगर promise किया और आपने उस promise को fulfill नहीं किया तो अब सामने वाले के पास कुछ remedy होनी चाहिए ना law में तो law में remedy तब होगे जब आपका promise भी law के हिसाब से हुआ है तो that is basically enforceable by law अभी उसको detail में थोड़ा समय बता हूँगा इस चीज़ को ठीक है प्राग्जे में पैक्टा संट सर्वंडा promises must be kept they must be fulfilled पैक्टा संट सर्वंडा that is important यह basic purpose बताता है आपके law of contract का चीख सो contract deal किसमें करता है promises में अब मैं बात करता हूँ इस Indian contract act के उस framework का उस blueprint का जिसके बारे में मैं आपसे बात कर रहा था देखिए अब contract act हो रहा मैंने अलग-अलग category में divide किया है कुछ portions में बेरेक्ट में ऐसा division नहीं है यह जो division है यह हमारी understanding के लिए है so that आप provision किदर fit हो रहा है उस बात को समझ पाए जैसा आपने CPC के lecture में भी देखा होगा पहले हमने पूरा framework बनाया फिर provision को पढ़ना चालो किया कि कौन सा provision किस चीज़ की बात करता है same way में अपना Indian contract act को भी deal करेंगे so Indian contract act broadly divided है into two parts दो category में यह पूरा statute है जो आपके सामने बेरेक्ट रखा हुआ है इसमें contract act दो पार्ट में कैसे divided है एक पार्ट में contract act के जनरल प्रिंसिपल्स की बात है किसी इसकी बात है जनरल प्रिंसिपल्स की जनरल प्रिंसिपल्स जो है यह कोई भी एक XYZ contract अगर existence में आएगा तो उससे related उसके इर्दगिर्द बात करते हैं आप इस institute में admission लेते हैं मैंने एक obligation लिया कि मैं आपको पढ़ाऊंगा आपने एक obligation लिया कि आप fees पे करेंगे that is an agreement हम दोनों agree हुए हैं इस बात पर ही अगर यह सारे essentials fulfill करेगा तो एक legally winding contract होगा आपके और मेरे बीच का इसके जो general बाते हैं वो एक portion में deal होती है और यह है Indian contract act का section 1 से 75 यह जो पूरा है general principle यह किसमे deal होता है 1 to 75 section 1 to section 75 में यह deal होता है इसके अलावाद दूसरा जो categorization है वो है special contract अब यह special contract क्या है यह किसी भी general contract की बात नहीं है कुछ specific nature के जो contracts होते हैं उनको अलग से specify कर दिया गया है जैसे contract of guarantee, contract of indemnity, bailment, pledge, agency इनको अलग से categorize कर दिया गया है special contracts में क्योंकि जो general principle हम किसी भी contract के लिए पढ़ेंगे इन contracts में थोड़े बहुत variations है जैसे contract of agency बिना consideration के हो सकता है, bailment बिना consideration के हो सकता है, contract of indemnity, guarantee थोड़ा सा आप इस बात को मेरे खाल समझते होंगे, guarantee, जैसे माली जे bank में आप loan लिने गए, आप bank क्या बोलेगा भाई, आप पे भरोसा नहीं है आप किसी surety को लाईए, किसी ऐसे वक्ति को लाईए, जो आपके बहाफ पे हमें assurance दे पाए, कि अगर आपने loan पे नहीं किया, तो हम उससे पैसे ले ले यह basically होता है, तीन parties होती है, contract of guarantee, उस पे general principle ना applicable होके, अलग से उसके लिए principle specified है, तो इन सब को अपन कहते है है हमारे special contracts, यह एक separate portion है, इस statute का Indian contract act का, जो की section 124 से चालू हो रहा है, एक से पिछित्तर यह हो गया, 124 onwards special contract आ जाएंगे, अब बीच का portion कहा आ गया, sales of goods act में चला गया वो, ठीक, तो यह जो general principle है, अब ज़रा इसको समझिएगा, कि यह जो general principle है, यह भी separate divided हो सकते हैं, जो हम पूरे provision पढ़ेंगे, एक से पिछित्तर, इनको दो category में divide करके, अगर आप clubbing कर लेंगे, तो आप बेहतर तरीके से comprehend कर पाएंगे, कि यह चल क्या रहा है, तो अब इस चीज़ को भाई बनाते रहे न, अपनी notebook में, यह आपको हमेशा help करेगा, Indian contract act के statute को समझने के लिए, तो अब अपन आते हैं, हमारे general principles, special की तो अपन बात करेंगे यह अलग से, लेकिन जो general principles हैं, contract act के, यह भी further दो category में divide हो सकते हैं, यह दो categories क्या है, so यह दो categories है, पहला है formation of the contract, और दूसरा है discharge of the contract, अब इन दोनों बातों को जरा समझीएगा, देखो भाई, formation में हम हर वो चीज़ पढ़ेंगे, जिससे एक valid contract existence में आएगा, कब हम कहेंगे कि दो लोगों के बीच में किया हु वा agreement एक valid contract बनेगा, कब law उसको enforce कराएगा, कैसे वो existence में आएगा, उससे related जितने provision, जितनी बाते हमें statute में पढ़ेंगे, वो सब किस head के अंदर हमें पढ़ना है, basically हमें formation के अंदर पढ़ना है, कि कैसे यह contract, दो parties होती है contract में, जैसे आप है और मैं हूँ, आपने मेरे साथ contract किया है, कि मैं आपको पढ़ाँगा, और आप मुझे fees देंगे, अब इस, कब एक valid contract existence में आएगा, उसके लिए बहुत सारे essentials इस Indian contract act ने prescribe कर रखे हैं, तो जितने भी provision, जितनी भी बातें, एक enforceable contract को existence में लाएंगी, वो सब हम formation के तहत पढ़ेंगे, कैसे दो parties के बीच में एक legal contractual relationship develop होगा, कैसे चालू होगा वो relationship, इसके बारे में जितने प्रावधान इस statute में हैं, उन सबको हम generally इस head के अंदर पढ़ते हैं, जैसे for example, क्या-क्या पढ़ना है formation में, offer acceptance पढ़ेंगे, offer क्या होता है, acceptance क्या होता है, उससे मिलके agreement बनता है, इसके अलावा legal intention होना चाह यह सब essentials है, parties होनी चाहिए कैसी, competent, parties competent होनी चाहिए, ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं, जो इस formation को दर्शाती हैं, कि क्या जरूरी है एक valid contract को existence में आने के लिए, क्या बाते जरूरी हैं, जिससे दो parties के बीच में एक contractual relationship शुरू होगा, यह जितने भी प्रावधान, यह जितनी यह बढ़ा scattered है, formation वाला portion तो फिर भी आपको एक साथ मिल जाएगा, जैसे for example section 1 से आप start करेंगे, तो contingent contract तक सब कुछ formation काई पार्ट है लगभग, लेकिन बीच बीच में कुछ performance related provision आ जाते हैं, जैसे section 38, 39 वगएरा, तो वो क्या कहानी है, उसको थोड़ा समझीएगा, एक तो ये part कि दो parties के बीच में वो contractual relationship कैसे चालू होगा, कहां से वो start होगा, उसके लिए क्या जरूरी है, तूसरा discharge में हम हर वो चीज पढ़ेंगे, जिससे दो लोगों के बीच जो contractual relationship established हुआ है, वो कैसे खतम होगा, ये contractual relationship end कैसे होगा, end होने को ही basically हम discharge कहते हैं, discharge मतलब parties अपने obligation से अब खतम होगया उनका obligation, discharge मतलब relief होगए वो, अब उन्हें obligation fulfill करने की जरूरत नहीं है, इसको हम कहते हैं basically discharge और इसके कई सारे mode इस statute में दिये हैं, जो की scattered है इदर उदर, उसी को basically club करने के लिए मैंने आपको ये कहानी बताई है, ठीक, तो देखिए, discharge में सबसे पहले, अब आप एक थोड़ा सा prudence लगाई है, common sense लगाई है कि दो लोगों के बीच में contractual relationship start हो गई है, they have entered into a contract, वो खतम कैसे होगी, तो सबसे पहला और बहुत obvious mode है, discharge of contract का by performance, performance से भी discharge होगा, होगा की नहीं भाई, अगर आपने एक obligation लिया, मैंने एक obligation लिया, contract में दोनो वो legal relationship खतम contract का, it comes to an end, हम relief हो गए अपने obligation से, मैंने obligation लिया पढ़ाने का, आपने obligation लिया, पैसे देने का, मैंने आपको पढ़ा दिया, आपने पैसे दे दिये, बात खतम, it comes to an end, the contractual relationship comes to an end, so discharge के अंधर ही basically हमको पढ़ना है performance, तो एक तो ऐसे हो जाएगा कि perform कर दे, तोसर of frustration भी कहते हैं, impossibility मतलब अपना obligation पर्फॉर्म करना impossible हो जाए, संभा भी ना हो practically कि अब वो चीज़ हो सकती, यह impossibility कई तरीके की होती है, legal impossibility, practical impossibility, subject matter हो गया, जैसे माल लीजे, आपने और मैंने contract किया, कि मैं अपनी गाड़ी आपको बेचूंगा, पांच लाख रुपे में performance decide हुई थी कि सर एक जनवरी को खरी देंगे नए साल में, आपने का एक जनवरी को आप देना और हम आपको पांच लाख रुपे देंगे, उसके पहले ही माल लीजे, 25 दिसंबर को वो गाड़ी चोरी हो गई, माल लीजे, वो destroy हो गई, जिसमें मेरी कोई गलती नहीं है, त तो अब मैं practically अपना obligation फुल्फिल कर सकता हूँ, कि अगर subject matter ही खतम हो गया, नहीं कर सकते हैं, माल लीजे, मैंने आपके साथ agreement किया, कि मैं आपको MPCJ के लिए पढ़ाऊंगा जो कि 14 जनवरी को होने वाला है, अब MPCJ का exam हो जाए, मतलब भगवान नकर ऐसा हो, लेकिन अग possibility, इसके बाद एक चीज हम पढ़ेंगे तीसरा discharge में, that is by novation, alteration, novation, alteration और agreement, यह एक तीसरी कहानी है, discharge की, इसमें basically क्या पढ़ेंगे, देखिए, एक तो agreement जो मैंने लिखा है, novation, alteration और agreement, agreement का मतलब party खुद agree कर ले, एक तूसरे को discharge कर दें, obligation से, यह भी हो सकता है, जैसे मा मैंने promise किया, आप मेरे साथ contract में enter हुए कि मैं आपको पढ़ाऊंगा, इस examination के लिए, आपने खुद ही यह बोल दिया कि ठीक है, sir, मत पढ़ाऊ आप, it's okay, आपने खुद ही यह चीज अगरी कर ले, कि ठीक है, मत पढ़ाऊ, रहन दो, so that also a form of discharge, इस से भी मैं अपनी obligation से discharge हो अगर माल लीजिये, आपका और मेरा contract हुआ कि मैं आपको पढ़ाऊंगा और आप fees पे करेंगे, मैंने खुद आपको discharge कर दिया, ठीक है, पढ़ लिया, exam निकाल लो, fees भी से रहन दो, नहीं, ऐसा करूँगा नहीं, मैं बिल्खुल नहीं करता ऐसा, मैं आपको पहले का है, म पहले भी बताया है, मैंने, ठीक, लेकिन अगर मैं आपको discharge कर दूँ आपकी obligation, खुद willingly discharge कर दूँ तो, लोगों क्या दिक्कत होगी, लोगों कोई दिक्कत नहीं, that is also a form of discharge, इसको अपन कहते हैं कि agreement की थूई party ने agree कर ले, अभी उसके लिए provisions है, content अभी अपन index खोलेंगे, और यह जो कहानी मैं आपको सुना रहा हूँ, इसका पूरा दर्शन कराँ हुआ, मैं आपको इस Indian Contract Act में कहाँ ये बातें करी गईगे, ठीक, इसके लावा innovation और alteration, innovation मतलब change in contract, जैसे मान लीजे, आपके और मेरे बीच में आज contract हुआ कि भाई, मैं आपको MPC जे problems के लिए ब 70% है नहीं, आप ineligible हो जाते हैं, तो हम अपने contract को ये बदल लेते हैं, पुराने contract की बजाए एक उसी को replace करते हुए नया contract कर लेते हैं, कि सर UPJ की भी vacancy आ रही है, उसमें हम eligible है, वहाँ कोई criteria का rule नहीं है, तो आप जो MP के लिए पढ़ा रहे थे, अब हमको आप UP के लिए पढ़ा दो, तो एक जो existing contract था, उसको replace करके on its position, उसको हटा के उसकी जगे हमने एक दूसरा contract कर लिया, इसको अपन कहते हैं, बैट, novation, इसको कहा जाता है, novation, existing, भाई, क्योंकि हमने एक नया contract कर लिया, पिछला वाला अपने आप, पिछले agreement से या contract से हम अपने आप discharge हो ग obligation से discharge हो जाओगा, तो जहाँ एक existing contract को replace करके नया contract parties कर लेती है, that's called novation, that is also a method of discharge itself, क्योंकि भाई, यहाँ पे भी party अपने पुराने obligation से discharge हो रही है, relief हो रही है, इसके अलावा एक जो और mode, आप देखेंगे, discharge का, that is by breach, भाई, देखो, breach से भी क्या होता है, relationship तो खतम होती ही breach मतलब, party अपना obligation परफॉर्म ना करे, contract में तो enter हुए, लेकिन अपना obligation वो परफॉर्म ना करे बाद में, आपने मेरे साथ contract कर लिया कि सर पढ़ा दो, और आपके subscriber बढ़वाने की जिम्मेदारी हमारी है, हम video share करेंगे, और आपके subscribers बढ़वाएंगे, आपने पढ़तों लिया, मजे ले लिये इदार आके, पूरा subject कि ये भी पढ़ा दो, किस लोवी बता दो, सब करा दो, और मैंने सब करवा भी दिया है, और आप देखिए 32 लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, लाइक सिरु 27 है, ये आपकी फितरा थे क्योंगे, तो आपने अगर मेरे साथ कहते हैं, breach बोलते, इसी को कहते हैं, breach और अभी मैंने आपको बताया था, contract act का purpose क्या है, law of contract का basic purpose क्या है, लोग अपने promises से पीछे ना हटे, breach ना करे, और हम कह रहे हैं कि breach is also a mode of discharge, तो भया आपने अपना perform नहीं किया, due date पे कोई भी एक specific performance की date होगी, या जहां specified नहीं है, व भी contractual relationship comes to an end, वो जो form हुआ है contractual relationship, that comes to an end, लेकिन अब आपको ऐसे ही नहीं जाने दिया जाएगा, breach करके भी अगर आपको discharge ऐसे ही दे दिया जाए, तो फिर इस पूरी रचना को करने का कोई मतलब नहीं हुआ, law of contract को, इसलिए breach के लिए क्या provide करता है हमारा contract act, breach के cases में, breach क अपना जो obligation था, वो fulfill नहीं किया, मुझसे तो अपना obligation आपने करवा लिया, लेकिन अपना obligation आपने अगर fulfill नहीं किया है, उसको बोलते है breach, और उसके बदले में मुझे मिलेगी क्या remedy, अब हमारा Indian contract act क्या remedy देता है, तो सबसे primary remedy, जो Indian contract act provide करता है, वो है आपका damages, breach के case में, क्या मिल जाएगा, damages, compensation basically, provide कर दिया जाता है, इन case of breach, यह सबसे primary, और भी remedies है, quantum merit है, बाकी चीज़े भी अपन पढ़ेंगे, वाइडिबल के case में, जो equity, वो सब deal करेंगे, बट सबसे primary remedy, जो contract act provide करता है, वो damages है, और हर case में damages, justice कर देंगे, ऐसा होता नहीं है, इसके लिए म हम बुलते हैं, specific relief act, अगर नहीं देखा है, तो contract देखने के बाद उसको देखना तो और जादा समझ पाओ गया, क्योंकि यहाँ जो remedy है, damage है, हर case में justice करें, ऐसा जरूरी नहीं है, इसके लिए एक separate statute बनाया गया है, specific relief act, और उसमें अलग-अलग तरीके के बहुत सारे reliefs की बात वो act आपका करता है, और वहाँ आपको बहुत सारी remedies मिलती है, तो यह सब basically हमको इस contract act में पढ़ना है, इसलिए इस statute को दो parts में divide किया गया, general principle और, पहले कौन सा division था, general principle और special contract, और general principle को open ने, दो part में बाट लिया है, अब जरा बेरेक्ट में अपना index वाला portion open कर लीज से हैं, एक बार जरा comment दिख लूँ, major cases regarding this, yes, बिल्कुल, manorama, जी मैं बिल्कुल major cases के बिना बेटा contract हो नी पाएगा, तो इस session में cases deal करूँगा, है न, बिल्कुल deal करेंगे उसको open, और क्या है, बोड का कुछ है, black pen, use कर लो मैं, white pen, बोड देखने में कुछ problem हो रही है, क्या, एक बार बाकी लोग भी confirm कर देंगे, अगर आपको बोड को पढ़ने में कुछ समस्या हो रही हो, तो, क्योंकि जो general opinion है, वो यह है, कि black board पे दूसरे colors use करे जाते हैं, तो जादा better visibility होती है, और अगर आपको पढ़ने में समस्या ह हो रही है, तो एक चीज़ यह कर लिजेगा, कि settings में जाके 720p resolution कर लिजे, तब समझ आएगा, resolution, मेरी handwriting बहुत सुन्दर है, आप जानते हैं, काफी time से आप मुझे जानते हैं, तो मेरी handwriting बहुत ज़्यादा सुन्दर है, इसलिए मैं बोलते जाता हूं, अगर आपको, हाँ, white में problem होती है, शुरूभी जी कह रहे हैं, तो क्योंकि उसमें, color weller use नहीं कर पाते हैं, white में, थोड़ा normally use हो पाता है, चलो बहुत ज़्यादा लिखने काम है नहीं, आप अपनी notebook चालू रखिए, मैंने आपको पढ़के सब बता दिया, क्या-क्या है, एक बार चाहें, तो इसको दोबारा बता देता हूं, by performance, by impossibility, novation, alteration, और agreement, और ये है by breach, ठीक है, तो वो शायद board क की दिख्वयत नहीं है, मेरी सुन्दर handwriting की दिख्वयत हो सकती है, तो भाई, अब ज़रा index निकाल लेजिए, बेरेट में, एक बार ज़रा quickly अपन इन सारी चीज़ों को देख लेते हैं, कहां-कहां ये चीज़े मिलेंगी, फिर अपन उसको पढ़एंगे, तो index में offer, acceptance, consideration, agreements, voidable contract, void agreement, अपने को इधर ही मिलने वाली है, बहुत important, उसके बाद chapter 1 देखिए, बात करता है, of the communication, acceptance and revocation of proposal, ये पूरा जो chapter है, पहला chapter, ये formation का ही पार्ट है, ये जो चीज़ हम पढ़ने जा रहे है, offer, acceptance, कब वो offer मान लिया जाएगा, कब वो offer नहीं माना जाएगा, कब communication complete मान लिया जाएगा, कब acceptance होगी, भाई क्योंकि पूरा वो जो essentials है, वो सारी बातें आपको इस chapter के तहत मिलेंगी, chapter 2 है, of contracts, voidable contract and void agreement, अब ये आपको बताएगा कि form करने के लिए जरूरी essentials तो हैं ही, क्या-क्या, वो section 10 में दिया है, कि कब एक agreement lawfully enforceable होगा, कब एक agreement को ह valid contract कहेंगे, उसके लिए क्या-क्या essentials है, ये आपको section 10 में मिलेगा इस chapter के अंदर, इसके अलावा यहां बहुत सारे essentials discuss करे गए हैं, जैसे free consent होना चाहिए, contract को enforceable, agreement को enforceable बनाने के लिए, इसके साथ-साथ parties competent होनी चाहिए, जैसे minor, जो है, वो competent party नहीं होता, contract में enter होने के लि इस chapter में आपको मिलेंगी, उसके बाद void agreement की एक heading आप देख रहे होंगे section 24 के उपर, अब यहां पर बताया गया है कि कब agreement void होता है और वो कभी भी enforceable नहीं हो सकता, उसका object या consideration अगर unlawful है तब वो नहीं हो सकता, उसके अलावा कुछ agreements को expressly बताया गया है कि ये भले ही सारे essential fulfill कर दे, तो भी ये valid नहीं हो, तब भी ये कभी enforceable नहीं रहेंगे, ये हमेशा void होंगे, अगर आपको इन सारी terminologies को समझने में फिलहाल कोई दिक्कत हो रही है, जो मैं use कर रहा हूँ, void, enforceable, तो बस पाँच मिनिट का और मुझे समय देना, मैं हर चीज़ आपके clear कर दूँ So, यहाँ पर ये जो agreements है, ये ऐसे agreements हैं, जो भले essential fulfill कर रहे हैं, उसके बाद भी उनको expressly declare कर दिया है, कि ये तो भाईया, void ही रहेंगे, इनका legal impact नहीं होगा, क्योंकि generally ये public policy, ये against होते हैं, ये conscience के against है, human, conscience के against, कि ऐसे contract नहीं होने चाहिए, ठीक? Chapter 2 बात करता है, of contingent contract, contingent वो होते हैं, जो conditions पे based होते हैं, कि अगर ऐसा होगा, तो obligation fulfill करेंगे, जैसे insurance के contract, गाली में आग लगेगी, तो insurance company claim देगी, ऐसे नहीं देगी, these are contingent, wagering contingent का difference, बहुत important concept है, बहुत अच्छे से इसको समझेंगे with example अपने, इसके बाद अगला chapter अब अपन इधार आजाएंगे इसके बाद, discharge वाले mode में, तो performance में 37 से जो चालू हो रहा है, ये performance की बात करते हैं, कब मान लिया जाएगा कि parties ने अपना obligation perform कर दिया, इसमें भी कुछ अच्छे concepts हैं, तो ये आजाएंगे अपन discharge में by performance, इसके बाद performance इंट सारी बाते हैं, क ये है, by impossibility, आप discharge जाएंगे, perform करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसको कहते है, doctrine of frustration बहुत important है, इसको वेपन समझेंगे, ये किदर दिया है, section 56 में, उसको अलग समाग कर लेजे, उसके बाद आप आएंगे, तो contracts which need not be performed, section 62 के ऊपर देखिए, heading लेकिए, contracts which need not be performed, ऐसे contract ज करने की जरूरत नहीं है, इसमें ये सब आएगा, novation, alteration और agreement, party खुद agree कर लेती है, कि चलो ठीक यार, तुम अपना obligation, fulfill मत करना, वो सब इदर लिखा है, section 62 देखिए, effect of novation, recession and alteration, 63, promise, made dispense with a remit performance of promise, promise, खुद dispense कर सकता है, खुद आपको छोड़ सकता है, कि चल ठीक यार, म करना, अपना obligation perform, वो यहाँ पर दिया हुआ है, इसके बाद अगला chapter, जो है chapter 5, of certain relationship, resembling those created by contract, इनको कहते है, quasi contract, ये इस chain में कहीं नहीं आएगा, इसको quasi contract कहते है, ये contract की तरह relationships होते हैं, लेकिन exactly contract नहीं होते, क्योंकि इसमें contract के सारे essential नहीं होते, लेकिन ये भी contract की तरह ही parties पे binding होते हैं, आपको fulfill करना पड़ता है, भले ही वो exactly contract नहीं है, इसलिए chapter का नाम है, of certain relations, resembling those created by contract, ये ऐसे relationship है, जो contract नहीं है, लेकिन contract को resemble करते हैं, उसके जैसे हैं, इसको separately अपन पढ़ेंगे, और इन्हें quasi contracts भी कहा जाता है, इसके बाद देखिए chapter 6, of the consequences of breach of contract, consequences of breach of contract, breach of contract भी एक mode है, breach कहा से निकलेगा, performance से निकलेगा, perform कर दिया, तो performance नहीं किया, तो breach, breach में भी अपन पढ़ेंगे, actual breach, anticipatory breach, इसमें भी बड़ा confusion होता है, aspirants को कि anticipatory breach क्या है, उसके consequences या effect क्या होते है, anticipatory breach के, वो सब मैं आपको बताऊँगा, with cases, ठीक, उस सारे concept को पढ़ेंगे, यह जो particular portion है, chapter 6 है, 73 से लेके 75 तक जो चल रहा है, यह basically इस remedy की बात कर रहा है, जो मैंना damages की remedy, basically यह उसके बारे में बात कर रहा है, उसके बाद देखिए, next chapter sales of goods हो गया, जो यहां से repeal हो गया, वो अलग चला गया है, उसके बाद जो चालू हो रहा है, आपका chapter 8 of indemnity guarantee, यहां से हमारे वो special contract चालू हो जाएंगे, यह अपना वो second portion हो जाएगा, इसको भी हम deal करेंगे, प्री में यहां से भी question बनते हैं, कम ब portion है, contract का वो यही है, लेकिन यहीं से आपके contract की foundation चालू होगी, अगर इन principles को आपने बहुत पच्छे से पढ़ लिया है, तो उसके बाद आपको आगे के provision समझने में दिक्कत नहीं होगी, यह मैं आपको assure कर सकता हूँ, so that is the framework of the statute, यह सारी चीज़ें यहां fit हो रही हैं, ज offer and acceptance, देखिए, आगर एक brief में मैं आपसे बात करूँ कि एक contract को valid contract होने में क्या-क्या चाहिए, तो वो कहानी हमारी चालू कहां से होती है, इसको जरा समझिएगा, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं क्योंकि contract की, जरा interpretation clause निकाल लिजे, अपने barret में जरा section 2 निकाल लिजे, और section 2 का जो clause h है, ये clause h बात करता है, definition की contract के, contract कहां से आएगा, कैसे आएगा, पहले उसको समझते हैं, उसी में सारी चीज़ें clear हो जाएंगी, void agreement, void contract, सारी चीज़ों की मैं बात करूँगा, so 2 h में define है, contract word, की contract होता क्या है, अब देखिए, ये जो contract word जो define किया गया है, section 2 h में, इसकी definition के दो essentials आपको मिलेंगे, अगर आप उस definition को देखेंगे, 2 h में, जरा एक बार मेरे साथ barret में इस definition को देख लेजे, यहां लिखा है, an agreement enforceable by law is a contract, so कोई भी agreement जो enforceable by law है, वो contract है, तो देखिए, एक valid contract को होने के ल जारूरी है, there should be an agreement, there should be an agreement, और ये agreement कैसा होना चाहिए, enforceable by law होना चाहिए, enforceable by law, एक agreement होना चाहिए, और वो agreement कैसा होना चाहिए, law से enforceable, अब पहले अपन समझ लेते हैं, इस enforceable by law का मतलब फिर agreement को समझेंगे, enforceable by law का मितलब जिसको law आपके उपर impose करेगा अगर आप fulfill नहीं करेंगे तो law आपसे करवाएगा उसको हम कहते हैं enforceable by law law आपके उपर enforce करेगा, impose करेगा उस obligation को enforceable बनता कैसे है? उसके लिए बहुत सारे essentials fulfill करने पड़ते है जो आपके दिये है section 10 में कहां दिये है, section 10 में दिये है, बहुत सारे उसके अलावा भी कुछ है, ठीक, एक बार जारा section 10 निकाल लेजिए, साथ में, बेरेक्ट में तो section 10 को अगर आप read करेंगे तो आपको समझ में आएगा, यहां लिखा है what agreements are contract, कौन से agreement contract होंगे agreement वो ही contract होंगे, जो enforceable by law होंगे 2H ने क्या बताया, contract वो agreements होंगे जो enforceable by law होंगे, तो section 10 basically हमको क्या बता रहा है, क्या essentials एक agreement में होंगे जो इसको enforceable बनाईंगे law से, तो देखिए इसमें लिखा है all agreements are contracts, if they are made by the free consent of the party तो ये एक essential हो गया, free consent, competent to contract parties कैसी होनी चाहिए, competent होनी चाहिए for a lawful consideration and with a lawful object आपका object lawful होना चाहिए और आपका consideration भी lawful होना चाहिए and are not hereby expressly declared to be void और वो agreements जो expressly declared नहीं, अभी हमने एक portion देखा था section 26 onwards जो चाली होता है, वो ऐसे agreements है जिनको expressly declare कर दिया कि ये तो हमेशा void ही रहेंगे वो कभी enforceable नहीं होंगे, ठीक, तो ये उनकी बात कर रहे हैं अब देखिए, section 10 से तो कुछ essential निकल के आए उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़े हमें पढ़नी है अग्रमेंट बनाने में भी और अग्रमेंट को essential बनाने में भी हमें पढ़ना है तो अग्रमेंट essential कब होगा, यहां अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले competent parties होनी चाहिए competent parties फिर बात करूँ तो इन parties का consent free होना चाहिए तो अगला हो गया free consent इसके बाद जो यहां पर बात करी गई है आपका object contract agreement का जो object है और consideration lawful होना चाहिए object और consideration lawful होना चाहिए और एक essential है no express bar expressly bar नहीं होना चाहिए no express bar मतलब expressly void declare नहीं होने चाहिए agreement 26 onwards आप देखेंगे agreement in restraint of marriage 27 देखेंगे agreement in restraint of trade profession business 28 देखेंगे agreement in restraint of legal proceeding उनको express नहीं बोल दिया है कि agreement तो कभी valid होंगे यह हमेशा void ही रहेंगे यह हमेशा void रहेंगे तो वह enforceable कभी नहीं कहलाएंगे तो यह essential section 10 बता रहा है और यह essential किस पर apply होंगे एक agreement पर अब देखते हैं agreement क्या होता है हमने यह तो देख लिया कि एक agreement enforceable कभ होगा जरा देखिए कि एक agreement क्या होता है इसके लिए वापर section 2 पे आईए यहाँ define किया गया है जो codified statutes होते हैं जो acts होते हैं उनके साथ फायदा यह यह हर चीज डिफाइन होती है सो जरा section 2E निकाल लेजिए agreement की definition कि दर दी है 2E में दी है यहाँ लिखा है every promise and every set of promises forming the consideration for each other is an agreement अब यह थोड़ी complex definition आपको लग रही होगी इसको थोड़ा easy कर लेते हैं easy करने के लिए अभी आप फिलहाल agreement का मतलब सिर्फ इतना समझेए every promise and और उसके बाद जितनी कहानी है उसको फिलहाल छोड़ दीजिए ऐसा नहीं कि उसको मैं बताऊंगा ने लेकिन उसको एक दूसरे head के अंदर बताऊंगा जहाँ आप उसको ज्यादा correlate कर पाएंगे सो every promise is an agreement जो कॉमा के बाद लिखा है बस वो इतना ही पढ़िए अभी every promise is an agreement बीच वाला portion छोड़ दीजिए वो क्या है मैं आपको थोड़ी देर बाद इसी क्लास में बताऊंगा सो देखिए agreement क्या होता है promise होता है every promise is an agreement is every agreement a contract भाई हर promise agreement है लेकिन क्या हर agreement contracted answer is no agreement सरफ वो contract बनेंगे जो enforceable by law होंगे और enforceable by law कब होंगे जब यह essential fulfill करेंगे एक agreement अगर यह essential fulfill कर देगा तो उसको हम कहेंगे that it is enforceable by law और अगर agreement enforceable by law है तब जाके वो क्या बनता है एक contract बनता है अगर माल लीजिए agreement enforceable by law नहीं है ऐसे agreement को बेटा अपन कहते हैं जरा पहले एक कहानी इदर समझ लीजिए agreement के बारे में इदर एक important question का answer मैं आपको करूँगा agreement जो है एक तो होगा enforceable by law law से enforceable कब होता है जो अगर यह enforceable by law है तो यह क्या बन गया एक valid contract बन गया एक agreement अगर enforceable by law है कब होता है enforceable by law अगर वो सारे essential fulfill कर दे तो यह क्या बन जाता है एक valid contract बन जाता है अब दूसरा सवाल यह है कि अगर agreement enforceable नहीं है that is not enforceable by law law से enforceable अगर agreement नहीं है तो ऐसे agreement को क्या कहते हैं ऐसे agreement को अपन कहते हैं void agreement I hope you're getting this section 2 जी निकाल लीजिए बेरेक्ट में देखो वहाँ definition दी है void agreement की यह दी है कि नहीं यहां लिखा है an agreement not enforceable by law is set to be void ऐसे agreements जो enforceable नहीं है is set to be void जो enforceable है that will become a contract enforceable कब होगा जब यह essential fulfill कर देगा I hope you're getting this तो एक promise हुआ हर promise agreement है अगर यह agreement यह essential fulfill करेगा तो इस वोईड अग्रमेंट के साथ कि देखो यह तो बात करी हमने void agreement agreement अगर void है तो वो कभी contract नहीं बनेगा इसी में एक concept आता है वोईड एक होता है हमारा वोईड अग्रमेंट इसको भी समझ लीजिए वोईड अग्रमेंट और एक होता है हमारा इल्लीगल अग्रमेंट इल्लीगल अग्रमेंट क्या यह दोनों अलग है वोईड अग्रमेंट और इल्लीगल अग्रमेंट येस यह बोथ आर there is a slight difference between the two void वो है जो law से enforceable नहीं है law जिसको impose नहीं करेगा इल्लीगल अग्रमेंट वो होते हैं जो prohibited by law है illegal मतलब जो prohibit कर दिये गए है they are illegal prohibited by law जो आप कर ही नहीं सकते जिनको अगर आप कर रहे हैं तो law आपको रोकेगा that is illegal जैसे smuggling का agreement murder करने का कोई भी offense करने का अगर आप agreement करते हैं तो क्या वो illegal है the answer is yes क्योंकि it is a punishable act under IPC conspiracy कहलाता है कि नहीं offense करने का agreement तो वो करना ही allowed नहीं है उसको अपन कहते हैं illegal void हम किसको कहते है जो enforce नहीं कराएगा court तो कई बार ऐसा हो सकता है कि एक agreement void तो है लेकिन वो illegal नहीं है जैसे agreement with a minor भाईया क्योंकि minor competent party नहीं है as per Indian contract act इसलिए अगर आपने minor के साथ agreement कर लिया है तो वो void है void है मतलब court उसको enforce नहीं करेगा लेकिन क्या आप कर ही नहीं सकते क्या law आपको prohibit कर रहा है नहीं आपको prohibit नहीं कर रहा है आप चाहें तो agreement करिए दोनों अपनी सहमती से अगर उसको comply करना चाहतें कर लीजे कोई दिक्कत नहीं है हमें social nature के जो agreement होते है they are void उसमें legal intent missing होता है वी उसकी detail में भी बात करूँगा लेकिन आप समझेए अगर मान लीजे मैंने आपसे जैसे कहा कि भाई मैं आपको पढ़ा रहा हूं लेकिन इस शर्थ पर पढ़ाऊंगा कि इस वीडियो को like किय बिना आपको जाना नहीं अब this is merely an agreement of social nature इसमें कोई legally binding intention नहीं है parties का एक दूसरे को legally bind करने का ठीक लेकिन अगर आपने fees pay कर दी और आपने मेरे साथ contract किया कि मैं आपको पढ़ाऊंगा तो वो legally binding होगा उसके अभी detail में भी मैं बात करूँगा तो अभी एक बात समझे कि ऐस जो agreements हैं जो social nature के they are void वो contract कभी नहीं होंगे वो enforceable नहीं होंगे लेकिन वो illegal नहीं है आप चाहें तो करिए और आप दुनों parties सर्व सहमती से अगर obligation फुल्फिल करना चाहें तो करिए law आपको रोक नहीं रहा उसको करने से इसको अपन कहते हैं void agreement और illegal एक बात समझेगा all the illegal agreements are void but all void agreements are not illegal जैसे अगर ये सरकल है किस चीज़ का void का void agreement का तो इसके अंदर एक सरकल आएगा किसका illegal का क्योंकि हर illegal agreement void होता है क्योंकि भईया जो law prohibit कर रहा है उसको कभी enforced law नहीं ही करवाएगा उसको enforce तो नहीं ही कराएगा murder के agreement को law कभी enforce नहीं कराएगा तो हर illegal agreement void होता है लेकिन सारे void agreement illegal नहीं होते जैसे agreement with a minor minor के साथ agreement क्या होता है void होता है enforceable नहीं होता है इसलिए void होता है लेकिन वो illegal नहीं है ये ध्यान लखिएगा अब यह कहानी मैंने आपको क्यों सुनाई हो सकता आप में से बहुत सारे student और जिनको यह difference बहुत अच्छे से पहले से पता हो इसका significance यह है बटा कि जो void agreement होते हैं इनके जो collateral transaction है उस पे क्या impact होता है यहाँ से question बनता है और यहाँ concept है थोड़ा सा illegal agreement का अगर कोई collateral transaction है तो वो भी prohibited होता है वो भी illegal होता है लेकिन void agreement का अगर कोई collateral transaction है तो वो void नहीं होता वो enforceable हो सकता है इस बात को ध्यान रखियेगा कैसे होता है ज़रा example से समझ लीजे यह थोड़ा सा concept है इधर हो सकता आपको यह void illegal का difference पता हो बट यह जो कहानी मैं आपको बताने जा रहा हूँ यह important है और अभी शायद recently हर्याना के प्री में या मेंस में सवाल आया था कि void agreement का impact क्या होता और illegal का impact क्या होता इस तरीके एक सवाल आया था मैं उसी से related basically बात आपको बताने जा रहा हूँ अब देखिए मैं जो बात कर रहा हूँ वो कह रहा हूँ collateral transaction की मान लिजिए एक void agreement हुआ है और उससे related एक collateral transaction है तो जो collateral वाला transaction है वो valid हो सकता है लेकिन अगर कोई illegal contract हुआ है उसका एक collateral transaction है तो valid नहीं हो collateral का मतलब जो एक से derive हो रहा for example समझेगा यहाँ मान लिजिए ए जो है यह बी के पास जाता है किसलिए loan लेने के लिए ए ने बी से loan लिया बी ने एक को पैसे दे दिये कितने पांच लाख रुपे यह पांच लाख रुपे ए ने क्यों लिए क्योंकि इसने ना एक फीजरिंग अग्रेमेंट कर राखा था इसने क्या कर राखा था संब्हें अब आपको पहले से थ्होड़ा बहुत पता है तो जानकारी है नहीं भी पता है तो आप इतना सबज हारा ए ने क्या किया एक वाइड वेजरिंग अग्रमेंट किया था और उससे उसकी उधारी हो गई वो हार गया उस वेजरिंग अग्रमेंट को इस मनी को पे करने के लिए उसने बी से क्या किया एक लोन लिया सो देखिए ये जो वेईजरिंग अग्रीमेंट है ये क्या है एक वोईड अग्रेमेंट और ये जो A और B के पीच में ट्रांजाक्शन हुआ है ये क्या है एक पैसे हा रहा है वो चुकाना है अब wagering क्योंकि void होता है, illegal नहीं होता, wagering क्योंकि void होता है, इसलिए इसका जो collateral transaction है, A ने जो loan लिया है B से, ये valid हो सकता है, ये enforceable हो सकता है, ये collateral transaction, क्योंकि ये किसका collateral है? इसलिए valid agreement को distinguish करना जरूरी है illegal से, अगर यहीं पे ये transaction illegal होता, ये जो agreement है, ये agreement अगर illegal होता, इसका collateral transaction अगर ये होता, तो ये भी illegal होता, जैसे माल लिजिए, A ने, A को क्या करना है? अब वेजरिंग agreement की जगा, अपन यहाँ पे कर देते हैं, A को क्या करना है? smuggling का business करना है, smuggling का business करने के लिए ये B से loan लेता है, smuggling जो है, ये void, मतब उसने A ने किसी और के साथ एक agreement किया, इसने C के साथ agreement किया है, कि भाई, अपन ना smuggling करेंगे, अपन दुबाई से सोना चुरा के लाएंगे और भारत में बेचेंगे, ये इसने इसके साथ एक agreement किया, अब ये जो smuggling का agreement है, ये सिरिव void नहीं है, ये void के साथ साथ क्या है, एक illegal agreement है, और इस चीज़ को fulfill करने के लिए, इस illegal agreement की requirement फुल्फिल करने के लिए, एने एक collateral, along with it, collateral मतलब ये तो है उसके साथ, जैसे collateral security समझते हो, mortgage जब होता है, collateral रखा जाता है, जैसे माली जब आपने bank से loan लिया, अब आपने bank से loan लिया तो आपको पैसे तो चुकाने हैं, लेकिन bank क्या बोलता है, ये जमीन के कागज भी रख दो, that is a collateral, that is a collateral to that, so यहाँ पे क्या हो रह agreement smuggling का कर रहे हैं, उसके obligation को fulfill करने के लिए, आपने क्या किया, एक separate agreement किया, A ने separate agreement किया, B के साथ, कि भाई मेरे को smuggling का business करना है, तो मेरे को पैसे उधार दे, अब ये जो पैसे loan लिये गए है, that may not be enforceable, क्यों, क्योंकि ये collateral किसका है, ये transaction किसका collateral है, एक illegal agreement का collateral है, और क्यों उनकी ये illegal agreement का collateral है, this may not be enforceable case का नाम लिख लीजिए, आपने कहा था न, सर, case भी बताएंगे, क्या, बता रहा हूं, case भी, गेरुलाल पारिक, बहुत important case है, ये, इसका नाम भी लिख लीजिए, void और illegal के बीच का ये जो difference, बताया, गेरुलाल पारिक वैसे public policy को भी define करता है, वहाँ भी important है, और ये भी जो बताया गया है, collateral वाला, इसके लिखेजे, गेरुलाल पारिक versus महादेवदास, गेरुलाल पारिक versus महादेवदास, 1959 का case है, गेरुलाल पारिक versus महादेवदास, 1959, और ये बहुत important है, भाई, I hope you are getting this, illegal और void agreement के बीच का अंतर समझा गया, क्यों पढ़ रहे हैं, ये भी समझा गया, ऐसे ही नहीं, time waste कर रहा हूँ है, जबर जस्ती ये बता के, void और illegal, यहाँ से सवाल ही, ये collateral वाला बनीता है, कि इसका जो collateral transaction है, वो valid होगा या नहीं होगा, that's why it is important, चलिए, तो ये कहानी हो गई आपके, void agreement के, अब वापस आ जाते हैं, अपनी इस कहानी पे, कि जो enforceable होंगे, वो contract, जो enforceable नहीं होंगे, वो void agreement, ऐसे agreement जो enforceable नहीं है, वो क्या बन गए, आपके, void agreement बन गए, ठीक, that is clear, अब दर आईए, ये जो हम बात कर रहे थे, कि एक agreement होना चाहिए, agreement जब enforceable होगा, तो contract होगा, कब enforceable होगा, ये condition, agreement होता क्या है, promise होता है, अब promise को भी हमें पढ़ना है, कि promise क्या होता है, वो भी बताया है, statute का फायदा ये है, codified law होने का फायदा ये है, कि हर बात बताई जाते ह लिख के उसमें, इसका meaning क्या होगा, majority of चीज़ें आपको लिखी मिल जाएंगी, आगे बढ़िए, अब promise की definition देखते हैं, तो इसमें देखिए, to be, promise कि दर या है, to be देखिए ज़रा, to be बात करता है promise की, यहां लिखा है, when the person to whom the proposal is made, एक वेक्ति को proposal दिया गया, signifies his ascent there to, वो उसपे अपना ascent देदेता है, ascent मतलब अपनी सहमती देदेता है, the proposal is said to be accepted, तो कहा जाएगा कि proposal accept हो गया, आपने किसी वेक्ति को अपना proposal signify किया, signify का मतलब communicate किया, आपने अपना proposal किसी को बताया, सामने वाले ने उसपे अपनी सहमती देदी, ascent दे दिया, तो उसको ह कहते हैं acceptance, आप proposal देंगे, सामने वाला उसको accept करेगा, that is acceptance, आगे लिखा है, आप proposal when accepted becomes a promise, एक proposal जब accept हो जाता है, क्या बनता है, promise बनता है, तो promise किदर से आया, promise आया बिटा, दो चीज़ों से, एक proposal, और उसका acceptance, एक proposal और उस प्रपोजल का, जैसे ही acceptance हुआ, वैसे ही वो क्या बन गया, प्रपोजल जैसे ही accept हुआ, वो बन गया promise, and every promise is an agreement, agreement enforceable by law is contract, that's how we reach contract, सारी कहानी शुरू किदर से होगी पता है, इसकी आपको सारी कहानी इस proposal से चालू होगी आप, तो वो जो अभी मैंने chart बनाया था न, formation वाला, इसलिए वहाँ सबसे पहले offer acceptance लिखा था, offer मतलब proposal, कोई difference नहीं होता, दोनों term में similar है, English law में offer word use हो रहा था, यहाँ Indian contract rate में codify किया है, तो उसको हमने proposal word use किया है, सुर्भी का doubt है, टेलिफोन पे दिया, बिटा बात करेंगे न, अभी रोको तो चालू किया है, अभी मैंने कहा न, मैं सब बता हुआ, communication separate topic है, बड़ा important है, conceptual भी है, सवाल भी आते हैं, समझेंगे, समझेंगे, थोड़ा, सब्र की जरूरत है बस, proposal जब accept होगा, बन जाएगा क्या promise, अब ये जो बातें आपको मैंने बताई न, एक एक करके बेटा, इनको separate topic की तरह पढ़ना है, proposal पूरा अलग पढ़ेंगे, acceptance पूरा अलग पढ़ेंगे, उससे बन जाएगा promise और उससे बन जाएगा agreement, फिर ये जो enforceable होने के लिए हमने चीज़ ये पढ़ी न, कौनसी parties competent होती है, ये separate बात करेंगे, consent कब free होता है, separate बात करेंगे, object या consideration होता क्या है, और कब वो lawful होता ह separate बात होगी, और ये जो जिनको expressly declare कर दिया, void इस पर separate बात होगी, इसलिए तो तीन class रखी है contract की, क्योंकि बहुत कुछ है इदर बताने और समझने के लिए, और आपके लिए बहुत कुछ है समझने के लिए, सो ये बात यहाँ समझिए कि ये पूरी कहानी शुरू किदर स पढ़ेंगे, और उसके बीच में मैं बहुत सारी चीज़ें और लाओं आप फिर अपन consideration पढ़ेंगे और that's how we'll move on to that, आज की class के जो मैंने target रखा है section 9 तक रखा है Indian contract का, इसमें अपन consideration complete करेंगे, offer acceptance पूरा complete करेंगे with communication, और समय बचेगा तो शायद उससे भी आगे बढ़ जाएं, but मैंने इतना तो minimum रखा है कि आज करके जाएंगे, सब पढ़ा हूँ इसमें consideration में, सारी चीज़ें, section 25, priority of contract, priority of consideration, promissory, stopel, सब कुछ पढ़ेंगे अपन इसमें, ठीक, तो proposal से कहानी start होके पहुँच जाएगी contract तक, अब before we start with proposal, proposal को हम पढ़ना start करें, यह proposal भी defined है, proposal किदर है, 2A में, proposal किदर है, 2A में देखिए, proposal की definition बताई गई है, और acceptance तो आपको यहीं बता दिया गया है, B में, B में acceptance बता दिया, है ना, और, B में acceptance आपको बता दिया है, चीक, promise तो आपका, B में आई गया है, so 2A में proposal को भी बताया है, starting अपनी सारी proposal से ही होगी, उसके essential से ही होगी, लेकिन उसके पहले एक चीज थोड़ा सा और समझना जरूरी है, यहाँ, before we start with this, ठीके भाई, इसको मैं हटा रहा हूँ, enforceable जो जो enforceable नहीं होंगे वो agreement, अचा इसकी जरूरत मुझे एक चीज और समझाने में लगेगी, अब जरा समझिये, classification of contract, जो contract होता है इसको भी अलग-अलग parts में divide किया गया है, यह भी अलग-अलग categories में divide होता है, और इन categories के basis बहुत सारे होते हैं, मैं आपको एक brief सबका दे देत करूंगा, classification of contract की, वो enforceability के basis पे करूंगा, classification of contract, contract को कैसे अलग-अलग category में divide किया जा सकता है, देखिए, basis बहुत सारे है, contract इस basis पे भी classify होता है, mode किस तरीके से किया गया, express है या implied है, बोलके या लिखके contract किया गया, तो वो express है, conduct के तुरू किया गया, तो implied है, वो अभी अ अपन offer में पढ़ लेंगे, implied express contract कैसे existence में आएगा, वो अपन offer के अंदर पढ़ेंगे, तो एक basis वो भी होता है, subject matter के basis पे classification होते है, contract के, और एक important classification होता है, enforceability के ground पे, enforceability मतला है, law enforce कराएगा या नहीं कराएगा, उस ground पे contract का तीन classification है, contract तीन parts में, divide होता है, सबसे पहला है, आपका valid contract, valid contract वो agreements होते हैं, जो enforceable by law है, ये किदर दिये हैं, ये दिये हैं आपके, ये दिये हैं आपके, section 2H में, किदर बता हैं valid contract, 2H में, agreement, which is enforceable by law, is a contract, तो एक category हो गई आपकी, valid contract, दूसरी जो category हैं आपकी, वो होती है, void contract, या voidable लिख लिजिए, voidable contract, अब देखिए, जरा voidable contract दिया है, definition clause में, interpretation clause में ही, आपको voidable contract की भी definition मिल जाएगी, आई देखिए, section 2I, section 2I, 2I पढ़िये जरा, इसमें लिखा है, an agreement which is enforceable by law, add the option of one or more of the parties there too, but not at the option of the other or others is a voidable contract, देखिए, generally, एक contract में दो parties होती है, जहां वो contract सिर्फ एक party के option पे enforceable हो, basically voidable contract, generally, तब होते हैं Indian contract में, जहां consent free ना हो party का, जैसे मैं आपके साथ एक contract करता हूँ, कि आपके पास एक 50,000 का phone है, जिसको मैं आपको agree करवाता हूँ, आपके साथ मैं agreement कर रहा हूँ, आप consent दे रहे हैं, कि आप अपने 50,000 के phone को मुझे 5000 में बेचेंगे, क्यों कर रहे हैं आप ऐसा, क्योंकि मैंने आपको मारा है, मैंने आपको पीटा है, और आपसे ये agreement किया है, कि आप अपना 50,000 का phone मिर को पाचार में देंगे, तो agreement तो हुआ है हमारे बीचे, consent भी आपका मैंने obtain किया, लेकिन वो consent free नहीं है, वो consent किस से caused है, coercion से caused है वो consent, coercion मतलब कोई भी physical force इस्तेमाल किया है, मैंने आपके कैस, अभी detail में उसको पढ़ेंगे, तो ये आपका, जो consent is free नहीं है, इसलिए ये contract तो है, लेकिन ये contract कैसा है, एक party के part पे ही enforceable है, इस contract को, जिसमें मैंने आपको मार पीट के, आपका consent obtain किया है, मैं court में जाके enforce नहीं करा पाऊंगा, अगर आपने ये court में प्रूफ कर दिया, कि आपका consent मैंने आपको पीट के obtain किया है, तो मैं आपके उपर वो contract enforce नहीं करा पाऊंगा, मैं आपको bound नहीं कर पाऊंगा अपना obligation फुल्फिल करने के लिए, लेकिन आप free है, आप चाहें, बाद में अगर मैंने पहले आपको पीट के, कि आपका consent obtain किया, और बाद में मैं अपने obligation करने से मना कर रहा हूं कि नहीं, मैं 5000 में भी नहीं खरीदना चाहता, तो आप वो contract मेरे उपर enforce करा सकते है, code जाके, तो जिस party का consent coercion से caused होता है, coercion से obtain किया है, या free नहीं है, उस party के option पे contract valid और enforceable होता है, वो party चाहे तो enforce करा सकती है, लेकिन मैं जो तूसरी party हूँ उसमें, जिसने question exercise किया है, मैं इस contract को enforce नहीं करा सकता, इसी लिए ऐसे contract को अपन कहते हैं, voidable contract और ये two IE में defined है, अब एक term इदार आता है, तीसरा, void contract, अब एक बात समझना भाई, void agreement और void contract दोनों अलग है, बड़े, बड़े ही, बहुत सारे aspirants में मैंने ये confusion देखा है, उन्हें ये difference समझ नहीं आता, मतलब बड़े अराम से, वो void agreement की जगे, void contract term यूज़ कर लेते हैं, और contract की जगे, agreement term यूज़ कर लेते हैं, वो सही नहीं है, टेकनिकली, बात समझिए गैदर void contract होते क्या है, सुबाई देखो, void contract को भी यहां पे बताया गया है, define किया गया है J में, section 2 J में बताया है, और void agreement की दर बताया है, void agreement की दर बताया है 2 G में, agreement void कब होता है, जब वो enforceable ना हो loss है, तब वो agreement void है, तो क्या void contract वो होते हैं जो loss enforceable नहीं होते हैं? नहीं, क्योंकि जो law से enforceable नहीं है वो तो prior stage पे ही रह गया, एक agreement जो law से enforceable नहीं है, वो कभी contract बना ही नहीं, तो void contract का तो सवाल ही नहीं होगा इदा, क्यों नहीं होगा तो void contract क्योंकि वो contract ही नहीं है, वो agreement ही void है, तो फिर void contract क्या होता है, उसके लिए समझेगा 2J में लिखा है, a contract which ceases to be enforceable by law becomes void when it ceases to be enforceable, देखो बाई, जब एक contract validly, lawfully, existence में तो आ जाता है, सारे essential fulfill हुए, आपके और मेरे बीच में contract हो गया, जैसे अभी मैंने आपको example दिया, माल लेजे, आप अपनी गाड़ी मुझे sale करने का contract करते हैं, आपके पास एक car है, जिसको हम दोनों ने agree किया है, हम दोनों ने एक enforceable agreement किया है, एक valid contract किया है, कि आप अपनी car मुझे 5,00,000 में बेचेंगे, ये contract कब perform होना है, एक जनवरी को मैंने का भाई, अब ये जाता हुआ साल है, इसमें मैं ये आपकी गाड़ी नहीं लूँगा, मैं एक जनवरी को लूँगा, आप agreement आज कर लो, contract अभी कर लिया हमने, कि आप मुझे अपनी गाड़ी sale करेंगे एक जनवरी को, अब मान लिजे एक जनवरी के पहले, मान लिज कि दूसरे house में जाएगा, president acid में लेगा, सारी कहानी उस पर हुनी है, लेकिन यहाँ पास हो गया, मान लिजे सरकार एक नया law ले आई कि 25 दिसम्बर के बाद, भारत में कोई भी विक्ती second hand गाड़ी बेच या खरीद नहीं सकता, मान लिजे prohibition आ जाए, तो अब हमने जो contract कि या है, वो आज तो enforceable था, जिस दिन किया, अगर वो agreement ही enforceable नहीं था, right from the very beginning, तब तो वो void agreement है, लेकिन यह agreement आज की date में enforceable था, जब हमने किया है, लेकिन subsequently something happens which makes it unenforceable, 25 तारिक नया एक कानून आ जाता है, कि 25 तारिक के बाद आप कोई भी पुरानी गाली बेच नहीं सकता, खरीद नहीं सकता, या मान नीचे subject matter ही destroy हो गया, आपका वो आपकी वो गाली चोरी हो गई बिना आपकी गलती के, या वो destroy हो गई किसी other manner में, तो अब हम उस obligation को, अब वो enforceable रहा क्या नहीं, अब वो enforceable नहीं आपके उपर, ऐसे contract को हम कहते हैं, void contract, तो basically void contract क्या है, at the time of inception, formation के समय, formation के समय valid होता है, valid होता है, या enforceable होता है, और later on, later on, unenforceable हो जाता है, बाद में जाके वो enforceable नहीं बचता, यहीं लिखा है 2J में, पहले तो enforceable था, but subsequently it becomes unenforceable, तो जब वो unenforceable हो जाता है, तब उसको कहते हैं, void contract, and this is the difference between void agreement and void contract, void agreement, ab initio void होता है, ab initio मतलब right from the very beginning, minor के साथ agreement, agreement ही void है अपने अपने, लेकिन इस तरीके का agreement, जो आज enforce यह बाल है, लेकिन एक subsequent law के आने की वज़े से, अब आगे हम उसको enforce नहीं कर पाएंगे, that will be a void contract, that is the basic difference between the two, I hope this is also clear to all of you, चलो भाई, तो यह होगे अपना basic कहान about agreement और contract के classification के बारे में, अब देखिए जरा यह जो contract अपन पढ़ने जा रहे हैं, सारी कहानी चालू किदर होगी, इस proposal से चालू होगी, तो उसके लिए आजाईए आप एक definition पे, और वो definition है आपकी proposal की, जो दी हुई है section 2A, so section 2A जरा follow करिए, बेहरेक्ट में में मेरे साथ, जो proposal को define करता है, तो यही definition से अपन उसके essential निकाल लेंगे, देखो definition में लिखा है, when one person signifies to another his willingness, अब देखिए, proposal का मतलब आप अपने general parlance में भी समझते हैं, और जो proposal word बोलते ही, जो proposal आपके दिमाग में आया है ना, उसको भी check कर लेना कि वो as per contract act proposal है की नहीं, जो proposal आपके जहन में आगया है ना, इस word को use करते ही मेरे, उसको भी आप imagine करके देख लिजे, इस definition के essential पढ़ने के बाद उस पे apply करके देख ले ना कि वो वाला proposal जो आपने सोचा है अपने जहन में, वो valid proposal है किनी as per section 2A, चीक, तो देखिए, when one person signifies to another his willingness to do or to abstain from doing anything, with a view to obtaining the ascent of that other to such act or abstin is set to make a proposal, तो देखिए, प्रपोजल के लिए सबसे पहले क्या ज़रूरी है, when one person signifies to another his willingness, तो सबसे पहला जो essential हो गया इसका, वो essential क्या है, one person signifies, signifies, क्या signify करता है, willingness, तो एक व्यक्ति जब अपनी willingness को signify करे, signify बुले तो communicate, communicate होना जरूरी है, वो willingness, signify का मतलब होता है, communicate, willingness का मतलब आप सब समझते हैं, desire, इच्छा आपने अपनी किसी के सामने रखे, किसी को communicate करेंगे आप इच्छा, एक ही essential, किस चीज की इच्छा होगी वो, किसी act की, या फिर abstinence की, इच्छा किस चीज की होगी, act की या abstinence, कुछ करने की या कुछ ना करने की, दोनों में प्रपोजल हो जाता है, कुछ करने की इच्छा, कुछ ना करने की, दोनों valid प्रपोजल हैं, अगर मान लिजिए, एक adtech company मेरे सामने प्रपोजल रखती है, कि आप हमारे platform पे judiciary aspirants को पढ़ाईए, तो उनोंने प्रपोजल में क्या रखा, act, या मैंने मान लिजिए ये प्रपोजल दिया एक company को, कि भाई मैं आपके platform पे judiciary aspirants को पढ़ाना चाहता हूं, तो मैंने किस चीज का, की willingness signify करी है, act की, ऐसे ही होता है, abstinence, abstinence मतलब खुद को रोकना, कु ये कहते हैं educator से कि आप कहीं और नहीं पढ़ाएंगे, जैसे मान लिजिए मेरा agreement होता है एक platform के साथ, कि मैं उस platform पे पढ़ाऊँगा, साथ में ये भी agree किया है, मैंने कि मैं कहीं और नहीं पढ़ाऊँगा, that is abstinence, तो दोनों तरीके की willingness offer हो सकती है, या proposal हो सकती है, ठीक, तो क्या चाहिए proposal के लिए? Willingness चाहिए कुछ करने या ना करने की और वो willingness signify होनी चाहिए, इसके बाद आगे देखिए definition में, when one person signifies to another is willingness to do or to abstain from doing anything, आगे लिखाए कॉमा के बाल, with a view to obtaining the ascent of the other, ये जो willingness आपने signify करी है, इसमें आपका क्या view होना चाहिए? इसमे लिखाए with a view of obtaining the ascent of other, जिसको आप वो willingness signify कर रहे हैं, जिस विक्ति को आप willingness communicate कर रहे हैं, इस willingness को communicate आप किस view के साथ कर रहे हैं? किस view के साथ आप ये willingness communicate कर रहे हैं इस view के साथ कि सामने वाला उस पर सहमती दे सिर्फ अगर जानकारी के लिए आप किसी को कुछ बता रहे हैं तो that cannot become a valid proposal or offer as per section 2a जैसे Bollywood style में आप किसी वक्ती को proposal दे रहे हैं कि मुझे आपको अपने दिल की बात बतानी है मुझे ये नहीं जानना आप उसके बारे में क्या सुचते हैं लेकिन मैं सिर्फ अपना आपको बताना चाहता हूँ अपनी बात that cannot be a valid proposal as per the definition of section 2a I hope you are getting this यही वाला proposal आपके जहन में आ रहा था अभी दिसंबर ही खतम नहीं हुआ है आप फरवरी में पहुच गए है ना ऐसा मत करिए पहले 14 जनवरी को ध्यान में रखिए MP का परी निकालना है Valentine डेबाद में बना लेंगे विटा आपन यह जो एक चीज है कि आपका व्यू उस willingness को signify करते समय क्या होना चाहिए सामने वाले का assent लेना अगर यह view absent है तो वो valid proposal नहीं होगा जैसे for example मैं अपने चार दोस्तों के साथ एक gathering में बैठा हूँ और ऐसे casually मैंने उनसे कहा क्यार मुझे ना मेरा phone बेचना है मेरे को नया phone लेना है अपना phone बेचना है कोई 5000 रुपे देगा तो बेच दूँगा अब मेरा एक friend उसमें से 5000 रुपे निकाल के रख देता है किता लाओ दू तुमने offer दिया था हमने accept कर लिया तो that cannot be a valid offer क्योंकि मैंने अपने friends से को जो भास शेयर की कि मेरे को phone बेचना है मैंने भी का कि 5000 रुपे दूँगा phone बेचना है यह जो मेरी willingness है न यह मैंने इस view के साथ नहीं करी है उसमें यह view absent है कि मुझे सामने वाले का essence चाहिए उस पर यह view absent है इसलिए that cannot be a valid proposal तो valid proposal कब होगा जब आप अपनी willingness signify कर रहे है कुछ करने या ना करने की और उसमें view क्या है आपका सामने वाले का essence अप्टेन करना तो act और abstinence मेरे कहाल समझ गए view of obtaining essence समझ गए इस बात को और समझ लीजे signify या communicate कब माल लिया जाएगा कि signify हो गया है या communicate हो गई है आपकी बात यह बहुत important है proposal के regarding क्योंकि अगर proposal सामने वाले तक पहुचा नहीं है भाले उसने condition fulfill कर दी उसने comply कर दिया लेकिन जामने वाले तक आपका proposal पहुचा नहीं है तो वो valid contract कभी नहीं बनेगा बहुत important case भी है इस point पे कोई बता सकता है case का नाम comment में कि communication नहीं हुआ है offer का तो acceptance नहीं माना जाएगा इस पे जड़ा अगर आप उस case का नाम बता दे तो मुझे लगेगा कि हाँ आप पहले से भी थोड़ा बहुत पढ़के बैठे हैं कौन सा case है भाई बता सकते हो किस case का जिक्र मैं आपके सामने कर रहा हूँ देखो होता यह है मैं आपको facts बता देता हूँ yes correct अक्षिता लालमन शुकला बर्स गौरीदत की बात कर रहा हूँ होता यह है कि एक अंकल का लड़का खो जाता है एक अंकल है उनका लड़का खो जाता है कही अब अंकल अपने servant से कहते है कि जा भाई तू उसको अंकल एक reward अनौंस करते है कि भाई जो भी person मेरे लड़के को ढूंड के लाएगा उसको 500 रुपे इनाम दिये जाएंगे चिक अंकल ने ये अनौंस कर दिया अब इस servant को तो इस reward के बारे में जानकारी ही नहीं थी क्योंकि वो तो है और कहता है अंकल लाओ 502 आपने reward रखा था अंकल लाफाडा मार के भाखा देते हैं उसको क्या बोलके कि भाई साब offer दिया तो था लेकिन वो valid नहीं हुआ वो as per to a valid नहीं हुआ क्यों मैंने willingness signify करी मैंने willingness signify करी है लेकिन वो तुम तक नहीं पहुची मैंने willingness बताई लेकिन उसका communication नहीं हुआ और अगर offer के बारे में तुम्हें पता ही नहीं है तुमने comply कर दी है condition तब भी ये binding नहीं होगा क्यों क्योंकि बिना जानकारी कि तुमने ये कर दी है तुम्हें ये बात पता ही नहीं थी कि मैंने ऐसा कोई reward declare किया है इस case का नाम क्या है लिख लीजी और बहुत important है लालमन शुकला वर्सिस गौरी दत लालमन शुकला वर्सिस गौरी दत 1913 का case है 1913 लालमन शुकला वर्सिस गौरी दत इसमें basically court ने यही held किया था कि अगर आपको offer के बारे में जानकारी नहीं थी और आपने उसकी condition को comply कर दिया है तो आप entitled नहीं है reward के लिए वो आपके उपर binding नहीं होगा एक case और लिख लिजे इसमें Williams वर्सिस Carverdine मैं लिख देता हूं इसको spell शायद बहुत correctly ना कर पाओ इसलिए लिख देता हूं क्या है यह किसका नाम Williams versus Carverdine what is the year 1833 1833 basically इस case में हुआ क्या था एक व्यक्ति के उपर award रखा गया एक convicted person था जिसे होता है ना police reward declare करती है कि यह व्यक्ति को police की तलाश है जो भी इसके बारे में जहनकारी देगा उसको 5000 रुपे का नगत पुरुसकार दिया जाएगा एसे आपने देखे होंगे railway station पे photo chip की रहती है है ना कि police को इस अपराध में इस इस व्यक्ति की तलाश है तो एक lady ने ऐसे ही एक व्यक्ति की जानकारी police को दी और police ने बता उसको पता था reward के बारे में उसे already पता था जब जानकारी वो देने गए उसके पहले से ही उसको पता था reward के बारे में वो जाती है police को जानकारी देती है लेकिन reward लेने से मना कर देती है वो कहती है भाई साब ये मैंने conscience को satisfy करने के लिए किया है मैंने अपनी अंदर की शांती के लिए या अपने conscience के लिए किया कि मैं society की जिम्मेदार नागरिक हूँ उससे मैंने ये किया है मुझे उस reward की जरूरत नहीं है आप मत दो चीक लेकिन थोड़े समय बाद इन दीदी को पैसे की जरूरत पड़ती है तो फिर ही अपने conscience को थोड़ा side में रखती है और दुबारा पुलिस के पास जाती है के तीस आप वो reward था दे देना जरा अब पुलिस वाले कहते हैं अंटी मजा कर रही है आप तो ये पहले आपने मना कर दिया तो यहाँ ये जो suit file उसके बाद ये जो case हुआ था इसमें court ने held किया that she is entitled for the reward क्योंकि जब उसने condition comply करी थी तब उसको reward के बारे में जानकारी थी भले ही उसने वो condition comply करने के बाद उस समय reward लेने से मना किया लेकिन इससे उसका entitlement खतम नहीं होगा she is still entitled for the reward क्योंकि भाईया signified तो हुआ है communication तो पूरा था उसके बाद उसने वो ढूंड के लाई है या उसकी जानकारी दी है वेक्ति की तो she is entitled तो बाद में उसको allow किया गया उस reward के लिए ये ध्यान रखिएगा तो भाईया इसलिए मैं कहता हूँ कि ये जो वो communication होता है ना मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए मैं तो निस्वार्त भाद भाव से आपको पढ़ा रहा हूँ मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि आपका exam clear हो जाए मैं ऐसी कोई बात आपसे इसलिए नहीं करता हूँ क्योंकि क्या पता बाद में ये conscience change हो जाए इसलिए मैंने अपना self interest पहले ही बता दिया आप कि मैं अपने मतलब के लिए इदार आया हूँ ताकि आपको पता चले कि लोग कैसा पढ़ा जाता है कैसे पढ़ाया जाता है और हम वो पढ़ाते हैं ये बात आप spread करें that's my interest इसलिए मैं कहता हूँ देखा अपने अंटी को पहले अंटी फिरोन बन रही थी कि अरे भाईया वो तो हम तो अपने लिए कर रहे हैं हमें जरुत नहीं है रिवार्ड की बाद में रिवार्ड मांगने पहुँच गए इसलिए ऐसा करो ही मतलब इसलिए अपन पहले ही फीस बता इतने कोर्स की यह फीस है भाईया देना पड़ेगा आप भी जच क्यों बनने जा रहे हैं क्योंकि फिक्स चाहिए आपको सेलरी आप भी इंट्रेस्ट में ऐसा नहीं है कि आप जन सेवा के लिए सिर्फ जच बनने जा रहे हैं इसलिए यह जो फाल्तू का एक वो ओड़े हैं ना हम कि हम तो सुसाइटी को सर्व कर रहे हैं मत करें आप अपना इंट्रेस्ट भी रखिए तो कंसिस्टेंसी भी रहेगी हमेशा के लिए और इतना सेल्फ इंट्रेस्ट सब का है यार तुम जो यहां पढ़ने आए हो ना इंडियन कॉंट्राक्ट एक तुमें कोई लगाव नहीं है इस स्टाट्यूट से कि हमको जहनकारी के लिए तुमें प्री के नम्मर पकाने हैं अपने आठ और मेंस निकालना है तुम इसलिए आए हो बिटा इदा है बारा वज़े से है ना यह सई बात है चलिए तो इनकी तरह मत बन यह याद रहेगा भी यह दिदी याद रहेंगी ना विलिए वह यह तो दाट इस अबावट प्रपोजल की डेफिनेशन और उसके एसेंशल यह भाईया क्लियर हो गया मेरे ख्याल से टूए की डेफिनेशन समझ आ गई है सबको एक बार यह लिखके बता दो कि आ गई है परसन सिग्निफाई करेगा लालबन शुकला में डेक्लेर किया था इस सारे और पूछे जाते है इससे रिलेटेड उन चीजों को भी हमें थोड़ा डिस्कस करना है तो चलिए अब इस offer को या इस proposal को थोड़ा detail में पढ़ते हैं जहां से question बनेंगे आपके pre-mains दोनों के So अब offer topic में हमको कुछ और चीज़ें पढ़नी हैं अभी तो barret की definition को ही हमने सिरफ simplify किया था अब एक बहुत important concept इधर पे आ जाता है वो आ जाता है आपका offer और invitation to offer या फिर invitation to treat क्या कहते हैं इसे offer तो है इसके अलावा क्या कहते हैं invitation invitation to offer या फिर इसको कहा जाता है invitation to treat invitation to offer offer से अलग होता है offer की prior stage होती है पहले invitation to offer होगा फिर offer जरूरी नहीं कि हर जगे हो बट कई जगे ऐसा होता है लेकिन ये आपको difference समझना पड़ेगा कि कब एक चीज offer है और कब वो invitation to offer है तो अभी जो मैंने आपको बताया इसका सबसे basic distinction पता है offer की definition से ही निकाल सकते है आप offer की definition में लिखाता है when one person signifies his willingness जब एक वक्ती अपनी willingness दूसरे को बताता है कुछ करने या ना करने की उसको हम proposal कहते है ध्यान रखना ये willingness जब final होती है final मतलब there is no scope of further negotiation ये willingness जब final होती है and there is no scope no choice और no negotiation इस तरीके की जब willingness होती है उसको हम कहते है offer और अगर इसमें further negotiation का या choice करने का option अभी है तब तक वो willingness क्या है वो willingness कहलाती है invitation to offer जैसे for example invitation to offer के कई examples आपने सुन रखे होंगे पहले भी उनको तो मैं धाराओं गई लेकिन कुछ नई चीज़ें भी इसमें हमको समझनी है invitation to offer में जैसे tender से related question आता है auction से related सवाल बनता है उसके concept को थोड़ा सापन समझेंगे देखे invitation to offer का मतलब क्या होता है आप एक restaurant में खाना खाने आपके सामने menu card लाके रखा जाता है उस menu card में अलग-अलग dish listed है और उनकी price लिखी हुई है is it an offer is a menu card offer the answer is no restaurant की वो final willingness नहीं है आपको चीज देने की सिर्फ एक indication है कि साव इन में से आप चूज कर लीजे हमारे पास होगा तो हम ला देंगे और उसकी respective price यह होगी मेन्यो कार्ड रेस्ट्रों में आपको दिया जाता है that is an invitation to offer menu card आपको मिलता है आप उसमें से डिश सेलेक्ट करते हैं कि भाई साव इसमें से चिकन बिर्यानी ले आईए और चिकन बिर्यानी की सामने price लिखी हुई है let's say 500 रुपीज कम होग तो नहीं हो गई मतलब मेरे को आईडिया नहीं है I'm vegetarian चिकन बिर्यानी आजकल नया कभी तुछ देख रहा था मैं कि बिर्यानी में से चिकन गायव है तो high court पहुँच गया आदमी यह सब भी चल रहा लिखा हुआ है चिकन बिर्यानी सामने price लिखी हुई है 500 रुपे अब ऐसी लिस्ट है बहुत सारी dishes है उसमें आपने एक पिक करी और आपने waiter को बोला भाई चिकन बिर्यानी ले आना अब हो सकता वो मना करते वो बांड नहीं हुआ अभी अगर वो menu card offer होता तो आपने जो order किया वो acceptance हो जाता and binding agreement force में आ जाता but ऐसा होता नहीं है क्यों क्योंकि वो menu जो है वो सिर्फ एक invitation है और आप restaurant को offer कर रहे हैं कि भाई साब आप हमें ये dish लाके दीजिया हम आपने जो price लिखी है सामने वो पे करेंगे ये offer है now it is up to the restaurant to accept it or to reject it तो जब आप waiter से कहते हैं कि भा आप नॉर्मली जो थोड़े जनरल से cafe रहते हैं वो लिख तो सब देते हैं होता उनके पास सिर्फ चाय है और महगी है लेकिन लिखी उनने सतरा डेश है उस पर जाके आप बेठे आपने menu में का भाई ये ले आना वो किया भाई ये नहीं है अभी ये गया आज बना नहीं इसका material नहीं है तो भया तू ही बता दे क्या है तेरे पास ये क्यों छबा रखा तू ने सीधे बता दे और हो ही ले आ तो वो जो menu guard basically होता है वो invitation to offer होता है ठीक आप उस में से जब एक dish pick करके order करते हैं that becomes an offer and if the restaurant accepted it becomes acceptance and now it becomes a promise and if this promise every promise is an agreement and if this agreement fulfills the requirements of enforceability then it becomes becomes a contract that's how a contract is framed तो invitation एक prior stage होती है invitation to offer जैसे आपको कोई किताबे खरीदनी है आपने catalog मंगवाया उसके बाद आप order देते हैं जब आप order देते हैं वो offer होता है आप एक शोरूम में गए जहां बहुत सारे कपड़े हैं for sale और price tag लगा हुआ है या आप एक सुपर मार्केट में ग रखा हुआ है price tag लेखा हो यह सब invitation to offer है grocery shop में या self-service की shop में जब आप जाते हैं और वहाँ जो display में goods रखे होते हैं और उन पर price tag होता है that is invitation to offer आप जब अपनी trolley में अपना जरूरत का सामान लेके cash counter पे जब जाते हैं that's an offer इस बात को समझना invitation to offer क्या है offer क्या है acceptance क्या है वो सब invitation to offer है जब आप अपनी trolley cash counter पे ले जाके उस विक्तियों कहते हैं भया बिल बना दो यह यह खरीदना है that's an offer आप वो reject भी कर सकता है कई बार होता है आप counter पे गए और उसका बार कोड नहीं चल रहा वो बलते भया यह मतलू यह हटा दो वह मना नहीं कर सकता था अग लिखते हैं category-wise goods displayed हो उनकी price लिखी है जब आप अपना pin code डालते हैं और order पे click करते हैं या pin code डालते हैं जब आप तो वह दे देता है not deliverable at your address उस समय बड़ा ही जिल्लत होती है ना कि पता नहीं कैसे गाउं में रह रहा है हम यहां डिलेवर में भी कई बारे साज आता है not deliverable at this address उस दिन मुझे हैसास होता है कि क्यों ही मैं रह रहा हूं इस गाहों में भपाल भी गाहों है मुझे ऐसा है जब वो message देखने को मिलता है not deliverable दो उसके reasons अलग अलग होते हैं कई बार goods होते नहीं है nearby warehouse में तो यह हो जाता है अगर आपने उसमें देगा list है आपने order पे click क या पता चला message आरा out of stock अगर वो offer नहीं हो अगर मानलीजे वो जो goods displayed थे अगर वो offer होते ना तो website आप से मना नहीं कर सकती थी लेकिन वो सिर्फ क्या है invitation to offer है और जब आप उसमें order करते हैं goods जैसे आप अपनी cart में add करके order नाव पे click करते हैं तब आप एक offer देते हैं उस merchant को कि वो आपके साथ ये contract में enter हो now it is up to the merchant whether they want to enter into the contract or not अगर order placed successfully का message आ गया मतलब acceptance हो गया अगर वो message नहीं आया इसका मतलब successful acceptance नहीं हुआ and it doesn't become a promise I hope you're getting this तो ये जो invitation to offer है ना this is very important क्योंकि commercial transaction में हमेशा ये scope होना चाहिए एक negotiation का इसे लिए ये prior stage मानी जाती है और इसको invitation to offer कहा जाता है इसे हम offer नहीं कहते ठीक अब एक चीज़ यहाँ पे और ध्यान रखिएगा इस invitation to offer के साथ यहाँ दो चीज़े थोड़ी important हो जाती हैं एक आपका होता है auction और दूसरा होता है tender tender समझते हैं जो सरकारी जैसे माल लीजे government को कुछ काम कराना होता है तो वो generally क्या करते हैं tender बुलवाते है tender मतलब price quote कराई जाती है multiple vendors से कि भाई कौन कित्ते में दे रहा है वो चीज़ जो सबसे सस्ते में दे रहा होता है उसको क्या करते हैं अपन order दे उसको मिल जाता है order तो इसको हम क्या कहते हैं इस tender में भी यह तीनों stages होती है तो इसको थोड़ा सा समझिएगा कि एक तो auction और दूसरा थोड़ा clearly ही लिद्व में tender इसमें कौनसी stage invitation होती है कौनसा offer और कौनसा acceptance इसको थोड़ा समझिएगा कई बार ना illustration based सवाल आ जाते हैं पहले डील करते है auction को जैसे मान लीजिए एक auction के लिए advertisement मैंने डाला पहले क्या होगा auction अगर मुझे करना है auction समझते हैं आ बोली लगवाई जाती है तो अगर मान लीजिए मुझे एक auction का advertisement करना है तो auction अगर मुझे कराना है तो पहले मैं advertise करके लोगों को बुलाऊंगा कि भाई मैं auction मान लिजे मेरे पास एक antique car है जिसका auction मुझे conduct करना है तो मैंने newspaper में एक ad दे दिया कि भाई मैं एक auction करना हूँ अपनी car का जो जो interested लोग है जो उसमें bidding करना चाते हैं जो बोली लगा कि उसे खरीदना चाते हैं वो इस दिन इस समय इस जगे पे आ जाएं ठीक तो ये करने के लिए मैंने जो advertisement दिया newspaper में जरा आप बताईए comment box में क्या ये offer है मैंने ये जो advertisement दिया क्या ये advertisement offer है yes or no जल्दी बताओ भाई क्या ये offer है जो मैंने advertisement के लिए किया है auction की तो this is not an offer this is invitation to offer जो मैंने advertisement दिया ये merely क्या है this is merely an invitation to offer ये सिर्फ और सिर्फ क्या है invitation है auction का इसी लिए ये invitation to offer है offer नहीं है अब माल लीजिये auction conduct होता है जिस दिन जो समय ते हुआ उस दिन बहुत सारे खरीदार आए वो खरीदार जब अपनी bidding लगाएंगे जब वो अपने price बोलेंगे that is an offer सामने कार खड़ी है हर आदमी अपनी bidding लगा रहा है वो जो bidding है ये 50 लाख रुपे लेकिन जित्ते भी लोगों ने bidding लगाई उसमें किसी ने 50 लाख की bidding लगाई नहीं जो highest bidding थी 35 लाख थी क्या मैं bound हूं highest bidding वाले को करार देने के लिए the answer is no क्योंकि bidding is just an offer जो मैंने लोगों को advertisement करके auction के लिए बुलाया that is invitation to offer लोग आए उन्होंने जो bidding लगाई that's offer उस bidding में अगर मैं agree करता हूं highest वाले से तो normally ये auction का custom होता है कि वो तीन बार hammer गिराया जाता है तीन बार hammer बजाया जाता है that the highest bid is accepted तो वो जो hammer का fall है that is acceptance अगर highest bid से मैं satisfied हूं तभी मैं वो hammer वाला act करूंगा and that will be that will be considered as acceptance and now there comes a binding contract between the two अब इससे related भी एक case है जिसमें एक बंदा auction का advertisement करता है लोग आने के लिए तयार हो जाते है in fact जो defendant होता है वो आज आता है उस place पे लेकिन आके पता चलता है कि आज auction cancel हो गया अब auction cancel हो गया तो वो विक्ती plaintiff से जो auctioneer था उससे damage claim करता है court ने hand किया था कि अभी कोई contractual relationship आपका नहीं बना है क्यों नहीं बना है क्योंकि जो auction का advertisement था that is merely an invitation to offer वो कोई offer नहीं था इसलिए वो bound नहीं है आपको compensate करने के लिए case का नाम लिख लिजिए Harris versus Nickerson case का नाम लिख लिजिए Harris versus Nickerson Harris versus Nickerson इसमें यह हुआ था कि auction के लिए advertise किया auction के लिए बंदा आभी गया लेकिन auction उस दिन cancel हो गया 1873 का कैस है Harris versus Nickerson I hope this is clear चलिए आगे बढ़ते हैं अब इसके बाद तो यह है आपका auction ऐसे ही tender में भी होता है टेंडर का भी थोड़ा सा concept समझ लेते हैं टेंडर में क्या होता है जैसे मान लिजिए एक government department को एक building बनवानी है तो वो क्या करेंगे सारे जित्ते भी constructors हैं builders हैं उनसे tender invite करेंगे advertisement निकलेगा advertisement में लिखा रहेगा भाया यह यह building construct करनी है जो इंट्रेस्टेड लोगों अपना tender file करें इस दिन तक अब tender में लोग क्या करेंगे अपनी price quote करेंगे कि भाई साब यह जो building की requirement है यह हम इतने में fulfill कर देंगे एक मान लिजिए एक vendor कहता है 50 लाग में बना देंगे दूसरा कहता है 60 में बना देंगे कोई कहता है 40 साब अपना अपना tender file करेंगे तो वो जो advertisement हुआ था tender बुलाने के लिए that advertisement is invitation to offer और जैसे ही लोगों ने tender file किया जो अपनी अपनी price लोगों ने quote करी that is an offer and now it is up to the government to accept one of them और general rule उसका क्या होता है tender का कि जो minimum offer कर रहा है उसके नाम का tender open होता है उसको basically contract मिलता है उसके offer को accept किया जाता है उसके offer को क्या किया जाता है accept किया जाता है generally so that's how tender operates यह बात आप समझ लीजिए यहीं एक बात और समझ लीजिए tender से related ही इसलिए यहीं correlate करके मैं आपको बता दूँ टेंडर का advertisement invitation to offer tender में जो लोगों ने अपनी अपनी price quote करी that is offer जो lowest price पर बनाएगा उसका accept किया जाएगा that is acceptance tender accept होने के बात कही बार क्या होता है ऐसे tender होते हैं जिसमें continuing offer या continuing offer या standard of standing offer यह term भी आप ध्यान रखिएगा एक होता है standing offer या फिर इसको continuing offer या open offer भी बोलते हैं यह क्या होता इसको भी समझ लीजिए standing offer basically यह होता है कि जैसे मान लीजिए मैंने एक vendor के साथ यह contract कर लिया कि भाई मुझे ना अपने institute के लिए pamphlets print कराने होते हैं तो मैंने एक बंदे के साथ contract कर लिया कि अगले एक साल मैंने एक बंदे ने मुझे offer दिया एक printing वाले ने मुझे offer दिया कि अगले एक साल के लिए इस dimension के जितने भी आप brushes print कराएंगे उसका rate मैं आपको यह दूंगा माल लीजिए उसने कहा 50 रुपे का एक ब्रॉशर मैं आपको दूंगा तो यह जो पूरा उसने मुझे offer दिया है कि अगले एक साल एक जनवरी 2024 से लेके 31 जनवरी 2024 तक के लिए उसने मुझे यह कहा है कि आपको जो भी इस साइज के ब्रॉशर प्रिंट कराने आप मुझे से कराईए and I'll give you 50 I'll charge you 50 रुपीज for one that is an standing offer that is an standing offer अब हो सकता है जनवरी में मैं उससे सो प्रिंट कराऊ फर्वरी मैं कुछना करूं मार्च में मैं उससे 200 प्रिंट करा लू जून में मैं 500 करा लू सेप्टेमबर में मैं 20 करा लू तो उसने क्या किया एक standing offer दे दिया मुझे कि this will be the price अब जब मैं order करूंगा कि भाईया इस मैंने मेरे को इत्ते करके दे दे that is acceptance that is acceptance of the standing offer अब वो bound है मुझे देने के लिए क्योंकि उसने offer मुझे क्या दिया था कि पूरे साल 2024 में आपको जितने भी ब्रॉशर प्रिंट कराने आप मुझे से कराईए मैं 50 रुपे के रेट में आपको दूंगा that was his offer that's called standing offer जो continuing होता है अगले एक साल के लिए अब जब जब मैं उसमें order प्लेस कर रहा हूं कि भया इस मैंने मेरे को 50 चापके दे इस मैंने मेरे को 100 दे दे that is an acceptance यह होता है आपका standing offer तो इस concept को भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा ठीक इसके अलावा offer में एक और important चीज है जो हमको थोड़ा ध्यान रखना है और इस invitation to offer में कुछ और cases है जो थोड सब्सक्राइब को इसको जरा समझ लीजिए इस केस में यह है 1893 का केस and it is also popularly known as bumper hall pen case किस नाम से जाना जाता है bumper hall pen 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 bumper hall pen इसमें होता क्या है एक land होता है एक piece of land होता है जिसका नाम होता है bumper hall pen उस land piece of land का नाम था bumper hall pen अब इसमें होता यह है कि एक person जो owner है उसको एक telegram लिखता है जैसे माल लिजे यह bumper hall pen है and this belongs to B B को यह land belong करता है यहां से A जो है यह एक telegram करता है किसको B को B को inform करता है कि भाई क्या आप इस land को sale करोगे उसने क्या लिखा अपने telegram में कि क्या आप इस land को sale करोगे और अगर sale करोगे तो what will be the lowest price उसकी सबसे कम price क्या होगी क्या आप इसको sale करोगे और अगर sale करोगे तो lowest price क्या होगी यह इसने telegram किया बदले में B ने reply किया बदले में B ने reply किया कि the lowest price for this land will be x amount कोई भी एक amount मान लेते है पर पाँच लाख रोपे पर मान लेते है इसने कोट किया कि जो lowest price इसने क्या कोट किया जो lowest price होगी वो पाँच लाख रुपे होगी A ने फिर एक telegram कर दिया और इसने बोला yes I accept I accept five lakh rupees पाँच लाख में आप मुझे दे दो I accept your offer और मैं ready हूँ पाँच लाख देने के लिए बाद में भी मना कर देता है किता भी आपने lowest price मांगी थी हमने वो बताई है हमने यह थोड़ी बोला खरीद लेंगे जो बी ने लिखके भेजा कि lowest price इसकी पाँच लाख होगी वो कोई acceptance नहीं है उसने सिर्फ यह बताया है कि इसकी जो lowest price होगी वो पाँच लाख है और फिर जो इसने दिया कि ठीक हम पाँच लाख में खरीदने को तयार है that's basically an offer जब इसने कहा कि मैं पाँच लाख रुपे में वो piece of land खरीदने को तयार हूँ that's an offer and now it is up to be whether he wishes to sell it or not यह जो तीसरा communication था that was offer उसके पहले जो था that was all invitation to offer that was not offer और इसी लिए यह जो obligation है binding नहीं हुआ yeah that was the case and it is important regarding invitation to offer I hope that is clear इसके बाद आजाईए यह एक चीज हो गई इसके बाद एक चीज और important है offer के अंदर ही और वो है आपका implied और express ब्रीफ में समझ लेते हैं बहुत जादा उसकी detail में जाने की ज़रुवत नहीं है क्योंकि आपको बस यह समझना है कि valid offer होना चाहिए वो चाहे implied हो या express हो इससे बहुत मतलब या फर्क नहीं पड़ता तो यह जो offer है express कब होता है यह तो express भाई यह तब होता है जब words में हो written हो जब words में किया जाए कैसे words या तो oral या written दोनों तरीके से लिखके या बोलके जब किया जाएगा words में तो वो express होगा दूसरा होता है आपका implied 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 कैसे होता है आपके conduct से होता है implied जो होता है वो conduct के थुरू होता है जैसे आपने वो example बड़ा ही common इसमें चलता आपने सुना होगा या आप ट्रेंज से उतरे आपने सामान जैसी platform पे रखाए पुली आया लाल कपड़े पहन रखे उसने बैच वाज लगा रखता है वो आया उसने आपका सामान उठाया उठाके चलने लगा आपने उसको रोका नहीं बाहर ले जाके वो आपका अपने कंडक्ट से वो कुली दिख रहा था आपको उसने जब आपका सामान उठाया उसके कंडक्ट से ओफर था कि भाई मैं आपका समान बाहर तक कहुंचा रहा हूं और जो भी मेरे चार्जेस होंगे वो आपको पे करने हैं आपने इंपलाइड ली उसको एक्सेप्ट किया आपने उसको रोका नहीं इसका मतलब आपने क्या किया आपने इंपलाइड ली उस ओफर को एक्सेप्ट कर लिया तो यहां offer acceptance दोनों implied हो सकता है और यह होते हैं implied contract बनते हैं यहां से क्या बनते हैं implied contract यहां पर एक question और यह भी आता है कि auction की जो bidding होती है वो implied है या express है तो थोड़ा सा debatable रहता है यह topic but as per my opinion जो bidding है वो implied offer है तो आप उसमें price बोलते हैं या आप शो करते हैं कई बार cardboard से शो करते हो आप 50,000 20,000 जो भी है वो तो implied है आप समझ रहें लेकिन बात यह नहीं है कि क्योंकि आपने न कोई term discuss नहीं किये वो सब implied होता है कि जिसकी highest bid होगी उसको मिलेगा यह सब already implied होता है यहाँ पर आपने सिरफ price बोली इसलिए वो express हो जाए ऐसा generally नहीं होता इसलिए auction में जो bidding होती है उसको in general implied ही माना जाता है दो इस चीज और होती है offer में ही offer का ही एक और classification है जो काफी important है specific offer और general offer यह important specific और general offer दो तरीके के होते है जन्रल सो भाई specific offer और general offer specific offer क्या होते हैं जो एक ascertained person को दिये जाएं किस person को ascertained ascertained मतलब identified identified एक single बंदे को मैंने आप में से किसी एक को यह offer दिया कि भाई मैं आपको अपना mobile phone 10,000 में बेचना चाहता हूं that is a specific offer general offer क्या होता है जो public at large को दिया जाए जो जन्ता जनारदन को एक खट्टे दिया जाए कि माल लेजिए एक class में जिसमें 20 बच्चे बैठें वहां मैं किया रहा हूं भी है जिसको भी phone खरीदना 10,000 में बेच रहा हूं ले सकते हो आप that is a general offer क्योंकि it is addressed to the public at large जब एक असर्टेंड specific वेक्ति को जब मैं देता हूं then it is called specific offer अब इस general offer के concept को थोड़ा सा हमको समझना यह दर से कुछ questions बनते हैं general offer में acceptance का communication जरूरी नहीं है आप acceptance communicate करें जरूरी नहीं है अगर आपने कोई condition फुल्फिल कर दी है तो भी उसका acceptance हो जाता है जैसे लालमन शुकला वाला example जैसे मान लीजिए कि मेरा phone खो गया मैंने newspaper में add दिया description दिया यह यह phone है इस जगे से गायब हुआ है और कोई भी व्यक्ति जो इस phone को ढूंड के लाएगा उसको मैं 2000 रुपे reward दूँगा मैंने यह advertisement दिया newspaper में कि मेरा यह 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 phone इस जगे से इस दिन खो गया है जो ढूंड के लाएगा 2000 रुपे का reward में उसको दूँगा अब यह general offer है कोई भी व्यक्ति इसको comply कर सकता है कोई भी इससे ढूंड के मुझे लाज सकता है अब वो जब ढूंड के मेरे पास लियाएगा तो मैं उससे यह नहीं बोल सकता कि भाई यह तेरे साथ तो मैंने contract नहीं किया क्योंकि मेरा जो offer है general है और general offer का acceptance communicate करना ज़रूरी नहीं है जो व्यक्ति इस offer को accept कर रहा है कि हाँ भाई अब तो सबने accept कर लिए हम ढूंड के लाएंगे तो हर वक्ति मेरे को phone करके यह नहीं बताएगा कि हमने सारा आपको offer accept कर लिया हम ढूंड के लाएंगे इसा जरूरी नहीं है आप phone ढूंड के ले आईए जो condition है general offer में आप वो comply कर दीजे acceptance मन लिया जाएगा लेकिन offer क कि जानकारी आपको होनी चाहिए जो लालमन चुकला में हुआ था कि servant को जानकारी ही नहीं थी और वो ऐसे ढूंड लाया ठीक तो जानकारी होते हुए अगर आप ढूंड के लाएं हैं तो आप बिलकुल entitled हैं उस reward के लिए और इस से related एक बहुत important question है एक बहुत important case है जो यह अहां आता है आपका इस general offer से related आप में से कोई नाम बता सकता है उस important case का मुझे कारलेल वर्सस कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी डाट इस वेरी important कारलेल वर्सस कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी जनरल ओफर के इसी concept को समझाता है कि जनरल ओफर के case में communication जरूरी नहीं है इस case में होता यह है एक company होती है जो अपनी एक smoke ball बनाती है जिस और उनका ये दावा होता है कि जो इस smoke ball को use करेगा उसको influenza नहीं होगा ठीक जो इस smoke ball को use करेगा उसको influenza नहीं होगा और अपनी seriousness दर्शाने के लिए उन्होंने bank में एक amount भी deposit करा दिया था price money रखे दी गार कि उसके बाद भी किसी को हो गया तो आपको ये पैसे देंगे और वो बैंक में जमा भी करा दी जिस लीगल इंटेंशन भी दिग गया तो भाई आप उन्होंने जब ये offer दिया जन्रल उपर तो यहां पर मिसस कारलिल जो थी उनको उन्होंने वो उसके बाद भी उनको इन्फ्लेंजा हो जाता है तो वो सूट फाइल करती है अपना अमाउंट क्लिम करने के लिए तो company कहती है साब आपके साथ तो हमने contract किया ही नहीं इन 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 दिस केस दे कोड हेल दाट कि भईया जन्रल उफर में आपको acceptance का communication जरूरी नहीं होता comply कर दी है condition मान लिया जाएगा ओफर जन्रल होता है लेकिन contract आपका हर उस व्यक्ति के साथ हो रहा है जो इस condition को comply कर रहा है और आप bound है वो पैसा मिसस कारलिल को देने के लिए ताट वाज कार्बोलिक वर्सस कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी very important judgment on general offer एक थोड़ा सा conceptual चीज भी इदर समझेगा invitation to offer और general offer के बीच में ना कई बार confusion होता है newspaper का जो advertisement होता है वो invitation to offer है या general offer है इसका कोई absolute answer नहीं हो सकता it depends कि वो ad किस nature का है जैसे मैंने आपको कहा कि मेरा mobile phone खो गया मैंने facebook पे ad डाल दिया newspaper में ad डाल दिया कि भाई मेरा ये ये phone खो गया जो लाके देगा उसको मैं 2000 रुपे नगत पुरुसकार दूँगा ये general offer है अगर माल लिजे मैंने newspaper में या कहीं किसी platform पे एक ad डाला कि भाई मेरे पास एक गाड़ी है जो मैं sale करना चाहता हूँ 5 लाक रुपे में और मैंने उसका पूरा description दे दिया ये ये model है इत्ती चली है सारी जानकारी दे दी और मैंने लिख दिया जो भी interested हो मेरे से जंबर कर ले is it an offer is it a general offer और an invitation to offer बताईए जरा दोनों समझा दिये है थोड़ा बताईए एक तो वो वाला एड जिसमें phone खो गया है मैंने लिखा जो भी phone ढूंड के लाएगा उसको 500 रुपे नगत पुरुसका that's a general offer यह क्या है जहां मैंने एड दिया है आयूशी कह रही है sir what about matrimonial ad it is similar to matrimonial मैंने गाड़ी का एड डाला है आप अपना भी डाल सकते हैं लोग डालते हैं matrimonial यहां तक पड़े हैं यह किया है उस अब डालते हैं आप जानकारी अपनी फिर interested candidates को आप invite करते हैं that is an invitation to offer please remember this is invitation क्यों invitation क्योंकि वो final willingness नहीं है मैंने लिखा कि मेरी यह गाड़ी है पांच लाग रुपे में बेचना चाहता हूं अब उसमें जो भी आ रहे हैं pick मैं decide करूँगा किसको देना नहीं देना आप पांच लाग लेके भी आगा है मैं मना कर दूँगा आपको नहीं दूँगा अब उसमें there is no scope वो finality है finality है उसमें लेकिन यह जब मैंने एड डाला है कि जो भी इंट्रेस्टेड हो आँ इसी आड में अगर मालो मैं यह कर दूँगा यह यह गाड़ी यह फोटो भी अप्लोड कर दी वीडियो भी लगा दिया जिसको खरीदना पांच लाग रुपे ज जो जनरल एड होते हैं यह सब क्या होते हैं invitation to offer होते हैं इस तरीके के ads newspaper के यह ध्यान रखिएगा चलिया तो यह हो गया अपना अच्छा एक केस मैं थोड़ा सा skip कर गया इंप्लाइड वाले में एक केस और लिख लिएजिए काफी important है अप्टन रिउरल डिस्ट्रिट कांसल वर्सस पॉविल यह important केस है यह किसका है implied एक्सप्रेस और implied का case है अप्टन रिउरल डिस्ट्रिट कांसल वर्सस पॉविल इस केस में होता यह है बेसिकले कि एक व्यक्ति का फार्म हाउस होता है जिसमें आग लग जाती है वो एक fire services को call करता है एक agency होती है company होती है जो fire brigade का काम करती है fire extinguisher का काम करती है और उन्होंने specified territory declare कर रखी जिसमें वो free services देते हैं एक यह territory उन्हें define कर रखी है जिसमें वो free services देते हैं लेकिन यह जो बंदा था जिसने इनको call करके बताया इसका farmhouse इधर था उनकी free services जहां होती है वो area यह था लेकिन इस बंदे का farm बाहर था लेकिन उसको ऐसा लगता है कि इधर पर भी free है वो phone करके बोल देता है कि भाई मेरे farm में आग लग गई है आप आके उसको extinguish कर दीजिए company के लोग जाते हैं और इसके आग लगी उसको बुझा देते हैं फिर जब इससे पैसे मांगे जाते हैं तो यह कहता है हमने तो इसलिए कर दिया था कि हमको लगा था कि free service है इसलिए मैंने किय था तो court ने यहां held किया कि जब इस बंदेने company की services मांगी है जो defendant है जिसने company की services मांगी है तो वो एक implied proposal था कि आप मुझे services दीजिए और जो आपके respective charges होंगे वो मैं pay करूंगा यह implied proposal उसने दिया था और इसके basis पे ही उस agency ने आके इस fire को extinguish किया है बुझाया है इसलिए वि example of implied offer इसको भी याद रखिएगा तो भाई देखो implied हो गया, express हो गया, specific हो गया, general हो गया इसके अलावा एक form और standing भी हो गया, standing open offer, standing offer या continuing offer एक और होता है आपका cross offer इसको भी थोड़ा असा समझ लीजे, यहां से भी एक free का question बनता है, cross offer होता क्या है वो समझना बड़ा खेल नहीं है, लेकिन उसका impact आपको थोड़ा समझना है, cross offer क्या होता है, cross offer basically इस term से ही determine होता है, cross term से, होता क्या है, cross offer का मतलब माल लीजिए, A ने एक offer दिया किसको B को, और same identical offer B ने भी, identical, similar नहीं, दोनों में different, similar मतलब उसके जैसा, identical मतलब exactly the same, same offer B ने भी दिया at the same time, जैसे माल लीजिए, A ने एक letter लिखा किसको, B को, एक letter लिखा, इस letter में A ने क्या किया, A ने लिखा, कि भाई मेरे पास जो Samsung का phone है, वो Samsung का phone में 10,000 रुपे में तुम्हें बेचना चाहता हूँ, ये letter इसने भेजा किसके पास, B के पास, at the same time, B ने letter लिखा A को, और उसने भी उसमें ये लिखा, कि भाई तेरा जो Samsung का phone है, क्या तू मुझे वो 10,000 में बेच सकता है, क्या बेचेगा 10,000 में, same identical terms हैं दोनों के, A ने B को letter भेजा, कि मैं अपना Samsung का phone 10,000 में बेचना चाहता हूँ, B ने लिखा, कि क्या भाई तू अपना Samsung का phone मुझे 10,000 में बेचेगा, अब एक letter इसके पास पहुचा, एक letter इसके पास पहुचा, इसको अपन कहते हैं cross offer, cross क्यों, क्योंकि दो identical offer एक दूसरे को during transit cross कर रहे हैं, इसलिए इनको कहते हैं cross offer, identical होने चाहिए terms, ये ध्यान रखिएगा, so जब दो identical offers एक दूसरे को cross करते हैं, उसको कहते हैं cross offer, लेकिन सर आप हमको ये पढ़ा क्यों रहे हो, time pass नहीं कर रहा हूँ, यहां से सवाल के आता है, कि cross offer, क्या एक binding contract होता है, क्योंकि identical बात इसने लिखी, और इसने भी वाई चीज लिखी, क्या इसकी लिखी हुई बात को अपन acceptance मान सकते हैं, भाई क्योंकि सेम बात इसने यहां लिखी, उसने सेम बात यहां बेजी, तो क्या इसको acceptance मान के, एक binding contract माना जा सकता है, कि अब यह bound है, अपना phone बेचने के लिए, और भी खरीदने के लिए, the answer is no, the answer is no, that's the correct answer, cross offer binding नहीं होते, यह अभी भी क्या है, यह अभी भी सिर्फ offer है, भले दोनों ना identical दिया है एक दूसरे को, लेकिन अभी क्या है, सिर्फ offer है, अब इन दोनों में से कोई एक, जैसे ही acceptance देगा, तब वो binding बनेगा, दोनों में से किसी एक को acceptance देना जरूरी होगा यहां, यह इन दोनों में से कोई भी लिख दे, तो वो binding हो जाएगा, अब आजाएए यह ओफर के बारे में, हाँ, इतनी चीज़े मेरे क्याल से, अब अपन आते हैं, थोड़ा acceptance की तरफ, communication की बात तो हमने देख ली, कि communicate होना जरूरी है, लेकिन इससे आगे भी थोड़ा जाएंगे, थोड़ा और चीज़ों को भी communication अभी detail में समझेंगे, लेकिन उसके पहले कुछ basic बातें, acceptance की समझ लेते हैं, फिर दोनों का communication अपन सा मत में complete करेंगे, so देखिए acceptance की बात अब अपन करते हैं, तो acceptance जैसा आपने देखा, एक पर जरा बेरेक्ट फिर से निकाल लीजिए, और बेरेक्ट में section 2 भी देखिए, when the person to whom the proposal is made signifies his ascent there too, the proposal is said to be accepted, proposal accepted कब मान लिया जाता है, acceptance कैसे होता है, या कब इसको acceptance मान लिया जाता है, जब व्यक्ति अपना ascent signify कर दे, एक व्यक्ति जिसने दूसरे को proposal दिया, जिस व्यक्ति के लिए वो proposal था, अगर वो अपना ascent signify कर दे, अपना ascent दे दे, तो उसको हम क्या बोल देते हैं उसको हम बोल देते हैं acceptance अब इस acceptance के बीना अपने essentials है case की बात करी थी किसी ने अभिशेक ने पूछा है related case लिख लो बिटा case इसका भी लिख लो एक case लिख लो cross offer का फिर acceptance बता रहा हूं 10 versus Hoffman case लिख लो of men की spelling देखनों में double F है of men यह case आप लिख सकते हैं cross offer में 1873 1873 आइरन खरीदने के लिए एक व्यक्ति दूसरे को लिखता है लेटर आइडिंटिकल टर्म्स वो भी इसको बेचने के लिए लिखता है cross होते हैं एक दूसरे में उसको cross offer कहते हैं और सेम बात कि यह अभी भी offer ही है कोई एक accept करेगा तब वो बनेगा binding ठीक so that's the case चलिए अब आजाईए जरा अपने acceptance की तरफ तो यह तो आपने समझ लिया कि acceptance मतलब जिस व्यक्ति के लिए आपने proposal दिया है वो अपना assent signify कर दे और जो मैंने आपको अभी थोड़ी दिर पहले कहा था कि जिस प्रपोजल की आप imagination कर रहे हैं जिस प्रपोजल को आप सोच रहे हैं क्या वो section 2 एक हिसाब से valid है तो उसकी कहानी मैं आपको भी बताता हूँ acceptance के अंदर अब जरा acceptance के बारे में कुछ चीजे हैं उनको जरा देखना है हमें वो बहुत जरूरी है section 7 पर आईए acceptance से related section 7 थोड़ा जरूरी पॉइंट है section 7 बात करता है acceptance must be absolute acceptance कैसी होनी चाहिए acceptance हमेशा absolute होनी चाहिए देखो यहां क्या लिखा है in order to convert a proposal into a promise the acceptance must be absolute and unqualified that is very important acceptance should be absolute and unqualified absolute और unqualified होनी चाहिए इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब यह होता है जो proposal है as it is accept होना चाहिए उसमें modifications या changes नहीं होने चाहिए qualify कर देने का मतलब changes कर देना changes नहीं होने चाहिए absolute मतलब as it is जैसे का तैसा acceptance होगा तभी वो जैसे मान लीजिए आप जिस proposal के बारे में सोच रहे हैं उसी को ले लेते हैं आपने एक व्यक्ति को proposal दिया सामने वाले ने as it is accept ने किया सामने वाले ने बोल दिया we are just friends or let's be just friends तो आपने तो एक अलग proposal दिया था सामने वाले ने उसको as it is नहीं accept करके क्या कर दिया qualify कर दिया that's not a valid acceptance और इसी को हम क्या कहते हैं इसी को बटा हम कहते हैं counter offer इसको क्या कहते हैं counter offer तो यह जो सामने वाले ने friendship का offer दिया ना इसको क्या बोलते है counter और यह merely offer है क्योंकि counter offer मैंने लिखा है this is merely an offer just like cross offer आप bound नहीं है इससे तो आपको ऐसा लगता है कि आप उससे bound है actually होते नहीं है you can look for other things in life आप bound नहीं होते उससे क्यों क्योंकि that is merely a counter offer now it is up to you whether you accept it or not मैंने आपको offer दिया कि भाई मैं आपको Judiciary Foundation course पढ़ाऊंगा 80,000 rupees में मैंने आपको कहा मैं आपको course पढ़ाऊंगा कित्ते में 80,000 rupees में आपने का यहार सर अस्ती तो नहीं दे पाएंगे ऐसा करो आप discount दे दो 60 में पढ़ा दो तो आपने अब यह जो बोला कि सर 60 में पढ़ा दो that is a counter offer that is not an acceptance अगर आप कितने सर मैं 80 तो नहीं दे पाऊंगा लेकिन मैं 60 दे सकता हूं को that is merely a counter offer that's not an acceptance क्योंकि वह absolute नहीं है आपने उसमें बदलाव कर दिये अगर मन लीजी आप यह कहते हैं कि सर 80,000 तो ठीक है लेकिन 5 इंस्टॉल्मेंट में दे पाऊंगा मैं इसको यह चार इंस्टॉल्मेंट में दे पाऊंगा 20,000 एक साथ नहीं दे पाऊंगा that is also a counter offer now it is up to me whether I accept it or not मैं reject भी कर सकता हूं क्यों I am not bound by that क्योंकि आपने मेरे offer को as it is accept नहीं किया I hope this is clear counter offer क्या होता है जब acceptance में कोई modifications या changes कर दिये जाते हैं उसको हम कहते है counter offer and I hope this is clear समझ आया भाई तो आप जब offer करते हैं और सामने से reply आता है कि we are just friends तो वो क्या होता है counter offer होता है इसके बाद एक चीज और लिखी हुई है section 7 के clause 2 में that is also very important यह बात है mode of acceptance के कि आपने acceptance दी तो है लेकिन mode क्या है acceptance देने का उसके बारे में भी बात करता है उसको भी यहीं समझ लेते हैं फिर अपन दोनों का communication समझेंगे so be देखिए 7 का be expressed in some usual and reasonable manner acceptance हमेशा कैसे होनी चाहिए usual या reasonable manner में होनी चाहिए कोई भी reasonable mode जैसे मैंने आपको offer दिया phone पे आप phone पे कर लीजिए whatsapp कर दीजिए mail कर दीजिए आके बता दीजिए कोई भी reasonable mode चलेगा लेकिन आगे लिखा है unless unless the proposal prescribes the manner in which it is to be accepted अगर proposal में कोई specific manner लिखा है कि नहीं आपको acceptance इसी manner में देनी है उस case में आपको acceptance उस specified manner में ही देनी है वहाँ पे आप किसी भी usual mode में नहीं दे सकते जैसे मैंने आपको offer दिया और मैंने कहा भई अगर accept करना है तो over mail ही देना acceptance mail के जगे आप WhatsApp कर रहे हैं तो क्या मैं bound होंगा उस WhatsApp वाले acceptance से उसके लिए आगे कहानी लिखी है पढ़िये जरा if the proposal prescribes a manner in which it is to be accepted and the acceptance is not made in such manner the proposal may within a reasonable time after the acceptance is communicated to him insist that his proposal shall be accepted in the prescribed manner and not otherwise but if he fails to do so he accepts the acceptance देको इसको इंदी में समझ लो जो लिखा है बात यह है कि अगर मैंने कोई specific mode of acceptance prescribe किया है और आपने मुझे acceptance भेजी तो है लेकिन उस prescribed mode में नहीं भेजी है किसी दूसरे mode में भेज दी जैसे मैंने आपको कहा कि अगर आपको मेरा offer accept करना है तो mail करना मुझे आपने WhatsApp कर दिया अब इस case में मुझे object करना पड़ेगा एक reasonable time में कि आपने जो acceptance भेजी है WhatsApp पर भीजी है और मुझे acceptance चाहिए थी mail पर आप वो भेजेंगे तभी मैं bound होंगा या मुझे वो आप भेजिए ये बात अगर मैं आपको notify कर देता हूं तो मैं आपकी उस WhatsApp वाली acceptance से bound नहीं होंगा लेकिन अगर मान लीजिए आपने acceptance किसी भी usual manner से भीज दी let's say WhatsApp अगर मैंने उस पर object नहीं किया तो मान लिया जाएगा that I have accepted your acceptance मैंने उस acceptance को accept कर लिया है ये मान लिया जाएगा इसलिए जो mode मैंने prescribe किया है अगर आपने उस mode में acceptance नहीं दी है उस manner में नहीं दी है तो it is my duty to object on that I hope you are getting this अगर मैंने object नहीं किया तो मान ल कर लिया है that's clause B of section 7 चलिए अब आ जाते हैं अपन थोड़ा सा दूसरे एक discussion की तरफ जो है हमारा communication के regarding और जो बहुत ही important discussion है इस offer और acceptance से related ठीक है एक मिट जरा में एक बार यह चेक कर लूँगे कहीं कोई essential छूट तो नहीं रहा इसके अलावा कुछ ठीक है एक चीज़ और ध्यान रखिएगा एक और case इसके regarding है क्योंकि important तो एक चीज़ यह और ध्यान रखिएगा कि यह जो acceptance है यह acceptance उसी व्यक्ति द्वारा होनी ओफरी द्वारा ही होना चाहिए offer को offer कौन है जिसको offer दिया गया है तो जिस व्यक्ति को offer दिया गया था वो ही acceptance communicate करेगा कोई दूसरा नहीं जैसे मान लिजे, आपने एक व्यक्ति को प्रपोजल दिया, जिस व्यक्ति को आपने प्रपोजल दिया, वो तो आके आपको acceptance नहीं दे रहा है, उसका कोई friend आके आपको बता रहा है कि यार भाई वो तुमारा प्रपोजल तो accept हो गया है, तो वो acceptance, valid acceptance नहीं मानी जाएगी, य acceptance हमेशा communicate होनी चाहिए, by the offer to the offerer, या फिर authorized agent है, तो वो कर सकता है, अगर कोई authorized agent है, वो communicate कर रहा है, तो उसे valid मान लिया जाएगा, लेकिन इसके अलावा, अगर कोई तीसरा व्यक्ति ये करता है, तो उस acceptance को valid नहीं माना जाता, इस चीज़ को आप ध्यान रखियेगा, इस से related a case भी है, important उसके fact भी मैं आपको बताता हूँ, अगर आप में से कोई उसका नाम बता पाए, तो please बताईएगा, होता ये है कि एक school में headmaster का appointment होना है, और headmaster के appointment के लिए board का discussion चलता है, कई सारे में वहाँ पे contender थे, उनमें से एक व्यक्ति का नाम, board decide कर लेता है कि हाँ भाई, इस व्यक्ति को हम appoint करेंगे as the headmaster, लेकिन ये decide होता है कि आज meeting हुई है, board की, कल सुबह वो list जारी करी जाएगी, officially, और कल सुबह जब वो list आएगी, उसमें ये बात mention होगी, कि भाईया, कौन choose किया गया, लेकिन बंदे को select कर लिया गया, जैसे हमाल लीजे, A को select कर लिया, A भी एक applicant था उसमें, और A को select कर लिया गया है, कि हाँ भाई, तुमारा appointment होगा, अब A को ये बात, जो board था, जिसमें बहुत सारे लोग थे, उसका एक member, personal capacity में, या private capacity में, वो व्यक्ति जाके, उसे ये communicate क हो गया है, तुमें appoint कर लिया गया है, as the headmaster, और 2-1 दिन में, सारी, कल सुबे तक list भी आ जाएगी, उसमें तुमारा नाम आ जाएगा, लेकिन होता ये कि सुबे जब list आती है, उसमें नाम बदल दिया जाता है, किसी दूसरे को बता दिया जाता है, अब जो A था, वो जाके suit file करता है, किसाब मों तो already accept हो गया था, इनने revoke के से कर दिया, तो भईया, यहाँ acceptance का communication अभी हुआ नहीं है, एको, वो कैसे होना था, official manner में, अभी वो हुआ नहीं है, बोर्ड के किसी member ने आके privately बता दिया, यह valid communication of acceptance नहीं है, बोर्ड को accept करना था, आपका offer, आपने offer किया था, कि आप headmaster बनना चाहते है, बोर्ड को accept करना था, उसने नहीं किया, very correct आईशा, the correct answer is Powell versus Lee, इसको भी लिख लेजिए नाम, Powell versus V, यह भी important case है, Powell versus Lee, Powell versus Lee का year है, 1908, 1908, 1908, that's the year, ठीक, तो यह ध्यान रखियेगा, communication, offeree से होगा, offerer के पास, तभी valid माना जाएगा, otherwise नहीं माना जाएगा, so this case is also important, जैसे आपने देखा अभी कुछ राज्यों में चुना हुए, पता ही नहीं मुखमंत्री कौन बनने वाला है, सब सूच रहे हम बनने वाले है, अब किसी ने privately जाके बता भी दिया, कि आ रहे तुमारा नाम आ गया है, लेकिन पता चला सुबह जब डिक्लेयर हुआ तब कोई और ही आ रहा है, ऐसे गेम हुए, तो वहाँ पर ध्यान रखिएगा ये चीज, आईशा बिटा, जरूरी तो नहीं है, साइटेशन, मैं आपको रेफरेंस के लिए बस बता दे रहा हूँ, ताकि आपको आगे पढ़ना हो इसके fact fact, तो आप पढ़ पाए, बहुत नाम भी भूल जाएंगे तो चल जाएगा, मतलब ठीक है, प्रायरिटी ये है, कि आप नाम citation लिख दे, लिख दे तो बहतर है, ये नहीं याद है, नाम लिख दे, मैं कह रहा हूँ, नाम भी याद नहीं है, रेशो लिख दो, कि एक judgment में ऐसा हुआ था, वो भी काम कर जाता है means में, घबराने वाली बात नहीं, ना लिखने से बहतर है, रेशो लिख दो, याद है तो और बहतर है, ऐसा कोई mandatory requirement नहीं है, ठीक है, लेकिन अगर याद है तो लिखिये नाम, कुछ भी लिखने से अच्छा है, कि नाम, मतलब गलत सलत लिखने से अच्छा है, अगर थोड़ा सा बचते हैं, तो इतना चलता है, तो भाई यह हो गया आपका about acceptance, counter offer यहीं से निकलता है, I hope that is clear, चलो, अब अपन बात करेंगे communication की proposal और acceptance, तोनों के communication की अब अपन बात करेंगे, और यह जो topic है, काफी important है, और मैं सोच के तो आया था आज, कि मैं आज आपको section 9 त मेरा बन था, offer acceptance के साथ consideration डिसकस करना चारा था, लेकिन जितना बड़ा offer acceptance है, उतना ही consideration है, क्योंकि वहाँ priority of contract, priority of consideration, doctrine of promissory, stopel, यह सब वहाँ पढ़ना पढ़ेगा, section 25, तो मेरे को लगनी रा आज हो पाएगा, इसलिए communication भी थोड़ा सा समझने वाला है, तो इसको ही आज म onwards बढ़ेंगे, थोड़ा सा, मैं ने कहा है, बहुत जादा जल्दी में भी मैं नहीं हूँ, एकाथ दिन एक्स्ट्रा भी लगेगा, तो तीन की जगे, चार दिन में करा दूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक, और आप कहें तो थोड़ा सा जल्दी भी करा सकता हूँ, थो इसको थोड़ा समझ लेना, इलस्ट्रेशन बेस्ट क्वेस्टन भी इधर पर बन जाते हैं, इस प्रपोजल के, प्रपोजल या एक्सेप्टेंस के बेसिक ली, कमिनिकेशन से, तो चलिए कमिनिकेशन के लिए जो सेक्शन है, वो है आपका सेक्शन 4, सेक्शन 3 भी पढ़ लीजे, just for reference, कुछ बहुत important नहीं है, उसमें, section 3 है, communication, acceptance and revocation of proposal, ये कहता है, the communication of proposals, the acceptance of proposals and the revocation of proposal and acceptance respectively are deemed to be made by any act or omission of the party proposing, accepting or revoking by which he intends to communicate such proposal, acceptance or revocation or which has the effect of communicating it, 3 basically सिर्फ ये ब्रीफ करता है, कि acceptance कब माना जाए, proposal communicate हो गया, कब माना जाए, revocation communicate हो गया, कब माना जाए, तो किसी भी usual manner में, जहां ये intention दिखे कि आपने communicate किया है और आपका communication का intention है, वो जहां दिखेगा, उसको valid mode मान लिया जाएगा, valid communication उसको माना जा सकता है, असली कहानी है कि communication complete कब माना जाए, ये चालू हो रही है, section 4 से all right, तो आप, लोगों का जो मेरे पास इसके regarding message आया है, वो है कि this is fine, इसी तरीके से चलिए, ठीक है, मैं तो जल्दी में नहीं रहता हूँ, आप ही लोग रहते हैं थोड़ा सा, YouTube पे आपको सब कुछ fast and forward चाहिए जीवन में, बले समझ कुछ ना है, वो अप्रोच के साथ इस crash course में को मैंने deal नहीं किया है, बट वो अलग होता है, वो भी कभी कर लेंगे, ज़रुरत पढ़ने पर, अभी एक बार, पहली बार क्योंकि, शायद YouTube में deal कर रहा हूँ, तो मै यह की दिन लगेगा extra, उससे जादे नहीं, चार दिन में बड़े अराम से करा दूँगा, अब यह भी वो भी में संभावना लेके चल रहा हूँ, हो सकता है, तीन दिन में भी हो जाए, विद्धिस स्पीड उनली, मैं चाहरा हूँ, case-based इधर जादा है, 9-10 section तक जादा है उसके बाद थोड़ा सा light हो जाएगा आपका, जल्दी हो जाएगा portion, बट यह बहुत important सबस्दा सवाल भी यही से बनते हैं क्योंकि, चलिए section 4 निकालिए bare act में, पहले provision पढ़ेंगे, फिर मैं example के साथ आपको इधर communication समझा देता हूँ, section 4 बात करता है, communication when complete, the communication of a proposal is complete when it comes to the knowledge of the person to whom it is made, बहुत simple है, proposal का communication बहुत simple है, एक व्यक्ति होता है, proposal P, एक व्यक्ति होता है, acceptor A, proposal भेजता कौन है, P भेजता है, P प्रपोजल भेज रहा है, एक मिनट, white से घिजवाते हैं, red से क्यों घिजवा दिया, white, प्रपोजर जो है, यह अपना प्रपोजल भेजता है, acceptor के पास, कब मान लिया जाएगा कि प्रपोजल का communication complete हो गया है, तो बहुत simple भाशा में यहां section 4 कहता है, the communication of proposal is complete when it comes to the knowledge of the person to whom it is made, जिसको प्रपोजल दिया जाना है, उसके knowledge में आ जाए, तो मान लिया जाएगा कि प्रपोजल का communication complete हो गया है, तो इसने मान लिजए letter के through भेजा, अगर इसने अपना भी मैं जो discuss कर रहा हूं, letter के through कर रहा हूं, किसी ने telephone पूछा था, वो भी अपन करेंगे, वो बहुत important है, पहले letter से समझ लिजए, क्योंकि जब Indian Contract Act लिखा गया था, उस समय phone exist नहीं करता था, तो मान लिजए, एक letter इसने एक जनवरी को भेजा, एक जनवरी 2024 को इसने letter भेजा, मान लिजए, letter यहाँ पे पहुचा किस दिन, 10 जनवरी को पहुचा, 10 जनवरी 2024, आप बताईए, प्रपोजल का कमिनिकेशन किस डेट पे complete माना जाएगा, एक जनवरी को इसने letter भेजा, और letter receive कब हुआ, acceptor के पास, 10 जनवरी को receive हुआ, अब बताईए, प्रपोजल का कमिनिकेशन कब कम्प्लीट माना जाएगा, as per this definition, so the answer is 10 जनवरी, knowledge में आएगा जब acceptor के, तब माना जाएगा, प्रपोजल का कमिनिकेशन कम्प्लीट, I hope that is clear, अब इधर पे एक सवाल आपका ये भी आता है, कि sir, letter successfully receive हो गया, लेकिन ये ने पढ़ा नहीं, तब क्या कमिनिकेशन कम्प्लीट मान लिया जाएगा, yes और no बताईए, तुरंत comment box में, letter पहुंच गया है, लेकिन पढ़ा नहीं उसने खोल के, हाँ, देखो, किसी ने लिखी दिया, आयूश ने लिखी दिया, वो doubt, चलो, बताओ, सब मैं थोड़ी बताऊँगा, उस तुम भी तो मन लिया जाएगा, letter receive हो गया तो, knowledge में नहीं आया, कुछ लोगों का नहीं कहना है, कुछ लोगों का हाँ कहना है, इसके लिए जाना पड़ेगा, बेटा, illustration, ऐसे सवालों के जवाब, legislature illustration क्यों देता है अपने draft में, ताकि जो बात language से communicate नहीं हो रही है, वो किस से हो जाए, illustration से communicate हो जाए, पढ़ लो जाराप पहला illustration, a proposes by letter to sell a house to b at a certain price, a letter के दे उसरों प्रपोस करता है, b को घर बेचना, the communication of the proposal is complete, क्या लिखा है, when b receives the letter, underline कर लो, receive को, communication कब complete है, जब b ने letter, receive कर लिया है, तो receive हो गया, इसका मतलब communication complete है, इसको कहते है, constructive knowledge, क्या कहते है, constructive knowledge, ठीक है, construe कर लिया जाएगा, कि आपके knowledge में आ गया है, अगर successfully receive हो गया है, तो construe कर लिया जाएगा, मन लिया जाएगा, कि आपके knowledge में आ गया है, illustration इस बात को clearly बता रहा है, कि receive, इसलिए लिखा है word, receive, I hope that's clear, ठीक है भीया, तो इसको हम constructive knowledge भी कहते है, और जैसे receive हो गया letter, काम खत अब आप कहेंगे, sir mail से हुआ है, mail आया inbox में पड़ा नहीं, IT act अभी पड़ा है, दो दिन पहले, उसमें सब था, कब receive मान लिया जाएगा, कब dispatch मान लिया जाएगा, electronic record, system के अंदर आ गया मेरे, receive मान लिया जाएगा, मेरे system से बाहर चला गया, dispatch मान लिया जाएगा, I hope that's clear, telephone पर भी मताईएगा, उसको अलग से बताऊगा, चीक, तो IT act में अपन ने email का देख लिया है, कब complete, that's very simple, कुछ नहीं है, इसमें, simple लिखाए, जैसे ही knowledge में है, game किस में है, तो game है भाई, समझने वाला, वो हमारा है, acceptance के communication में थोड़ा सा लफड़ा है, actually, थोड़ा सा न मे मझे एक ही उसमें आपको सब समझाना है, क्योंकि, proposal का communication आपको समझाना है, आपको मझे acceptance का communication इसी में समझाना है, और revocation भी मैं इसी में समझाना चाहरा हूँ आपको, so देखिए भाई, proposal माल लेजिए, एक जन्वरी को यहां से भीजा गया, इधर, acceptor ने इस proposal को accept किया, बतब इसको मिला, 10 जन्वरी को, मिल गया इसको letter, proposal का, ठीक, that was the proposal, जो ऐसा गया, अब acceptance की बात आईगी, acceptance की बात आईगी, अब की acceptance का communication कब कम भी माना जाए, पढ़ते हैं, section 4, acceptance के communication के बारे में क्या कहता है, तो देखिए, the communication of a proposal is complete when it comes to the knowledge of the person to whom it is made, फिर लेका है, the communication of an acceptance is complete as against the proposer, when it is put in a course of transmission to him, so as to be out of the power of the acceptor, क्या लिखा है, proposer के against, अब देखो, ये ना, दो paragraph में दिया, दो point में दिया है, acceptance का communication, दोनों के against, अलग-अलग होता है, ये proposer है, इसके against, अलग complete होगा, acceptor के against, अलग complete होगा, इस बात को ध्यान रखना, अभी हमने किसका पड़ा है, proposer के against, कब complete होगा, as against the proposer, when it is put in a course of transmission to him, as to be out of the power of the acceptor, देखिए, पहले हम समझ रहे हैं, proposer के against, कब acceptance का communication complete होगा, इसका मतलब क्या है, ये भी समझ लीजे, proposer के against complete होने का, proposer के against complete होने का मतलब ये है, कि ये proposer का bound हो जाएगा, कब इसके उपर binding हो जाएगा acceptance, कब ये bound हो जाएगा, इसको हमने कहा है, कि proposer के against कब complete होगा, चीक, proposer के against complete होगा, मतलब, he is bound by that, that's what it means, अब समझ ये, proposer के against complete तब होगा, जैसे ही acceptance course of transmission में चला जाए, successfully, ऐसे course of transmission में चला जाए, कि वो A के control से बाहर हो जाए, एक letter, proposer ने post किया, A ने receive किया 10 जन्वरी को, तो 10 जन्वरी को proposal का communication complete, इन भाई साब ने acceptance का letter post किया, इन भाई साब ने acceptance का letter, let's say, post किया है 12 जन्वरी को, अब 12 जन्वरी को, जब इनोंने letter of acceptance post किया, कहां करेंगे ये, अपने शहर में, शहर भी लिखते जाता हूँ, क्योंकि साथ में अपन place भी समझ लेंगे, proposer भाई साब बैठे हैं भुपाल में, acceptor भाई साब बैठे हैं किदर, उज्जैन में, क्योंकि इसके पहले मुख मंत्री जी, भुपाल में बैठते थे, मतब बैठते तो अभी भी है, लेकिन भुपाल बैल्ट के थे, तो एक वो रख लिए आपन ने, एक उज्जैन ने, अपहले मुख मंत्री जी उज्जैन के, तो एक्सेप्टर माल लीजे बैठे हैं, उज्जैन में, ठीक, दस तारिक को उन्होंने लेटर क्या किया, पोस्ट किया, किदर पोस्ट करेंगे, उज्जैन की पोस्टल अथॉरिटी, येस, पोस्टल अथॉरिटी के पास, post office में जाके post करेंगे letter तो जैसे ही 12 तारिक को इनके control से बाहर हुई acceptance acceptance कौन देगा? एकसेप्टर देगा जैसे ही इसने letter of acceptance post किया successfully A के control से बाहर जैसे ही successfully post हुआ P के against proposal, sorry P के against acceptance का communication complete हो जाएगा 12 तारिक को ही यह bound हो जाएगा भले ही P को वो acceptance मिले या ना मिले अब देखो 12 को तो इन्होंने यहाँ post किया तो यह acceptance ऐसे आएगी इधर और फिर यह यहाँ से पहुँचेगी कहाँ इधर से यह पहुँचेगी यहाँ भोपार माल लिजिये P ने receive किया है उस acceptance को लेट से 18 जन्वरी को इनने कब receive किया है acceptance 18 जन्वरी 12 तरिक को वहाँ से post हुआ 18 को इनको मिला तो भले ही P को वो acceptance मिला 18 जन्वरी को है लेकिन P bound कब हो गया 12 जन्वरी को इबाउंड हो गया जैसे ही letter successfully course of transmission में गया वैसे ही proposal bound हो जाता है इसके against acceptance का communication complete हो जाता है and I hope that is clear I hope this is clear proposal कब bound हुआ समझ में आ गया भाई yes sorted है अब बात करते है अपन acceptor की कि acceptor के against कब complete होगा acceptance का communication कब acceptor bound होगा इस communication से उसके लिए देख ये second part लिखा है provision का as against the acceptor when it comes to the knowledge of the proposer acceptor के against तब complete होता है जब वो proposer के knowledge में आ जाए acceptance complete कब होता है acceptor के against जब वो proposer के knowledge में proposer के knowledge में कब आया अठारा जन्वरी तो acceptor हमारा कब bound होगा इससे 18 जन्वरी को भले इपोस्ट 12 को कर दिया है लेकिन यहां मिला 18 को तो 18 तारिक को bound होगा कौन ए acceptor अब आपके जहन में एक सवाल आया होगा कि ऐसा क्यों किया गया है इस इंडियन कॉंट्राक्ट अक्ट में ऐसा क्यों किया गया है इस कॉंट्राक्ट अक्ट में इसको थोड़ा समझीएगा आई उसको समझ नहीं आ है एक बार फिर से repeat करता हूँ थोड़ा ध्यान से सुनना और वीडियो बैक करके देख लेना बाद में अगर उसके बाद अक्सेप्टर है वो देगा acceptance जैसे ही कैसे दे रहा है acceptance letter के त्रो जैसे ही एने letter post किया acceptance का pk against complete प्रपोजर के against complete यह आपका कॉंट्राक्ट कहता है यह मैं नहीं कह रहा है इंडियन कॉंट्राक्ट अक्ट में लिखा है कि जैसे ही acceptor के control से बाहर हुई acceptance जैसे इसने letter post कर दिया successfully ये बंदा bound हो गया इसके against acceptance का communication complete अभी ये bound नहीं हुआ है एक अब bound होगा जब ये acceptance यहाँ पहुँचे P के पास P के पास पहुँचेगी तो A के against complete मान लिया जाएगा communication को अब हम communication communication complete और bound होने की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अभी हमें ये देखना है कि कभी ये revoke किया जा सकता है proposal उसको भी अभी समझेंगे इसलिए ये story जब end होगी ना तब एक बार आप बताईएगा आपके समझ आया या सो जैसे ही यहां से letter पोस्ट हुआ पी बाउंड हो गया letter जैसे ही यहां receive हुआ ए बाउंड हो गया acceptance से acceptance का communication दोनों के against complete जैसे इदर पहुंच गया letter that's one thing चीख अब एक चीज और यहां इस communication of acceptance में आपको समझनी है place of acceptance place of contract यहां पे क्या माना जाए किस जगे पे contract concluded माना जाए उज्जैन में या फिर भोपाल में contract concluded किस place पे माना जाए कोई बता सकता है उज्जैन या भोपाल acceptance post हुई है उज्जैन में acceptance receive हुई है भोपाल में acceptor bound हुआ है जब भोपाल पहुचा proposer bound हो गया उज्जैन में ही जैसे लेटर पोस्ट हुआ बताई यह place of contract कौन सा माना जाए भोपाल जहां acceptance receive हुई है आल्राइट तो मुझे लगता है contract की class करना वाकाई जरूरी था है दोनों भी कह रहें हैं लोग बाई देखो लेटर के थूँ जब भी transaction हो रहा है contract जब भी लेटर के थूँ हो रहा है एक बात ध्यान रखना जैसे ही लेटर पोस्ट होता है वैसे ही एक पार्टी bound हो जाती है कौनसी पार्टी प्रपोजर इसी लिए टेलेफोनिक कमिनिकेशन में generally place of contract यह मानी जाती है जहां लेटर पोस्ट किया लेटर के थूँ है अभी अलग से बताऊंगा अभी अपन किसकी बात कर रहे है QUAND पॉस्ट कर दी दस बारह जन्वरी को उसने अपनी एक्सेप्टेंस पोस्ट कर दी कि हाँ भाई मैं खरीदने को तयार हूं पी के पास वह लिटर रिसीव तो अठारा को हो रहा चौदा तारिक को अगर इसका मन किया कि पता नहीं आर वो खरीदेगा कि लिए पी उठा के चौदा तारिक को किसी और को फोन बेज़ देता है क्यों क्योंकि पी के अगेंस्ट कम्यूनिकेशन तभी कम्प्लीट हो गया था जब ए ने इस लेटर को पोस्ट किया था इसलिए हम पढ़ रहे हैं कि communication कब किसकी अगेंस complete होगा आयुश अब थोड़ा सा connect करने की कोशिश करना बिटा क्यों हम इस communication को पढ़ रहे हैं किसलिए पढ़ रहे हैं इस communication कि भाईया ये कब bound हो गया था उस communication से 12 जनवरी को जैसे इसने letter post किया बहले आप तक पहुंचा ना हो अब आप किसी दूसरों को बेच रहे हैं तो पंबंसेट करना पड़े हैं उसके अब पोस्टल कमिनिकेशन में और कहां पर मान लिया जाता है यहीं मान लिया जाता है अब एक बात आपके जहन में हो सकता ही आई हो कि सर ऐसा अत्याचार पी के साथ क्यों हो रहा है कि भाईया इसके पास पहुंच तो अठारा को रहा है हम बांड इसको पहले ही करते रहे हैं 12 तरिक कोई हमने इसको बांड कर दिया जबकि एक्सेप्टेंस इस तक पहुंच रही है 18 तरिक एसा क्यों कर रहे है और क्या यह जेस्टिफाइड है क्या यह इक्विटेबल है क्या यह सवाल आपके जहन में आया कि इस वैक्ती के लेटर पोस्ट करने थे, बाद में कर रहे हैं, आपके जहन में ये सवाल आया है या नहीं आया कि इस गरीब कसांत अत्याचार क्यों हो रहा है, तो मैं आपको बता दूँ, इस गरीब कसांत अत्याचार इसलिए हो रहा है, अब माल लीजिये, ऐसा होता है, अगर ऐसा होता है, कि बारा तारिक को इसने तो लेटर पोस्ट कर दिया, अपनी तरफ से कर दिया, इसको कंफर्म करना पड़ेगा, इसको कंफर्म करना पड़ेगा, कि भाई तू घरीद रहा की नहीं घरीद रहा, उसके बाद यह आगे अक्शन लेगा, क्योंकि उसने अपना काम कर दिया, लेटर पोस्ट करने का, अब आप कहेंगे सर, गलती तो इसकी भी नहीं है, लेटर पोस्ट हो गया, पोस्टल अथोरेटी ने लेटर खो दिया, तो गलती तो इसकी भी नहीं है, जैसे आप उसको बचा रहे हैं कि उसने तो अपना काम कर दिया, लेटर पोस्ट करके, तो इसने भी तो अपना काम किया, तो गलती तो इसकी भी नहीं है, इस पे जादा बोज क्यों, so the answer is because he has initiated the transaction offerer हमेशा transaction initiate करता है इसलिए थोड़ी से responsibility जादा है that is one of the logic behind such things आप एक बात समझ यह यह नहीं आया था आपके पास कोन खरीद ने आप गए थे you were the one इसलिए यह बात हमेशा ध्यान दखना बटा contract में भी और जीवन में always try to be an acceptor rather than a proposal क्योंकि जो प्रपोजर होता है responsibility उसकी जादा होती है आपने किसी को proposal दिया सामने वाले ने accept भी कर लिया अब वो जीवन भर सुनाएगा तुम आये थे हमारे पास हम नहीं गए थे यह जीवन में भी होगा यह contract में भी होगा क्योंकि यू आर्थी वान हुआज initiated the transaction इसलिए मैं आप से कहता हूं कि जिन्दगी में please try always to be the acceptor rather than the proposal अब जितने लड़के इस वीडियो को देख रहे हैं वो कह रहे हैं सब कैसी बात कर रहे हूं क्यों ऐसे जूटे सब ने हमें दिखा रहे हूं आप कि हम भी acceptor बनेंगे कोई हमें proposal दे और हम accept करें इसा होता है उसके लिए आपको थोड़ा काविल बनना पड़े वो आप बनना नहीं चाहते वीडियो देखना है तुमको कैसे करें जुड़ी सिरी क्यारी की कांट्राक्ट पढ़ना नहीं है तो फिर तुम कह रहे हो कि acceptor कैसे बाद है है कि नहीं कि I hope you got the logic थोड़ा सा वो बस इसलिए मैंने बताया सो दाट यू कि रिमेंबर दी communication प्रोबेशन याद रहे इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा logic बस बताया है ठीक समझीएगा जरा तो दाट इस the communication of acceptance प्रपोजर के अगेंस्ट अलग और acceptor के अगेंस्ट अलग क्लियर है ता अब अपन बात करते हैं इसमें टेलेफोनिक की यह किसकी हो गई पोस्टल की बात टेलेफोनिक कोई भी instant mode जिसमें तुरंत कमिनिकेशन हो जाता है इसके रिगार्डिंग एक बहुत important case है अगर आप बता दें तो मजा आ जाएगा केस का नाम बता सकते हो पोस्टल कम सॉरी टेलेफोनिक कमिनिकेशन के बारे में जिसमें बताया गया था कि कब complete माना जाएगा place of contract क्या मानी जाएगी इस पे भी discussion है इसी case में क्या है भाई जल्दी बताओ केस का नाम केस का नाम है भगवान दास versus गिर्धारी लाल and company केस का नाम क्या है भगवान दास versus गिर्धारी लाल and company यह case बहुत important है टेलेफोनिक कमिनिकेशन को लेके भगवान दास versus गिर्धारी लाल गिर्धारी लालन कम्पनी इस इंपोर्टन्ट 1966 का केस है ये देखो भाई इस केस में एक्जाक्टली ऐसा ही एक ट्रांजाक्शन हुआ है और वो ट्रांजाक्शन टेलेफोनिक है इसलिए उसमें डेट्स की जरुरत नहीं पड़ेगी लेकिन डेट्स अभी में एरेज नहीं कर रहा हूँ एक लॉजिक और अपने इदर समझेंगे क्योंकि रेवोकेशन का इसलिए आप माल लेजिए कि इंस्टेड ऑफ लेटर पी ने कॉल किया अब कॉल किया है तो डेट का लफड़ा नहीं है एड दे सेम टाइम कॉल हो जाता है पी ने अपना प्रपोजल फोन के थुरू दिया एको ए ने वहां से अपना एक्सेप्टेंस बोला कम्यूनिकेट किया लेकिन ड्यू टू प्रब्लम इन दी नेटवर्क या इसके यहां बाहर शोर हो रहा था इसलिए वो सुन नहीं पाया और फोन कड़ गया उसने तो कम्यूनिकेशन कर दिया फोन पे बट किसी वज़े से पी जो है वो उस कम्यूनिकेशन को सुन नहीं पाया अब आप बताईए क्या acceptance का communication PK against complete होगा जैसा letter में होता है letter में क्या होता है जैसे ही letter post हुआ आप तक पहुचे है ना पहुचे क्या टेलेफोनिक में भी ये logic applicable होगा so the answer is no इस बात को बताया गया है भगवान दास वर्सस गिरधारी लाल में कि जब टेलेफोनिक मोड के थ्रू कोई भी ऐसे मोड के थ्रू जहां human intervention नहीं है postal authority में न human intervention होता है human agency involved होती है और टेलेफोनिक में क्या होता है at the same time communication होता है यहां से आपने बोला सामने वाले ने सुन लिया ऐसे cases में ऐसे cases को at par treat किया जाए to physical communication टेलेफोनिक को उसी तरीके से treat किया जाना चाहिए यह इस case में कहा गया और यहां दोनों party bound तभी होंगे जब भी successfully सुन लेगा acceptance उसने जो दी जब इस तक successfully पहुँचेगी तभी यह भी bound होगा पहले bound नहीं होगा यह टेलेफोनिक के case में यह पहले bound नहीं होगा postal में होगा as per section 4 लेकिन टेलेफोनिक में यह भी bound तभी होगा जब यह सुन ले जाएगी तभी bound होगा अब यहां जो main question था वो place of contract को लेके था बताइए ज़रा place of contract क्या माना जाएगा आप postal की बात नहीं कर रहा हूँ postal में अपना already conclude कर चुक है टेलेफोनिक में place of contract क्या माना जाएगा उज्जैन की भोपाल acceptance को बोला गया है communicate किया गया है उज्जैन में और acceptance को receive किया गया है यह सुना गया है भोपाल में बताइए contract concluded किदर माना जाएगा तो भीया गिर्धारी लाल भगवान दास वर्सस गिर्धारी लाल में court ने यही conclude किया कि इस case में place of contract भोपाल होती है जहां communication receive किया गया है जहां acceptance receive करी गई है वो होगा खामगाओं रहंदाबाद का basically इसमें है पैदे भोपाल उज्जैन से आपको वो बात समझाई है concept exactly same है और यह case important है ठीक है टेलेफोन एक के लिए तो place भी समझा गई कब complete होता है यह भी समझा गया अब बात करेंगे थोड़ी सी अपन revocation की तो थोड़ा यह मैं आटा दे रहा हूँ जो काम का नहीं है भगवान दास वर्सस गिर्धारी लाल अब नदेट्स थोड़ी सी काम की है अपने क्योंकि अब अपन बात करने जा रहे हैं यह किस चीज की revocation की बात करने जा रहे हैं देखो भाई revocation कैसे revocation मतलब cancel आपने proposal दिया और cancel कर दिया proposal आपने acceptance दी cancel हो सकती है लेकिन कब cancel होगी आप अपने prudence से भी सोचके देखिए P ने जब A को proposal दिया P के पास option है proposal cancel करने का P कब तक proposal cancel कर सकता है जब तक P bound नहीं हुआ है यह सौर नू भाई यह अगर उसकी acceptance से bound हो गया तब थोड़ी अपना proposal यह cancel करेगा नहीं तो फिर मतलब ही क्या proposal भेजके acceptance लेने का तो अगर एक जनवरी को इसने proposal अपना send किया है और 10 जनवरी को वो proposal accept हुआ है बारा जनवरी को उसने acceptance post करी P bound कब हुआ बारा जनवरी P bound कब हुआ बारा जनवरी इस दिन पे P is bound by the by the acceptance acceptance से bound हो गया तो P acceptance से bound हो उसके पहले यह अपना proposal रिवोक कर सकता है इसके against accept हो proposal उसके पहले तक यह बंदा अपना proposal रिवोक कर सकता है बारा जनवरी के पहले तक यह बंदा proposal रिवोक कर सकता है एक illustration based question आता है कुछ अच्छे states में date के साथ time भी दिया रहता time क्या दिया means में भी सवाल पूछा गया है यह वहाँ पूरा principle explain करना पड़ता आपको time दिया रहेगा एक जन्वरी को इस बंदे ने भेजा दस जन्वरी को एक example से और समझे बारा जन्वरी फिल हाल अपने दिमाग से निकाल दीजे लाओ हटाई देता हूँ तब ही निकलेगा मान लिजिए दस जन्वरी को अच्छा एक सेकंड रोखो ठीक है बारा जन्वरी अपने लिखे रहते हैं बारा जन्वरी दस जन्वरी को proposal रिसे हुआ उसके बाद इसके अब इसको तो acceptance देना है इस भाई ने क्या किया पांच जन्वरी को ध्यान से सुनना थोड़ा सा भी अगर इदर से आपका ध्यान हटा खतम हो जाएगा concept समझ नहीं पाऊगे और दुबारा हमें समझा हुआ है नहीं repeat करके देखना पड़ेगा बहुत ध्यान से सुननना अगले 5 मिनट मेरी बात एक जन्वरी को प्रपोजल इसने सेंड किया रिसीव हुआ दस जन्वरी को इसको ऐसा लगा कि यार मेरे को प्रपोजल रिवोक करना है पांच जन्वरी को इसने लेटर पोस्ट किया पूरा concept समझा दे रहा हूँ यहाँ पे रिवोकेशन का पांच जन्वरी को इसने क्या शेयर किया रेवोकेशन, रेवोकेशन भेजा, ये रेवोकेशन इधर पे रिसीव कब हुआ, रेवोकेशन रिसीव हुआ, सेम डे, बारा जनवरी, और बारा कोई ये क्या कर रहा है, एक्सेप्टेंस भेज रहा है, और बारा कोई इसका रेवोकेशन यहां रिसीव हो रहा है अब इसमें ना time दे दिया रहता है और means में answer लिखने को बोलते हैं कि revocation valid है या फिर acceptance proposal revoke मान लिया जाए या contract binding होगा पी के उपर या आपको बताना होता है उस question में समझना ज़रा 12 जन्वरी को जब revocation यहां पहुँचता है ये revocation पहुँच जाता है दिन के एक बजे कितने बजे पहुँच जाता है एक बजे दिन के इस बंदे ने 12 जन्वरी को जो letter post किया है वो किया है दो बजे दो पैर के दो बजे दो पैर के दो बजे उसने acceptance पोस्ट करी उसके पहले एक बजे इसके पास revocation पहुँच गया है अब आप बताईए क्या P इस acceptance से bound है या फिर इस proposal को revoked मन लिया जाए पी ने तो revocation भेजा 12 तारिक को पहुचा एक बजे और A ने acceptance दे दी दो बजे आप मुझे बताईए लिखके revoked और accepted और accepted लिखके बता दीजे रिवोकेशन मन लिया जाएगा या accepted मन लिया जाएगा गुट गुट समझ में आगया concert भी आपके revoked मन लिया जाएगा क्योंकि revocation पहले पहुच गया उदर revocation उदर पहले पहुँच गया है क्योंकि और यह जो letter of acceptance इसने post किया दो बज़े किया उसके पहले revoke हो गया अब एक revoked proposal को आप accept थोड़ी कर सकते हैं यही काम अगर इसने बारा बज़े कर दिया होता है थोड़ा सा बदल लेते हैं ताकि वो aspect भी समझ लें आप यही काम अगर इसने ग्यारा बज़े कर लिया होता मार लीजी 11 a.m सुबह के ग्यारा बज़े इसने letter post कर दिया और इसके पास दुपैर में सेम डे 12 अरिक को सेम डे एक बज़े revocation पहुँचता है और पहुँचने के पहले 11 बजे उसने letter post कर दिया है अब बताईए revoked और accepted revoked और accepted इस case में proposal revoked माना जाएगा या फिर accepted माना जाएगा contract accepted good, आ गया भाई समझ में हो गया communicate मतलब, ठीक है? चलो, all right एक बार yes लिखके अभी बता दो कि समझ आ गया है यह mains का भी सवाल है जो मैं आपको बता रहा हूँ एक बार yes लिखके बता देजिए कि समझ आ गया पूरा concept proposal कब, communication acceptance कब, revocation कब यही सब provision में लिखा है पहना कंगरीजी में yes, shallow, good अब आज ओ प्रोविजन पढ़ लेते हैं सब यही बातें लिखी है सो भाई देखिए 4 जो communication की बात कर रहा था हमने acceptance और proposal दोनों के communication को समझ लिया उसके revocation की बात अगले paragraph में section 4 में ही लिखी है ज़र बेरेक्ट में पढ़िए तो इसको आप और correlate कर पाएंगे the communication of a revocation is complete revocation का communication कब complete होता है वो देखिए as against the person who makes it when it is put into a course of transmission to the person to whom it is made so as to be out of the power of the person who makes it यह जो पहली वाली line है यह किसको represent कर रही है proposal को क्योंकि अपन किसकी बात कर रहे है अपन revocation की बात कर रहे है जैसे अगर मैं revocation of proposal की बात कर रहा हूँ तो यह बताओ proposal को revoke करेगा कौन proposal को revoke वही व्यक्ति करेगा जिसने proposal दिया है इसके against revocation revocation का communication कब complete मना जाएगा जैसे ही revocation इसके control से बाहर हो जाए पाँच तारिक को पी जैसे ही revocation का letter यहाँ post करेगा revocation से बाउंड हो गया एक upbound हो गा जब एक के पास पहुच जाएगा एक हब बाउंड होगा revocation से जब एक के पास पहुच जाएगा जैसे प्रफोसल था वैसे ही revocation है so as against the person who makes it when it is put in a course of transmission to the person to whom it is made so as to be out of the power of the person who makes it इसके बाद आगे देखए as against the person to whom it is made when it comes to his knowledge एके अगेंस कब एके अगेंस रेवोकेशन कब complete होगा जब रेवोकेशन इस तक पहुँच जाए तो पांच तारिक को इसने लेटर ओफ रेवोकेशन पोस्ट किया, वो लेटर ओफ रेवोकेशन बारा जन्वरी को पहुचा है तो बारा जन्वरी को रेवोकेशन कम्प्लीट होगा एके अगेंस इलस्ट्रेशन सेम दिये हैं एक बार रेट करिएगा, सेम इलस्ट्रेशन जैसा मैंने आपको बताया इसके बाद सेक्शन फाइव पढ़िए ये रेवोकेशन के बारे में बात कर रहा है प्रपोजल और एक्सेप्टेंस दोनों के वो इस कहानी को दर्शारा है कि प्रपोजल रेवोक अगर आप कर रहे हैं तो कब तक रेवोक कर सकते हैं फाइव में लिखा है रेवोकेशन और प्रपोजल और एक्सेप्टेंस अब प्रपोजल में भी रेवोक at any time before the communication of its acceptance, उसके acceptance के communication होने के पहले, और acceptance का communication किसके against होने के पहले, आगे लिखा है, communication of its acceptance is complete as against the proposal, proposal के against, acceptance का communication हो, उसके पहले तक proposal को रिवोक किया जा सकता है, इसके against एक बार acceptance का communication complete अगर हो गया, तो proposal रिवोक नहीं किया जा सकता, इसलिए हमने यह time वाली चीज़ देखी, जैसे 11 बज़े अगर मान लीजिए letter post कर दिया, A ने 12 तरिक को 11 बज़े अगर letter post कर दिया है, रिवोकेशन, सॉरी, acceptance का, acceptance का letter अगर A ने post कर दिया 11 बज़े, और रिवोकेशन का जो letter है, वो इसके पास एक बज़े दुपैर में पहुचा, तो रिवोकेशन बालिट नहीं होगा, क्यों? क्योंकि acceptance पहले हो चुकी है, रिवोकेशन कब बालिट होगा? जब यहाँ पहुच जाए, acceptance का communication होने के पहले, acceptance का communication होने के पहले मतलब, 14 बज़े के पहले, तब माना जाएगा revocation, that's what section 5 says, section 5 का later portion, acceptance के भी revocation की बात करता है, an acceptance may be revoked at any time, before the communication of the acceptance is complete, as against the acceptor, but not afterward, इसको समझेगा, proposal को revoke कौन करेगा? प्रोपोजर करेगा, acceptance को revoke कौन करेगा? acceptor करेगा, वही जिसने acceptance दी है, वही तो अपनी acceptance को खुद withdraw करेगा, या revoke करेगा, तो ए अपनी acceptance को कब तक withdraw या revoke कर सकता है, उसके लिए जो later portion में लिखा है 5K, an acceptance may be revoked at any time, before the communication of the acceptance is complete, as against the acceptor, but not afterwards, acceptor के against जब acceptance का communication complete हो जाएगा, उसके बाद या अपनी acceptance को revoke नहीं कर सकता, इसका मतलब या अपनी acceptance को revoke कर सकता है, जब तक उस acceptance का communication इसके against complete नहीं हो रहा, अब ज़रा example में समझ लेते हैं, ये ने अगर 12 तरिक को letter post किया है acceptance का, और acceptance receive किस दिन हुई है, 18 को, तो एक अब बाउंड हुआ, एक अगेंस का complete हो रहा है, communication, acceptance का communication, एक अगेंस का complete हो रहा है, जब वो प्रपोजर के पास पहुँच रही है, याने की 18 तरिक को, 18 तरिक को, एक अगेंस communication complete हो रहा है, तो 18 के पहले पहले, ए चाहे तो अपना acceptance रिवोक कर सकता है, मालों इसने 12 तरिक को letter post कर दिया, 18 तरिक के पहले, किसी भी speedier mode से, कैसे, किसी भी speedier mode से, अपनी acceptance को ए रिवोक कर सकता है, letter 18 को पहुचा, 15 तरिक को phone कर दे, भाई acceptance भेजे थी, लेकिन उसको मैं रिवोक कर रहा हूं, cancel कर रहा हूं, तो revocation valid हो जाएगा, English law में यह allowed नहीं है, Indian law में है यह, English law में नहीं होता है, ठीक है, लेकिन यहां यह होता है, और हो रहा है, चीक, तो 18 तरिक को, क्योंकि वो, उसके against complete होगा, communication acceptance का, उसके पहले पहले, वो किसी भी और तेज मोड से, रिवोक कर सकता है, I hope that's clear, कोई समस्या इधर नहीं है, illustration पढ़ लेना, एक बार वही लिखे है, six और पढ़ लिजे, revocation how made, क्या-क्या तरीके है, revoke करने के, तो एक तो है notice भेज के, यह जो अपन कर रहे थे, notice भेज के revoke कर रहे है, कि पहले तुमने, proposal का letter भेजा, फिर तुमने एक letter भेज दिया, revocation का, notice की थूर रिवोक किया, section six देखिए, अब proposal is revoked first, by the communication of notice of revocation, by the proposal to the other party, कैसे कैसे proposal revoke हो सकता है, उसके अपन mode पढ़ रहे, proposal को revoke करने का, पहला mode है notice, जो इसमें हमने किया, कि पहले तुमने proposal भेजा, फिर एक notice भेज दिया, कि हम अपना proposal, cancel कर रहे हैं, दूसरा mode, by the lapse of time prescribed in such proposal, for its acceptance, or if no time is so prescribed, by the lapse of a reasonable time, without communication of the acceptance, देखो भई, हो सकता है, proposal कई बार एक समय निर्धारित कर दे, इसने अपना proposal दिया, और एक time दे दिया, कि भईया, इस दिन तक acceptance दे देना, उसके बाद नहीं, तो proposal मेरा revoked हो जाएगा, तो ऐसा proposal कर सकता है, और अगर within time limit, यह अपनी acceptance communicate नहीं करता है, तो proposal revoked मान लिया जाएगा, अब मान लेजिए, प्रपोजर ने date लिखी है, कि भईया, पंदरा जन्वरी के पहले, accept कर लेना, पंदरा जन्वरी के पहले, accept कर लेना, acceptor ने अगर 12 तरिक को letter post कर दिया है, तो बताईए, acceptance valid है या नहीं, प्रपोजर ने लिखा था, कि 15 तरिक के पहले पहले, accept कर लेना, और A ने 12 तरिक को letter successfully post कर दिया है, अभी इस तक पहुँचा नहीं, पहुचा तो 18 को है, तो क्या, acceptance valid है, yes valid है, क्यों valid है, क्योंकि ये किस दिन bound होता है, जिस दिन letter post हो जाता है, उसी दिन मान लिया जाता है, कि communication complete हो गया, और acceptance का communication, अगर within time complete हो गया है, तो वो valid है, चिक, अगर कोई time निर्धारित नहीं है, एक तो ये condition होगी, कि इसने time prescribe किया, अगर कोई time prescribe नहीं किया है, तो acceptance reasonable time में होनी चाहिए, किस time में होनी चाहिए, और reasonable की कोई definition नहीं होती, depending on the individual case, को decide करेगा, कि reasonable समय क्या है, nature क्या है, जिस चीज से related transaction है, perishable goods का transaction है, जो खराब हो सकते हैं, तो time limit कम होगी, कोई ऐसी चीज से जो खराब बरहब नहीं होगी, और जिसमें ज़्यादा समय लगता है, reasonable time accordingly calculate किया जाएगा, तो that is completely the discussion of the court, इसके बाद third देखिए, by the failure of the acceptor, to fulfill a condition preceded into acceptance, अगर माल लेजे, प्रपोजर ने कोई condition prescribe करी है, कि आपको अगर accept करना है, तो उसके पहले आपको ये condition fulfill करनी है, और अगर acceptor वो condition fulfill नहीं करता है, तो भी proposal का revocation हो जाएगा, जैसे इसने बोला कि भईया accept करना है, तो 2000 रुपे पहले paytm कर देना मेरे को, अगर ये 2000 रुपे paytm नहीं करता है, accept तो कर रहा है proposal, बाकी का पैसा बाद में देगा, लेकिन इसने एक pre-condition prescribe कर दी है proposal में, कि अगर तुम्हें मेरा mobile खरीदना है 10,000 में, ये तो मेरा offer है, खरीदना है, 2000 advance देने पड़ेंगे, 2000 अगर ये advance नहीं देता है, तो acceptance valid नहीं मानी जाएगी, प्रपोजर की प्रपोजर की प्रपोजर की प्रपोजर की डेथ हो जाती है, या प्रपोजर insane हो जाता है, और इस बात की जानकारी acceptor को हो जाती है, communication complete होने के पहले, acceptance का communication complete होने के पहले, अगर acceptor वो ये पता चल जाता है, इसके knowledge में ये बात आ जाती है, कि प्रपोजर मर चुका है, या प्रपोजर insane हो चुका है, ऐसे केस में भी प्रपोजल रिवोक्ट माल लिया जाएगा जैसे इसने प्रपोजल दिया प्रपोजल एके पास पहुँचा ए अपना acceptance देता उसके पहले ही P की मौत हो गई और ये बात ए तक पहुँच भी गई ए को पता चल गया है नौलेज में आ गया है कि प्रपोजल मर गया तो अपने आप वो प्रपोजल रिवोक्ट माल लिया जाएगा P के legal representative bound नहीं होंगे P तो bound नहीं है legal representative भी नहीं होंगे क्योंकि प्रपोजल रिवोक्ट माल लिया जाएगा लेकिन अगर माल लीजिए इसने प्रपोजल दिया A ने acceptance दे दिया उसके बाद इसको पता चला कि P प्रपोजल देने के बाद मर गया ऐसे केस में तो contract binding है तब तो ये रिवोक्ट नहीं माना जाएगा क्योंकि रिवोक्ट कब माना जाएगा जब A को ये बाद पता चल जाए कि P मर गया है और ये बाद कब पता चलनी चाहिए acceptance के पहले तो अगर acceptance हो गई है उसके बाद पता चला ये तो मर गया ऐसे में contract fulfill कौन करेगा तो वो पन पढ़ेंगे performance में कि contract perform कौन करेगा ऐसे कि इसमें where P is dead if P is dead तो perform कौन करेगा LR legal representative perform करेंगे ठीक 7 अपन ने पढ़ी लिया है इसके बारे में 8 है acceptance by performing conditions or receiving consideration performance of the conditions of a proposal or the acceptance of any consideration for a reciprocal promise which may be offered with a proposal is an acceptance of the proposal इसको मैंना consideration में बताऊँगा जैसे मैंना आपको अभी promise की sorry agreement की definition में भी एक चीज़ छुड़वाई है ना मैंने अभी सिर्फ आपको ध्यान दिया है every promise is an agreement उसके आगे जो लेखा है every promise and set of promises forming consideration for each other वो portion में छुड़वाया जोकि वो तब समझेंगे जब consideration समझेंगे तो section 8 को भी थोड़ा सा बताऊँगा दो बहुत ज़्यादा important नहीं है लेकिन concept अपन clear करते चलेंगे तो consideration में इसकी भी बात करूँआ section 9 देखिए promises express and implied यह बता रहा है कि promise express और implied दोनों हो सकते है जो अपनने proposal में पढ़ा कि proposal express और implied दोनों हो सकता है क्या लिखा है जब words में किया है तो promise क्या है? आगे लिखाए Words के अलावा कैसे करेंगे? conduct के थूँ जो मैंना आपको example बताएथे कुली-ुली वाले conduct के थूँ अब जब होता है तो वो implied होता है section number याद रखिएगा pre में पूछा जाता है कि contract या promise इंप्लाइड भी हो सकता है, ये कौन से section में दिया है, 9 में दिया है, proposal भी इंप्लाइड हो सकता है, acceptance भी इंप्लाइड, पूरा contract इंप्लाइड हो सकता है, ये बात section 9 में दी है, तो इस तरीके से हमने complete कर लिए है, section 10, 10 भी मैं आपको पड़ा दिया, essential वाला, लेकिन एक topic जो आपने समझा है, तो आज की 3 घंटे की class में हमने एक basic overview लिया पहले contract का, फिर हम offer acceptance पर आये, क्योंकि कुछ additional चीज़ें भी मुझे बतानी थी, फिर offer acceptance हमने discuss किया है, उससे related जितने सवाल बन सकते हैं, सब कुछ हमने discuss कर लिया है, कल से मैं start करूँआ, consideration से, अब essentials को एक एक कर पढ़ेंगे, एक चीज़ ये भी होगी, intention of parties to bar each other legally, legal intent भी होना चाहिए, उसकी भी बात करेंगे, consideration की भी बात करेंगे, और उसके आगे की भी कल हम बात करेंगे, हो सकता है हम, competency भी कल complete कर लेंगे, आराम से, nature of minors agreement वगयरा, वो चीज़ें भी class में हम complete करेंगे, यही सब contract act हमने पढ़ना start किया है भाई, एक बार brief में मैं आपको एक चीज़ दुबारा याद देला दूँ कि हम जो पढ़ रहे हैं Indian contract act, इसको हमने दो category में divide किया था, first was general principle of contract, contract के general principle को एक पार्ट में हम पढ़ते हैं, जो section 1 to 75 दिये हुए हैं, और 124 से जो start होता है, वो special contract है, अ अब इस general principle को भी हमने दो पार्ट में divide किया था, अगर आपने class attend करी हैं तो, वो दो पार्ट किया थे, एक ता formation of contract और दूसरा ता discharge of contract, अब इस formation में हम कई सारी चीज़ें पढ़ रहे हैं कि एक valid contract को form होने के लिए क्या-क्या जरूरी है, तो वो list आपको हमेशा ध्यान रख contract act है हमारा, इसका section 10 भी हमने देखा था, जो कि actually essentials बताता है, कि क्या essentials एक agreement में होने चाहिए, जो इसको enforceable बना देगा, क्योंकि जो section 2H की definition है, contract की, वो clearly कहती है, कोई भी agreement जो enforceable by law होगा, वही contract कहलाएगा, हर agreement जो enforceable by law होगा, वो contract कहलाएगा, कोई भी agreement enforceable कब होगा, जब section 10 के essentials fulfill होगे, तो agreement भी होना चाहिए valid और enforceable भी होना चाहिए, अब agreement को हमने break करके देखा था, कल के class में, कि agreement के लिए क्या-क्या जरूरी है, तो agreement की सारी कहानी start होती है, एक proposal से, या offer से सारी कहानी start होती है, तो अगर मैं आपके लिए sum up करना च contract, तो उसमें कई सारे essentials हमारे पास आएंगे, तो अगर हम essentials देखना चाहिए, क्योंकि वो ही actually हमारे topics है, essentials of valid contract, अब इस valid contract के जो essentials है, वो actually सारे topic हैं, जो हम पढ़ रहे हैं, या जो हमें पढ़ने हैं, तो अब इसमें देखिए, अगर मैं यहां से start करूं कि कौन-कौन से essential, तो सबसे पहले तो there should be an agreement, और वो agreement enforceable होना चाहिए by law, तो agreement की सारी कहानी कहां से चाली होती है, offer और acceptance, या आप इसे proposal भी बोल सकते हैं, so offer and acceptance से ये कहानी पूरी start होती है, और ये topic हम पूरा कल complete कर चुके हैं, offer क्या होता है, उसके सारे variants, उसके type, उसका classification, कब offer या proposal का communication complete होता है, acceptance क्या होती है, क्या essential से एक valid acceptance के, acceptance और proposal दोनों का communication कब complete होता है, दोनों का revocation कैसे होता है, कब उस revocation का communication complete माना जाएगा ये सारी बाते हमने कल complete कर ली थी तो ये जो एक topic है हमारा ये complete हो गया है और ये कहां से आया essential में तो उसको समझने के लिए कल जो हमने discuss किया था कि एक agreement होना चाहिए वही contract बनेगा और agreement का essential है offer और acceptance क्योंकि एक proposal जब accept होता है वो promise बनता है and every promise is an agreement ठीक तो देखिए भाई अब ये तो हमने कर लिया offer acceptance इसके बाद जो अगला essential जिसकी हम बात करने वाले हैं एक valid contract बनाने के लिए एक valid contract को form करने के लिए क्योंकि हम पढ़ रहे हैं formation of contract तो एक valid contract को form करने के लिए जो अगला essential ज़रूरी होता है वो act में as such mention नहीं है Indian contract act म as such mention नहीं है लेकिन क्योंकि contract हम पढ़ रहे हैं तो English law की position भी देखते चलना होता है आपको साथ-साथ English law में यह mandatory essential है Indian law में इस चीज का इस particular essential जिसकी आज हम बात करने वाले हैं start करने वाले हैं जिससे Indian position में अभी भी एक open question है कि भाई यह essential इंडिया में माना जाए या ना माना जाए उसको रखा जाए या ना रखा जाए क्योंकि start out message mention नहीं है कुछ judgments हैं जो favor करते हैं कि हाँ भाई यह essential होना चाहिए लेकिन it is still a open question और मैं जिस essential की बात कर रहा हूं अगले वो है आपका intention intention to create legal obligation किस essential की बात कर रहा हूं intention to create legal obligation पार्टीस का intention होना चाहिए legal obligation create करने का जब मैं और आप इसी चीज़ पर agree हो रहे हैं agreement कर रहे हैं तो हमारा intention होना चाहिए कि हमें एक दूसरे को legally bind करना चाहते हैं भाई आपने कहां sir youtube पे contract पढ़ा दो मैंने कहां पढ़ा दूँगा इस इट लीगली binding contract कि इस इट लीगली binding contract कि बताव यस और नो आपने कहां कि अभी आप कह रहें एनाई पढ़ा दूँगा मैंना contract तो मिली रहा है तो आपकी human demands जो हो never never ending है आप contract के लिए परसान हो रहे थे आप contract पढ़ा लाओ तो आपके रहनाई पढ़ा दूँगा तो क्या इसमें legal intent है देखो एक agreement तो हुआ है हम agree हुए है दोनों एक चीज़ पर आपने proposal दिया मैंने उसको accept कर लिया आपने कहा सा रहनाई पढ़ा दो मैंने कहां पढ़ा देंगे भाई तो proposal acceptance agreement तो हो गया क्या legal intention present है क्या हमारा intention है दूसरे को legally क्या अगर मैं नहीं पढ़ अगर रंजीत के रहा यस अरे इकना मतलवी मत हो भाई है बताईये तो दांसर इस नू यहां कोई लीगल बाइंड ने अपके से डिटरमाइन हो रहा है दिसस्टू बी अंडर सुटू कैसे आप समझ रहे हैं कि लीगली बाइंडिंग नहीं है legal intention absent और जैसे मैं आपको कहा जो consideration वाला point हमारे मेंशन है कि consideration होना चाहिए उससे बहुत सारे यह question already decide हो जाते हैं कि अगर कोई lawful consideration नहीं है तो वो वैसे ही valid नहीं होता है अगर lawful consideration नहीं है तो बट कई बार ये भी होता है कि consideration है भी तो भी parties का intention नहीं था एक दूसरे को legally bind करने का जैसे भाई consideration यहां पे भी है माली जी आपने जो कहा है कि सर नाई पढ़ा दो तो मैंने भी आपके सामने condition रख दी है कि भाई मेरे सब्सक्राइबर बढ़ा दो तो मैं पढ़ा दूआ है तो consideration तो है something for something तो है बट क्या still हमारे बीच में वो legal intention है कि हम एक दूसरे को legally bind करना चाहते हैं अक्षिता न हम भी बता दिया है उसी की मैं बात करने वाला हूं तो देखिए इस चीज़ को समझने के लिए ध्यान रखना कि यह parties के relation से सरफ decide नहीं होता कि दो भाईयों ने contract किया है तो वो कभी legally bind करने का intention नहीं होगा ऐसा नहीं है तो भाई एक partnership firm start करते हैं एक business start करते हैं उसमें वो अपने दोनों के rights और liabilities decide करते हैं तो आप यह नहीं बोल सकते हैं कि महां legal intention नहीं है ऐसा नहीं है क्या आप अपने दोस्त के साथ को legally binding contract कर सकते हैं बिलकुल कर सकते हैं तो यह सरफ parties के relation से सिरफ decide नहीं होगा that can be a relevant factor लेकिन सिर्फ इस पॉइंट पे यह question decide नहीं होता ऐसा क आई सारे cases में कहा गया है थोड़ा सा एक brief discussion इनके बारे में इस particular point के बारे में अपन खरेंगे तो जैसा मैंने कहा इंडिया में still it is an open question कि इस essential को हमें रखना है या नहीं इसमें बहुत important case है जैसा कि अभी अक्षिता ने comment में बताया बहुत important cases intention पे तो आई अपन आ रहे हैं have seen at this point पे हमारे intention to create legal obligation intention to create legal obligation इसमें एक जो सबसे important case है belfer versus belfer that is very important belfer versus belfer that's very important case सबसे landmark judgment है यह इस particular point पे 1919 का है 1990 देखिये इसमें होता क्या है एक husband wife है और अपने holidays में ये दोनो England में इस husband की job है जो husband और wife है husband की job England में है और ये दोनों छुट्टिया मनाने holidays के दौरान salon जाते है एक place है पास में ही वहाँ जाते है और वहाँ जाके wife की तब्यत का भी काफी खराब हो जाती है husband को वापस लोटना होता है अपनी job के लिए तो ये दोनों आपस में agree करते हैं कि husband वापस जाएगा अपनी job के लिए और वहाँ जाके अपनी नोकरी continue करेगा and the wife will be staying in salon itself और husband ये promise करता है इसमें कि वहाँ जाके वो एक amount monthly maintenance के लिए ताकि wife का अपना कर्चा पानी चलता रहे उसके लिए एक amount wife को हर मन्त pay करेगा ये दोनों के बीच में agreement होता है अब इसमें होता क्या है वो चला जाता है नोकरी करने और वहाँ जाके थोड़े भूट time वो pay करता और उसके बाद बंद कर देता है वो maintenance का amount जो wife को भेजना था दोनों के बीच जो agreement हुआ था वो husband नहीं देता है अब wife एक suit file करती है उसको claim करने के लिए उस amount को claim करने के लिए काफी पुराना case है English locker तो वहाँ पे अब ये जब claim होता है तो court के सामने एक important सवाल एक important सवाल ये आता है इस चीज़ के regarding कि भाई यहाँ पे legally bind करने का intention एक दूसरे का था या नहीं तो अब देख ये relationship क्या है दोनों के बीच husband और wife का relationship है और मैंने आप से कहा कि सिर्फ relationship पे आप determine तो नहीं करेंगे लेकिन court ने इस case में held किया कि there was no legal intention there was no intention of the parties to bind each other in any legal obligation वो merely husband ने promise कर दिया था because she is the wife इसलिए a casual promise वो था और वहाँ पे कोई intention नहीं था parties का एक दूसरे को bind करने के लिए legally that was the judgment in welfare versus welfare अब एक case और इसी की तरह है welfare versus welfare के अलावा जोन्स जोन्स वर्सस पाडविटन that is also an important judgment जोन्स वर्सस पाडविटन spelling एक बर चेक करनू अगर मैने गलत तुने लिए है P-A-D-A it is all right Jones versus पाडविटन that is 1969 इसमें होता ये है इस पर्टिकॉलर केस में इस केस में ये होता है कि भाई एक ना डॉटर होती है एक विडो डॉटर होती है एक मदर की तेरे जमदव उसकी एक विडो डॉटर है जो एक दूसरे शहर में मदर अपने अलग रहती है डॉटर अपने दूसरे शहर में रहके अपनी कोई जॉब कर रही होती है ये मदर उससे कहती है कि यार तुम वहां अकेले रहके नौकरी कर रही हूँ ऐसा करो आगे पढ़ाई कर लो बार की तैयारी कर लो इंग्लेंड में जो बार के लिए जो वकालत की जो पढ़ाई होती है वो कहती है कि तुम वो पढ़ाई कर लो और तुम ऐसा करो वहाँ से जॉब छोड़ो और यहां आजाओ मेरे पास यहां आके रहो और उसका एक बेटा भी होता है तो यह कहती है कि भाई तुम यहां आ जाओ और यहां आके पढ़ाई करो आगे की अपनी higher studies के लिए तुम तैयरी करो exam की और तुम अपनी studies को continue करो और तुम्हारा जो खर्चा है उसके लिए मैं तुम्हें एक amount दूंगी और ज जल्दी agree नहीं करती है लेकिन फिर मान जाती है तो मधर यह करती है कि उसको अपने पास बुला लेती है मधर एक घर में रह रही होती है उसके अलावा एक घर उसके पास और होता है तो वह से कहती है तो तो यह खर्चा वह देने लगती है अब थोड़े टाइम तक यह हो जाते हैं लेकिन इसका एक्जाम वो क्लियर नहीं होता है उसकी स्टडिस कंप्लीट नहीं होती है तो यह जो मदर है उसके बाद यह मेंटनेंस का माउंट देना बंद कर देती है अब इसमें और भी फैक्स थे कि वह डॉटर की दुबारा शादी भी हो जाती है वह रिमारे अब फिर कोड के सामने सेम सवाल इंटेंशन टू क्रियेट लीगल उबलेगेशन कि क्या इस प्रॉमिस में दोनों पार्टीज का कोई इंटेंशन था एक दूसरे को लीडली बाइंड करने का वोट दू थिंक वोट दू थिंक एक बार कमेंट में बताओ मझे इस पर्टिक आगे मदर ने बुला लिया ये बोलके कि पढ़ाई करो अब जैसे मान लीजिए आप में से कई सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनका कॉलेज वालेज के बाद कैंपस सेलेक्शन होगया है कॉर्पोरेट में जॉब कर रहे हैं बड़ी आख हमा रहे हैं पैसे लेकिन पेरे चाहे है वह हम उठा लेंगे तुम वापस श्रिफ्ट हो और अपने स्टेट जुडी शिरिक तैयारी करो ऐसा बुलते है ना पेरेंट्स मेरी सला मानो तो इस पर कभी बिलीब मत करना थोड़े दिन देंगे वह उसके बाद जब परीबरी निकला में से फाइनल सेलेक्शन हुआ उसके बाद अपना जीवन आपको खुदी देखना है तो अगर खुद से ही एक्षा हो कि हां मुझे जुडी श्रीक एक्जाम देना तब ही तैयारी करिए बिक्रस कॉम्टेशन एक्जाम्स रिक्वार्स अलोट ऑफ परसेस्टेंस बहुत पेशेंस चाहिए आजकल य लोट अफ टाइम तो इस मित में कई बार अपन ये डिसिजन तो ले लेते हैं तो सेम सम्थिंग लाट हैपन इंडिस इस वेल कि भाई बुला तो लिया कि पढ़ाई कर लो आगे कि फिर जब देखा कि इस तो हरकते ही नहीं पढ़ने वाली तो फिर पेरेंट्स मना कर देते बहुत दिन हो गए तुम्हें पढ़ने के नाम पर तुम आतो गए हो लेकिन दिन भर बैटके तुम सिरुप यूट्योब पर वीडियो देखते हो कि कितनी होती है जज की सेलरी तो ऐसे में तो पेरेंट्स फिर मना ही कर देंगे कि रहन दो तुमारे बसकी नहीं है तुम व पिनियन इस वेल इन दी केस और फेवर उन्होंने भी मदर का ही किया लेकिन डिफरेंट ग्राउंड किया एक मदर आपको इंडिफिनेट टाइम तक आपकी फैमिली की रिस्पोंसिबिल्टी वो नहीं उठाएंगी बट यह जो लीगल इंटेंशन लीगल इंटेंशन वाली यह रिलेशन्शिप क्योंकि फैमिली के बीच का है इसलिए लीगल इंटेंशन नहीं दिख रहा या नहीं है तो मैं आपको एक केस और बता दू या लिखनी रहा हूं याद करने की जरूरत भी नहीं है बहुत इंपोर्टेंट या बहुत लैंडमार्क नहीं है बट जस्ट इसमें घंच संधना इसमें हुता क्या है इसकेस में एक हाज्बंड वाइफ होते हैं इसमें गहर्न करते हैं वो दोनों एक घर को जॉमें इनकरते हैं बाइध हुट ये दोनों इसके joint owners थे, इसके बाद इन दोनों के बीच में थोड़ा अर्ग, मतब थोड़ी सी अन्बन हो जाती है, husband जो क्या करता है, husband बाहर चले जाता है, husband दूसरी जगे रहने लगता है, with another woman, husband इस wife को छोड़के start कर देता है, start living with another woman, separately रहने लगता है, अब इन दोनों के इसके बाद husband और इस wife के बीच एक agreement होता है, दोनों इस बात पर agree करते हैं, कि अगर wife, अब क्योंकि ये जो घर था, joint owners थे, and this house was mortgaged, mortgaged था, loan था इस घर पे, मालने चे एक example ले ले लेते हैं, कि भाईया, पांच लाख रुपे का loan ले रखा था इनोंने, तो husband और wife के बीच जब husband उस घर को छोड़के दूसरी woman के साथ हैना start कर देता है, husband और wife के बीच एक agreement होता है, कि जो rest of the amount है, loan का जितना भी पैसा बचा है, वो पूरा का पूरा पे करेगी wife, आगे का सारा amount पे कौन करेगा, wife पे करेगी, और इसके बदले में husband क्या करेगा, जैसे ही वो loan पूर पे हो जाएगा, वो mortgage end हो जाएगा, यह जो husband है, यह transfer कर देगा घर in the name of the wife, soul owner उसको बना देगा, अभी joint owners है, wife से उसने बोला, loan तुम रीपे कर दो पूरा, तो तुमको फिर में joint owner बना दूँगा, इस promise पे wife तो कर देती है, wife loan रीपे कर देती है, लेकिन उसके बाद, husband जो कर देता है, transfer करने से मना कर देता है, wife जाती है, court के पास, same question आता है, court के सामने, कि promise तो था, agreement तो था, but क्या उसमें legal intention या intention था, एक दूसरे को legally bind करने का, क्या यह intention था, बताईए, आप ही बताईए, क्या इस case में आपको लग रहा है वो intention, एक दूसरे को legally bind करने का, दुशियन के रहा है, आप नहीं देखते हैं, इसे वीडियो, अरे देख लिया करो, ऐसा कुछ नहीं है, time pass के साब से देख लिया करो, है ना, बताएं भाई, इस case में, the court held that, his husband wife बले, merit versus merit में, that there was an intention to bind each other legally, अब कुछ आपके जहन में आया, कुछ click कर रहा है, कि कहां सही है legal intention, इस case में derive हो रहा है, और इन दोनों में वो legal intention absent है, तो यह कहीं न कहीं derive हो रहा है, उस consideration से, क्योंकि wife ने बदले में loan चुका दिया है, पूरा, इस चीज़ के बदले में, कि husband उसको घर transfer करेगा, wife ने पूरा loan चुकाया है, I hope you are getting the point, loan पूरा उसने इस बात पे repay किया है, कि बाद में घर उसको मिलेगा, इस promise पे उसने loan repay किया है, और इसी लिए court ने held किया था, that it is a binding contract और यहाँ पे legal relationship है, तो अब एक बात ध्यान रखना, court ने कई सारे ऐसे judgments हैं, जिन में यह कहा है, कि यह सिर्फ इस से decide नहीं होगा, और quantum of consideration से भी नहीं होगा, कि कितने बड़े पैसा involved है, या किस तरीके का consideration involved है, सिर्फ इस बात से भी नहीं, इसलिए court ने कहा, यह subjective test नहीं, एक objective test होगा, आपको individual उसमें देखेंगे थोड़ा सा, कि क्या intention, एक reasonable point, एक reasonable person की आई से देखा जाएगा, कि इस particular agreement में legal intention है, या न अंकल अपने अपने नेफ्यू से promise करते हैं, कि अगर तुम smoking छोड़ दोगे, तो मैं तुम एक amount as reward दूँगा, और अपने उस promise की seriousness बताने के लिए, वो amount bank में जमा भी करा देते हैं, एक separate bank account में, वो amount जमा भी करा देते हैं, कि अगर तुम smoking छोड़ दोगे, तो वो amount तुम को मिल जाएगा, यह पढ़ा है किसी ने आप में से यह case, तो यहाँ भी court ने held किया था कि भाया legal intention है, अब किस से दिखा यहाँ legal intention, formality से उसकी, कि आपने account में पैसे भी जमा करा दिया, so what I am trying to say is, this will be an objective test, इसके लिए कोई आप standard set नहीं कर सकते कि family relation है, या friends का relation है, तो वो legally winding नहीं हो सकता, ऐसा बिलकुल नहीं, और इंडिया में यह चीज मैंने बार-बार आपसे कह रहा हूँ, it is an open question, क्योंकि हमारे यह stipulated नहीं अलग से, आप section 10 हमने कल पड़ा था, उसमें essential देखे थे, यह essential अलग से mention नहीं है, लेकिन English law में क्योंकि यह एक specified है, यह important essential होता है, इसलिए इंडिया में भी इस question को consider किया गया है, कई सारे cases में, और यह जो cases मैं आपके साथ discuss कर रहा हूँ, यहां यह भी held किया गया कि legal intention absent है, इसलिए यह binding contract नहीं माने गए है, ठीक, तो यह होता है आपका intention to create legal obligation, और उससे related case laws, यह दोनों important है, welfare versus welfare जादा important है, एक आद additional में भी भी बताते जा रहा हूँ आपको case, लेकिन this is the most important case in this regard, चीक, बिल्कुल माने का कोई specific एक चीज़ से आप determine नहीं कर पाएंगे, ओवरॉल context देखना पड़ेगा, parties का intention determine करने के लिए, commercial transactions जो होते हैं, उनमें legal intention generally होता है, जैसे मान लिजिए आपने अपने एक दोस से एक pen लिया, कि भाई आज दे दे, कल वापिस कर दूँगा, आगले दिन वापिस नहीं किया, तो वो सूट फाइल नहीं करेगा, वहाँ legally bind करने का intention नहीं है, लेकिन आप एक stationery से अगर पांच रुपे का pen भी ले रहे हैं और आप उसको बोल रहे हैं भी या, कल पैसे दे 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 आपके, तो वहाँ legally binding हो जाएगा, क्योंकि वहाँ commercial relationship है, वहाँ जो transaction है वो commercial nature का है, तो वहाँ आपका जो intention होता है, वो legally bind करने का generally होता है, ठीक, so that is about intention to create legal obligation, एक important essential, इसके बाद अब अगे बढ़ेंगे एक बहुत important essential की तरफ Indian contract act के और वो है हमारा consideration, देखिए कल हमने आपका था, section 10 में लिखा है, lawful consideration और lawful object होना चाहिए, तो consideration के lawfulness की बाद तो अपन बाद में करेंगे, पहले तो ये समझते हैं कि ये consideration होता क्या है, कि ये consideration चीज होती क्या है, सबसे पहले हमको ये समझना है, और consideration एक बहुत important topic है, मैंने आपसे कल भी कहा था, इसमें कई सा contract, purity of consideration, doctrine of promissory stop, past consideration, 25 के exception, ये सब कुछ important है, प्रीफ में सारे discussions हम लोग करेंगे, अब आप ज़रा इस चीज को पढ़ने के लिए सबसे पहले बेरेक्ट में section 2D की definition देखिए, उस definition से ही सारे essentials निकल के आएंगे, जैसे कल हमने किया था, प्रपोजल की definition के साथ भी, वैसा ही ह हम इस definition के साथ भी करेंगे, तो सबसे पहले बेरेक्ट open कर लीजे, अक्षिता कह रही है कि ये बता दीजिये, किसी ने बोला है कि full bank judgments are part of preliminary, बटा ऐसी information मेरे पास तो कोई नहीं है, syllabus आपके पास भी है, जो मत परदेश हाई कोट ने दिया है, है ना, syllabus आपके पास भी है, अ अब ऐसी यार रोज कुछ न कुछ एक नया फंतरू कोई छोड़ देता है और आप उसके पीछ पागल हो जाते हैं, डीजे इसका prelims अगर आपने देखा हो, डीजे इसके prelims के पहले भी जो strategy वाला session लिया था, बच्चे पागल हो रहे थे किस चीज के लिए, legal aptitude वाले part के लिए, legal current affairs में ही पगलाये हुए हैं, मैंने उस strategy session में भी बहुत clearly ये बात आपको समझाई थी, कि भाईया, आप previous year paper उठाई ये trend देखिये, कुछ एक्दम अदभुद हो, ऐसे chances बड़े कम होते हैं, हो भी सकता, मैं यही नहीं कह रहा, अगर कल को कुछ वैसा हो जाया, तो बहुत हिंदी में समझाई थी ये बात, कि उस चीज का weightage देखो पहले problems में, फिर उसके पीछे पागल हो, और बच्चे लगे हैं, लोज रोज legal current affair पढ़ने में, CPC के 30 questions थे DJS में, वो नहीं बन पाए, CRPC के 25 questions थे approximately, वो नहीं बन पाए, और पढ़ क्या रहे हैं, legal current affair उतना अच्छा है, और मैं intentionally इन सब चीजों पर आपने देखा होगा मेरा YouTube channel आपके सामने है, इस तरह की बातों में मैं इसलिए नहीं पढ़ता, मतलब मुझे को student ये भी बोलते हैं, कि सर ये सब आप discuss क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि मेरे को मतलब है आपके exam में नंबर से, सीधी बात ये है, फोकट के मजे लेके thumbnail बना के वो करने का मेरा intention है नहीं क्योंकि, इसलिए मैं नहीं पढ़ता इन चीजों में, तब भी समझाया था, आज भी समझा रहा हूँ, ये है, साथ नंबर का आना है, इंडियन कॉंट्राक्ट एक, वो फढ़ लो, आठ, आठ, लिखा हुआ है, तो, डीजेस में नहीं लिखा था, तब समझाया था, प्रिवेस येर ट्रेंड पूरा analysis किया था, मैंने आपके सामने यहीं लाइव में, एक-एक subject के question बताये थे, प्रिवेस येर में कित्ते कित्ते आये हैं, उसको आपको समझना नहीं है, वो ही समस्या है गलती लोगों की नहीं है, जो आपको यह सब देते हैं, गलती आपकी है, इसमें, अब इतने नादान नहीं हैं, आप फाशवी क्लास के बच्चे नहीं है, जिसके इस चाल मातने समझना आएं, कि क्या हमारे काम की चीज़ अचार हीं, आप सबर्जस्ती लाचार बने नहीं समझता हूँ आप सब लोग रेजुशन कर रहे हैं कर चुके लोग हैं और मेरी एक्सपेक्टेशन हाई है पूरेंस के मामले में आपके पस खुद इतनी बुद्धी होनी चाहिए क्लिक करते समय किसी लिंक पर कि आपके काम का है की नहीं यह बुद्धी आपके पास में नहीं चाहिए मैं लोगों से भी एक्सपेक्ट नहीं करता कि वो क्यों नहीं करें कोई क्यों ना करें मैं क्यों ना करो मैं भी बनाऊंगा ऐसे वीडियो क्यों ना बनाऊंगा मेरे को भ तुम्हारे पास इत्ती बुद्धी नहीं है कि अगर एक इंस्टिटूट से मैं कहा हूँ रियल रिजल्ट भी है एक बंदे ने अगर फर्स्ट रांग मार भी दी है तो इस बात की क्या गैरंटी है कि तुम वहां पढ़के मार दोगे रांग क्यार तुम्हारे जैसे 500 और देफिनेशन पर में मेरे साथ एक एक शब्द फॉलो करिएगा विल अंडरस्टांड दिस डेफिनेशन कंप्लीटली कंसीडरेशन की पूरी डेफिनेशन देखेंगे उसके एक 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 एसेंशियल की अपन बात करेंगे consideration 2D में देखिए when at the desire of the promissor the promisey और any other person has done or abstained from doing सबसे पहली लाइन क्या लेखी है when at the desire of the promisor तो पहला essential क्या होगा consideration का it should be at the desire it should be consideration should be at the desire of at the desire of the promisor promisor की desire पे होगा हमेशा consideration यह पहला essential है जो 2D की definition से ही evident होता है clearly दिखता है so when at the desire of the promisor तब promise or any other person has done something या तो promise कुछ करे प्रोमिसर की desire पे या कोई और व्यक्ति कुछ कर दे भाई देखिए दो पार्टीज होती है एक promisor एक प्रोमिसी प्रोमिसर जो promise कर रहा है जो उसको accept कर रहा है प्रोमिसी प्रोमिसर की desire पे होगा पहला essential दूसरा consideration furnish promise करेगा यह जरूरी नहीं है कि वो खुद personally करे या तो promise consideration furnish करे या कोई तीसरा व्यक्ति भी कर सकता है यह बात कहां से आ रही है बहुत clearly लिखा है the promise or any other person क्या लिखा है promise or any other person इसका मतलब third person a third party can also furnish consideration under Indian contract act Indian contract act में एक third person भी consideration furnish कर सकता है एक stranger भी stranger to contract stranger to contract can furnish consideration एक stranger जो होता है वो भी consideration furnish कर सकता है ठीक यह बात कहां से आ रही है यहीं लिखे हुई है 2D में बहुत clearly so when at the desire of the promise or the promise or any other person has done or abstained from doing अब यह जो आगे पूरी कहानी इसको समझना has done or abstained from doing या तो वो कुछ कर चुका है या खुद को abstain कर रहा है abstain वाली कहानी proposal में मैं समझा चुका हूं दुबारा repeat नहीं करूँ है यह past में भी हो सकता है present में भी हो सकता है और future एक promise भी आप दे सकते हैं अभी कुछ नहीं कर रहे हैं लेकिन promise दे दिया आगे देखिए so the promise or any other person has done or abstained from doing यह जो लेखा है abstained from doing or does or abstain from doing does or abstain from doing that is present already done वाला past हो गया does or abstain from doing present हो गया उसके आगे लेखा है और promises to do or to abstain from doing यह फिर promise करता है कि वो करेगा that's future so consideration can be either past it can be present or it can be future तीनों तरीके का consideration Indian contract act में valid है कुछ आप मेरे लिए already कर चुके हैं वो भी consideration माना जाएगा कुछ आप मेरे लिए present में कर रहे हैं वो भी consideration है आप मुझे अभी कुछ मत करिए मेरे लिए आप promise कर दीजे कि आप करेंगे that is also a valid consideration चीक आगे लिखाए एक्ट और abstinence और promise is called a consideration for the promise तो 2D की definition को अगर आप analyze करने देगे जनरल language में तो consideration क्या होता है something for something मैं आपके लिए कुछ करूँगा बदले में आप मिरे लिए कुछ करेंगे मैं आपको पढ़ाओंगा आप मुझे fees देंगे आपके लिए जो consideration है वो मेरी teaching है मेरा पढ़ाना है मेरे लिए consideration आपकी fees है that's how consideration operates in any agreement इसको कहते हैं quid procure something for something चिक definition जो exact legal definition है वो आपकी 2D में है और जैसा आपने देखा आपके सामने ही मैंने उस 2D की definition में से तीन essential carve out किये है पहला है it should be at the desire of the promise सा दूसरा है stranger to contract can furnish consideration क्योंकि लिखा है promise or any other person और उसके बास past present or future तीनों तरीके से यह consideration हो सकता है देखिए अब इन तीनों essentials को एक एक करके अपन brief में समझेंगे कुछ cases है इन से related उसको समझना है past consideration बहुत important है उसको आपको समझना है क्योंकि अभी हमें इसी के साथ section 25 भी पढ़ना है अभी तो हम सिर्फ essential समझ रहे हैं इस consideration के तो इसका जो पहला point है इसको समझिए जरा at the desire of the promisor प्रोमिसर की desire पर होना चाहिए अगर consideration promisor की desire पर नहीं है तो वो valid consideration नहीं माना जाएगा इसके regarding एक case है जो आपके लिए example का काम भी करेगा कि कैसे इस बात को हम समझें यहां की consideration promisor की desire पर ही हो ना चाहिए आप इसका नाम कोई बता सकता है तो कोटोएंट लिख दीजिए क्या है किसका नाम कि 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 दूर्गा प्रसाद वर्सेस कि का बल्डेव कि दूर्गा प्रसाद वर्सेस बल्डेव तो आप निंपोर्टन केस आंठ पर्टिकॉलर पॉैंट यह इसका अठरा सौटी केस है यह देखिए दुर्गा प्रसाद वर्षिज बलदेौ में अच्छुली होता क्या है कि जो एक प्लेस पे जो वहां का collector होता है वो एक व्यक्ती को order करता है एक constructor को order करता है building बनाने वाले व्यक्ती को order करता है builder को order करता है कि भाई तुमें काम करो कुछ shops बना दो market में ठीक, देखो, समझना, क्या हुआ था इधर पे वहां का, जो collector था collector ने order दिया किसको order दिया, उसने order दिया builder को, क्या करने के लिए builder को बोला, भीया, कुछ दुकाने बना दो कुछ shops बना दो, market में, construct कर दीजिए collector के order पे इसने वो shops construct करी, इसके बाद यह हुआ कि कुछ लोगों ने इन shops को occupy किया seller बोल लेते हैं अपनों को yes, अब ऐसा ही एक seller था जिसने shop को occupy किया था, भाई, बना के किसने दी, builder ने, किसके कहने पे collector के order पे उसने इस shops construct करी, कि भाई, market है, उसमें में shops बनवानी है, तुम बनाओ, इसने shops बनाई, अब इन shops को जो occupy कर रहा था, उनके साथ इसका contract हुआ, किसका? Builder, builder और जो shopkeepers थे, इनके बीच में, parties कौन है contract में? Builder और shopkeeper, इनके बीच में agreement हुआ, कि यह यहाँ shops occupy करेंगे, अपनी अपनी दुकान खोलेंगे, और यहाँ पे जो भी sale होगी, उसका एक certain percentage builder को देंगे, एक certain percentage builder को देंगे, क्योंकि दुकान बना के दिये, उसने आपको operate करने के लिए, तो एक portion इनकी sale का इसके पास जाना था, as his consideration, ठीक? अब यह जो seller था, इसने commission नहीं दिया, तो builder court पहुचा, court में जब यह मामला पहुचा, तो यहाँ पे यह question arise हुआ, कि क्या, देखिए builder के लिए उस contract में consideration क्या था? तो अगर मैं builder की बात करूँ, तो builder के लिए consideration क्या था? वो commission वो commission जो उसको मिलने वाला है sale में से? yes or no, one consideration is this, the commission, seller के लिए consideration क्या था? construction of these shop उनको shops बना के दी गए, construction था इनके लिए consideration इसमें yes or no, ठीक अब एक बात समझेए, commission जो दिया जाना था, वो किसकी desire पे था? इन्हें की promisor कौन थे? shopkeepers, commission की बात हुई, यहाँ promise किसने किया कि हम अपने sale में से commission देंगे, shopkeepers ने लेकिन जो consideration shopkeepers के लिए था shopkeepers के लिए जो consideration था, वो क्या था? construction of the shop क्या ये इन shopkeepers की desire पे किया गया था? what is the answer? बताइए ज़रा ये promisor है, इन्हों ने promise किया है, agreement जो इन दोनों के बीच हुआ है, shopkeeper ने promise किया कि भईया, तुमें हम पैसा देंगे अपनी sale में से और क्यों दिया जा रहा है ये पैसा? क्योंकि इसने दुकाने बनाई है तो shopkeeper के लिए construction consideration है, और इस builder के लिए वो commission consideration है, ये जो consideration है, construction of shop ये क्या? इसन की desire पे हुआ था? क्या? नहीं, किसकी desire पे हुआ था? collector साब की desire पे बनाई गई थी shops, इनकी desire पे नहीं बनाई गई थी इसलिए court ने इस case में held किया, कि since the consideration was not at the desire of the promisor, promisor के desire पे नहीं है, इसलिए legally enforceable promise इन दोनों के बीच नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि इनकी desire पे वो काम नहीं हुआ है, I hope you're getting this, so that was दुरगा प्रसाद versus बल्दियो, जिसमें इस point को discuss किया गया था, that consideration should always be on the desire of the promisor, और यहाँ promisor की desire पे construction नहीं हुआ है, construction हुआ है collector की desire पे, लेकिन contract इन दोनों के बीच होई, हाँ, अगर collector एक party होता, collector के साथ होता, तो फिर यह था कि collector अगर कोई amount पे करेगा builder को, तो वो valid हो जाता है, क्योंकि collector की desire पे ही builder ने construct किया था, बट यहाँ promisor shopkeepers थे, इनकी desire पे वो नहीं हुआ था, so court failed this, that is about at the desire of the promisor अब एक चीज़ इसमें और important है, जो आपको समझनी है at the desire of the promisor में, कि कई बार आपको यह confusion होता है कि कोई monetary consideration नहीं है अगर, तो क्या वो valid consideration नहीं होगा, आपको यह भी एक confusion थोड़ा रहता है, तो उससे related भी यहाँ बात है जो मैंने आपको काता है, प्रोमिसरी stople का भी एक concept इसमें आता है, उसको थोड़ा यहीं समझ लेते हैं, इस particular point में at the desire of the promisor में ही, देखिए, होता क्या है जैसे मान लिजे, अगर यह होता है मैं आपको एक example देता हूँ कि मान लिजे, मैं भुपाल में एक society में रहता हूँ उस society के कुछ लोग मेरे पास आते हैं, और वो मुझे कहते हैं कि इस society में हमारा एक मंदर बनाने का मन है, हमारा ऐसा मन है कि इस society में एक मंदर बनाया जाए, और उसके लिए हमें funds चाहिए, funds नहीं हमारे पास, तो मैंने उनको promise कर दिया कि भाई चलो तुम बनवाओ मंदर पैसा में दे दूँगा उसका, जो भी खर्चा लगेगा, I'll pay, आप बनवाओ मंदर, अब मेरे कहने पे उन्होंने मंदर का construction स्टार्ट कर दिया, contractor से agreement कर लिया, किसी सामान आगया, raw material, in fact construction स्टार्ट हो गया, अब जब payment करने की बात आई, उन लोगों को, जो construction कर रहे थे, तो वोई society के members मेरे पास आए, और उनने कहा, भाई पैसे दो, आपने कहा था, हमने बनवा रहे हैं इसी promise पे rely करके हम बनवा रहे हैं मंदर तो आप पैसे दो हमको मैं पैसे देने से मना कर देता हूँ मैं ये content करता हूँ वहाँ पे, कि भाई, तुम आए मेरे पास, तुमको तो पैसा मिल गया, तुमारे लिए तो उस promise में consideration था, कि तुम्हें पैसा मिल रहा मंदर बनाने का what is the consideration for me in that contract, मेरा क्या consideration है इसमें, भई दोनों parties के लिए consideration होना चाहिए parties, दोनों के लिए सब्सक्राइब का मैं promise है हूँ, मैंने promise किया था तुम्हें, कि मैं पैसा दूऊंगा मेरे लिए उसमें consideration क्या है क्या मेरे लिए कोई consideration है इसमें, तुमें तो पैसा मिल जाएगा तुम तो बना दोगे, मेरा क्या consideration है, आप में से कोई बता सकता है, मेरा क्या consideration है इसमें, भक्ति कहरा भास करना ही चाहिए, भक्ति नहीं चाहिए भाई होजे, मैंने पहले ही समझाया, materialistic भक्ति हैं भाई यह पन तो देखो, कोई धर्मात्मा नहीं है, एक दब materialistic आज में हू प्रेदा नहीं है, तो क्या रहा है, आपको फुन में मिले रहा है, मैं का नहीं चाहिए, नहीं चाहिए मुझे, एक पारसत का टिकेट दिलवा देंगे हैं, हिंदू पार्टी से आपको, वो भी नहीं चाहिए, सो भाई, एक बात समझना, अगर आप 2D की definition को carefully समझे हैं, तो आप ये बात समझ पाएंगे, कि इस promise में मेरे लिए consideration है, मेरे लिए consideration है, उनके लिए consideration वो amount हो जाएगा, जो मैं दूँगा, मेरे लिए consideration ये है, कि मेरी desire पर उन्होंने construction चालू किया है, देखो, consideration की definition में हमने क्या पड़ा, when at the desire of the promiser, the promisee, promisee कौन है, वो society के लोग, the promisee और any other person has done something, or does something or promises to do something, तो वहिया, वो मेरे कहने पे ही तो construction कर रहे हैं, मेरे लिए ये sufficient consideration है, as per the definition of section 2D, कि जो act हुआ है उनका, मंदर का जो construction चालू हुआ है, वो मेरे कहने पे हुआ है, वो मेरे कहने पे हुआ है, that is sufficient consideration for me, और यही consideration की definition भी कहती है, 2D की definition इसलिए कहती है, when at the desire of the promissor, I was the promissor there, when at the desire of the promissor, the promisee, society के लोग, the promisee has done something, or does something, तो act ही तो होता है, consideration, अभी बताया था, कोई भी act, किसके desire पे, promissor की desire पे, तो भाईया मेरी desire पे तो वो construction चाले हुआ है, that is sufficient consideration for me, I hope you are getting this, इसको भी sufficient consideration कहते हैं, और ऐसा ही एक principle यहाँ चलता है, जिसको हम कहते हैं, promissory stopple, promissory stopple का मतलब, stopple evidence का concept है, मेरे खियाल, आप सब थोड़ा भहुत वाकिफ हैं उस concept से, कि अगर मैंने कोई representation कर दिया, किसी व्यक्ति के सामने, मैंने कोई representation कर दिया, और मेरे उस representation पे rely करके सामने वाले ने कुछ act कर दिया, तो मैं अपने उस representation से bound हूँ, that's what stopple is, promissory stopple जो word है, जब stopple के सामने promissory word add हो जाता है, तो इसमें change क्या होता है, वहाँ आपके representation पे rely करके सामने वाला कुछ act करता है, promissory stopple में यह होता है कि आपके promise पे rely करके सामने वाले ने कुछ act कर दिया, जैसे मैंने यहाँ इन लोगों से promise किया, कि भाई, आप construction करो मैं पैसे दूँगा, अब जो construction का काम उन्होंने चलो किया, वो कैसे किया मेरे promise पे rely करके, so now I cannot back out from my promise, क्योंकि मेरे promise पे rely करके सामने वाले ने अपनी position में कुछ change किया है, कुछ act किया है, और अब अगर मैंने अपना promise फुल्फिल नहीं किया, तो उसका नुकसान हो जाएगा, इसको कहते है, प्रॉमिसरी स्टॉपल, बहुत important case है, बिलकुल सही रवी ने जो case का नाम बताया है, प्रॉमिसरी स्टॉपल के regarding, और वो important है, केदारनाथ वर्सेज गौरी मुहमद, बहुत important case है ये, इसको ध्यान रखियेगा, similar facts थे, केदारनाथ वर्सेज गौरी मुहमद, केदारनाथ वर्सेज गौरी मुहमद, अठारा सो सब्क्यासी, ठीक है, इसमें भी एक charitable construction की बात होती है, और promise एक subscriber, एक बंदा subscribe कर लेता है, मतब पैसे जंता से जुटाने थे, तो एक बंदे ने subscribe करके था, कि मैं भी pay करूँगा, और फिर वो बाद में pay नहीं करता है, क्योंकि उस promise पे rely करके ही वो construction, exactly जैसा मैंने आपको example दिया, it is the same, यहाँ पे होता क्या है, कि भाई, आपने अगर promise किया किसी वेक्ति को, और वो वेक्ति आपके promise पे rely करके कुछ act करेगा, तो आप bound होंगे, जैसे मान लेजिए, मैंने आपसे promise किया, कि भाई, मैं elect for judiciary के platform पे पढ़ाता हूँ, और आगे भी पढ़ाता रहूँगा, अगले एक साल में इस platform पे judiciary पढ़ाऊँगा, मेरे इस promise पे rely करके, अगर आपन यहाँ admission ले लिया, so I am bound by that promise, क्योंकि मेरे promise पे rely करके, आपने कुछ act कर दिया, stople क्या होता है, मेरे representation पे, representation पे, कि भाई, मैंने आपको यह show किया, कि I am a mentor है, इस representation से influence हो, कि आपने यह decision ले लिया, जिसकी जानकारी मुझे, तो मैं stople से bound हो, प्रोमिसरी, stople, जहां मैंने promise कर दिया, उस पे rely करके, आपने act कर लिया, मैंने आपसे promise किया, कि भाई, मैं यहीं पड़ा मुआ, और उसी promise पे rely करके, आपने यहाँ admission ले लिया, तो I cannot back out, I hope you are getting this, yes, तो normally आप ऐसा देखते हैं न, इस platform पे आज कोई पढ़ा रहा था, कल उस पे चला गया, पर सूदर चला गया, इसलिए मैं confidently आपको यह commitment यहाँ दे पाता हूं, कि I am here, and I will be here, जो कि यह अपनी ही दुकान है, है न, that's the advantage, So that is, promissory stopel, promissory stopel, promissory stopel, आप समझ गये हैं, कि मेरे promise पर rely करके, किसी बंदे ने act किया, अब मैं back out नहीं कर सकता, दो cases, important है, ध्यान रखना, at the desire of the promissor के लिए, दुरगा प्रसाद वर्सिस बल्देव, और उसके लिए, केदारनाथ वर्सिस दौरी मुहम्मद, So, यह हो गया आपका first point, अब आते हैं, अपन अपने next point की तरफ, जिसमें बात करी, हमने consideration के एक और essential की, stranger to contract, can also furnish consideration, और इस point के अंदर में बहुत important concept, discuss करूँँगा आपके साहँ, that is, privity of contract and privity of consideration, तो जरा अब जो हम discuss करने जा रहे हैं, second essential consideration का, अगर कहीं और आप distract हो रहे हैं, तो प्लीज अपने दिमाग को एक जगा, एकागर कर लीजे, क्योंकि अगले 10 मिनट या 15 मिनट जो मैं आपको बाते समझाने जा रहा हूं, अगर आपने थोड़ा सा भी ध्यान इदर उदर द जाएगा, और मैं repeat नहीं कर पाऊंगा, please understand, मेरे पास limited time है, यह जो crash course अपन YouTube पे कर रहे हैं, समय मेरे पास limited है, आज काफी सारा portion मुझे cover करना है, इसलिए भाईया, ध्यान से सुनोगे, तो सब समझ आएगा, ऐसी कोई चीज यहां नहीं होगी, जो आपके समझ नहीं बहुत chances होते हैं कि इससे सवाल आएंगे, प्री नहीं तो मेंस कहीं ना कहीं जरूर आएगा, ठीक, so privity of contract और consideration इसके अंदर पढ़ना है, सबसे पहले इस concept को समझते हैं कि a stranger can also furnish consideration under Indian contract act, देखिए, एक case के through इस बात को अपन समझते हैं, बहुत important case है, इस चीज के regarding, उससे म मैं इस चीज को start करता हूँ, चिनया versus रमया, एक case है, जो कि बहुत important है इस point पे, चिनया versus रमया, spelling with spelling ignore कर देना भाई मैं बहुत ज़्यादा उसमें नहीं जा रहा हूँ है न, कि time थोड़ा सा अपने पास, क्योंकि limited है, 1882, यह जो case था, इसमें होता क्या है, थोड़ा समझन है इस case को, इसमें होता यह है, कि there was a mother, मैं आपको एक figure के मद्धम से समझा देता हूँ, तो it will be easy for you to understand, यहाँ पे एक mother है, इस mother ने क्या कहा, कि भाई मैं अपनी property, जो भी properties mother के पास है, इसने कहा, मैं वो property transfer कर देती हूँ, किसको, अपनी daughter को, किसको transfer कर रही है यह, डी को, कर रही है, होता यह है, कि mother अपनी property, डी को transfer तो कर रही है, लेकिन बदले में डी को क्या करना है, थोड़ा ध्यान से समझना, बदले में डी को यह करना है, कि वो B, अब यह B कौन है, इनके भाई, मदर के भाई, मतलब daughter के मामा, maternal uncle, यह इनके brother, mother, mother ने अपनी property किसको transfer करना decide किया, daughter को, लेकिन बदले में daughter को क्या करना है, daughter को एक promise करना है, daughter क्या करेगी, एक promise करेगी, किसको करेगी, इस brother को, mother के brother, अपने maternal uncle को, अपने मामा को, यह daughter एक promise करेगी, कि monthly एक maintenance वो इनको देगी, सारी property mother तैयार है daughter को देने के लिए, शर्त यह है, कि daughter promise करे किसको, मामा को, कि वो एक monthly amount, क्योंकि property वो ले रही है, पैसा कमाईगी उससे, एक monthly amount इनको देगी, जब तक यह जिन्दा रहे लिए, यह promise daughter करती है, किसको, uncle को, अब यहाँ पे एक बात समझना, दो concept है, जिनसे कई बार pre-minute technical question आता है, कि can a stranger to consideration, file a suit in case of breach, और can a stranger to contract, अब यहाँ दो अलग-अलग term चलेंगे, stranger to contract, stranger to consideration, यहीं समझ लोगे, तो आगे के लिए समस्यास का समाधान हो जाएगा, एक बात समझना, टी और बी के बीच में promise हुआ है, daughter ने बी को promise किया है, आप बताईए, who is party to contract, तो एक बात यहाँ समझना, कि मैं यहाँ लिखते जाता हूँ, क्योंकि इन चीजों की हमें जरुरत पड़ेगी, पार्टी तू कॉन्ट्राक्ट कौन है इस केस में, so party to contract है, D and B, party to contract का मतलब, जिन लोगों के बीच चुन्ट्राक्ट हुआ, वो पार्टी तू कॉन्ट्राक्ट, तो promise किस के बीच हुआ, daughter और brother के बीच, D और B के बीच हुआ है, so party to कॉन्ट्राक्ट है, D and B, अब अगर मैं बात करूं, party to consideration, यहाँ पे consideration कौन फर्निश कर रहा है, वो होंगी party to consideration, बात समझे, consideration जिसने फर्निश किया, वो party to consideration, इस promise में consideration कौन फर्निश कर रहा है, एक तो daughter फर्निश कर रही है, अंकल को, future consideration है, कि maintenance देगी, लेकिन daughter देगी, अंकल कुछ consideration दे रहे है, क्या, answer is no, अंकल कोई consideration नहीं दे रहे, उनके बदले, consider, देखिए, promisor कौन है, daughter, daughter ने promise किया, B को, D ने promise किया, B को, कि मैं आपको maintenance दूँगी, B is the promise, B is the promise, जिसको promise किया गया है, section 2D Indian contracted का कहता है, promise or any other person has done something, ये भी कर सकते हैं, कोई दूसरा भी इनके बहाफ पे कर सकता है, तो इनके बहाफ पे consideration furnished किस ने किया, mother ने, M ने, so party to consideration कौन है, M and D, दो लोग है party to consideration, M and D, ये है party to consideration, अंकल ने कोई consideration नहीं दिया, जबकि अंकल party to contract है, क्योंकि contract daughter और अंकल के बीच हो रहा है, ये बात ध्यान रखिएगा, इतना समझ में आगे आपको, अब Indian contract act के हिसाब से बताईए, क्या ये valid है, होता क्या है, इसने promise तो कर दिया, daughter ने कि हाँ बहाँ या मन्तिली amount देंगे, और property लेली mother से, लेकिन आगे चलके ये मन्तिली maintenance नहीं देती है, तो ये जो अंकल है ना, ये जो ब्रदर है B, ये जाके एक suit file करते हैं, कि इसने maintenance द जो उनने मुझे दे दी, इनकी तरफ से तो consideration ही नहीं है, तो ये valid नहीं है, court ने held किया कि भाईया, consideration भले ही, इनोंने फर्निश नहीं किया, इनके बहाँ पे लेकिन mother ने आपको property दी है, and that is a valid consideration as per section 2D, क्योंकि 2D कहता है, when at the desire of the promisor, or the, when at the desire of the promisor, the promisey or any other person, तो promisey भी दे सकता है, कोई और भी दे सकता है, इसलिए it is a valid contract, this was held in this case, I hope that is clear, ये तो simple है case, लेकिन आपन आप आगे बढ़ रहे है, प्रिविटी ओफ कॉंट्राक्ट और प्रिविटी ओफ कंसिडरेशन के concept की ओर, इसके लिए समझेए, अब ये तो बात हो गई इस case की, कि भाया, इंडिया में third party भी कंसिडरेशन फरनिश कर सकती है, अब अपन बात करते हैं, प्रिविटी ओफ कॉंट्राक्ट और प्रिविटी ओफ कंसिडरेशन की, इसमें एक चीज समझना, प्रिविटी ओफ कॉंट्राक्ट का मतलब ये होता है, कि only parties to contract can file a suit, जो जिन लोगों के बीच कॉंट्राक्ट हुआ है, सिर्फ वो ही suit फाइल कर स सकते हैं, और कोई व्यक्ति suit file नहीं करेगा, ब्रिच के case में, कोर्ट के पास कौन जाएगा, एक्शन लेने, जो पार्टी है, कॉंट्राक्ट में, प्रिविटी ओफ कॉंट्राक्ट क्या कहती है, जो पार्टी है, कॉंट्राक्ट में, ध्यान रखना, यहाँ एक confusion भी है, प्रिविटी ओफ कंसिडरेशन को लेके थोड़ा सा נा confusion भी मैंने देखा है, experiments के जहन में, प्रिविटी ओफ कंसिडरेशन को, मेजोरिटी ये समझती है, कि प्रिविटी ओफ कंसिडरेशन का मतलब है, sorry, privity of contract का मतलब है, party to contract, party to contract can sue, only party to contract can sue, सिर्फ कौन सूट फाइल कर सकता है, जो party है, as per the rule of privity of contract, take, where is the principle of privity of consideration, the privity of consideration says, party to consideration can sue, वो ही सूट कर सकता है, जिसने consideration दिया, यह है privity of consideration, अब एक इंडिया में applicable है, एक इंग्लैंड में, इस चीज़ को लेके आपको confusion होता है, मैं उस confusion को दूर कर रहा हूँ, अगले 10 मिनट बहुत ध्यान से मेरी बात सुनिएगा बस, इस case के माध्यम से ही हम इस चीज़ को समझेंगे, इधर पे अगर मैं इस particular case की बात करा, तो इस case में मुझे बताईए, party to contract कौन-कौन है, dnb, ठीक, dnb है, इन दोनों के बीच में contract हुआ, तो अगर मैं बात करूं, प्रिविटी ओफ contract की, तो प्रिविटी ओफ contract के हिसाब से, कौन suit file कर सकता है, प्रिविटी ओफ contract के हिसाब से, d suit file कर सकता है, या फिर b suit file कर सकता है, ये सब्सक्राइब जो पार्टी है वही सूट फाइल कर सकते हैं कोई दूसरा विक्ति सूट फाइल नहीं कर सकता क्योंकि प्रिविटी ओफ कॉंट्राक्ट का मतलब यह होता है जिन लोगों के बीच कॉंट्राक्ट हुआ सिर्फ वो ही सूट फाइल करेंगे कोट में जाके in case of breach that's what privity of contract says whereas privity of consideration says that जिसने consideration दिया वो इसका मतलब कौन mother and the daughter uncle नहीं कर सकते as per privity of consideration uncle suit file नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते यहां समझना क्योंकि consideration furnish तो mother ने किया है और किस ने किया है daughter ने किया है daughter ने promise किया maintenance देने का mother ने property दी so party to consideration कौन है party to consideration है हमारे mother और daughter इसलिए privity of consideration के हिसाब से यह दोनों suit file कर सकते अंकल नहीं अब यहीं आपके उस सवाल का जवाब है कि English law में क्या applicable है और Indian law में क्या applicable है एक बात बस और समझियेगा उसके लिए English law की position थोड़ी सी English law में थर्ड पार्टी consideration furnish नहीं कर सकती जहां से सुनना मेरी बात English law में थर्ड पार्टी consideration नहीं दे सकती जैसे agreement अगर इन दोनों के बीच हुआ है तो यही consideration furnish करेंगे मदर में तो इंग्लेश law के हिसाब से अगर यह contract मन लीजे हुआ होता तो यहां contract किस-किस के बीच में होता D और B के बीच में तो अगर मैं बात करूं कि पार्टी कौन है तो पार्टी यहीं दोनो हैं पार्टी टू-कांट्रैक्ट्ट यहीं दोनों हैं और इंग्लेश law के हिसाब से तीसरा व्यक्ति कर ही नहीं सकता consideration फरनेश जैसा इंडिया में होता है इसी लिए English law के हिसाब से चाहे party to contract पूछिए आप मुझसे यही दोनों होंगे या फिर party to consideration आप मुझसे पूछिए वो भी यही दोनों होंगे तीसरा व्यक्ति का यहां तो privity of contract के हिसाब से English law में कौन suit file कर सकता है so the answer would be daughter and brother यही दोनों क्योंकि party to contract है इसलिए privity of contract के हिसाब से यही दोनों suit file कर सकते हैं अगर बात करूँ privity of consideration की तो क्योंकि वहां तीसरा व्यक्ति consideration दे ही नहीं सकता वहां mother का role ही नहीं है वहां daughter और brother ही consideration देंगे इसलिए अगर मैं बात करूँ principle की privity of consideration तो क्या English law में privity of consideration applicable होगा बिलकुल होगा क्यों होगा क्योंकि यहां जो party है वही consideration दे रही है इसलिए English law की अगर मैं बात करूँ तो English law में यह भी applicable होता है privity of contract और English law में यह भी applicable होता है that is privity of consideration क्योंकि यहां party अलग नहीं होती जो party है contract में जिन दो लोगों के बीच contract हुआ है वही consideration भी furnish कर रहे है इसलिए English law में privity of contract भी applicable है और privity of consideration भी I hope you got this क्योंकि यह जो बात मैंने आपको बताई कि party भी यही दोनों है consideration भी यही दोनों furnish करेंगे तीसरा वेक्ति यह consideration देता ही नहीं हो वो वैलिडी नहीं होता है इसलिए English law में privity of consideration और privity of contract दोनों applicable है इतनी बात कितनों को समझ में आ गई जरह yes लिखके बता दीजिए और no लिखके बता दीजिए एक बार एक बार कमेंट में यस या नो लिखके बता दीजिए अगर समझ आ गया यह तो तो फिर मैं English position समझाओं क्योंकि कुछ exams मेंने technical question इदर से option बनता है मैं आपको बताऊंगा वह option क्या बनता है और जैसा मैंने आपको हमेशा कहा है कि अपने को option याद नहीं करने समझ नहीं यह रठना नहीं है कि इसका तो भी होता है और आ गया समझ में प्रविटी ओफ कॉंट्राक्ट और प्रविटी ओफ कंसीडरेशन की बात English law में दोनों applicable होंगे क्योंकि यहां जो व्यक्ति देता है वही कॉंट्राक्ट में एंटर होता है अब यह हमने कहा party to contract और party to consideration अगर मैं इसकी जगे एक चीज एक word लिख दूँ एक term लिख दूँ अगर मैं यहां मैंने लिखा party to contract उसकी जगे अगर मैं एक नई चीज आपके सामने लिख दूँ stranger to contract और stranger to consideration तो आप बात समझेंगे थोड़ी सी कि stranger हम किसको बोलेंगे stranger हम किसको बोलेंगे देखिए stranger to contract stranger to consideration English law में होगा ही नहीं क्योंकि English law में party भी वही है जिसने consideration दिया है या जिस जो पार्टी है वही consideration देगी लेकिन English law में इंडियन law में यह stranger का game होगा क्यों होगा stranger का game उसको समझना अगर इस contract की अपन बात करें इस contract के यह जो हमने किया डॉटर और अंकल के बीच और consideration मदर ने दिया यहां पर मुझे यह बताईए who is stranger to contract यह बताईए who is stranger to contract stranger to contract कौन होगा जो party नहीं है contract में वो stranger to contract होगा होगा अंग है कौन है कॉन्टराक्ट में यहां पर क्या लिख देंगे अपन स्ट्रेंजर टू कॉंटराक्ट कि अगर मैं बात करूं इस पर्टिकॉलर एक्जाम्पल में So mother, mother is the stranger to contract, ठीक, अब एक बात समझना, stranger to consideration, इस promise में consideration किसने furnish किया है, daughter ने और mother ने, consideration किसने furnish किया, mother और daughter, who is stranger to consideration है, who is stranger to consideration, B is stranger to consideration, इनने consideration नहीं दिया है कुछ, पार्टी जरूर है यह, लेकिन consideration नहीं दिया है, so B is the stranger to consideration, अब अपन समझते हैं, इंडिया की position को, इंडिया में क्या applicable है, उस बात को समझना जरा, तो भाई, इंडिया में प्रिविटी ओफ कॉंट्राक्ट एप्लेकेबल है, इन इंडिय इप्लेकेबल, प्रिविटी ओफ कॉंट्राक्ट इप्लेकेबल, सिर्फ पार्टी ही सूट फाइल कर सकती हैं, जो पार्टी हैं कॉंट्राक्ट में सिर्फ वो सूट फाइल कर सकती हैं, इसलिए इंडिया में प्रिविटी ओफ कॉंट्राक्ट एप्लेकेबल होती है, क्यों अडिया में इन तीनों में से कौन-कौन लोग सूट फाइल कर सकते हैं, तो जो पार्टी हैं वो कर सकते हैं, कौन-कौन है पार्टी दी और बी यह दोनों कर सकते हैं, मदर नहीं कर सकते, because mother is stranger to contract, mother is stranger to contract, उसने contract नहीं किया, कॉंट्राट किसके बीच हुआ डॉटर और ब्रदर डॉटर ने प्रॉमिस किया ब्रदर को कि वो पैसे देगी maintenance का amount देगी इसने सिर्फ consideration फर्निश किया है mother ने सिर्फ consideration फर्निश किया है इसे लिए as per Indian law क्योंकि हमार यहां privity of contract applicable है suit file कौन करेगा या तो डॉटर या तो ब्रदर यह दोनों ही कर सकते है mother यहां पे नहीं कर सकती as per privity of contract और क्योंकि as per privity of contract mother suit file नहीं कर सकती क्या आप कहेंगे कि India में privity of consideration भी applicable है क्या India में privity of consideration applicable है the answer is no इंडिया में privity of consideration applicable नहीं है हो ही नहीं सकता क्योंकि हमारे यहां एक तीसरा व्यक्ति भी consideration दे सकता है हमारे यहां एक तीसरा व्यक्ति जो party नहीं है वो भी consideration दे सकता है लेकिन क्योंकि उसने consideration दिया है अगर उसको भी आप suit फाइल करने का अधिकार दे देंगे तो privity of contract का breach हो जाएगा उस case में जैसे इस example में अगर हम मदर को जिसने consideration दिया अगर हम इसको यह अधिकार दे दें कि भाईया तुम भी suit file कर सकते हो तो फिर तो privity of contract का breach कर दिया ना हमने क्योंकि प्रिविटी of contract तो बस इन दोनों को कहते है प्रिविटी of contract का मतलब यह कि only parties to the contract can file a suit तो violation हो जाएगा प्रिविटी of contract का अगर हम इसको भी अधिकार दे देंगे suit file करने का इसलिए इंडिया में क्योंकि तीसरा वेक्ती भी consideration देता है इसलिए प्रिविटी of contract के हिसाब से सिर्फ यह दोनों suit file कर सकते हैं जिस वेक्ती ने consideration दिया है वो suit file नहीं कर सकता इसलिए इंडिया में दोनों साथ में applicable नहीं हो सकती English law की तरह क्योंकि हमारे एक तीसरा वेक्ती भी consideration दे सकता है और उसको हम suit file करने का अधिकार बिल्कुल नहीं देते हैं लेकिन क्योंकि English law में party भी सेम है consideration भी उन्हीं दोनों ने दिया है तो वहां दोनों applicable है बट इंडिया में सिर्फ प्रिविटी of contract प्रिविटी of consideration नहीं है and I hope you got this concept अब आया भाई यह समझ में concept क्या है इंडिया में कौन सा applicable अब नहीं एक MCQ बनता है कि can a stranger to consideration ध्यान से सुनना मेरा सवाल लिख लो चाहो तो pen से कौपी लेके बैठे हो तो can a stranger to consideration file a suit in India in case of breach can a stranger to consideration can a stranger to consideration file a suit in India in case of breach और आंसर बता दीजिये जरा मैंने क्या बोला है stranger to consideration file कर सकता है क्या कि अरे बैटा तीन बार चिल्ला के बताया आयूश इंडिया में contract uh इसे कमेंड मत करा करो यार लिखा भी हुआ है छिल्ला छिल्ला के इनवार बता रहा हूं कि इंडिया में प्रूरब प्रविटी ओफ कॉंट्राक्ट अपले के बल्य है इसलिए कंसीडरेशन अपले के बल्न हो सकता है हाँ बाई उस सवाल को बताईए आपने जिन्हों ने लिख लिया हो उस वेस्टन को कैना stranger to consideration file a suit in India in case of breach तो जो लोग कह रहे हैं नई stranger to consideration इसमें अब बताईए मैं आपको समझा भी दूसका answer इस process में इस agreement में who is stranger to consideration consideration के लिए stranger कौन है जिसने consideration नहीं दिया कौन है वो व्यक्ति जिसने के वो व्यक्ति कौन है वो वैक्ति है यह व्यें थे इस stranger to consideration. Can he file a suit in India in case of breach? Can he file a suit in case of breach in India? The answer is yes. The answer is yes, he can file a suit. This person can file a suit. क्यों कर सकता है? वीगा पार्टी, क्योंकि ये पार्टी है. भले consideration नहीं दिया, लेकिन अगर वो वक्ति पार्टी है, तो फाइल कर सकता है. बहले consideration ना दिया हो इसलिए answer to that question जो मैंने आपसे पूछा कि in India can can न कर सकता है यानि हर बार ऐसा होगा जरूरी नहीं है बट कर तो सकता है अगर वो party है बहले consideration ना दिया हो लेकिन वो विक्ति अगर party है तब तो वो suit file कर सकता है अगर अभी भी नहीं पकड में आ है थोड़े बुद्धी तो खोल के बैटनी पड़ेगी बेरेक सामने रखना पड़ेगा तब आप इन बातों को ढंग से समझ पाएंगे मेरी बातों को बहुत ध्यान से सुनना पड़ेगा ये उसका पूरा क्रक्स है अब ज़रा एक बार बता दीजे किते लोग ऐसे हैं आप में से जिनको ये कॉंसेट समझ में आ गया पूरा समझ आएगा प्रिविटी अफ कॉंट्राक्ट, प्रिविटी अफ कंसिटरेशन भारत में अप्लिकेबल है तो क्यों है नहीं है तो क्यों नहीं है कि पहले एक्जाम का पैटन देखिए लीगल करेंट लीगल नॉलेच जो आप पढ़ रहे थे वो मेंस के लिए इंपोर्टेंट है डिजेस में प्री के लिए नहीं है प्री के लिए इस अब इंपोर्टेंट था हुगा ठीक है चलो आल राइट सो यह एक इंपोर्टेंट कॉंसेप्ट है प्रीविटी का अब थोड़ा सा क्योंकि इंडिया में क्या अप्लेकेबल है आगे बढ़ जाते हैं अपन आप चाहें तो भीया इन सब का स्क्रिंशॉट ले सकते हैं मैं हड़ जाऊ वो बोलो तो ताकि आपको बाद में भी है यह जो लिखा है मेरी बहुत ज्यादा सुन्दर है आप जानते हैं थोड़ी सी जहमत उठानी पड़ सकती आपको उसे समझने के लिए हर अच्छी चीज आसान नहीं होती है है अब बात करते हैं अपन थोड़ा सा प्रिविटी ओफ कॉंट्राक्ट के बारे में और इंड करते हैं तो यहां एक बात यह समझना कि इंडिया में जब इस concept को हम implement करते हैं with certain exception किया गया है इसके कुछ exceptions है प्रिविटी ओफ कॉंट्राइक के भारत में कुछ exceptions है बरीफ में उनको मैं deal करूँगा cases की बात अगर करें तो twiddle versus akinson एक important case है इसके regarding twiddle versus akinson एक dunlop pneumatic tire company का case important है उसके बाद अगर अपन Indian context की बात करें तो exception इधर पे है dunlop pneumatic tire में ही exception की थोड़ी सी एक बात करी गई थी exception में क्या है कि भाई अगर मान लीजिये कोई beneficiary है contract का और उसके regarding कोई trust trust create किया गया है तो वो भारत में suit file कर सकता है as an exception to privity of contract उस particular आप देखेंगे twiddle versus akinson के भी similar fact है उसमें court ने का था कि probability of contract apply होगी इसलिए जो beneficiary है वो suit file नहीं करेगा बट वो English context था भारत में जब आप इस चीज़ को देखेंगे तो भारत में थोड़ा सा इस चीज़ में change है case का नाम लिख लेजिए मुहमद खान versus हुसैनी बेगम यह important case है मुहमद खान versus हुसैनी बेगम 1910 का case है मुहमद खान versus हुसैनी बेगम इसमें सबसे पहले एक exception की बात करी गई थी बात समझना exception क्या था ए और बी के बीच एक agreement हुआ इन दोनों के बीच एक agreement हुआ कि ए जो है वो अपनी डॉटर की शादी किस से करेगा बी के सन से करेगा ए जो है वो अपनी डॉटर की शादी एस से करेगा बी के सन से agreement किस के बीच में हो रहा भाई यह जरूर ध्यान रखना यहां पे contract किस के बीच हो रहा है ए और बी इन दोनों के बीच contract हुआ है यह सर्फ beneficiary है डी उसकी दोनों के बीच contract हुआ कि ए अगर अपनी डॉटर की शादी इसके लड़के से करा देगा तो बगले में यह जो भी है यह एक maintenance का amount एक maintenance इसको Muslim law में कहते हैं खर्चाई पांदान खर्चाई पांदान पीटल बॉक्स expenses अंग्रेजी में उसे कहते हैं कि एक certain amount monthly वो किसको देगा इस डॉटर को पे करेगा अगर यह शादी कराता यह agreement इन दोनों के बीच हुआ और पापा ने क्या बोला है लड़के के खर्चाई पांदान देंगे बिटल बॉक्स expenses जो रजनी गंदा और तुलसी खाती है यह मिला कि एक packet में उसका खर्चा हम देंगे उसको कहते हैं खर्चाई पांदान या बिटल बॉक्स expenses क्योंकि इसको सुबह उठते ही एक रजनी गंदा और तुलसी का पाउच चाहिए होता है अब देखिए कॉंट्राक्ट इन दोनों के बीच हुआ उस कॉंट्राक्ट के बदले दोनों की शादी करा दी गई शादी होने के बाद इसकी डेथ हो जाती है एक ही डेथ हो जाती हमारा लगा विमल खाएगा तुमको नहीं देंगे ठीक तो यह जो प्रॉमिस का ब्रीच करते हैं इसके बदले कोट जाती है कौन हमारी डॉट्टर क्योंकि भाई रजनी गंदा तुलसी बहुत ज़रूरी जी जाती है कोट क्लेम करने के लिए अपना बेनेफिट वह जो भ कोट में यह एंफोर्स नहीं करा सकते लेकिन एक बात समझना जब वी ने यह प्रॉमिस किया था कि खर्चाई पांदान देंगे इन्होंने साथ में एक प्रॉपर्टी पे ट्रस्ट क्रियेट कर दिया था ट्रस्ट क्रियेट मतलब एक प्रॉपर्टी साइड कर दी थी कि उ सो से यह खर्चाई पानदान दिया जाएका इनका जो रजनिगंदा राच्ष्री आएगा वो कहां से आएगा इस प्रो पर्टी से हुने वाली इनकम जो उसके लिए अलग से रिवर्ज सुनिख कर दी परपर्टी और वहां से पैसा इनको दिया जाएयगा अब कोट ने से ने जो कोट में मूव किया उसको अफिल्ड किया और इसको बोला exception of priority of contract क्योंकि एक ट्रस्ट भी create किया गया है और beneficial अब इससे related और exceptions निकले फिर ये तो एक exception इससे related और कि जहां इस तरीके का property of property side करी गई है वहाँ beneficiary claim कर पाएगा suit file कर सकता है अगर उसको benefit नहीं मिल रहा है तो family arrangement अगर है maintenance शादी वादी को लेके कुछ हुआ है तो जो beneficiary है family arrangement अगर कोई हुआ है उसमें कर पाएंगे उसका भी example है कि family arrangement था वहाँ that is also an exception या फिर एक exception acknowledgement की तरह होता है उसके भी कुछ cases बहुत important नहीं है लेकिन आप उसको देख सकते हैं एक बार brief में so that's privity of contract और उसके exception तो इस तरीके से इंडिया में with exception applicable होता है privity of contract case याद रखिएगा यह वाला बहुत important है मुहम्मद खान वर्सेज हुसेनी वेगम याद रहेगा ना विमल जुआ के सरी कर्चाई पांदान की बात उसमें हुई थी so that is about privity of contract and its exception इसके बाद आजाईए आगे तो यह हो गया आपका privity of contract privity of consideration और हमारा एक important aspect यहां जो अपन पढ़ रहे थे उसका important aspect यह अब देखो यहां आपन ने क्या के complete कर लिया भाई यह complete हो गया at the desire of the promisor इसमें दो तीन चीजें हमने पढ़ ली फिर stranger to contract can furnish consideration in India यहां हमने क्या पढ़ लिया यहां हमने पढ़ लिया अपना privity of contract privity of consideration और साथ में विमल और थुलसी मतलब privity of contract के exception और अब आते हैं अपन अपने तीसरे discussion की तरफ past present future that is also a very important discussion क्योंकि यहीं से मैं आपको लेके जाऊँगा section 25 की तरफ जो exception की बात करता है और उसको भी हमें जान से समझना है चलो अब आते हैं अपन consideration तीन तरीके का देखो present और future को पहले निप्टा लेते हैं फिर past प्याएंगे क्योंकि जो थोड़ा बुद्धी लगाने का काम में वो past में है present future में बुद्धी लगाना नहीं है ज्यादा simple है देखिए present क्या होता है present consideration कोई पता क्या बोलते हैं executed consideration इसको क्या बोलते हैं पता है executed present consideration को बोलते है present consideration क्या होता है कि जिस समय आप अपना promise फुल्फिल कर रहे हैं उसी समय पर consideration भी दे दिया जा रहा है आपको जैसे आप एक दुकान पर गए आपने पैसे दिये वहां से आपने समान ले लिया that's present consideration दोनोंने साथ में अपने obligation फुल्फिल कर दिये at the same time that's present consideration आपने समान लिया पैसे दिये खतम that's present future consideration आपने अपना obligation फुल्फिल दूसरे से करवा लिया आपने कुछ नहीं किया आपने promise दे दिया बदले में that's future consideration that's future consideration और इस future consideration को कहते हैं executory if I'm not wrong इसको कहते हैं executory consideration yes so future को कहते हैं executory future मतलब क्या हुआ एक party ने अपना obligation फुल्फिल किया और आपने क्या बोला बाद में दे आपने मुझसे क्या बोला sir contract पड़ा दो sir NIV पड़ा दो बाकी आपका video share तो हम कर देंगे आपके subscriber यह मान के चलो कि 14 जनवरी तक हम 25 सार करवा देंगे यह promise आपने किया नहीं है अभी कुछ आपने अभी ना तो वीडियो like किया है ना आपने कहीं share किया आपने बदले में क्या किया मुझे promise दे दिया मुझसे consideration ले लिया और बदले में मुझे promise आपने consideration में मुझे क्या दिया act नहीं किया आपने मेरे लिए आपने में को एक promise दे दिया कि मैं यह करवा दूँगा that's future consideration that promise is future consideration कई बार दोनों चीज़े future हो सकती है कई बार क्या हो सकता है दोनों future मैंने कहा मैंने आपसे कहा कि भाई साब अभी यूपी की वेकेंसी भी आ रही है याद रखना उसके crush course के लिए भी फिर आओगे तर तो मैंने आपसे कहा कि मैं यूपी के लिए भी फिर करवाऊंगा YouTube पे पहले भी कराया था यूपी के लिए फिर कुछ कराऊंगा ऐसा कराऊंगा कि सिर्फ उससे exam clear हो जाएगा तो मैंन दोनों ने क्या किया दोनों पार्टीज ने ए ने और बी ने एक प्रॉमिस इसने दिया और एक प्रॉमिस इसने दिया दोनों एक दूसरे को बना रहे हैं मैं आपको बना रहा हूं आप मुझे बना रहे हैं है ना तो जहां ऐसा होता है कि एक पार्टी ने प्रॉमिस दिया दूसरे ने बदले में एक promise दे दिया ये भी एक valid क्या है ये भी क्या है एक valid agreement है अब थोड़ा से जादू दिखाने वाला हूँ है ये क्या है ये भी एक valid agreement है A ने promise किया B को बदले में B ने promise कर दिया C को that's also a valid agreement ऐसा में क्यों कर कह रहा हूँ जरा तुरंद वेरेक्ट में 2E की definition निकाल लो मैंने agreement की definition जब पढ़ाई थी तो कहा था एक पार्ट बाद में बताऊँगा उस समय आपने तुरंद मुझे जज किया होगा कि इनको आता नहीं है इसलिए इनने skip करा दिया Hello कि निकाल लिए agreement की definition every promise इतना ही पढ़ने को कहा था मैंने every promise is an agreement आगे वाला छोड़वा दिया था आगे वाला आप समझिये every promise and every set of promise क्या है यह set of promises एक इधर से एक इधर से set of promises forming the consideration for each other एसा set of promise जो एक दूसरे के लिए consideration form कर रहा है आगे लिखाए is an agreement वो भी एक agreement है तो ए ने एक promise दिया बी ने बदले एक promise और यह promise क्या है they are forming consideration for each other एक दूसरे के लिए consideration है यह इसको भी हम कहते है agreement as per 2E कि समझ आ गया अब यह उस समय समझ नहीं आता आप किस लिए छुड़वा दिया था ऐसा नहीं कि मुझे आता रही है लेकिन आप competent नहीं थे उस समय इस बात को समझने के शायद इसलिए मैंने छुड़वा दिया था है है यह थो हुट इस तो भाईया यह है फ्यूचर कंसिड्रेशन की कहनी कि कहानी है कर गया समझ में भारी आव आजा वर स्चिटर अब आजा ऑफ पास्ट की तरफ है यह तो प्रेजेंट और फ्युचर की बात हो गैं पास्ट इस इंपास्ट है underground Past consideration मतलब ऐसा act जो आप already कर चुके हैं, वो है past, already मतलब agreement होने के पहले, past consideration क्या होगा, कि जब आपने promise किया, जब आपने promise किया, या जब आपने agreement किया, इसके पहले ही आपने act कर दिया, या आपने consideration दे दिया, that will be past, past का मतलब क्या होगा बटा, जब promise हो रहा है, उसके पहले, क्योंकि present क्या है, जिस समय agreement हो रहा है, उसी समय जो furnished किया present, आगे करेंगे future, तो agreement के पहले जो हुआ, वो past, this will be the past consideration, I hope you are getting this, ठीक, तो this will be the past consideration, अब एक बात समझना है, इधर मेरी, कि past consideration कैसे हो सकता है, एक example से इसको समझेए, जैसे मान लीजिए, मैं एक class ले रहा हूँ, offline mode में, और class के बाद मैं class से बाहर चला गया, और मेरा phone यहीं podium पे मैं छोड़के चला गया, अब मुझे पता नहीं कहां छूड़ गया मेरा phone, मैंने अगले दिन student से कहा, अगले दिन आके मैंने student से कहा, कि भाई मेरा phone ढूंड देना जिसको मिले, किसी को भी phone मिल जा है, मैं को लाके वापिस करना, मैं 500 रुपे तुम्हें award दूँगा, क्या इसमें कोई past consideration है, the answer is no, मैंने आपको अभी बोला, अब आप phone डूड़ेंगे और ले आएंगे, तो इसमें future consideration हो गया, लेकिन अगर मान लिजे, इसमें ये होता है, कि मैं podium पे अपना phone छोड़के भूल जाता हूँ, आप में से कोई student, class में offline में जो बैठे थे, उन में से एक student को मेरा phone मिलता है, phone लाके मुझे phone वापस कर देता है, वो phone लाके मुझे दे देता है, जब वो विक्ति मुझे phone लाके दे देता है, तब मैं उससे कहता हूँ, अब मैं promise कर रहा हूँ, अब मैं agreement कर रहा हूँ, जब उसने already मेरे लिए कुछ कर दिया है, उसने act already कर दिया, उसने मेरा phone ढूंड क मुझे ला दिया अब मैं उससे करता ओं यार बड़े भले इंसान हो तुम मेरी तरह इस कलियोग में तुमने इतना बड़ा काम किया है की मेरा फुन तुम मुझे वापिस कर रहे हो तो पहले तुम बड़े भले इंसान हु जिसने मेरा फोन लोटाया 500 रुपे इनाम दूँगा मैं तुम अब जो अग्रिमेंट हुआ उसमें मैंने क्या किया मैंने एक प्रॉमिस किया मैं जो दूँगा that will be a future consideration I hope you're getting this क्योंकि मैंने कहा मैं 500 दूँगा भी दिये नहीं या माल लो तुरन दिदिये मैंने तो मेरा प्रेजंट consideration जब मैंने प्रॉमिस किया साथ में कर दिया consideration लेकिन उस व्यक्ति ने जो किया फोन मुझे वापस किया वह अग्रिमेंट के पहले किया फोन पहले वापस कर दिया उसने वह अग्रिमेंट के पहले हुआ तो है लेकिन क्या ये वैलिड है as past consideration so for that the answer is no the answer is no it is not a valid past consideration क्यों नहीं है ये valid past consideration समझना because इसमें एक essential फुल्फिल नहीं हो रहा कौन सा essential इसमें फुल्फिल नहीं हो रहा ये वाला add the desire of the promisor यहां 500 देने का promise किस ने किया मैंने किया मेरे लिए consideration क्या है आपका phone मुझे वापस करना क्या आपने वो phone मेरी desire पर वापस किया है नई आपने already phone वापस कर दिया फिर मैंने आपको ये promise किया कि मैं 500 दूँगा फोन आपने मेरे बिना कहे मुझे वापस कर दिया मैंने आपसे नहीं बोला था कि आप मेरा फोन मुझे वापस करें मैंने आपसे नहीं बोला था चीक? तो ये valid past consideration नहीं है क्योंकि वो आपने सौइच्छा से act किया है मेरी desire पे नहीं किया तो ऐसे में पास्ट कंसिडरेशन होगा कब वो समझी है मैं लीजे सेम इंसिडेंस है कि मेरा फोन कहीं खो गया मैंने क्लास में बच्चों से कहा कि यार जिसको भी मिले या मैंने इत पर्टिकलर स्टूडेंट से कह दिया कि भाई यार देखना मेरा फोन मिले तो में को ढूंड के लाके वापिस कर देना बस मैंने ये कहा मैंने कोई प्रामिस नहीं किया पैसे वैसे देने का मैंने सिर्फ ये कहा कि भाई मेरा फोन ढूंड देना यार आपने मेरी desire पे मेरे लिए वो act कर दिया और जब आपने वो act कर दिया अपने phone मुझे वापिस कर दिया अब मैंने आपसे कहा कि वायर बहुत बढ़ीया काम किया है 500 रुपे दूँगा मैं तुम्हें 500 आज reward दूँगा यहाँ पे जो आपका act ये agreement binding होगा ये promise मेरा binding होगा क्योंकि इसमें past consideration है जो आप मेरे लिए कर चुके हैं और वो past consideration कैसा था at the desire of the promisor था मेरे कहने पर ये आपने मेरे लिए कुछ किया तब तक promise नहीं हुआ था और तब तक पैसे देने का promise नहीं था इसलिए वो at past का हो गया और वो at कैसा है मेरी desire पर आपने किया है और फिर मैंने आपको पैसे देने का promise किया so this will be a valid past consideration that's valid past consideration कि मेरे कहने पर आपने मेरे लिए कुछ already कर दिया है मेरे कहने पर किया मैंने बोला था फोन डूंड दो आपने फोन डूंड दिया कोई promise नहीं हुआ अभी जब आप phone लेके मेरे पास आ गए तब मैंने आपको promise किया कि भाई मैं आपको पास तो promise या agreement जब ह हुआ उसके पहले ही आप मेरे लिए कुछ कर चुके हैं और वह आपने कैसे किया है मेरी desire पर किया है that's valid past consideration इसके बाद एक important चीज जो इदर past consideration के बाद अपने को समझनी है that is section 25 so consideration सिर्फ 2D से पूरा complete नहीं होगा उसके लिए आपको क्या और समझना पड़ेगा तो उसके ल तो तुरन तब आजाईए section 25 की तरफ section 25 समझिये ये बात कर रहा है ऐसे agreements की जो बिना consideration के भी enforceable होंगे अभी हमने क्या पड़ा है कि agreement को enforce कराने के लिए जरूरी है कि एक lawful consideration हो लेकिन इसके exception consideration के exception बताये गए हैं हमें कहां consideration के exception हमको बताये गए है section 25 में ठीक है section 25 में अब देखिए section 25 कहता है agreement without consideration void unless it is in writing and registered or is a promise to compensate for something done or is a promise to pay a debt barred by limitation law क्या लिखा है an agreement made without consideration is void कोई भी agreement जो बिना consideration के होगा वो वाइड होगा यह general rule होगा natural love and affection में अगर कोई चीज करी गई है तो बिना consideration के भी enforceable हो जाएगी लेकिन कुछ mandatory requirement written or registered होना चाहिए कि first पढ़ रहा हूँ it is expressed in writing and registered under the law for the time being in force for the registration of documents and is made on account of क्या लिखा है पहला essential is made on account of natural love and affection between parties standing in a near relation to each other parties किसी near relation में हो इच अदर और out of love and affection promise किया गया हो साथ ही writing में होना चाहिए और registered होना चाहिए ठीक natural love and affection parties का near relation और written or registered होना चाहिए तब वो valid होगा जैसे आपको पापा ने एक promise कर दिया बिना किसी consideration का आपके बड़े के लिए उन्होंने आपको आज promise कर दिया कि आपको आईफोन का latest edition gift करेंगे यह उन्होंने बोल दिया अब पापा ने यह क्यों बोला out of love and affection parties कैसे है near relation में है आपके लिए consideration क्या है आईफोन पापा के लिए consideration क्या है nothing nothing तो general rule के हिसाब से तो यह valid नहीं होता क्योंकि दोनों party के लिए consideration होना चाहिए general rule के हिसाब से तो यह agreement enforceable नहीं होगा void होगा क्योंकि consideration नहीं है लेकिन as an exception 25 में इसको mention किया है कि दो parties अगर near relation में है और out of love and affection एक party ने दूसरे से कोई promise कर दिया है और अगर वो लेकिन वो ऐसे valid नहीं होगा वो कैसे valid होगा writing में होना चाहिए और registered होना चाहिए तो अगर पापा आपसे ऐसा कोई promise करे कि तुमारे बड़े पे यह तुमारे exam के बाद तुमको यह दिला देंगे तो वो enforceable नहीं है अभी भी enforceable नहीं है वो कम होगा exception के हिसाब से जब वो writing में होगा और registered होगा तो अब अगर पापा ऐ जाके उसको register कराओ उस promise को उस agreement को तब वो enforceable हो जाएगा even without consideration करके देखना आज इसा एक बार है इसा करके देखना पापा से के ना पापा लेखित में दो और इसको हम register भी करवाएंगे क्योंकि हमने पंट्राइट का section 25 पढ़ रखा है और उसके बाद जो चपलें चलेंगी ना घर में उसके लिए मैं जम्मेदार नहीं हूँ यह ध्यान रखना ठीक तो दाट इस दी फॉर्स्ट पॉइंट अब एक बार एक बात ध्यान रखना कि जैसा यहां पर किया गया है that it should be out of love and affection एक केस था जिसमें एक husband और wife mutually separate हो रहा थे क्योंकि उनकी बड़ी लड़ाई होती थी एक दूसरे के साथ बिल्कुल खुश नहीं थे तो they were getting separate और उससा में husband ने promise कर दिया कि कुछ पैसे वो wife को देगा और वहां यह question arise हुआ कि क्या यह exception में आएगा तो agreement भी बुनने लिखा था because of क्योंकि एक दूसरे के साथ रह नहीं पा रहे हैं और लड़ाई होती है इसलिए promise किया गया है तो court ने held किया था it was not out of natural love and affection that was not out of love and affection ठीक तो that is the first point second देखिए 25 का second clause देखिए it is a promise to compensate holy holy or in part a person who has already voluntarily done something for the promisor or something which the promisor was legally comparable to do or unless देखो अब समझना इदर बे second point जो बात चल रही है जो second point है यह है आपका past voluntary service के regarding past voluntary service past voluntary service का क्या मतलब बता है जो अभी हमने example discuss किया था कि आपने मुझे phone मेरा लोटा दिया that was a past voluntary service मैंने आपको बोला नहीं है मैंने आपको बिल्कुल नहीं बोला कि आप मेरा phone ढूंडो आपने खुद से अपना मेरा phone ढूंडा और मुझे लाकेट दे दिया जब आपने मुझे मेरे लिए आपने आपने पास्ट में voluntary service कर दी कि आपने मेरा phone ढूंड दिया जब मैंने आपको उस phone को लाने के बाद promise किया कि भाई मैं pay करूंगा क्या वो valid past consideration है the answer is no वो valid past consideration नहीं है क्योंकि वो मेरी desire पर नहीं हुआ लेकिन section 25 उसको भी enforceable बनाता है section 25 कहता है कोई past voluntary service किसी ने आपके लिए करी है और आपने उसके बदले में अगर उसे compensate करने का कोई promise कर दिया है तो वो agreement भी valid होगा लेकिन वो कैसे valid हो रहा है as an exception अब correlation समझना 2D और इसका 2D के साबसे valid consideration नहीं है इसलिए उसको exception में लिखा है 25 में और वो as an exception valid हो रहा है इस चीज़ को एक example से और समझ लीजिए क्योंकि ये demand अभी पहले भी comment में आई थी जैसे माल लीजिए ये तलाव है भुपाल में बहुत सारे तलाव है बड़ा लेक है ये भुपाल का माल लीजिए यहाँ पे एक uncle बैठे हुए है एक uncle है यहाँ पे you ये uncle बैठे है इदर पे uncle का एक लड़का है जो यहाँ तलाब में तैर रहा है सो अंकल का लड़का तलाब में तैर रहा है अंकल फोल में रील देख रहे हैं उन्हें मतलब भी नहीं लड़के से और लड़का उनका डूबने लगता है अंकल बड़िया फोन चला रहा है लड़का नहां रहा था तलाब में वो डूबने लगता है जैसे ही वो डूबने यह जैसे यह सीन देखते हैं कि पापा को तो कोई मतलब नहीं है वो तो मोबाइल में रील देख रहे हैं यह देखते हैं बच्चा डूब रहा है तुरन तलाब में कुथता है और इस बच्चे को बचा के बाहर ले आता है अब जैसे बच्चे को बचा के यह वेक्ति बाहर ल देने को यहाँ पर भैया इस विकती ने जो किया है ये क्या है ये पास voluntary service है किसी ने बोला था क्या इसको कि जाके बचाओ अंकल ने बोला था क्या जाके बच्चे को बचाओ नहीं बोला था या खुद गए और बचाके लें आए फ खुद गए और बचा के ले आए, so that is past voluntary service, past क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जब यह बचा के ले आए, तो अंकल ने क्या किया, इनको एक promise किया, अंकल ने क्या किया, एक promise किया, कि आपको हम 500 रुपे देंगे, reward हम आपको देंगे, क्योंकि आप हमारे बच्चे को बचा के लाए है, अब क्योंकि reward की बाद promise बाद में हुआ है, बच्चे को पहले बचा लिया गया है, इसलिए उसको past कह रहे है, voluntary क्यों कह रहे है, क्योंकि खुद से बचाया, किसी ने बोला नहीं था, so that is past voluntary service, अब अगर हम इसको कहें, कि क्या यह past इनका जो act है भाई साब का, जो उन्होंने बच्चे को बचा लिया, क्या यह past consideration है, as per 2D, क्या यह past consideration है, so the answer is no, नहीं है, क्योंकि अंकल की desire पर नहीं है, अंकल ने promise किया ना past तो देने का, तो जो consideration उनाची अंकल की desire पर उनाची अंकल ने तो नहीं बोला था बचाने को, व लेकिन as per section 25 clause 2, अंकल का promise क्या हो जाएगा, enforceable या valid हो जाएगा, देना पड़ेगा, अबाउंड है, क्यों, क्योंकि section 25 का clause 2 कहता है, past voluntary service को compensate करने का, अगर आपने कोई promise किया है, तो वो binding होगा, even without consideration, क्योंकि इसमें consideration valid नहीं होता, किया तो इस बंदे ने है कुछ, past में, लेकिन क्योंकि वो voluntary है, इसलिए वो valid consideration नहीं है, और इसलिए 25 के clause 2 में इसको mention करके enforceable अलग से बनाया है, इसी की जगे मान लीजी अगर ऐसा होता, इसी कहानी में, कि ये बच्चा ढूब रहा है, अंकल देख लेते हैं कि बच्चा ढ कहते हैं, अरे भाईया, वो लड़का ढूब रहा है, उसको बचा लो, अभी कोई promise नहीं हुआ, कोई reward reward की बात नहीं हुए, अंकल ने बस बोला, भाईया, लड़का ढूब रहा बचा लो यार, ये gentleman जाते हैं, बचा के ले आते, जैसे बचा के लाते हैं, अब अंकल promise करते हैं, कि भाईया, तुम लड़के को बचा लाए, 500 रुपे देंगे हम, क्योंकि लड़के को बचा के लाए हो, इसलिए 500 रुपे तुमें हम देंगे, चीक, अब ये जो promise हुआ, इसके पहले भाई साब ने act कर दिया, क्या वो act voluntary था, the answer is no, वो act कैसा था, add the desire of अंकल था, अं consideration है, और वो enforceable है, as per 2D, समस्या कहा आती है, जहाँ desire पर नहीं है, voluntary service है, इसलिए past voluntary service को कहाँ add किया गया, 25 के clause 2 में, as an exception, उसको add किया गया है, I hope that is clear to everyone, खेक है भाईया, so that's about the desire of the promisor, past consideration in everything is, अब आजाईए, तीसरे वाले point पे, क्योंकि ये तो आपके और समझ नहीं आता है, ऐसा मेरा मानना है, जो तीसरा point है हमारा, third, promise to pay time-barred debt, क्या pay करने का promise, time-barred debt, time-barred debt pay करने का promise है, अगले clause में, that is clause 3, इसको जरा ध्यान से देखिएगा, 25 का, it is a promise made in writing and signed by the person to be charged therewith, promise कैसा होना चाहिए यहाँ, writing में होना चाहिए, signed, देखो भईया, पहले वाले में ध्यान रखना, पहले वाले की requirement ध्यान रखना, written होना चाहिए and registered होना चाहिए, इसमें ऐसी कोई requirement नहीं है, past voluntary service में सिरफ promise होना चाहिए, कोई requirement नहीं, लेकिन time part date में क्या requirement है, return and signed, signed होना चाहिए, लिखेत होना चाहिए, और party के sign भी होने चाहिए, इस स्वार सहाव आए हैं कि वो भी करवा दो, क्या करवा दो, TPA, आप उत्तर प्रदेश के crash course जब में लाइव ले रहा था, तब भी आके आप हमेशा एक नई demand लेके आते थे, बहुत ही ज़्यादा मितलब endless demands हैं इनकी, ठीक है अच्छी बात है demand है, जिम्मेदारी मत बूलना लेकि, क्योंकि भाई साब मैं बिलकुल महात्मा नहीं हूँ, मैंने आपको पहले ही बता रखाए, मैं फ्री में कुछ है नहीं करता, बहुत materialistic बिखती है अपन, आपको भी मेरे लिए कुछ करना पड़ेगा, तो ही मैं आपका बला करूँआ, जैसा एक, बड़े ही respected सारे हमारे आवाद होजा सार, अभी recent उनका एक बड़ा real एक चल रही थी, अनकेडमी उनने जॉइन किया था, क्यों जॉइन किया, उनने पूछा कि रहे पई से जादा मिल रहे हैं, simple है, और बहुत सही है, कि जिसको नहीं कमाना वो इमाले जाए, वो YouTube थोड़ी कर रहा बैठके, तो कि भाईया, सबको अपने paid course भी बेचने हैं, आपको भी मैंने बताया न, जैज क्यों बनना है, सरकारी नोकरी चाहिए आपको, पर्मनेंट सेलरी, जहेच की गाड़ी भी आपने डिसाइड कर रखी, कलर के साथ अभी से, कि बाबा अगर magistrate बन गया है, तो यह ही आई, खेला, तो everybody is like that, तो मैं कला दूँँआ आप चिंता मत करिये, TPA भी कर रहा हूँआ, NIV भी कर रहा हूँआ, बिना, Indian contract rate कर रहा है, बिना consideration के void है, मतलब भी नहीं उसका, तो फिर अपन तो छोटे लोग है, जोब इंडियन contract rate कर रहा है कि void है, 25 वही बता रहा है, अपने जिम्मेदारियां आप ध्यान रखिये, आपके भाले के बारे में मैं बिल्कुल ध्यान रखूँगा, बिल्कुल है मुझे जहन में, मुझे पढ़ा हूँआ, मैं टीपी ये भी कर रहा हूँआ, चिंता मत करूँआ, चलो भाई, थार्ड पर आजाओ, आप ये बहुत काम की चीज नहीं थी, अब है काम की बाद, तु पे होली और इन पार्ट अडेट, कैसा डेट पे करनी की बाद चल रही है, तु पे होली और इन पार्ट अडेट, अब ये भाई है ना कंगरे जी, समझ नहीं आई, क्या लिखा है, ये जो टु पे होली और इन पार्ट, अडेट, कैसे डेट की बाद चल रही है, ऑफ विच दी क्रेडिटर माइट हैव इन फोर्स, जो क्रेडिटर है, जिसको पैसा वापस लेना है, वो कर सकता था, लेकिन अभी नहीं कर पारा, क्यों नहीं कर पारा, लिमिटेशन लौ के कारण, क्या लिखा है, जिसको क्रेडिटर अधर्वाइस कर पाता, लेकिन अभी इसलिए नहीं कर पारा, क्योंकि लिमिटेशन से बार्ड है, इसलिए इसको क्या कहते हैं बिटा, इसको कहते हैं promise to pay time bar debt ऐसा debt जो limitation से बार है limitation act भी पढ़ा चुका हूँ आपको है ना वहाँ समय अब धी दी हुई है suit की तो limitation से बार जो debt होते हैं उनको pay करने का promise भी valid होता है even without consideration ये बात ध्यान रखिएगा कोई भी ऐसा debt अब जैसे मान लीजिए मैंने आपसे या आपने मुझसे पैसे उधार लिये आपने मुझसे दस हजार रुपे उधार लिये हुए है आपने मुझे बोला कि सर 31 दिसंबर आपने आज से तीन मैने पहले मुझसे पैसे लिए 5,000 रुपय आपने मुझसे उधार लिए और आपने मुझे बोला था कि sir 31st December को आपको हम पैसे वापिस कर देंगे या 1 January आपने मुझे डिड़ दी कि sir, 1 January 2024 को आपके 5000 वापिस कर देंगे अब देखो मेरा cause of action आपके अगेंस कब अराइज होगा एक जनवरी 2024 को मेरा cause of action अराइज हो गया मैं आपसे उस रेट की recovery कर सकता हूँ आपको मैंने बोला एक तारीकों की भाई लाओ पैसे दे दो यार नेक शरीव व्यक्ति समझ के तुम तो बेवकूफी बना रहे हो यार कि यह भी पढ़ा दो वो भी पढ़ा दो तुम्हें कुछ नहीं करना मेरे लिए यह दिक्कत है अगर आप थोड़े से भी इमानार और नेक वेखती हैं मेरे जैसे तो मज़े ले रही जनता होती है तो आपने मुझे कहा एक जनवरी दोहयर चौबिस को वापस करेंगे मेरा कॉस अफेक्शन अराइज होगे अब अगर आप वापस नहीं करते हैं तो मैं सूट फाइल कर सकता हूं लेकिन मेरा यह जो अधिकार है आपके अगें सूट फाइ आपने का टाइम जो लिमिटेशन अक्ट ने दिया है माल लिजिए वो तीन साल है तो मैं आपके अगें सूट फाइल कप कर सकता हूं एक जनवरी से 31 दिसंबर 2024 पचीस और 26 तीन साल का टाइम मेरे पास आपके अगें सूट फाइल कर सकता हूं अब मैंने चौबिस में 31 दिसंबर 2026 ऐगा मेरा जो शूट फाइल करने का राइट है पांच हजार का राइट है मेरा लेने का बापिस लेकिन जो सूट फाइल करने का अधिकार है वो खतम हो जाएगा मैं अब आपके अगेंस लीगली वो डेट रिकवर नहीं कर सकता ऐसे डेट को केते हैं टाइम debt क्योंकि मैं law से अब में डिबार हो चुका हूं मैं आपसे वो पैसा वापिस नहीं ले सकता क्योंकि limitation period खतम हो गया मेरा लेकिन दो हजार चब्वीस के बाद 27 में आप मेरे पास आते हैं फरवरी मार्च के मंद में और आप कहते हैं कि सर यार वो 5000 रुपए आप कभी लिये थे जब आप crash course पढ़ा रहे थे यूट्यूब पे पढ़के हम जच तो बन गए एक्जाम भी हमारा नहीं किया हमने किसी एट टेक कंपनी पे जाकर अपना इंटर्वी दे दिया तो कि वहां से हमें पैसे मिलवाए थे और इसलिए पढ़िया हमारा काम होगे और आपके 5000 भी हमने वापस नहीं किये हैं लेकिन बाद में तीन साल जब ऐसा जजज आपने काम किया वहां पे 5000 हम वापिस कर देंगे यह हम आपको लिखके दे रहे हैं यह आपने मुझे लिखित कब दिया 2027 में मेरा लिमिटेशन होने के बाद आपने लिखित में मुझे प्रॉमिस कर दिया कि ठीक है आपके पैसे हम वापिस कर देंगे यार आपने मुझे लिखके दे दिया sign करके लिखके और sign करके दे दिया कि आपके पैसे हम वापस कर देंगे तो आप ये promise जब आप कर रहे हैं पैसे वापस करने का उसमें मेरे लिए तो consideration क्या है मेरे लिए consideration उसमें ये है कि मुझे आप पैसे दे रहे है तो आपके लिए क्या इसमें कोई consideration है नहीं है तो कि आप जो वापिस कर रहे हैं 5000 वो मैं legally आपसे recover कर ही नहीं सकता law से बार्ड है मैं creditor हूँ मैंने पैसे दिये थे मैं law limitation से बार्ड हूँ और मैं आपसे पैसे recover कर नहीं सकता तो आप जो मेरे लिए कर रहे हैं अब वो एक तरीके का हैसान है जो आप मेरे उपर कर रहे हैं क्योंकि मैं आपसे lawfully वो 5000 करने की हालत में नहीं हूँ law से में नहीं आपसे law के हिसाब से मैं आपसे पांच यहर वापस कर सकता हूँ तो आपके लिए सच कोई consideration नहीं है उसमें आपके लिए कोई consideration नहीं है जो 5000 आप मुझे देने का promise कर रहे हैं लेकिन फिर भी वो without consideration enforceable होगा as per an exception under section 25 clause 3 I hope you're getting this as per section 25 clause 3 आप वो recover कर सकते हैं as time bar debt I hope you're getting this यह भाया बैसे time से बार्ड था इसलिए आपका कोई consideration नहीं है उसमें लेकिन फिर भी आप मुझसे recover कर पाएंगे इसलिए उस पर exception में लिखा है कि बिना consideration के भी आप recover कर पाएंगे condition क्या है written और signed होना चाहिए so these are the three exceptions mentioned under 25 और इस तरीके से आपका जो consideration topic है वो खतम हो जाता है इदर class खतम नहीं हुई है अभी और पढ़ा हूँगा मैं आपको लेकिन that is about exception 25 ठीक तो यह हमने 2D पूरा पढ़ लिया सारे एसेंशल पढ़ लिया देखो भाई सारे एसेंशल हमने पढ़ लिये 2D के और हमने consideration 2D तीनों जो चीज़ definition से निकाली थी इसको पढ़ा इसमें प्रमिसरी स्टॉपल भी हमने ने डिसकस कर लिया इसको पढ़ा इसमें हमने काफी सारी चीज़ें डिसकस करी प्रिविटी ऑफ कंट्राट प्रिविटी ऑफ कंसीडरेशन पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर को पढ़ा साथ में section 25 कर लिया that's all about consideration almost अभी है तो बहुत कुछ क्योंकि यारब देखो foundation में जब मैं यह चीज़ें पढ़ाता हूं तो सिर्फ consideration पढ़ाने में मिरको अरहम से दो घंटे की दो-दो classes लगती है अभी और भी बहुत कुछ है कौन सा consideration अगर आपकी कोई duty है जो आपको करनी है तो वह वालिट इस लेकिन इस लेकिन इस क्लास में उस डीटेल में नहीं जा पाऊंगा लेकिन जितनी इंपोर्टन बाते हैं वह सारी में कोशिश कर रहूं कि कबर हो जाए अब उतना टाइम तो आप शॉट नहीं कर सकते ना मतलब कॉंट्राक्ट पढ़ाने में फांडेशन में लगबग 30 क्लास लगती है 30 क्लासे और मोर देन 30 क्लासे ऑफ टू आर्स विच इक्विवेलेंट तो अरूंड सेवेंटी आर्स 60-70 तो वो में इधर तो नहीं उस डीटेल में पन जाएंगे बढ़ हां ये ऐसी बाते हैं इसके बारे में जो काफी सही और इंपोर्टन्ट है शिवम जी आप लिखते जाईए कि क्लाइट का कोर्स भी शुरू कर दी आपकी लिखनेस नहीं हो पाएगा बेटा है ना क्लाइट में बहुत टाइम से पढ़ाता रहा हूं अलग-अलग इंसिट्यूट्स के साथ असोसियेट है कि वो exceptional हो फिलहाल तो फिलहाल मेरा focus judiciary है and I'm trying कि वो exceptional हो और वो हम कोशिश कर रहे हैं इसलिए ये crash course है कि आपको वो सही दिशा में दिखा पाऊं being a law aspirant और law student की law होता क्या है कैसे पढ़ा जाता है क्या आई चाहिए वो समझाना ही के लिए ही मैं basically ये YouTube के lectures आपको ले रहा हूं आप उसको समझी बाकी देखेंगे तो ये बार-बार मत करो यार डिस्टरब होता है डिस्ट्रक्शन होता है आपके comment से मेरा ना चलिए so that is about consideration consideration आपका complete हो गया है अब आते हैं अगली चीज़ पे हमारी तो जो मैंने आपको पहले लिखा था कि हम क्या पढ़ रहे हैं formation के लिए essential so consideration हमारा हो गया भाई साब complete लेकिन अभी क्या complete हुआ consideration अभी हमने और requirement क्या है as per section 10 lawful होना चाहिए as per section 10 requirement क्या है consideration हमारा lawful होना चाहिए और lawful object भी आपका होना चाहिए so consideration और object दोनों lawful होने चाहिए which के provisions भी अपन पढ़ेंगे लेकिन उसके पहले कुछ और चीज़ मैं आपको पढ़ा दूँ क्योंकि consideration हमने खतम किया है अब देखिए यह जो consideration है यह जो act जिसकी अपन बात कर रहे थे इस पूरे consideration के lecture में this must be lawful lawful के लिए जरा बेर्ट निका section 23 पर आईए सीदे क्योंकि lawful consideration और lawful object की बात कौन करता है section 23 तो बेरेक्ट में section 23 पर आईए what consideration and objects are lawful and what not the consideration or object of an agreement is lawful unless कब तक lawful है जब तक वो forbidden ना हो law से forbidden by law or of is of such a nature that if permitted it would defeat the provision of any law अगर अलाओ कर दिया जाए तो law के किसी provision का violation हो जाएगा involves or implies injury to the person or property of another or the court regard it as immoral और opposed to public policy public policy क्या होगी क्या नहीं होगी घेरुलाल पारक याद रखना कल लिखवाया था ठीक सो consideration या object unlawful होगा अगर forbidden by law है जनरली ध्यान रखिए unlawful क्या होता है जो law permit नहीं करता कोई भी ऐसी चीज़ तो इस discussion को हम यहां कर रहे हैं साथ में क्योंकि हमने consideration पढ़ लिया है इसलिए हम बात कर रहे हैं lawful consideration और object के lawful होने की सो consideration और object जो है वो lawful होना चाहिए ऐसा 23 कहता है बहुत सारे illustration है आप उनको एक बार read कर लिजेगा कुछ बहुत जादा नहीं है उसमें कौन-कौन से consideration lawful नहीं है important बात जो अपन पढ़ने जा रहे हैं वो है section 24 section 24 देखिये जरा agreement void if consideration and objects unlawful in part that is also important if any part of a single consideration for one or more objects or any one or any part of any of several consideration for a single object is unlawful the agreement is void क्याने का मतलब part में consideration या part में आपका object जो है अगर वो unlawful है तो agreement void होगा part में अगर है तो unlawful होगा if any part of a single consideration for one or more object एक object के लिए एक consideration है और वो part में है तो वो void होगा यह आपका 24 कहता है और इसी की तरह इसी की तरह दो provision और है जो आपको यहां correlate करके पढ़ने चाहिए 57 और 58 इसके बाद जरा 57 58 निकाल लीजे बेरिट में 58 talks about reciprocal promise to do things legal and also other things illegal एकी promise में कुछ legal चीजे promise करी है कुछ illegal तो आपके contract का क्या होगा 58 बात करता है alternative promise one branch being legal alternative कि यह कर लेजे या वो कर लेजे उसमें से एक legal है दूसरा illegal है अब यह जो provisions हैं आपके जो हमारे पास sections है section 24 57 and 58 अगर इसको मैं sum up करना चाहूं इसके यह पूरे concept को अगर मैं एक बार में sum up करना चाहूं तो कुछ example है उनसे अपन समझ लेते हैं और यह पूरी चीज आपकी sum up हो जाएगी कैसे हो जाएगी जैसे माल लेजिए आपके और मेरे बीच एक contract हो रहा है contract क्या है मैं आपको पढ़ाऊंगा आप बदले में मुझे fees देंगे that is the contract अब अगर माल लेजिए एक contract हमारा है जिसमें मेरी तरफ से आपको मिलनी है teaching कि मैं आपको पढ़ाऊंगा और इसके बदले में जो consideration आप मुझे देने वाले हैं single object है teaching इसके बदले में आप जो consideration मुझे देने वाले हैं उसका एक part legal है एक illegal है इसके बदले में आप मुझे देने वाले हैं पचास अजार नगत प्लस ये एक ही consideration के दो part हैं पचास अजार आप मुझे देने वाले हैं cash और साथ में आप मुझे कुछ smuggled goods देने वाले हैं जो smuggling करके आपने रेसीव ये क्या है या कोई illegal चीज आप देने वाले मालीजी आप opium देने वाले हैं मुझे बदले में तो आप पचास अजार रुपे नगत और थोड़ी सी opium मुझे देंगे किस object के लिए teaching के लिए that's the agreement अब बताईए as a whole ये agreement और ये पार्ट में इन्वालेड होगा ये समझ यह जरा object क्या है सिंगल object teaching consideration जो है वो दो पार्ट में 24 समझा रहा हूं विसी कलियाक को में दो पार्ट में consideration है एक यह क्या ये पूरा agreement वॉइड होगा या पार्ट में वैलेड हो सकता है क्योंकि अभी हमें 57 भी समझना है यह जहां एक ब्रांच लीगल एक ब्रांच लीगल और alternative भी सो देखिए एक तो यह हैं दूसरा एक contract मान लीजे हमने यह किया है जिसका object है teaching पढ़ाऊंगा और पढ़ाने के लिए आप मुझे देने वाले हैं 50,000 रुपे साथ में एक promise यह भी किया है मैंने कि मैं आपको paper out कराके दूँगा और इसके बदले आप मुझे देने वाले हैं 2,000,000 रुपे क्योंकि मैं जो आपको इतने तनमेता से इतने बढ़िया तरीके से पढ़ा रहा हूं इसके आप कभी ज़्यादा पैसे देने में विश्वास नहीं रखेंगे आपको लगेरा सब फ्री में मिल जाए आपको यही हैं क्या तुम जजवन के सेल्डरी नहीं लोगे क्या है हम फ्री में पढ़ा दे आपको पढ़ाने की फीस यह ज्यादा लग रही है पेपर लेकिन कोई निकलवा दे तो आप 2,000,000 रुपे देंगे ऐसा ही होता है इसलिए वही रियलिस्टिक कंसेडरेशन निखे हैं मैं प जीनों को कर रहे हैं अपन समग एक यह है एक यह है और मान लीजिए एक यह अग्रेमेंट इसी में कि मैं पढ़ाऊंगा भी टीचिंग भी करूंगा प्लस मैं क्या करूंगा पेपर भी आउट कराऊंगा और इस सब के बदले मैं आपसे लूंगा टोटल थाई लाग हुआ तो भी तो question solve करने पढ़ेंगे तुमसे वह भी नहीं वालेंगे उसके लिए पढ़ना पढ़ेगा सो टीचेंग पेपर दोनों बदले मफीज क्या पूरा वैलेड है पूरा वॉइड है क्या कहानी होगी बताईए इसके लिए 24 और 57 58 अचा एक और बचा 58 का तो मैंने एक और देखिए कि भाई मैं आपको पढ़ाऊंगा टीचिंग एक और इसके बदले में आप क्या करने वाले हैं पढ़ाने के बदले में या तो या तो आप मुझे 50,000 रुपे नगत देंगे cash fees या फिर इसके बदले या तो 50,000 देंगे या फिर आप पूरे मुझे एक quantity of op supply करेंगे which is not legal अपन मान के चल रहा है this is not legal पचास अजार रुपे आप मुझे नगत देंगे या फिर उसके बदेंगे alternatively आप मुझे opm दे देंगे अब बताईए इन में से कौन से agreements पूरे valid है और कौन सा part में valid है और कौन सा पूरा invalid है यह सब मैं समप कर रहा हूँ एक साथ 24, 57, 58 सब कुछ देखिए यह वाला जो है क्योंकि एक single object है consideration part में है तो हम यह नहीं बोल सकते कि teaching वाला लाव कर दो 50,000 लेके क्योंकि जो पूरे teaching की कीमत है वो सिर्फ 50,000 नहीं है पेपर आउट कराओंगे दोलाग उसके देना है इस गैन वी सेपरेटेट यह पार्ट में है एक पार्ट लीगल एक पार्ट इल्लीगल यह वाला पार्ट लीगल है पड़ाना और पचास अर लेना पेपर आउट कराना दोलाग लेना इल्लीगल so this विल बी इन्फोर्सियबल इस विल बी वॉइट चीक बहुत सिंपल लौजिक है कोई ऐसा अद्भूद नहीं है बस वो प्रोविजन लिखें इसलिए आप समझ नहीं पाते हैं टीचिंग प्लस पेपर आउट दोनों करा हुआ बदले में एक सिंगल कंसीडरेशन है अब यह स से कुछ भी कोई भी एक तो अगर 50,000 लेके इसको इन्फोर्स करना चाहें तो इन्फोर्सियबल होगा पार्ट में इन्फोर्सियबल इन्फोर्सियबल अब जरह 57 58 पढ़ लेजिए तो यह सब एक साथ कंक्लूड हो जाएगा 57 देखिए वेर परसंस रेसिप्रोकली प्रॉ रखें से मिलस्ट्रेशन दिया पढ़ लेना एक बार 58 देखिए ऑल्टरेटेव प्रॉमिस इन दी केस फिन एक अल्टरेटि प्रॉमिस वन ब्रांच अफ्टेवर इधर राइस और समगल दो प्याइं ओपियम दोनों में से कुछ एक दिसस वालिड कॉंट्राक्स देलेवर rise and avoid agreement as to opium यह जो मैंने कहा कि पढ़ाने के बदले में यह तो 50 दार नगत दोगे या पर opium दोगे quantity तो यह वाला valid और यह वाला invalid opium के respect में invalid पढ़ा के अगर पैसे ले रहे हैं तो this is valid तो यह तीनों प्रोविजन मैंने आपको यहां पर समख कर दी हैं यही है इनकी कहानी चलिए आगे बढ़ते हैं तो यह हो गया lawful object lawful consideration complete आजाओ इधर भाई intention to create legal obligation हो गया consideration पूरा complete हो गया with object lawful object lawful consideration done चीक अब अपन आ जाते हैं section 10 के इसाब से दूसरे essentials के बात करेंगे बटाब अब बात करेंगे किसकी हम party के competent होने की दर so essentials बढ़ाते जा रहा हूँ पहले agreement के लिए offer acceptance चाहिए intention to create legal obligation चाहिए consideration चाहिए फिर क्या चाहिए पार्टीज और पार्टीज कैसी ऐसी वेसी पार्टीज नहीं competent पार्टीज चाहिए हमें contract mentor होने के लिए क्या चाहिए competent पार्टीज चाहिए party कब competent होती है कब नहीं होती है यह जानकारी आपको मिलेगी Indian contract act के section 11 में section 11 open कर लीजिए minor segment के बारे में आप सबने शायद सुन रखा होगा 11 पढ़िए मेरे साथ who are competent to contract कौन-कौन competent है contract करने के लिए तो अब अपने एक नया head चालू कर रहे है competent party competent parties तो भीया कौन-कौन होती है यह competent parties इसको एकट करके देखते हैं सबसे पहले क्या चाहिए competent होने के लिए है every person is competent to contract who is of the age of majority according to the law to which he is subject आप जिस भी law के subject हैं उसके हिसाब से आप क्या होना चाहिए major major होने चाहिए age of majority attain कर ली हो एक चीज़ और ध्यान रखना अगर footnote में आपके लिखा है कि आप जिस भी law से subject हैं अब हम इंडियन किस law से subject होते हैं अगर यूनिवर्सल का बेरिट यूज कर रहे हैं तो नीचे लिखा होगा Indian Majority Act 1875 कई बार ये भी question आता है परी में किस law के हिसाब से हम subject हैं So Indian Majority Act 1875 इसको भी ध्यान रखिएगा अगला देखिए इसके बाद So every person is competent to contract who is of the age of majority according to the law to which he subject and who is of sound mind Second क्या है sound mind होने चाहिए आप कैसे होने चाहिए sound mind के और तीसरा है Third आगे लिखा है and who is of sound mind and is not disqualified not disqualified from contracting by any law to which he is subject तीसरी condition क्या है not disqualified by law Not disqualified by law to enter into contract Law से disqualified नहीं होने चाहिए यह तीन condition अगर आप fulfill करते हैं तो आप एक competent party है contract में enter होने के लिए अपन नीचे से start करेंगे उपर की तरफ पढ़ेंगे सबसे पहले इस point को समझ लेते हैं कि कौन लोग है जो disqualified है by law तो आप देखेंगे जैसे insolvent for an example कोई भी विक्ति insolvent declare हो जाता है तो insolvency court उसको डिबार कर देता है contract mentor होने क्योंकि insolvent हो गया liability incur नहीं कर सकता आगे contract ही नहीं करेगा डिबार कर दिया कुछ cases में कुछ specific offenses के cases में अगर economic offenses होते हैं उस तरीके के cases में कई बार कन्विक्ट को भी कर दिया जाता है कि आप आगे contract नहीं करेंगे तो लोन अगर एक्सप्रस ली आपको disqualify कर दिया है तो आप competent नहीं है कुछ और इसके examples जैसे जो foreign ambassadors इंडिया आते हैं या foreign diplomats आते हैं they are also incompetent उनको incompetent क्यों declare कर दिया contract mentor नहीं हो पाएंगे भारत में क्योंकि उनको बहुत सारी legal immunities मिली होती है और legal immunities का impact यह होता है कि भाई फिर उनके against हम enforce नहीं करा पाएंगे court में नहीं ले जा सकते उनको इसलिए भी होता है ठीक तो यह कौन लोग है जो disqualified है by law तो एक तो यह है कि इस category में आप ना आए दूसरा है sound mind व्यक्ति sound mind का होना चाहिए इसके लिए ज़रा देखिए आगे लिखा है section 12 में कौन sound mind का होगा कौन नहीं so 12 देखिए what is a sound mind for the purpose of contracting a person is said to be of sound mind for the purpose of making a contract if at the time when he makes it जिस समय आप contract में इंटर हो रहे है उस समय he is capable of understanding it and forming a rational judgment as to its effect upon his interest अगर वो इस हालत में है कि जिस समय contract हो रहा है उस समय rational judgment form कर सकता है उस समय समझ सकता है अपने interest को protect करने की हालत में उसको rational mind है उसके पास कि वो एक rational judgment ले पाए अपने interest के regarding अगर इस हालत में वो विक्ती contract करते समय है तो वो माना जाएगा sound mind अब आगे दो paragraphs और हैं जिन में यह बताया गया है कि कभी capacity आपके पास होती और कभ नहीं होती तो देखिए a person who is usually of unsound mind दो तरीके के लोगों की बात है एक उन लोगों की बात जो लेकिन बीच-बीच कुछ-कुछ intervals में वो sound mind के हो जाते हैं सेन हो जाते हैं ऐसा विक्ती भी contract में enter हो सकता है, जिस point of time पे वो sound mind का है, lunatic बोलते हैं इनको, क्या बोलते हैं, lunatic और lunatic जो है, वो contract में enter हो सकता है, condition क्या है, कि जिस समय वो contract में enter हुआ है, उस समय वो sound mind का होना चाहिए, ठीक, तो lunatic contract में enter हो सकता है, usually they are of unsound mind, but during certain intervals, they gain consciousness, वो sane हो जाते हैं, ठीक, second category बात करती है, a person who is usually of sound mind, ऐसे लोगों की बात, जो usually sound mind के होते हैं, आपके जैसे लोग, आप लोग usually सब sound mind के रहते हैं, a person who is usually of sound mind, but occasionally of unsound mind, लेकिन आप लोग भी कभी कभी कैसे हो जाते हैं, unsound mind के हो जाते हैं, may not make a contract when he is of unsound mind, तो जिस समय आप unsound mind के हो गए हैं, उस समय पर आप contract नहीं कर पाएंगे, usually भले ही आप sound mind के हैं, लेकिन जिस समय contract mentor हो, उस समय अगर आप sound mind के नहीं है, rational judgment लेने की हालत में नहीं है, तो आप contract mentor नहीं हो सकते, ऐसा क्यों और कब होता है, कि आप हलत में नहीं होते एक judgment लेने की rational, ऐसे आप sound mind के हैं, किसी intoxication की वज़े से हो सकता है, कि नॉर्मली तो आप sound mind के हैं, लेकिन जैसे अब 31st December आ रहा है, तो 31st December की रात को, शायद आप sound mind के ना रहे हैं, इस capacity में ना रहे हैं, कि rational judgment आप ले पाएं, लेकिन मेरा आप से यह याग रहे है, कि मदवर्देश का exam है, 24 को, तो थोड़ा ध्यान रखना बटाएं, पहले पढ़ लेते हैं, एक्जाम नि उस point पे जरूरी है, point of time पे जरूरी है, जिस समय contract में इंटर हो रहे हैं, अब आते हैं, आखरी category की तरफ, that is major, आप major होने चाहिए, आपने majority की age attain कर ली हो, and I ask for Indian majority age, general age of majority is 18 years, general age of majority is 18 years, अब सवाल यहां पे यहां पे आता है, कि अगर किसी minor ने contract कर लिया है, तो उसका क्या impact होगा, and that is a very important discussion, बहुत डीटेल में तो मैं नहीं जा पाऊंगा, the minor's agreement के, nature of minor's agreement के, reason बहुत simple है, कि समय की, और purpose, दोनों यहां पे वो नहीं है, so nature of minor's agreement, अब कही बार आप questions तो ऐसे तक देख लेंगे, कि जो महरी बीवी का case है, उसमें defendant कौन था, और plaintiff कौन था, ये तक पूछ लिया जाता है, और जब हम foundation की classes में इसको पढ़ते हैं, तो अराम से मुझे दो दिन लगते हैं, सिर्फ nature of minor's agreement पढ़ाने में, दो दिन मतलब दो घंटे की दो classes, that is four hours, चार घंटे सिर्फ इसको पढ़ाने में लगते हैं, और अभी अपने को contract आज पढ़ते हुए, तो आप थोड़ा सा मेरे ख्याल समझते हैं इस बात को, कि उस depth में तो नहीं जा पाएंगे, minor competent नहीं है, लेकिन अगर वो enter हो गया contract में, तो उस contract का effect क्या होगा, कैसे right protect होंगे parties के, क्योंकि महरी बीबी में हुआ ये था, ये case बहुत important है, महरी बीबी versus धर्मोदाज भोश, मेरे क्याल अगर आप loss से वास्ता रखते हैं थोड़ा भी, तो आप सबने इसके बारे में सुना ही होगा, सो भाई देखिए, अब महरी बीबी में बहुत सारे aspect थे, बहुत सारे contention थे यहां defendant के, यहां होता ये है, कि एक minor होता है, जो एक money lender से loan लेता है, और अपनी एक property गिर्वी रखता है, लोन लेता है, और property गिर्वी रखता है, अपने आपको major बता के, इस represent करता है खुद को, होता minor है, लेकिन बताता है major, और पैसा उधार लेता है, property गिर्वी रखता है, बाद में पैसा तो वापिस नहीं करता है, लोन का, और court में जाके suit file कर देता है, minor खुद जाता है, पैसे भी इसने उधार लिये, पैसे वापिस भी नहीं किये, और ये जाके suit file कर देता है court में, कि भाईया, मुझे आप मेरी property वापस दिलवाईए, इनने मेरे से property mortgage रखवाई थी, लोन लिया था मैने, लेकिन मैं तो minor हूँ, तो minor के साथ तो agreement valid होता नहीं है, तो इसलिए मुझे मेरी property वापस मिलनी चाहिए, अब जब ये minor जाके court में suit file करता है, कि मुझे property वापस दिलाई जाए, तो जो defendant है, जो money lender है, वो ये कहता है, अगर ये property वापस मांग रहा है, तो मेरा loan repay करने को बोलो, इसने जो loan लिया, वापस करेगा, तो property में वापस कर दूँगा बिलकुल, लेकिन court ने फिर ये कहा, court का कहना ये था, कि अगर हम इससे पैसे वापस करवाते हैं, तो problem यहाँ होगी, कि वो enforcement हो जाएगा, कि हम contract enforce कर रहे हैं, और minor तो competent ही नहीं है, तो उसके उपर contract enforce वो agreement, जो minor के साथ हुआ है, वो enforce नहीं हो सकता, क्योंकि महरी बीबी में बहुत clearly कहा था, since the minor is not competent to enter into contract, minor के साथ जो भी agreement होगा, वो agreement कैसा होगा, void agreement होगा, और void कैसा होता है, ab initio होता है, यह मैं आपको, अभी जो पहले हमने class करी contract के जो agreement पढ़ रहे थे, void agreement और contract के बीच का difference, वह हमने देखा था, कि agreement void होता है, ab initio, right, from the very beginning, it does not have any legal existence, और क्योंकि इसमें कोई legal existence नहीं है, कोई legal enforceability नहीं है, तो भाई, आप कैसे compel कर सकते हैं, loan repay, repay, repay अगर करा रहे हैं, इसका मतलब आप उस पर enforce करा रहे हैं, that was the question, अब इसमें contention तो बहुत सारे थे, stopel लगाई है minor के उपर, क्योंकि उसने खुद को represent किया है गलत, उसने major बताया, तो stopel लगाई है, तो court ने इसमें stopel भी मना कर दिया, क्योंकि court का कहना था कि तो में सच्चा ही पता थी, actually जो money lender था, उसका जो attorney था, उसने पैसा दिया था उधार इसको, और उसको document देखके पता चल गया था कि वो minor है, फिर भी उसने दिया, इसलिए court ने कहा, stopel अप्लिकिये बाल नहीं, आप जिसमें आपको कहानी है, पूरा में discuss नहीं कर पाऊंगा इस case को, बहुत ही, क्योंकि अलग-अलग contention है, हर contention पे अलग discussion होता है, कि stopel लगेगा या नहीं, फिर एक doctrine of restitution है, English law की, वो भी आपके लिए थोड़ी important है, है न, doctrine of restitution का मतलग, कि अगर किसी incompetent vaccine ने agreement में enter होके कुछ gain कर लिया है, जैसे माल लिजे, minor ने एक phone ले लिया किसी से, out of a contract, और फिर बाद में वो कहता है कि भाईया, ये agreement तो void है, क्योंकि मैं minor हूँ, तो अगर phone minor के पास है, तो वो वापिस दिलाया जा सकते है, जो भी benefit उसने ले लिया है, वो वापिस करा सकते हैं, as per the doctrine of restitution, English law की ये doctrine है, लेकिन यहां समस्या ये आती है कि उसमें आप समान है, तो वापस करा सकते हैं, पैसा थोड़ी वापिस कराएंगे, तो कि पैसा वापिस कराने का मतलब होता है enforce कराना, तो ये question महरी बीवी में था, और महरी बीवी में तो loan repay नहीं कराया गया था, और clearly बोल दिया था कि ये void agreement है, ab in issue, लेकिन इस judgment को भी आगे चलके criticize किया गया, और कुछ और judgments भी आए, दो और important cases है, उनको भी ध्यान रखिएगा, प्री के लिए, खान गुल वर्सिस लाखा सिंग, जो कि लाहुर हाई कोट का opinion है, कौन सा case है, खान गुल वर्सिस लाखा सिंग, इसके बाद इलाबाद हाई कोट का एक opinion था इसी के regarding, वो था अजुदिया प्रसाद वर्सिस चंदनलाल, इसमें इलाबाद हाई कोट का opinion है, खानगुल वर्सिज लाखा सिंग में लाहोर हाई कोट और लाहोर हाई कोट ने खानगुल वर्सिज लाखा सिंग में ऐसे ही एक case में थोड़े भूत fact different है मौरी वीबी से बढ़ इसी तरीके का case था और minor को compel किया था कि तुम पैसे वापस करो, पैसे वापस दिलवाए थे, लेकिन दोनों तरीके के opinion इसमें हैं, contrary opinions भी हैं, और इलाबाद High Court ने, जो लाहोर High Court का judgment था, खान गुल वाला, उससे agree नहीं किया, और ऐसे ही एक case में उन्होंने का भीया वापस नहीं करेंगे, और जो restitution की doctrine है, वो पैसे पर applicable भारत में नहीं होगी, पैसे पर हम applicable नहीं करेंगे, goods है तो दिला देंगे, पैसे पर applicable नहीं करेंगे, फिर एक सवाल आता है कि फिर ऐसे case में होगा क्या, अगर minor ने कोई benefit obtain कर लिया है पैसे का, तो उसके लिए फिर एक चीज़ और आती है, specific relief act, SRA का lecture हमने already किया है, section 3031 आपने पढ़े है, तो वहाँ ये चीज़ दी गई है कि incompetent विक्ति ने अगर contract कर लिया है, और वो खुद instrument cancel कराने अगर आता है, तो वहाँ पर ये जिम्मेदारी है उस विक् restore करना पड़ेगा दूसरी party के पास, so that's the position under current SRA, so that's the conclusion as well regarding natures minors agreement, कि अगर minor plaintiff है, वो cancel कराने आया है, और उसने कुछ पैसा भी obtain किया है, तो उसे वापिस करना पड़ेगा, that's the present position as per SRA, in case he is a plaintiff, ठीक, तो ये पूरा discussion है, बहुत intricacies हैं, इसमें कि stopple applicable होगा या नहीं होगा minor पे, जनरल बात ध्यान रखिए, महरी बीबी का एक बहुत important है, that an agreement with a minor is void ab initio, और जैसा मैंने कहा, उस discussion में, फिलहाल अपन जानी पाएंगे, ठीक, तो ये है एक minor के agreement की कहानी, इसी के साथ एक provision और पढ़ना है आपको minor में, वो है आपका quasi contract वाले part में, तो Indian contract act का बेरेक् रखा है, तो एक provision और देख लिजे, तो कि general rule तो हमने ये पढ़ा, कि अगर minor के साथ आपने कोई agreement किया है, तो वो void होगा, वो enforce नहीं कराया जा सकता, court में जाके, लेकिन यहाँ पे कुछ, एक exception भी create किया गया है, इसका, और, वो exception है section 68 में, बेरेक्ट में जारा section 68 निकाल ल लेकिन अभी 68 हमें देखना है, claim for necessary supplied to person incapable of contracting, कोई भी ऐसा वेक्ति जो capable नहीं है, contract करने के लिए as per section 11, जो competent नहीं है, person of unsound mind हो या minor हो, ऐसे वेक्ति को अगर necessities supply कर दी गई है, necessities मतलब जो जीवन में जरूरी चीजे है, अगर वो किसी ने supply करी है, तो उनको वो reimburse करा सकता है, उस incompetent वेक्ति की property से, उसके estate से, उसकी property से आप recover कर सकते हैं, वो भी enforce करा सकते हैं, general rule यह है कि minor के साथ agreement void होगा, लेकिन एक exception है necessity, necessity अगर आपने supply करी है, तो वो आप वापस कर पाएंगे, now it is a subjective question कि क्या negative necessity में आएगा, क्या नहीं आएगा, कुछ example है, जैसे education के लिए आप food, shelter, cloth तो है, लेकिन education is a necessity, health is a necessity, एक case भी था जिसमें यह होता है कि एक minor के against criminal prosecution हो रहा होता है, तो वो अपने को defend करने के लिए एक वेक्ति से loan ले लेता है, तो यहाँ पर यह held किया था कि यह जो loan है, जो उसने अपने against criminal prosecution को लड़ने के लिए लिया है, that is also necessity, क्योंकि अगर और वो criminal prosecution में अपने आपको डंग से present नहीं करेगा, तो उसका life and liberty hinder होगा, affect होगा, इसलिए इसको भी necessity माना जाएगा, so it is a subjective question कि क्या necessity में आएगा, क्या नहीं आएगा, but that is considered as an exception, ठीक, तो general rule यह है कि minor के साथ agreement अगर किया है, तो वो agreement void है, लेकिन उसके कुछ exceptions हैं, जैसे necessity is an exception, partnership में भी आपको इसके exception मिलेंगे, that a minor can be a partner to share profits of the firm, सिर्फ profit share करने के लिए वो हो सकता है, ठीक, so that is about competent parties, अगला essential, इसके बाद, contract का एक और essential, जो section 10 में भी लिखा था, वो था free consent, क्या था, free consent, कि आपका जो consent है, वो free होना चाहिए, parties competent होने चाहिए, और freely agree करें, वो free consent भी दें, that is also important, as per Indian contract at section 10, तो अब आगे बेरेट में आजाई है, बारा के बाद, section 13, define करता है consideration को, और 14 बताता है, कि consideration free कब होगा, तो consent के जो definition section 13 में दी है, two or more persons are set to consent, when they agree upon the same thing in the same sense, दो लोग अगर सेम चीज़ पर, same sense में अगरी होते हैं, तो उसको हम कहते हैं consent, उसको सिरफ consent कहते हैं, और चाहिए, क्या हमें, free consent, सुध्यान रखिएगा, 13 define करता है consent को, और 14 बताता है कि, 14 बताता है कि वो consent free कम होगा, तो consent add idum, एक Latin term है, consensus add idum, consensus add idum का मतलब यह होता है, that parties must agree on the same thing in the same sense, ठीक, दोनों party के दिमाग में, same चीज़ चल रही हो, जब वो agree करें, तब ही valid consent है, नहीं, तो consent ही नहीं है, तो देखिए, यहां लिखा है, consent is set to be free when it is not caused by, consent तब free है, जब इने में से किसी एक चीज़ से cause ना किया गया हो, पहला है question जिसको 15 में define किया है, फिर है undie influence जिसको 16 में define किया है, फिर है fraud जिसको 17 में define किया है, फिर है misrepresentation जिसको 18 में define किया है, और फिर है mistake जिसको कहीं define में किया है, mistake defined नहीं है, इसलिए आप last वाले fifth clause में देखेंगे तो लिखा है mistake subject to the provision, बाकी में लिखा है fraud, misrepresentation, undue influence as defined in, लेकिन यहां क्या लिखा है subject to, subject to the provisions of section 20, 21, 22, ठीक, तो अगर कोई भी consent question से caused, undue influence से caused, misrepresentation से caused, fraud से caused, mistakes से caused, तो वो free consent नहीं है, इसके अलावा सारे consent free है, तो अब जड़ा एक एक करके हमें देखना है, कि यह होते क्या है, question क्या होता है, undue influence क्या होता है, misrepresentation, fraud, यह सब क्या होते हैं, so section 15 देखिए, question को define करता है, मैं आपको brief कर देता हूं section 15 यहां पे कि question कब होता है as per section 15 तो देखिए section 15 आपका simply आपको कहता है कि अगर आपने किसी व्यक्ति का consent obtain किया है by doing anything by doing anything कोई ऐसी चीज आपने करी है which is which is prohibited by IPC जिससे IPC prohibit करता है prohibited by IPC तो कोई भी ऐसी चीज जिसको IPC prohibit करता है अगर आपने कोई ऐसी चीज करके consent obtain किया जैसे IPC किस चीज को prohibit करता है किसी व्यक्ति को थपड़ मारना prohibited है तो आपने थपड़ मारके किसी को compel किया है consent देने के लिए agreement पे तो आपका consent किस से caused है क्वर्जन से और वो free consent नहीं होगा और इसका consequence क्या होता है तो section 19 section 19 इसका consequence बताता है कि ऐसा contract जो क्वर्जन से caused है वो contract कैसा होता है कल भी हमने इसकी बात करी थी वो होता है voidable voidable मतलब enforceable at the option of one party तो जिसका भी consent आपने क्वर्जन से obtained किया है अगर किसी व्यक्ति का consent आपने क्वर्जन से obtained किया है तो वो consent valid नहीं होगा और वो contract क्या होगा वो contract voidable होगा उस party के option पे enforceable होगा जिसका consent क्वर्जन से obtained किया है मैंने अगर आपको डरा धमका के या कोई भी ऐसा act करके जो IPC से prohibit है ऐसा act करके अगर मैंने आपका consent obtain किया है तो वो contract आपके part पे enforceable है आप चाहें तो court में जाके impose करा सकते हैं मैं नहीं कर सकता तो अगर आपने कोई ऐसी चीज़ करी है which is prohibited by IPC या फिर आपने इसका threat दिया है या तो actually commit किया या इसका threat दिया अगर threat दिया है तो भी आपने question cause किया है ऐसे ही second है अगर आपने किसी व्यक्ति की property detain कर ली है detention of property किसी व्यक्ति की property detain करी है या ऐसा करने का threat दिया है तो भी question है मैं आपका mobile phone चीन लूँ और आप से कहूं जब तक तुम agreement sign नहीं करोगे मेरे साथ तब तक phone वापिस नहीं करूँगा ऐसा करके अगर मैंने आपका consent obtained किया है तो that is also not free because it is caused by question as defined intersection 50 अब ना यह जो question के question या अन्डिव इंफ्लेंस की जो कहानी है मैं इसके ना कुछ आपको questions बताऊंगा मतब थोड़ी intricacies है मैं जाऊंगा नहीं आज की class में उसमें बट मैं आपको बता रहा हूं को आपको किस परस्पेक्ट से इन चीज़ों को पढ़ना है अगर आप वाकई एक अपने आपको competent log graduate बनाना चाहते हैं या आप exams के लिए sure होना चाहते हैं कि आपका final selection हो तो प्री तो थोड़े बहुत में निकल जाएगा लेकिन मेंस और इंटर्व्यू जब तक बहुत clarity concepts पे नहीं है रहा मुश्किल होता है उदर तो मैं आपसे वो चीज़ें वो सवाल आपको जरूर बता हुआ वो हम डिसकस भले ना कर पाए बट मैं आपको mention जरूर करूंग ऐसी चीज़ें जो आपको इस topic के अंदर पढ़नी चाहि है आपने यहां तो सिंपल देख लिया कि कोई भी ऐसा आक्ट आपने कमिट किया विच प्रविट इंडर आई पीसी मैंने किसी को जान से मार्थ के consent of 10 दूसरे से कर लिया दाट इस ऑलसो कोर्शन क्योंकि दाट इस ऑलसो प्रविट इंडर आई पीसी कुछ इंपॉर्टन सवाल यहां आते जिन पर केसेज हैं कुछ ऐसी चीजें जैसे मान लिजिए कि क्या सुसाइड का थ्रेट देके अगर आपने किसी वक्ति का consent आप्टेन किया है तो क्या वो क्वर्शन से कॉस्ट माना जाएगा यह बहुत इंट्रेस्टिंग क्वेशन है और बहुत इंट्रेस्टिंग इस पे जज़्जमेंट है कोट का जिसमें minority view majority view है क्या question क्या है वो मैं आपको समझा देता हूं बागी चीजें आप further reference के लिए पढ़ते रहीएगा जैसे मान लिजिए होता यह है केसी है यह जिसमें एक वेक्ति है जैसे कुछ ancestral property मिली है succession में उस उसे मिली है उसकी wife और उसके बच्चे को मिली है तो यह बंदा अपनी wife और बच्चों को कहता है vampire क्रो कि सौब मिली एक भाई और बच्छे के पास भी कुछ property आईए तो वो अपनी wife और बच्चे को cychinder करता है कि तुम मेरे साथ agree करो कि तुम अपना शेयर मेरे भाइ को दे दो वह अब यह कहता है कि तुम अगर आग्री नहीं करोगे तुम मैं अपनी जान दे दूँआ, मैं suicide कर लूँआ, ये धमकी देता है, इस धमकी से डर के उसकी wife और बच्चे दोनों sign कर देते हैं agreement, लेकिन बाद में वो उसे enforce करने से मना कर देते हैं, बाद में property देने से मना कर देते हैं, अब court के सामने सवाल ये था, कि ये जो consent wife और बच्चे का obtain किया है, उनको suicide करने की धमकी दे के, क्या ये section 15 में coercion होगा, अब इधर पर जो technical question है वो समझना, answer बहुत आसान हो सकता है, answer यहां पर हमारा topic of discussion नहीं है, यहां जो debate थी, इस case में वो ये थी, कि देखो, जो आप threat देते हैं, suicide का जबाब किसी व्यक्ति को threat देते हैं, लिखा क्या है कि आप किसी ऐसे act को करने का threat दें, जो IPC से prohibited है, आप किसी ऐसे act को करने का threat दें, जो IPC से prohibited है, आपने threat किस चीज़ का दिया? suicide commit करने का क्या suicide करना एक मंद बात समझना क्या suicide करना IPC में prohibited है कहीं attempt to suicide prohibited था IPC में attempt लेकिन क्या final commission successful commission suicide एक ऐसा offense है जिसका attempt punishable था लेकिन final commission नहीं final commission नहीं अब समझना कि suicide के respect में IPC क्या कहता है कि attempt to suicide अब अपन उस debate में नहीं जा रहे हैं कि अब वो mental health care bill से decriminalize कर दिया है अब अपन उस पे नहीं जा रहे हैं क्योंकि यहाँ वो चीज relevant नहीं है attempt to suicide से related एक चीज समझना कि यह जो attempt to suicide जो भी suicide का attempt punish किया जाता था IPC में जिस attempt को आप punish करते थे वो कैसा attempt होता था unsuccessful attempt कैसा attempt unsuccessful attempt अगर आप suicide attempt करते हैं और unsuccessful रह जाते हैं finally commit नहीं कर पाते हैं unsuccessful attempt अगर आपका रहता है तो वो act prohibited है उसके लिए punishment है IPC में लेकिन जब आप किसी व्यक्ति को धमकी देते हैं suicide करने की जब आप किसी व्यक्ति को धमकी देते हैं तब आप कैसे attempt की धमकी देते हैं कौन से attempt की आप धमकी देंगे ये धमकी देंगे कि मैं एक unsuccessful attempt करूँगा suicide का अगर तुमने मेरे साथ agreement नहीं किया तो अटेंट की आप धमकी देंगे और क्या सक्सेस्फफल अटेंट की धमकी से आप कसी घंकी तो आप सक्सेस्फल अटेंट की देंगे ना तो यहाँ केस मेंकोर्ट के सामने question यही था कि भाईया जो successful attempt जिसकी actually धमकी दी जाती है वो तो IPC से prohibited नहीं है फिर इसको question कैसे मान ले क्योंकि definition में तो लिखा है IPC से prohibited होना चाहिए और धमकी हम कैसे attempt की देते हैं successful की और IPC से prohibited कौन सा है unsuccessful that was the question before the honorable court in this particular case case का नाम लिख लिए बाद में पढ़ते रहना अभी मैं समय नहीं पाऊंगा उतनार समय नहीं है इसकी पूरी इंटरी केसी देखने समझने का केस का नाम है चिक्कन अमिराजू वर्सेस चिक्कम से शम्मा that was the case चिक्कन अमिराजू क्या स्पेलिंग है C-H-I-K-K-A-N चिक्कन अमिराजू वर्सेस चिक्कन तेशम्मा यह है केस का नाम है चीक है पढते रहें इसको अराम से कभी लाट वस्टी क्वेस्टन बेफोर दी कोट है इसके अलावा कुछ और भी सवाल इसमें आते हैं कि क्या सुसाइड माना जाएगा क्या सुसाइड नहीं माना जाएगा क्या क्वेस्टन माना जाएगा क्या नहीं माना जाएगा क्या स्ट्राइक करने का थ्रेट देना फड़ताल करने का थ्रेट देना क्वेस्टन है किसी मान लेजे जो वरकर हैं कंपनी के वो कंपनी ओनर को धंकी देते हैं कि कि भाया हमारे साथ यह agreement बोनस बढ़ाने का agreement नहीं करोगे तो हम मिल बंद कर देंगे हम स्ट्राइक कर देंगे क्या यह कोर्जन में आएगा इस तरीके की चीज़ें थोड़ी से आपको समझनी होती है इसके बाद आईए 16th undue influence पे undue influence पे आईए अच्छा एक चीज़ और है एक और चीज़ कोर्जन में ध्यान रखिएगा जैसे माली जी अगर मैं किसी वक्ति को धंकी देता हूं गणवा करते हैं था एक, एक तेरों पर वैसे भीically सब्कों शक रहता है माली मेरी समय क shells में एक फ्लाट में तीन बैल्र लड़के रहते हैं अब आप जानते हैं कि अगर लड़की किसी सिसाइट्य में रहतें रहें तो सिसाइटी के सारे लोगों का यह opinion होता है कि इस सोईटी में जो बाぜ वह कर रहें रहे हैं बैसे इस बात को रिलेड़ variety के सब कुछ भी जो हो रहा पानी नहीं आया इन लड़कों की गल्ती है विजरी चली है इनकी सारे गलत काम यहीं करो है ऐसा प्रजम्शन होता है तो मान लीजिए उन्हीं में से एक व्यक्ति को मैं फिर धंकाता हूं कि भाई देख गाड़ी चोरी होगी और सब कुछा के तुमारे और मेरे पास कुछ tempered photos और videos हैं जिनको मैंने बना रखा है temper करके जिसमें मैंने फरजी तुमारी ऐसे वीडियो दिखाई है जिसमें तुमारे जैसा एक व्यक्ति दिख रहा है जो बाइक चोरा रहा है और मैं न सबको बता दूँगा और तुमारे एक इस prosecution भी करा दूँग अगर तुम मेरे साथ agreement में इंटर नहीं होगे तो यह धमकी में देता हूँ और इस धमकी से डरके व्यक्ति मेरे साथ contract करतो लेता है लेकिन बाद में वो मना करता है कहता भी avoidable contract है इनने question exercise किया है तो बताइए क्या यह question है अगर मैं किसी को false prosecution की धमकी देके उसको contract में अगर माना जाएगा और एक चीज़ और बताईए अगर मान लीजिए यह तो false prosecution की धमकी दी है मैंने अगर मैंने सही prosecution की धमकी दी तब मान लीजिए वाकई उनमें से एक बंदे ने बाइक चुराई है और मैंने देखा है मेरे पास evidence है उस बात के और मैं उसको धमकी दे रह कर रहा हूँगा क्योंकि मेरे पास evidence है और असली है तेरे अगेंस्ट इस डर में वह व्यक्ति मेरे साथ contract कर लेता इस pressure में क्या यह contract भी coercion से caused है तो इन बातों को थोड़ा सा आपको समझना चाहिए थोड़ा सा आपको देखना चाहिए यह सब पढ़ते समय चाहिक है चली अन्डिव influence पर आई जारा थोड़ा सा उसको समझ लेते हैं अन्डिव influence की बात करते हैं section 16 section 16 बात करता है अन्डिव influence की अन्डिव influence में basically दो चीज़े होती है broadly एक party होती है dominating position में दो parties में से एक party होती है dominating position में और दूसरी party उस dominating position में है वो उस position का undue advantage लेती है अन्डिव advantage लेती है उस dominating position का दो लोग जिनके बीच में contract हो रहा है उनमें से एक party dominating position में है और क्यूंकि ये dominating position में है इसलिए ये उस position का undue advantage लेते है वो influence करते हैं दूसरे व्यक्ति को अपने साथ contract में एंटर कराने के लिए तब कहा जाता है that the consent is said to be caused by undue influence जैसे coercion थोड़ा सा physical है undue influence थोड़ा सा mental pressure होता है dominating पहले समझते है dominating position कौन कौन से होती है फिर में undue advantage कैसे होता वो बताऊँगा dominating position कौन कौन से होंगी इसके लिए भी 16 में बातें बताई गई है 16 के हिसाब से real or apparent authority real and apparent authority अगर है एक व्यक्ति की real authority में कौन कौन आते है जहां expressly एक परसंट dominating है और दूसरा dominate होगा उस position में है domination की एक व्यक्ति expressly वो real authority जैसे real authority के example master servant employer employee एक employer जिसका एक व्यक्ति employee है employer हमेशे dominating position में है वो विलको influence कर सकता है और यह real expressly comfort authority है इसलिए उसको real कहते है apparent authority कौन से होती है apparent वो होती है जो expressly comfort नहीं है लेकिन है जैसे माल लीजे आप एक case के investigating officer है उस case का जो accused है उस accused के उपर आप dominating position में है आप उसकी विलको influence कोई expressly दी गई authority नहीं है लेकिन क्योंकि आप उसका case investigate कर रहे हैं इसलिए आपकी dominating position होगी इसको कहते हैं apparent authority माल लीजे आप judge है case में और जो accused है उसके उपर आपकी apparent authority नहीं है वो तो contract के through arise होनी चाहिए या किसी और चीज की तरह senior junior जैसे माल लीजे एक inspector साव है उनके नीचे जो SI काम करता है सब inspector वहां real authority सब inspector के उपर inspector के real expressly comfort है कि वो उसका senior है लेकिन यहां पर comfort नहीं है that is called apparent authority I hope that's clear so that's real and apparent authority अगर इसी position में है तो एक विक्ति dominating मना जाता है so real और apparent authority के बाद आता है fiduciary relation क्या आता है fiduciary relation fiduciary relation का मतलब होता है relationship of trust fiduciary relation कौन सा होता है trust का trust कब होता है विक्ति को जैसे example है student and teacher teacher हमेशा dominating position में student के उपर क्योंकि student उस पर trust करता है आज कल के बच्चे नहीं करते हैं वो अलग बात है क्योंकि आज कल के teacher भी teacher नहीं रहे हैं जिन पर trust किया जाए जैसे for example आप काफी देर से पढ़ रहे हैं contract कल भी आपने पढ़ा और भी subjects मैंने आपको पढ़ा है आपने आराम से मेरे उपर trust कर लिया है कि मैं जो आपको पढ़ा रहा हूं है ना दाट इस relationship of trust which we call fiduciary relation so teacher student के relation में teacher dominating position में होता है क्योंकि उस पर trust student को doctor patient doctor patient में doctor fiduciary relation dominating position में क्योंकि patient भरोसा करता है ऐसे ही attorney और उसका client ऐसे ही regional gurus जो होते हैं यह बाबा वगेरा जो होते हैं उनके जो followers हैं वो उनके जो फॉलोवर हैं वो उनके जो फॉलोवर हैं वो उन पे बहुत ज्यादा विश्वास करते हैं so that is dominating position fiduciary relation और fiduciary में parent और child भी आते हैं क्योंकि बच्चों का भी भरोसा है parents पे ऐसे ही एक और relation इसके बाद होता है कि अगर कोई व्यक्ति disease की वजह से किसी disease या old age की वजह से vulnerable हो गया है weak हो गया है ऐसा व्यक्ति भी dominant हो सकता है वो dominating position में तो नहीं होता लेकिन वो व्यक्ति dominate हो सकता है किस वजह से हो रहा है और वो क्योंकि ज़्यादा age हो गई है या बिमार है तो उसकी जो सेवा कर रहा है वो उसको influence कर सकता है कि भाई देखो हम ही है आपके आखरी तक साथ अपनी सारी property हमाई नाम लिख दो है ना तो यह dominating positions के example है अब सिर्फ dominating position होने से हम यह कह देंगे कि कि dominating position है और position का undue advantage लिया गया यह undue advantage कहां से generally determine होता है terms of the contract से और इसके लिए term use होता है unconscionable bargain अगर मान लिजिए unconscionable bargain दिख रहा है contract में तो एक अंदेशा रहेगा code के पास कि हो सकता है undue influence से caused or unconscionable bargain का मतलब जिसे कोई भी conscious व्यक्ति अलाउ ना करे जैसे मान लेजिए आपके पास latest iPhone है जिसकी कीमत एक लाग से जादा है मैं आपके उपर undue influence exercise करके आपको agree कर लेता हूं उस phone को मुझे 10,000 में बेचने के लिए तो अब कोई भी व्यक्ति एक लाग से उपर का phone जो अभी उसने खरीदा है 10,000 में बेचेगा तो यहां से होगा कि undue advantage लिया गया है या नहीं वो पता चलेगा unconscionable बारगें से आई होप यह गेटिंग इस लिए अनकॉंशनेबल बारगें ठीक तो वहां से पता चलता है कि dominating position का misuse किया गया है actually या फिर नहीं किया गया इसके दिये हुए है कुछ आप पढ़ सकते हैं illustration section 16 में दिये हुए एक दो बाते हैं और यहां ध्यान रखिएगा undue influence में कि वह अनकॉंशनेबल बारगें जो है वह आपको थोड़ा समझना पढ़ता है और इंडियन प्रूफ अगर को प्राइम आफेसी दिख रहा है कि अनकॉंशनेबल बारगें है अंडियो एड्वांटेज है तो बर्डन किसके उपर होता है यह प्रूफ करने का कि दॉमिनेटिंग पोजिशन दिख गई और अंडियो एड्वांटेज दिख गया तो कोड प्रिजूम कर लेगा कि आपने अंडियो एड्वांटेज एक्सराइज या है ठीक है जैसे आपने लॉइंटरेंस के समय कुछ ऐसे क्वेश्चन्स वगयरा करेक्ट मनुरमा 111 में आपने ऐसी चीज़ें पड़ी होंगी कि जैसे मान लेजिए आप किसी कॉलेज में अड्मिशन लेना चाहते हैं जो बहुत ही प्रेस्टीजियस कॉलेज है और वह कॉलेज आपके ओपर यह कंडिशन लगा देता है पहले वह आपको बता देते हैं कि हमारे हैं से अगर आप आपको तो अड्मिशन चाहिए लेकिन जब बाद में यह टर्म आपके उपर इंपोस किया जाता है तब आप कहते हैं कि अंड्यू इंप्रेंस था क्योंकि कॉलेज डॉमिनेटिंग पोजिशन में था और हमें हमारी विल को डॉमिनेट किया गया लिया गया तो क्या यह यह अंड्यू एड्वांटेज है क्या यह अंड्यू इंप्रेंस है ऐसे एंप्लॉयर एंप्लॉई के बीच के कॉंट्राक्ट्स होते हैं तो इन सब चीजों को थोड़ा सा आपको पढ़ना चाहिए डिटेल में इसके बाद आईए 17 17 बात करता है फ्रॉड की यहां से प्री के कुछ बहुत important question बनते हैं उनको exactly अपन देखेंगे so consent free तब भी नहीं होता है जब वो किस चीज से caused हो जब consent fraud से caused हो यहां case waste भी है important 17 में define किया गया है clauses देख लीजिए 17 के जरा क्योंकि यहां से सवाल बनते हैं fraud means and includes any of the following acts committed by a party to contract or with his connivance or by his agent with intent to deceive इसको underline कर लीजिए that is the most important aspect of fraud fraud का सबसे important essential क्या है intent to deceive intent to deceive, deceive करने का intention होना चाहिए, deceive करने का intention के साथ अगर आपने किसी भी तरीके का misrepresentation किया है उसको fraud कहते हैं देखिए यहां लिखा है, fraud means and includes any of the following acts, मतलब यहां पर actually define as such नहीं करके इनोंने list दे दिया कि इन acts को पन fraud मानेंगे, यह करके अगर आपने किसी वेक्ति का consent obtained किया है agreement में तो वो माना जाएगा caused by fraud, क्या क्या है यह पहला देखिए the suggestion as a fact of that which is not true by one who does not believe it to be true, आपको खुद पता है कि आप जो बात बता रहे हैं वो सही नहीं है, फिर भी आप बता रहे हैं, और consent obtained कर रहे हैं, that is fraud, जैसे मान लीजिए, मुझे आपको अपना mobile phone बेचना है, और आपने कहा कि सर मेरे को phone ऐसा चाहिए है, जिसमें RAM कम से कम 8GB ह चाहिए, अब मुझे ये बात बहुत अच्छे से पता है कि मेरा जो phone है, उसमें सिर्फ 4GB की RAM है, लेकिन मैं आपके सामने ये suggest करता हूँ, यहां 8GB है लेलो तुम तो, और ये बोलके तुम्हारा consent obtain कर लेता हूँ agreement पे, तो this consent is said to be caused by fraud, पहला, second देखिए, the active concealment of a fact by one having knowledge or belief of the fact, active concealment, active concealment का मतलब आपने अपने से suggest नहीं किया, लेकिन जो defect था उसको छुपाया है आपने और consent obtain किया है, जैसे मान लीजिए मुझे अपना mobile phone आपको sale करना है, और मुझे पता है कि उस mobile phone की screen टूटी हुई है, अब मुझे पता है कि मैं अगर आपको दिखाऊंगा inspection के लिए आप मांगेंगे और जैसे ही आप देखेंगे कि screen टूटी है, आप लेने समना कर देंगे, यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, कोई suggestion नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं active concealment, मैं ऐसे effort कर रहा हूँ, जिससे मैं defect छुपा रहा हूँ, मैं उस screen के ऊपर एक ऐसा screen guard लगा देता ह जिससे पता ही ना चले कि वो screen टूटी हुई है, और फिर मैं आपको दे रहा हूँ inspect करने के लिए, और आपने देखा, आपको कोई समस्या नहीं लगी, आपने का ठीक है सरबड़ी है, कर लेते हैं अपने contract में, खरीद दूँगा आपका phone, that is called active concealment, यह भी fraud माना जाता है, दीसरा देखिए, आप promise made without any intention of performing it, आपने किसी से कोई ऐसा promise कर दिया है, जहां आपका intention ही नहीं है उसे fulfill करने का, जैसे आपने मुझे कह दिया है, कि सर आपका जो target है वो हम पूरा करा देंगे, आप पढ़ा दो हमें, टेपीए भी पढ़ा दो, तो हम आपका target पूरा करा द misrepresentation और fraud का difference बता रहा हूँ, difference basically यही है जो board पे लिखा है, intent to deceive, जहां मेरा intention है deceive करने का, वो fraud है, और misrepresentation में क्या होता है, मेरा intention नहीं है deceive करने का, क्योंकि मुझे खुछ सही जानकारी नहीं है, इस example से आप इस difference को समझ लीजिए, कि जहां आपने मुझ से बोला, कि सर मु मैंने जिस से खरीदा था, उसने मुझे यही बोल कर दिया था, और मुझे genuine, मेरा खुद का personal genuine believe यह है, कि RGB की RAM है, अब अगर मैं आपको वो phone के लिए consent आप से obtain कर लेता हूँ, यह बता के, कि हाँ यार मेरे phone में RGB की RAM है, मुझे खुद सच्चा ही नहीं पता कि 4GB है सरफ, को intent to deceive नहीं है, और मैं खुद उस तीस को believe करता हूँ, जो बताया, अब यहां पे भी जो fact मैंने आपको convey किया, वो सही तो नहीं है, लेकिन मुझे खुद सही जानकारी नहीं थी, इसको कहते हैं misrepresentation, और fraud कहां होता है, जहां आपका intent to deceive हो, आपको सही बात पता है, फिर भी अब गलत represent कर रहे हैं, that is the basic difference between the two, impact contract में दोनों का यही होता है, कि contract voidable होता है, फोर्त देखिए, fraud में, any other act fitted to deceive, यह इसको comprehensive बनाने के लिए लिए लिखा है, कोई भी और act, क्योंकि हर तरीके के fraud के act को यहां लिखा ली जा सकता था, तो एक general बात लिखती है, कि इसके अलाव ठीक, तो यह होता है आपका fraud, अब explanation बहुत important है, explanation कहता है कि mayor silence fraud नहीं होगा, except two situations, इसको ज़रा समझ लीजे, क्योंकि 17 में यहीं से सवाल आता है, इस silence की कहानी से, अब मैंने कहा active concealment fraud होगा, लेकिन mayor silence fraud नहीं होगा, जैसे मेरे phone की screen टूटी है, मैंने आपको phone inspection के लिए दि या, मैंने उस पे कोई screen guard नहीं लगाया, मैंने आपके description पे छोड़ दिया, आप देख लो भाई, हाँ, मेरी कोई responsibility नहीं है, मेरे defect को बताने की, अगर यहाँ मैं चुप रहता हूँ, मैं आपसे कुछ नहीं बोलता हूँ, मैं आपको phone दे देता हूँ, आपके तहीं है, हमक अपने defect को छुपाने के, यहाँ मैंने fraud नहीं किया, आपने inspect किया, आपके समझ नहीं आया, आपने contract कर लिया, यहाँ मैंने fraud नहीं किया है, लेकिन जहाँ मैंने effort लिये, उस defect को छुपाने के, वो active concealment है और वो fraud है, I hope you're getting this, लेकिन mere silence fraud नहीं होता, लेकिन silence भी कुछ situation में fraud ह होता है, वो दो situation है, जो explanation में लिखी है, पहला यह, कि जहाँ party fiduciary relation में हो, trust के relation में हो, जहाँ जो party contract कर रही है, उसकी responsibility हो बताना, और यह responsibility कहां कहां होती है, जैसे माल लिजे जो illustration दिये है 17 में, कि एक father ने अपनी minor daughter के साथ contract किया, तो father जब minor daughter के साथ contract कर रहा है, वो under duty है, वो bound है, सच्चाई बताने के लिए, क्यों करते हैं ऐसा, क्यों ऐसा रखा गया है कि bound, क्योंकि भाई देखिए, जब आपका trust का relation किसी के साथ होता है, जो आप किसी वक्ति पे भरोसा करते हैं, तो आप उस तरीके से attentive नहीं होते, जैसे आप किसी stranger के साथ होते, कि किसी stranger से आप कोन खरीद रहे होते हैं, तो आप क्या करते हैं, पूरा अपना दिमाग लगाते हैं, लेकिन जब आप किसी ऐसे वक्ति के साथ डील कर रहे हैं, तो आप थोड़ा सा casual हो जाएंगे, इसलिए रखा है कि वहाँ पे आप duty bound है, यह एक्स्पनेशन इक पर पढ़ keeping silence to speak, जहां जो वक्ति चुप रहा है, उसकी duty to speak थी, तो silence कब कब fraud होगा, सबसे पहले, where you are under duty to speak, आपकी जिम्मेदारी थी बोलना, आप लीगली bound थे, जैसे कुछ contracts होते हैं, जिनको कहते हैं, contracts oberemafied, contracts oberemafied, oberemafied मतलब contract of utmost trust, जैसे insurance के contract, insurance के contract को oberemafied कहा जाता है, वहाँ जो insured वक्ति है, जो insurance ले रहा है, उसकी responsibility होती है, यह बताने की insurer को, कि अगर उसे कोई defect है, कोई परेशानी है, ऐसा, आप health insurance ले रहे हैं, तो आप life insurance ले रहे हैं, तो आप under duty है, कि कोई और ऐसी समस्या, जिससे insurer का interest impact हो सकता है, ऐसी सम मस्या आपको है, तो आप duty bound है, उसको बताने के लिए, वहाँ अगर आप चुप रहे है, that will amount to fraud, तो पहला क्या है, जहाँ person की duty है, और दूसरा जो यहाँ लिखा हुआ है, explanation में वो देखिए, एक तो हो गया, circumstances of the case are such that, regard being had to them, it is the duty of the person keeping silence to speak, दूसरा है, और unless, his silence is in itself equivalent to speech, द equivalent to speech, जहाँ आपका silence बोलने के बराबर है, it is equivalent to speech, जैसे आपने Bollywood में देखा होगा न, कि यह उस तरीके का है, कि जहाँ आपने कुछ ना बोलके भी सब कुछ बोल दिया है, चुप रहके भी जहाँ आप बोल दें, जहाँ आपकी खामोशियां बातें करने लग जाएं, ज यह actually है, दूसरा exception, जहाँ पच्चो प्रहना बोलने के बराबर होई, कैसे होगा, इसके लिए न, सतरा के illustration की help में ले रहा हूँ, और यह सीधे-सीधे प्रीमे सवाल आता है, जो यहाँ illustration दिये हैं, सतरा के, बहुत important है, पहला समझ यह ज़रा, एक चीज, कि जैसे मान लेज यह auction में, एक horse का auction हो रहा है, जो व्यक्ति उसको खरीद रहा है, उसके सामने horse inspection के लिए है, और जिस जो व्यक्ति उसे बेच रहा है, उसको पता है कि horse unsound mind का है, लेकिन जो बेचने वाला व्यक्ति उसने कुछ नहीं बोला horse के बारे में, और जो खरीद रहा है, उसने कुछ पूछा भी नहीं और उसने चुपचाप agreement कर लिया क्या यहां कोई fraud हुआ the answer is no क्योंकि कोई किसी तरीकी का कोई representation नहीं है लेकिन फिर यहीं एक चीज यह आती है कि अगर मान लीजिए यही चीज एक father अपनी minor daughter को बेच रहा है तो वहां उसकी duty to speak है वहां अगर वो चुप रहा है तो यह fraud हो जाएगा ऐसे ही जो second point है where your silence is equivalent to speech इसमें यह होता है कि जो actioneer यह unsound mind का horse बेच रहा है जो seller है जो बेच रहा है buyer उससे कहता है सुनना ध्यान से buyer seller से कहता है कि if you do not deny I shall assume that the horse is sound अब buyer ने एक ऐसा सवाल किया है जिसका जवाब silence में अगर seller देगा तो वो fraud हो जाएगा buyer ने कहा कि अगर आप अगर आप कुछ ना बोले तो मैं यह मान लूँ कि यह horse sound नहीं है if you do not deny अगर आप मना ना करें तो मैं यह assume करनो that the horse is sound अब इस सवाल से क्या हुआ seller under duty आ गया कि अब अगर वो deny नहीं करेगा यहां पर अगर वो विप्ति deny नहीं करेगा तो सवाल का जो जवाब है वो उसका जो चुप रहना है उसका जो silence है यह क्या हो जाएगा speech के बराबर वो एक answer हो जाएगा that the house is horses sound वो यह answer क्योंकि सवाल इस तरीके का किया है बंदे ने यह exactly illustration दिया हुआ है c c illustration देखिये बी says to a if you do not deny it I shall assume that the horse is sound a says nothing here is silence is equivalent to speech so that is also very important under fraud ठीक इसके बाद भाई misrepresentation देखिये तो वो मैंने आपको already difference बता दिया एक बार read करियेगा यही basic difference है दोनों के बीच fraud में intention होता है deceive करने का misrepresentation में आपका intention नहीं होता यह 18 में दिया है 19 में दिया है void का consequence के बारे में बताया है कि आपने contract किया है consent अगर आपका question undue influence से caused है या fraud या misrepresentation से caused है तो आपका contract कैसा होगा voidable होगा 19 और 19 A दोनों में यही बात है voidable होगा that's the crux इसके बाद आ जाते हैं है पन mistake तो misrepresentation भी हो गया इसके बाद आ जाते हैं हम mistake की तरफ इसको भी जरा ध्यान से समझिएगा क्योंकि mistake defined नहीं है 20, 21 and 22 deal करते है mistake में इसलिए section 14 में लखा था mistake subject to section 20, 21 and 22 देखिए mistake का मतलब क्या होता है एक erroneous belief गलत belief यह गलत belief कई चीजों से regarding हो सकता है अपन example के लिए समझते है subject matter अब मान लीजिए mistake में होता क्या है उसको थोड़ा समझ लीजिए जैसे मान लीजिए आपके पास एक कार है जो आपके घर पे है आप institute आए और आपके साथ मैंने एक agreement किया यार उमारी जो कार घर पे है उसको तुम मुझे सेल कर दो पांच लाक रुपे में यह हमने agreement किय शाम को 5 बजे कि भाई तुमारी जो घर पे कार है वह तो मुझे सेल करोगे 500 रुपे में जबकि उस दिन 5 बज़े जब हमने agreement किया है उसके पहले ही दिन दो वज़े आपकी वो गाड़ी चोरी हो चुकी है subject matter destroy हो गया उसमें already आग लग चुकी है subject matter already destroy हो चुका है और इस बात की जानकारी हम दोनों को नहीं है bilateral mistake होनी चाहिए है इस बात की जानकारी हम दोनों को नहीं है कि वो गाड़ी अब existence में ही नहीं है जिसका हम contract कर रहे हैं ऐसे case में consent हम दोनों ने दिया लेकिन हमारा consent किस से caused माना जाएगा mistake से और इसका impact क्या होगा agreement होगा void इसका impact यह होगा कि agreement void होगा अब जाना 2021-22 को आप जब read करेंगे तो आप पाएंगे कि इस mistake को दो category में divide किया है उसको ज़रा समझ लीजिए एक होती है mistake of fact और एक होती है mistake of law mistake of fact भी दो parts में divided है दो category में divided है mistake of fact क्या category है एक होगी unilateral mistake unilateral और एक होगी आपकी bilateral bilateral मतलब both the parties are under an honest belief और unilateral एक party के दिमाग में गलत perception है तो जब unilateral mistake होती है तो इसका impact होता है valid अगर एक व्यक्ति ने eronious belief में agree कर लिया है दूसरे को तो सही जानकारी है एक ने eronious belief में agree कर लिया है वो valid होता है वो void नहीं होता यह बात आपको provision में मिलेगी लिखी हुई कि जब unilateral mistake है fact की तो the contract is not voidable effect लिखा क्या है not voidable और not voidable का मतलब क्या होता है valid not voidable का मतलब होता है valid लेकिन अगर bilateral mistake है जो मैंने अभी आपको example दिया कि हम दोनों को नहीं पता कि गाली चोरी हो चुकी है यह bilateral mistake of fact है यह fact की mistake है अगर आपको mistake of fact और mistake of law समझना है IPC के lecture में देखिएगा 76 79 में मैंने clearly समझाया what is mistake of fact mistake of law तो मैं मान के चल रहा हूँ वो आपको आता है so देखिए अगर मान लीजिए bilateral mistake है fact की subject matter क्या है fact उसके regarding अगर आपकी bilateral mistake है in that case the agreement is void agreement ही void होता है उसका कोई legal impact नहीं होता लेकिन fact की mistake कैसी होनी चाहिए bilateral ऐसे ही जब law की mistake की बात करते हैं law की mistake मतलब आपके दिमाग में erroneous belief है law का आपको law नहीं पता और आपके आपने उसके contravention में contract कर लिया that is mistake of law law के violation में जिसकी आपको जानकारी नहीं है अब law के violation दो तरीके का होगा एक तो इंडियन law का violation या इंडियन law से related mistake और एक होगा foreign law की mistake बात समझना अगर mistake इंडियन law की है अगर mistake इंडियन law की है आपकी तो कि आपसे expect किया जाता है कि आपको भारत का कानून पता है अगर आप भारत में कोई contract या agreement कर रहे हैं तो आपसे expected है कि आपको भारत का कानून पता हो तो आपकी mistake अगर इंडियन law से related है ऐसे किस में इसका कोई impact नहीं होगा contract valid है आपकी गलती है कि आपको law नहीं पता और उसके violation में आपने contract किया 21 देख लीजे जरा mistake of law की बात करता है 21 a contract is not voidable because it was caused by a mistake as to any law in force in India भारत में जो law force में है उसकी mistake में अगर आपने कोई contract किया है then the contract is not voidable voidable नहीं होगा लेकिन अगर foreign law की mistake में आपने कोई contract कर लिया है under mistake of foreign law तो यह आप से expected नहीं है कि बाहर का law आपको पता हो तो उसका impact बिल्कुल bilateral mistake of fact की तरह होता है that is void तो इसका impact क्या होता है void होता है अगर आपने कोई contract किया consent obtain किया है consent दिया है under mistake of foreign law तो आपका consent is said to be caused by mistake और जो agreement है वो void होगा लेकिन भारत के law के erroneous belief में अगर आपने कुछ किया है तो वो not voidable मतलब valid होगा ये बाद 2021 और 22 तीनों का conclusion है ये जो chart मैंने आपके सामने बनाया है ये इन तीनों का conclusion है एक बार read करेंगे तो आपके समझ आ जाएगा ठीक तो भाई देखो आज हमने क्या-क्या पढ़ा free consent भी हमने complete किया हम आ गए है section 25 तक complete कर चुके है contract ठीक थोड़ा इदर उदर करके provision पड़े हैं लेकिन 25 तक अपन आ गए है अब हम start करेंगे 26 से कल एक बार जड़ा brief में ये चीज़ और देख लिजिए जो मैं आपके साथ discuss कर रहा हूं offer acceptance complete किया intention to create legal obligation consideration पूरा फिर competency of party discuss किया और यह हमने complete किया free consent अब एक चीज़ section 10 में और क्या लिखी है essential में parties competent होनी चाहिए consent free होना चाहिए और agreement expressly barred नहीं होना चाहिए क्या लिखा है section 10 में agreement कैसा होना चाहिए not barred by law not barred by law या फिर void declare नहीं होना चाहिए क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी agreements है जिनको law expressly void declare करता है और वो agreement शुरू होंगे हमारे section 26 से हमने Indian contract act को दो parts में divide किया one was general principle the other is special contract special contract में क्या आएगा 124 onward section 124 onward आएगा indemnity guarantee pledge bailment agency यह सारी चीज़े चीज़े चीक that is a separate portion एक जो first part जो हम डील कर रहे है that is general principles of contract that is section 1 to 75 और इस general principle को भी हमने दो parts में divide किया है एक है formation of contract दूसरा है discharge of contract formation में अभी तक हम यह सारी चीज़ें पढ़ रहे थे जो पढ़ा है formation में क्या-क्या पढ़ लिया है हमने जैसा मैंने आपको दो parts में divide करके बताया है contract को formation of contract में हमने फिलहाल क्या-क्या पढ़ लिया है एक बार उन चीज़ों को देख लेते हैं तो सबसे पहले formation में हमने पढ़ा offer and acceptance यह complete है ना offer and acceptance जो हम पढ़ने वाले हैं में जो topics उसमें एक तो बहुत important चीज़े हैं जैसे doctrine of frustration काफी important है फिर section 55 बहुत important है whether time is the essence of contract or not जिसको generally मैंने देखा है समझने में समझ्या होती है so उसको हम अच्छे से जिस तरीके से हम पढ़ रहे हैं simplify करते हूँ वैसे समझेंगे so अभी तक हमने formation में offer acceptance पढ़ा है इसके बाद हमने intention पढ़ा intention to create legal obligation है ना intention to create legal obligation यह हमने पढ़ा फिर इसके बाद हमने पढ़ा lawful object और lawful consideration इसमें सब कुछ पढ़ा हमने lawful object and consideration तो consideration क्या होता है वो पूरा पढ़ा consideration के अंदर हमने दो चार additional चीज़ें भी पढ़ी जैसे priority of contract priority of consideration भी हमने पढ़ा फिर हमने इसके अलाबा 25 पढ़ा exception के दौर पर प्रामिसरी स्टॉपल के बारे में discussion किया तो consideration के इर्द इर्द सारा और कब lawful होता है यह consideration object कब नहीं पार्ट में lawful कब होता है यह सारी बाते हमने पढ़ी इसके अलाबा formation में हमने पढ़ा competent party कौन competent होता है contract में enter होने के लिए यह भी हमने पढ़ा जैसे minor competent नहीं है तो minor ने अगर agreement कर लिया है तो उस agreement का nature क्या होगा वो भी हमने समझा है अपनी previous class में इसके अलाबा हमने एक चीज और कवर करी थी कल दाट वोज फ्री कंसेंट दाट वोज फ्री कंसेंट फ्री कंसेंट में हमने देखा consent फ्री नहीं होता है if it is caused by coercion undue influence misrepresentation या fraud या mistake उनको briefly हमने देखा वो होते क्या है तो यह हमने basically formation में फिलहाल पड़ लिया है इतनी चीज़े हम cover कर चुके हैं formation of contract formation of contract कौनसा पार्ट होता है Indian contract act का जिसमें हम यह देखते हैं कि कैसे एक valid contract existence में आएगा क्या वो necessary चीज़े है जो एक agreement में होनी चाहिए जो उस agreement को एक enforceable contract बनाती है इन बातों को हम पढ़ रहे हैं इन चीज़ों को हम पढ़ रहे हैं और यही आपके contract act के law of contract के topics होते हैं separately क्योंकि भाई prepay focus करते हुए हम कर रहे हैं एक limited time में हमको complete करना है इसलिए उसी नजर से हमने इन topics को पढ़ा है वैसे तो यह एक एक topic अपने आप में काफी बड़ा है और जब भी आप foundation batches की classes attend करते हैं यहां तो उसमें हम उसको अलग नजर से पढ़ते हैं क्योंकि फिर हमारे पास समय जादा होता है परपस अलग होता है यहां थोड़ा सा परपस अलग है थोड़े समय का भी constraint है बट यह ensure हम कर रहे है कि free के हिसाब से और साथ साथ concept भी थोड़े आपके build-up होते जाएं आपको at least context समझ में आए topic का कि यह बात क्या चल रही है न बेरेट में जो language है उसको किस तरीके से interpret करना है यह इस कोशिश के साथ हम यह in classes को कर रहे हैं so इतने topic हमने फिलहाल पढ़ लिये हैं अब आज जो हमको deal करना है that is another thing क्योंकि section 10 में एक और essential लिखा था agreements ऐसे agreements जो expressly declared है to be void so agreements expressly declared to be void declared to be void ऐसे agreements जिनने expressly declare कर दिया गया है कि यह तो void ही होंगे अब हम जो topic start कर रहे हैं वो हमारा है यह देखो भई हमने देखा कि एक agreement enforceable by law कब होगा तो एक agreement enforceable by law तब होगा जब वो section 10 के essential fulfill करेगा क्या क्या essential है फेले तो एक agreement होना चाहिए agreement होने के लिए क्या चाहिए proposal accept होगा जैसे proposal accept होगा वो एक promise बनता है and every promise is an agreement फिर हमने देखा agreement को contract बनने के लिए कई सारे essential है lawful object lawful consideration होना चाहिए parties competent होनी चाहिए consent free होना चाहिए यह सारे essentials मिला के बनता है एक agreement contract enforceable हो जाता है वो agreement और अगर agreement enforceable हो जाता है तो वो कहलाता है contract अब मान लीजिए कुछ ऐसे भी agreements हैं मान लीजिए एक agreement में section 10 के सारे essential fulfill हो रहे हैं तो वैसे तो उसे enforceable कहना चाहिए था हमें उस agreement को तो हमें contract कहना चाहिए क्योंकि वो enforceable है वो section 10 के essential fulfill कर रहा है भले ही एक agreement section 10 के essential fulfill कर रहा हो उसके बाद भी कुछ specific agreements को expressly declare कर दिया गया है to be void so क्या पढ़ने जा रहे है इस बात को समझ लीजिए agreements एक्सप्रेस्ली डेक्लेर्इरड तो भी वॉइड अब भले ही ये enforce होने के enforceable होने के जो essentials है एक agreement के लिए prescribe कि एक agreement में ये ये essential होंगे तो वो enforceable होगा भले ही agreement सारे essential fulfill कर रहे हो उसके बाद भी हमेशा void ही कहलाएंगे कौन से है ये agreement तो इस agreement के सिलसले में सबसे पहला provision है आपका section 26 25 तक कल हमने कर लिया था सबसे पहला है section 26 जो कहता है agreement in restraint of marriage are void कोई भी ऐसा agreement जो दो लोगों की शादी को रोकने के लिए है दो लोगों को शादी करने से रोकने के लिए है restraint of marriage में अगर किया गया है तो वो agreement भले ही सारे essential फुल्फिल कर रहा हो उसके बाद भी वो हमेशा void ही होगा as per section 26 जरा बेरेक्ट निकाल लीजे contract का और section 26 पढ़िए मेरे साथ 26 में लिखा है agreement in restraint of marriage void every agreement in restraint of the marriage of any person other than a minor is void minor को छोड़के किसी भी major व्यक्ती की शादी रोकने के लिए अगर एक agreement है तो वो agreement हमेशा क्या होगा वो agreement हमेशा void होगा ये बात बताता है section 26 अब जरा एक दो बातें इससे related हैं जो आपको इस section 26 के तहत पढ़नी है कुछ cases है एक बात समझेगा कि restraint of marriage में जो agreements आते हैं वो भले ही थोड़े समय के लिए शादी रोक रहे हूँ वो भी restraint of marriage होगा जैसे मान लिजिए दो लोगों के बीच agreement होता है A और B ये agreement करते हैं कि B अगर अगले एक साल तक शादी नहीं करेगा तो A उसको 50,000 रुपे देगा अगर मान लिजिए एक साल के लिए भी ये agreement कि आ जा रहा है तो भी वो void है वो B 26 से cover होगा तो अगर A और B अगरमेंट करते हैं कि B अगर एक साल के अंदर शादी नहीं करता है एक साल तक तो उसको 50,000 रुपे कैज दिये जाएंगे अगर किसी particular व्यक्ती से शादी ना करने के लिए agreement हो जैसे माल लीजिए A B के साथ agreement करता है कि B अगर C से शादी ना करे तो A जो है वो B को 50,000 रुपे देगा इस बात का अगर agreement है तो क्या ये agreement in restraint of marriage है ये restraint of marriage है ठीक तो इस तरीके के जितने भी agreement होंगे जहां ये restraint करा जाता है marriage को वो हमेशा void होका चीक चाहे वो थोड़े समय के लिए हो specific विक्ती से आप रोक रहे हो all together आप रोक रहे हो A और B के बीच में अगर ये agreement हो रहा है कि B कभी शादी नहीं करेगा किसी से भी शादी नहीं करेगा कभी शादी नहीं करेगा इस बात के लिए उसको अगर 50,000 रुपे दिये जाने है that is also an agreement in restraint of marriage तो ये भी agreement in restraint of marriage ही किया जाएगा माना जाएगा और section 26 के तहट ये agreement void होगा एक बहुत important case इदर पे है जिसकी बात मुझे आपसे करनी है जहाँ थोड़ा सा confusion ये होता है कि ये agreement in restraint of marriage है या फिर नहीं वो थोड़ा सा indirect तरीके से होता है उसकी बात अपन करते है एक मिनट जड़ा मैं किसी का कुछ doubt है वो देखने हुआ देती पूछ रहे है यूपी एज्जेस आ गया है तो क्या यूपी lower judiciary बात में आएगा या सांट में अरे आए भाई साब आप लोगों से ना मेरा एक बहुत बिनम्र करवद निवेदन है कि जब अपन सब्जेक्ट पढ़ रहे है ना प्लीज इस तरीके के कमेंट मत डाला करो यार एक्जाम एक्जाम से ले आप अलग से नंबर है बटाई यह चल रहा नंबर चल रहा आपकी स्क्रीन पर इस पे कॉल कर लो आप पूरे सोशल मेडिया पर हम अवेलेबल है कही मैस स्थान अरे भतेरे वीडियो पढ़ें यूट्यूब पे कब आईगी उत्तरप्रदेश की वेकेंसी जाओ देखो यार मैं कॉंटेंट पढ़ा रहा हूं उसके बीच में यह कर देते हो मेरा मुझे ना डिस्ट्राक्शन हो जाता आप बात समझ रहा है मेरा फ्लो चल रहा है कुछ पढ़ाने का उसके बीच में आपको यह जानना उत्तर प्रदेश आएगा यह और यह समझ नहीं आया है आज तक इसलिए आप इतर बैठे हैं तो इसको समझो भाई नंबर चल र कि मैं नहीं कर पाऊंगा और आप डिस्टॉब करते हैं इस तरीके के सवाल पूछ के प्लीज अंडस्टांड बीच में ब्रेक लूँँगा दो मिनट का एंड करूँगा लेक्चर तब पूछ लो आप मुस्ट थोड़ा से समझो यह इस बात को डिस्टॉब होता है किया बात कर रहे थे सेक्षन 26 की अपन बात कर रहे थे कोई भी ऐसा अग्रेमन्ट जो किसी व्यक्ति को शादी करने से रोकता है वो अग्रेमन्ट वॉइड होता है कोई भी agreement जो शादी करने से रोक रहा है दो लोगों को वो void होता है चाहे वो थोड़े समय के लिए ही क्यों ना हो लेकिन अगर आप किसी व्यक्ति की किसी भी major व्यक्ति की अगर आप शादी रोक रहे हैं तो major लोगों को अगर आप शादी करने से रोक रहे हैं तो आप restraint of marriage कर रहे हैं, ठीक, that is a very important aspect, ठीक, अब इसमें जो cases हैं, जैसा रवी जी ने लिखा है, पहला cases है, law versus peers, section 26 का important case जो है, ये एक case है, जिसमें agreement यही होता है, कि अगर एक ही व्यक्ति से आप शादी करेंगे, अगर ये agreement है, कि आप किसी और से शादी नहीं करेंगे, किसी और से आप शादी नहीं करेंगे, एक ही व्यक्ति से शादी करना है, किसी और से शादी नहीं करना है, अगर ये टर्म है आपके agreement में, कि किसी और से आपको शादी नहीं करना है, तो आपको पैसे दिये जाएंगे, तो that is restraint और इसको हम under 26 void मानते हैं, चाहा कारण क्या है जो अपना भी पढ़ने वाले हैं, 26, 27, 28 जो भी provisions अपन पढ़ने वाले हैं, इसमें समस्या क्या है, उस बात को थोड़ा से समझेगा, ये public policy के against हैं, मतलब ये जनता के हित में नहीं हैं इस तरीके के agreements, इसलिए इनको void declare किया गया है, क्योंकि ये public policy के against माने जाते हैं, इसलिए लोगों को abstain किया गया है, इस तरीके के agreements को enforce कराने से court में जाके, अब एक बात जरा समझेगा, एक सरश्टी का doubt भी है, जो कि इस topic से ही relevant है, कि किसी भी जाग की training के बारे में लिखा है, कि तब तक आप शादी नहीं कर सकते हैं, आसा बहुत सारे jobs में होता है, कि इस duration में आप शादी नहीं कर सकते हैं, उस particular duration में उसकी बात जरा समझेगा आप इदर, क्या वो restraint के लिए agreement है, या वो merely ancillary condition है, इस बात को आपको समझना है, और उसी से related में आपको na actually case बताने जा रहा था, वो case जो है, वो मैं इस चीज के regarding ही बता रहा हूँ, इसके थोड़े से fact समझेगा इस case के, तो you will be able to understand this, कि मैं क्या बात कर रहा हूँ, होता ये है, there were two widows, एक व्यक्ति होता है, जिसकी मृत्य हो जाती है, उसकी दो wives होती है, दो widows होती है, W1 and W2, दो widows है, ये दोनों widows आपस में, अब क्या हुआ, husband की death हुई, तो इन दोनों ने उसकी property को acquire किया, succession में property इन दोनों को मिली, अब ये दोनों आपस में क्या agreement करती है, कि दोनों में से जो भी, इन दोनों में से जो भी, remarriage कर लेगा, दुबारा शादी कर लेगा, वो property में से अपना share four feet कर देगा, उसका property का share four feet हो जाएगा, जैसे जो property W1 और W2 दोनों को मिली है, अगर W1 शादी कर लेती है, दुबारा remarriage कर लेती है, तो वो share किसके पास पहुच जाएगा, W-2 को मिल जाएगा, यह agreement इन दोनों ने कर लिया, कि अगर remarriage करी, तो property का जो share है, वो forfeit हो जाएगा, अब court के सामने, जब इस contract के enforcement की बात आई, जब एक widow ने शादी कर ली, तो यह content किया गया, कि it is an agreement in restraint of marriage, यह agreement क्या है, in restraint of marriage था, आप शादी करने से रोक रहे थे, किसी व्यक्ती को, that was the contention, case का नाम लिख लिजे, बिल्कुल सही बताया है, रवी ने, case का नाम लिख लिजे, राव रानी वर्सज गुलाब रानी, case का नाम क्या है, राव रानी वर्सज गुलाब रानी, this is the name of the case, 1942 का case है, 1942, तो इस case में, इस question को discuss किया गया था, basically, by the court, कि यह जो agreement दोनों विडोज ने किया है, कि जो भी पहले शादी करेगा, remarriage करेगा, वो अपना share forfeit कर देगा, दूसरे विक्ती को, is it restraint of marriage or not under 26, that was the question before the honorable court, और court ने इस case में यह held किया, कि यह जो पहले lower court में यह case गया, वहाँ different judgment था, फिर इसकी appeal हुई, और जो final conclusion इसका है, वो यह आया, कि भाई यह जो agreement है, it is not restraint of marriage, यह 26 के हिसाब से void नहीं होगा, current court ने यह कहा, कि यह marriage रोकने के लिए नहीं है, आपने उस पे एक collateral condition डाल दी है, कि अगर आपने शादी करी, तो आपका share forfeit हो जाएगा बाद में, बट यह agreement restraint करने के लिए नहीं है, मैंने आपको पहले कुछ agreements के example दी है, कि अगर A और B यह agreement करते हैं, कि B कभी शादी नहीं करेगा, या इस विक्ति से शादी नहीं करेगा, in that case, he'll get something from A, that is an agreement in restraint of marriage, कि आपको कुछ मिल जाएगा, यहाँ उस तरीके की situation नहीं है, उस तरीके की circumstance नहीं है, इस particular case में, court का कहना था, कि that was just a condition, कि भाई आप अगर शादी कर रहे हैं, तो जो आपका share है, वो दूसरे विक्ति के पास जाएगा, बट as such, यह restraint नहीं है, इससे related कई बार illustration based question भी, इस provision से पूछ लिये जाते हैं, जिसमें कुछ ऐसे questions भी आते हैं, मैं आपको एक दो example बता देता हूँ, ताकि आपको थोड़ा सा case के उपर भी और understanding हो जाए, basically कई बार यह हो जाता है, ज्यान से सुनना इन agreements को, मान लीजे A ने B के साथ एक agreement किया, agreement के term यह है, कि B जो है, अगर B C से शादी करेगा, agreement क्या है, कि अगर B C से शादी करेगा, या फिर, मान लीजे यह कहते हैं, कि A और B के बीच में agreement है, कि B ऐसे वेक्ती से ही शादी करेगा, जिसका नाम C alphabet से start होता है, B ऐसे ही वेक्ती से शादी करेगा, जिसका नाम C alphabet से चालू होता है तो A जो है वो B को 50,000 रुपे देगा If that is the agreement, is it restraint of marriage? अब आपको यह चीज लगेगा कि इसमें indirectly कहीं न कहीं यह हो रहा है कि C के अलावा किसी से नहीं करेगा But courts का इस पर opinion यह है कि वो चीज manifest होनी चाहिए restraint अगर manifest नहीं हो रहा है expressly नहीं दिया है तो वो restraint of marriage नहीं माना जाएगा और यह जो agreement है यह valid होगा क्योंकि A ने B के साथ क्या agreement किया कि आप अगर ऐसे वक्ती से शादी करेंगे जिसका नाम C alphabet से चालू होता है या फिर मान लीजिए यह agreement किया कि B C से ही शादी करे या C से शादी करे तो उसको पचास हजार रुपे मिलेंगे if that is the agreement in that case it is not restraint हाँ अगर वाई से वर्सा कर दिया जाए A और B के बीच में यह agreement हो कि B C से शादी नहीं करेगा तो उसको पचास हजार मिलेंगे that is restraint या फिर A और B के बीच में यह agreement हो कि B किसी भी ऐसे वेक्ती से शादी नहीं करेगा जिसका नाम C alphabet से चालू होता है that is also restraint of marriage that is also restraint of marriage क्योंकि आप सीधे सीधे रोक रहे है expressly वो चीज दिख रही है और इसी ground पे या इसी reasoning के तहत राव रानी बरसिस गुलाब रानी में courts ने यह held किया है कि it is not restraint of marriage इस तरीके की condition अगर लगाई गई थी कि आपने remarriage करी तो आप अपना share property में से forfeit करेंगे that wasn't for the purpose of restraining marriage that's the conclusion of the court so यह 26 काफी important है और यह दो cases इससे related है जो important है इसके बाद आई यह section 27 पे 26 जनरली प्री के लिए ही थोड़ा बहुत ही important होता है बहुत ज्यादा important provision नहीं है 27 देखिए restraint of trade इसको जरा समझना भाई अब देखो सबसे पहले तो section 27 में लिखा है agreement in restraint of trade void every agreement by which anyone is restrained from exercising a lawful profession कोई भी ऐसा agreement जो एक व्यक्ति को lawful profession exercise करने से रोके trade और business of any kind profession, trade या business कुछ भी करने से अगर आप रोक रहे हैं किसी व्यक्ति को is to that extent void तो उस extent तक agreement void है कहने का मतलब आपने एक agreement किया है जिसमें कई सारे terms and conditions हैं और उस agreement का एक term यह है कि यह यह काम नहीं करेगा आप एक term आपने agreement में रखा है कि व्यक्ति कोई particular business रेडिया प्रोफेशन नहीं करेगा अगर यह term आपके contract में है तो to that extent your agreement is void इसका मतलब यह है कि वो particular clause void होगा rest of the agreement may be enforceable लेकिन अगर आपने यह clause डाला है तो वो void होगा अब इसके na exceptions बहुत important है मतलब आपके दिमाग में यह आ रहा होगा कि ऐसा तो होता है ऐसा तो generally agreements में रखा जाता है कि अगर आप यह कर रहे हैं तो आप यह नहीं करेंगे पूरा इसके concept को अपन समझते है section 27 थोड़ा सा important है restraint of trade business and profession किसी भी विक्ति को एक lawful profession करने से trade या business करने से रोक रहा है कोई agreement तो वो void होगा जैसे दो competitors हैं जो same field में deal करते हैं माल लेजे दो grocery shops है एक particular locality में एक ओन करता है एक grocery shop एक grocery shop बी ओन करता है अब एक को लगता है कि यार जब से इस ने दुकान खोली है अपना धंदा थोड़ा कम हो गया है हमारा business कम होने लगा क्योंकि crowd बढ़ गया ए बी के सांथ agreement करता है कि भाई तू अपनी यह दुकान बंद कर दे और बदले मुझसे पांच लाग रुपे ले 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 लेकिन यह दुकान बंद कर दे अपनी is this agreement void is this agreement void the answer is yes it is void क्यों वाइड है एक lawful trade यह अब एक बात समझना लोग यहां कर willingly free consent तो है मैंने क्या कहा यह ऐसे agreement है जिन में सब कुछ सारे essential fulfill हो रहा है हमारे enforceable agreement होने के जो essential है कि party competent है lawful consideration है lawful object है सब कुछ है आपका free consent है parties का parties competent है उसके बाद भी अगर इस purpose के लिए agreement हो रहा है तो उसको 27 void declare कर रहा है तो यह तो समझना कि consent तो free होता है party का उसके बाद भी आप यह agreement नहीं कर सकते because they are against public policy इससे क्या होगा monopoly create होगी monopoly create होगी और वो fundamental right भी है लोगों का 191 G में आपने पढ़ा होगा आपका constitution में है ना सो इस point of view से ऐसे agreements को void declare जैसे मान लेजिए कोई judiciary का एक online platform वो मुझे यह offer करे कि यह जो तुमने free crash course का खारेकरम चालू करा है इसको बंद कर दो उसके बदले में आप हमसे 5 लाख ले लो क्योंकि जब से यह free crash course चला है तब से paid crash course की demand थोड़ी कम हो गई है लोगों की समझ में आने लगा है कि यह जो पढ़ाया जा रहा है इससे paper निकल जाएगा तो crash course speed linux ज़रत तो है नहीं इसलिए इंपाक्ट होने लगा उस बात का तो अगर यह agreement मैं किसी के साथ कर भी लेता हूं कि ठीक है मैं नहीं पढ़ा रहा है छोड़ दिया मैं नहीं पढ़ा ना असे कोई बांड नहीं होगा इस तरीके के agreement से I hope that is clear so that's the thing लेकिन इसके exceptions जादा important है यह बात तो समझना बहुत मुश्किल नहीं था लेकिन 27 के जो exceptions है वो बहुत जादा important है एक exception तो आप देख पा रहे होंगे हमारा यहीं लिखा है कहां section 27 itself exceptions of section 27 आप देखो 27 के जो exceptions है ना इनको आप दो पार्ट में डिवाइड करके पड़ सकते हैं मैं आपके लिए काटेगराइज कर रहा हूं इन exceptions को पहली category जो डिवाइड करी जा सकती है डाट में भी statutory exceptions statutory मतलब जो laws codified है उनमें statutes में दिये हैं जैसे statutory exception में कौन-कौन से exception आएंगे पहला तो Indian contract act में दिया है गुडविल वाला अभी पढ़ते हैं उसको भी गुडविल का ऐसे ही partnership act में दिये हैं कुछ partners को भी रोका जाता है आप दूसरा काम नहीं करेंगे वो सब logically justified है यह सब जो exceptions है कि भाई आपको हम रोक सकते हैं और वो valid होगा जनरल रूल यह है कि आप किसी को lawful trade profession या business करने से रोकेंगे नहीं लेकिन इसके जो exceptions है वो भी logic पे based है क्या logic है थोड़ा सा मैं आपको समझान की कोशिश उसको करूँगा तो समझे सबसे पहले अपन statutory की बात करते हैं दूसरे जो होते हैं वो होते हैं आपके जुडीशल प्रेसिडेंट्स से जो आए है जुडीशल प्रेसिडेंट्स या प्रनाउंस्मेंट्स जो जज्जमेंट्स के थूँ आए है कोट के second category में भी इसमें भी कई तरीके के हैं अभी उनकी में बात करता हूँ तो देखिए यह जो exception क्योंकि यह बहुत important है means में भी आता है exception 27 और उसका exception Indian contract act में जो goodwill का exception दिया है जरा उसको read करते हैं और उसको समझते हैं तो section 27 का exception देखिए exception 1 saving of agreement not to carry on business of which goodwill is sold one who sells the goodwill of a business may agree with the buyer कौन किस के साथ agree हो रहा है जो वेक्ती अपने business की goodwill sale कर रहा है वो buyer के साथ ही agreement कर रहा है to refrain from carrying on a similar business with an specified local limit so long as the buyer or any person deriving title to the goodwill from him carries on a like business there and provided that such limit appear to the court reasonable regard being hard to the nature of the business अब देखो यह जो पूरा exception उसको समझ लो exception यह कह रहा है कि जब भी कोई वक्ती अपने business की goodwill को sale करता है goodwill क्या होती है business की reputation business की reputation होती है उसको goodwill क्या जाता है जो कोई भी वक्ती जो अपनी business की goodwill को sale करता है जो seller है वो buyer को दे रहा है अब जो goodwill का buyer है वो restraint लगाता है seller के उपर की आप same business नहीं करेंगे example से समझेए तो आप इस concept को समझेंगे जैसे मान लीजिए elect for judiciary institute मैंने start किया मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ अगर मैं इसकी franchise किसी वक्ती को देता हूँ या मैं यह business किसी को sale कर देता हूँ ठीक जो goodwill का sale कौन कर रहा है यहाँ मैं कर रहा हूँ कोई और इसको खरीदता है बायर है कोई और इसका सो वो जो बायर है वो मेरे उपर restraint लगा सकता है कि भाई यह channel आपका हमने ले लिया है अब आप अपना कोई youtube channel बनाके पढ़ाएंगे नहीं जब तक हमारे पास यह goodwill है या जब तक हम यह franchise चला रहे हूँ बहुत simple logic पे based है यह exception क्योंकि अगर उस buyer को अपने यह freedom नहीं दी जो goodwill खरीद रहा है वो पैसे किस बात के दे रहा है reputation के पैसे दे रहा है और reputation मतलब person से connected बात है वो उस business के inter cases की बात है business के जो USPs है उसको basically वो खरीद रहा है अब वो क्यों खरीद रहा है ताकि उससे वो पैसा कमाए अगर ऐसा freedom दे दी जाए कि ठीके मैं बेच भी दूँ और फिर अपना एक और चालू कर दूँ तो भाई उसने जिस purpose से खरीदा वो purpose forfeit हो जाएगा goodwill खरीदने का क्योंकि फिर मैं इस same चीज़ अगर मैं दूसरे channel बना के करने लगूँगा तो उसने इसको क्यों खरीदा फिर वो पैसे कैसे बनाएगा customer तो फिर मेरे पास या student मेरे पास आ जाएगा इसी तरीके से आप जो देखते ना franchise के distributions होते हैं जैसे domino's की franchise कि किसी ने इक को दे दी तो वो कहता है भीया इस location में आप दूसरा नहीं देंगी क्योंकि दूसरा भी खुल जाएगा तो फिर मेरा business बंद हो जाएगा फिर मैंने आपको पैसे क्यों दिये goodwill खरीदने के उसका purpose basically forfeit हो जाएगा इसी लिए इस goodwill को exception में अलग से रखा गया है that's the purpose अब इसमें जो दोड़े सी conceptual चीज़ें आती है उसको अगर आपको समझना है तो उसके लिए आपको इस purpose को जहन में हमेशा रखना है कि इन exceptions का purpose क्या है तो ऐसी चीज़ों को protect करने के लिए अब यहाँ पर क्या लेखा है exception में एक बात और धहन रखना कि जो restriction लगाए जा रहे है वो reasonable लगन थी arms and emanations बनाती थी जर्मनी की एक company वो जर्मनी की सरकार को भी supply करती थी और यूरोप की बाकी countries को भी weapons और arms and emanations supply करती थी इस company के owner से एक दूसरी company ने goodwill खरीदी इस company को उन्होंने खरीद लिया और जब उन्होंने इस company को खरीदा बहुत hefty amount देके खरीदा था क्योंकि इनक इस company ने इनके business को खरीदा उसने उस business के owner उस company के owner पे ये restriction लगाया कि भाया आप अगले एक निश्चित समय तक arms and emanations का business नहीं करेंगे पूरे यूरोप में पूरे यूरोप में आप arms and emanations का business नहीं करेंगे अब देखने में आपको लगे कायार कि ये restriction तो कुछ जादा नही हो गया कि पूरे continent में बार कर दिया लेकिन वहां उस condition को justified माना गया था reasonable क्योंकि उसका business already फैला हुआ था पूरे यूरोप में और इसी बात के तो जो व्यक्ति खरीद रहा है उस business को वो इसी बात के तो पैसे दे रहा है कि अब उससे वो कम हैगा अगर उस owner को constraint ना किया जा है तो वो फिर एक company खड़ी कर देगा वैसी ही और वो competitor बन जाएगी उस company की जिसने इसे खरीदा है तो वो purpose basically forfeit हो जाएगा goodwill खरीदने का goodwill क्यों खरीकता है आदमी कि कि किसी और ने reputation build कर दी है एक business build कर दिया है उससे पैसा मुझे कमाना है that's the purpose behind goodwill अगर यह restraint नहीं लगा जाए जाएंगे तो फिर वो purpose forfeit हो जाएगा goodwill को खरीदने का तो it was held to be reasonable yes अक्षिता in that particular case अब वो depend करता है जिसे पहले education की अपन बात करते है पहले education सिर्फ offline mode में होती थी तो माल लेजे अगर कि कोई goodwill purchase कर रहा है एक entity की एक organization की माल लेजे एलेक की goodwill किसी ने purchase कर ली और जब सिर्फ offline mode हुआ करता था उसने restriction लगा दिया कि नितेशतर आप अब MP पूरे MP में judiciary नहीं पढ़ाएंगे तो that would have been reasonable पूरे भारत में अगर restaurant लगाते तो शायद वो reasonable नहीं होता जब सिर्फ offline mode में education थी लेकिन आज online mode में तो अगर माल लीजी कोई goodwill को purchase करता है और वो restriction ल होगी क्यों होगी क्योंकि यह चीज़ इतनी spread हो चुकी online के माध्यम से कोई भी बच्चा पढ़ रहा है इस video से मुझे नहीं पता दिल्ली हर्याना बिहार उत्तर प्रदेश कोई भी पढ़ रहा है so अब वो extent इस level पे चला गया है उस business का कि it depends कि क्या reasonable restriction होगा और क्या restriction reasonable नहीं होगा goodwill के case में यह court decide करेगा और इस reasonable restriction की बातें service covenant में भी आती हैं अभी उनकी में बात ब्रीफ में आपके साथ करने वाला हूँ इस चीज़ को लेके so देखिए यह तो statutory exception है जो Indian contract act में ही दिया है goodwill के form में ऐसे कुछ restrictions partnership act में दिये हैं जैसे कि माल लीजिए तीन लोगों ने मिलके partnership business established किया तो वो तीनों आपस में agreement कर लेते हैं कि जब तक यह partnership business चल रहा है तब तक same nature का का काम partner अलग से नहीं करेगा जैसे माल लीजिए मैं और दो faculties और judiciary की मिलके एक common platform start करते हैं और हम तीनों यह agreement कर लेते हैं कि भाईया इस platform के अलावा तीनों किसी और तीनों में से कोई भी judiciary की तयारी में involved नहीं होगा तो आप बताईए क्या यह restriction reasonable होगा जो हमने आपस में एक दूसरे पे लगा लिया है अगर तीन mentors तीन faculties मिलके एक coaching start करते हैं judiciary की और वो आपस में एक दूसरे को restrict कर लेते हैं कि हम judiciary की तयारी में तीनों में से कोई और involved नहीं होगा जब तक यह अब इसमें ना दो तीन सवाल आते हैं एक तो यह कि जब तक यह partnership चल रही है तब तक हम restrict कर लें कि तब तक कोई काम नहीं करेंगे तो आप कि रहे हैं यस बिल्कुल वैलेड़े बिल्कुल साही बात है व परपस समझ यह वो परपस धहन में रहेगा तो यह answer आराम से मिलेंगे आपको तो भाई यह बात तो clear है क्योंकि अगर हम मैं एक partnership में भी जगे पढ़ा रहा हूं और फिर अपना individual भी पढ़ा रहा हूं तो फिर वो interest conflict हो जाए conflict of interest हो जाएगा कि बच्चे के समझ नहीं आए service contracts जो होते हैं चलो उसको भी साथ में discuss कर लेते हैं तो judicial pronouncement से जो start हुए है वो है आपके service contracts service contract मतलब employer employee के contract उसमें भी क्या करते हैं employer restrict करता है employee को जैसे मान लीजे मैं किसी एक education platform पर judiciary पढ़ाता हूं तो वो education platform मेरे उपर ये restriction लगाएगा कि जब तक आप judiciary हमारे साथ पढ़ा रहे हैं आप कहीं और नहीं पढ़ाएंगे क्या यह covenant यह जो covenant लगाया गया है यह जो clause लगाया गया है क्या यह वालिड है या फिर यह वॉइड होगा अंडर 27 सुदा answer is it is valid क्योंकि भाई उस employer के इंट्रेस्ट को प्रोटेट करना जरूरी है उसने मुझे हायर इसलिए कि मैं कहीं और पढ़ाने लग जाओंगा तो फिर बच्चा वहां चला जाएगा और वहां से भी उसका conflict of interest हो जाएगा इस चीज़ को प्रेवेंट करने के लिए बिसिकली यह freedom दी गई है partners को भी और service contracts में employers को भी इस तरीके के restrictions होते हैं आप देखी रहे हैं आज के दुनिया में ऐसे restrictions बिलकुल है और इसलिए मैं आपको सिरफ L.A. के platform पे दिखता हूं क्योंकि यह अपनी ही दुकान है और इदर मेरे उपर क एक बड़ा कारण है कि मुझे आपने पिछले 5-6 साल से में judiciary preparation में हूँ exclusively और किसी platform पे आप मुझे नहीं देखते हैं बड़े adtech platforms पे उसका कारण ही यह है कि उनकी बात यहीं से चालू होती है और यह सब मुझ से बरदाश्ट नहीं होता है ऐसे restrictions तो जब तक बहुत कि जब तक आपका contract चल रहा है तब तक तो आप बिलकुल यह restriction लगा रहे हैं अब एक सवाल ही आता है कि service खतम होने के बाद या partnership end होने के बाद भी क्या आप यह covenant लगा सकते है for a reasonable time जैसे माल लीजिए कोई platform मेरे उपर restriction लगा है कि जब तक आप हमारे हां पढ़ा रहे हैं तब तक आप judiciary preparation में कहीं और involved नहीं रहेंगे और अगर आपने यहां से छोड़ा या इस contract को हमने end किया उसके बाद भी अगले तीन साल आप judiciary नहीं पढ़ाएंगे can it be valid यह बताईए can it be valid क्या यह valid covenant हो सकता है यह कुछ सवाल है जो मैं आपको बता रहा हूं जो आपको ढूंडने चाहिए जिनको आपको समझना चाहिए यह service contract में भी हो सकता है और partnership में भी हो सकता है क्या contract खतम होने के बाद एक reasonable time तक यह covenant लगाये जा सकते हैं तो कुछ लोग कह रहे हैं नहीं कुछ कह रहे हैं येस आपको logic वही समझना पड़ेगा कि employer का interest प्रोटेक्ट करना है और ऐसा भी नहीं कि employee का आप interest हिंडर कर दें उस वज़े से है ना ऐसा भी नहीं होगा तो reasonable time के लिए लगाया जा सकता है या नहीं this is this is a question which you need to answer इसके लिए थोड़ा और पढ़िये सारे जब आप मैं नहीं देखे जाऊंगा मैं आपको idea जरूर दे रहा हूं कि कि किस नजर से पढ़ा जाता है जैसे मैं आपको कहा न क्योंकि foundation की जो classes होती है उनमें एक-एक class लगती है मुझे पूरा exception deal करने में ही एक class लग जाती है क्योंकि सब में है थोड़ा समझने लाया cases है जो judicial pronouncement है अचा एक question और है इसमें मेरा आप से कि यह जो service contract है या यह जो partnership act का जो है आप क्या यह restriction लगाया जा सकता है कि जब तक आप हमारे साथ काम कर रहे हैं आप कोई और काम नहीं करेंगे एक तो बात ही हो गए कि आप similar nature का काम नहीं करेंगे कि आप judiciary की preparation हमारे साथ करवा रहे हैं इस platform पे करा रहे हैं तो आप किसी और platform पे judiciary के लिए involved नहीं रहेंगे या पढ़ाने में involved नहीं होंगे अगर माल लीजिए बिलकुल altogether different काम में कर रहा हूं जै आपका हमारे साथ तीन साल का contract है पढ़ाने का तो इन तीन साल में आपको अपना cafe नहीं चलाने देंगे हम चाय नहीं बेचने देंगे शाम को क्या यह restriction valid है अगर यह service contract में या partnership में लगाया गया है that is also to be decided और इतासाद नहीं है बिटा जित्याराम से आपने no लिग दिया है थोड़ा दिमाग लगाई है इतना जल्दी नहीं एक तो यह समस्या है आप लोगों के साथ आपको हर चीज तुरंत A B में चाहिए इसका अंसर तो A होता है उसका अंसर तो B होता है आप logic apply करना ही नहीं चाह रहा है that's a problem that is the major purpose जिसके लिए crash course में आपको करा रहा हूं so that you can develop that I कि किस नजर से law को पढ़ा जाना है और कितना इसमें होता है जानने के लिए एक तो यह कि दियूरिंग आप जब तक आपका contract subsist कर रहा है उस दौरान कि आद दूसरे nature का काम कर सकते हैं दूसरा क्या यह clause आप contract खतम होने के बाद के लिए भी continue कर सकते हैं कि आप जब तक ह लिए एक साल आप cafe नहीं चलाएंगे क्या यह valid होगा logic सब में वैसा ही लगाना है जो मैंने आपको कहा कि हमें interest protect करना है employer का भी वह देखना है और एक balance बनाना है ठीक तो भाई इस बात को थोड़ा इन सब केस मिलेंगे और थोड़ा आपको logic लगाना पड़ेगा मैं सिर्फ एक आइडिया के लिए आपको बता रहा हूं कि that's how these exceptions are to be studied ठीक तो ऐसे service contract होता है कि statutory में क्या क्या exception है goodwill और partnership majorly यह है judicial pronouncement में क्या क्या है service contracts जो employer employer के employer और employee के बीच होते हैं इसके अलावा कुछ exceptions trade combinations होते हैं क्या होते हैं trade combinations क्या होते हैं trade combinations so trade combination यह होता है कि दो entities या दो से ज्यादा entities जो सेम तरीका का काम कर रहे हैं सेम तरीकी का trade कर रहे हैं वो आपस में एक nexus बना लेते हैं जिसको syndicate भी कहा जाता है वो आपस में कुछ terms ऐसे decide कर लेते हैं competition को reduce करने के लिए जैसे आपने जनरली बड़े basic example से मैं आपको बता तो जैसे आपने auto वाले देखे होंगे रहा वो बड़े ही इस मामले में trade combinations बना के चलते हैं आप माले जे आप railway station पर उतरे आपने बताया भाई आपको एक particular location पर जाना है तो उन auto वालों के बीच में understanding होती है कि उस location पर यह जाएगा दूसरा नहीं जाएगा that is kind of trade combination इस तरीके से होते हैं यह trade combinations लोग आपस में पूलिंग कर लेते हैं कि यह वाला हम करेंगे यह तुम करोगे simple these are trade combinations and up to a reasonable limit they are also exempted they are also allowed इनको कहा जाता है basically trade combinations जैसे माल लीजे दो अलग-अलग shops हैं localities में दो अलग-अलग उन्होंने यह understanding कर लिए कि तेरे यहां के customers को मैं serve नहीं करूँगा यहां के customer को तुनी करेगा that is allowed up to a reasonable limit इनको अपन कहते हैं trade combination इसके अलावा एक चीज़ होती है solus agreement क्या होता है solus agreement अब यह solus agreement क्या है solus मतलब होता है exclusivity exclusivity के agreements यह बहुत important है जैसे मान लीजिए samsung company electronics बना रही है और उन्होंने एक बंदे को dealer बनाया है कि इस शहर में samsung के electronics तुमें बेचना है अब samsung उस dealer पर यह condition लगा सकता है कि भाया since you are dealing with our electronics तुम samsung के electronics बेच रहे हो तो तुम किसी और के नहीं बेचोगे यह condition लगाई जा सकती है और यह valid होगी और साथ में वो vendor भी यह कहेगा कि भाया samsung आप इस locality में किसी और को नहीं दोगे अपना सामान बेचने के लिए इसको कहते हैं solus agreement exclusivity कि मैं सिर्फ exclusively आपके साथ deal करूगा आप सिर्फ मेरे साथ करेंगे that's called solus agreement and they are also valid एक case इसके regarding है बहुत important उसका नाम लिख लीजे वाई वो exception की तरह treat होता है गुजरात bottling company limited versus coca cola company बहुत important case है इस point पे कुछरात bottling company limited versus coca cola company यह exclusivity के clause से related है कि आप किसी और के साथ deal नहीं करेंगे और मैं भी नहीं करूँगा that's exclusivity जिसको पन solus agreement के नाम से जानते हैं तो यह को judicial pronouncement से आए हुए exceptions है अलग-अलग है कई सारे डीटेल में तो सारा अपन नहीं जाएंगे इस नजर से आपको इस particular provision को पढ़ना है तो यह हो गया आपका section 27 इसके बाद आईए जरा section 28 section 28 28 क्या बात करता है 28 केता है अगर कोई भी agreement हुआ है दो लोगों के बीच जो legal proceeding को रोकने के लिए है किसी व्यक्ति को अगर आप agreement के थूरू prohibit कर रहे हैं कि वो legal proceeding नहीं कर सकता, court में action नहीं ले सकता, court में suit file नहीं कर सकता तो वो agreement भी void होगा एक बार example से इस बात को समझ लेते हैं जैसे माल लेजिए आपके और मेरे बीच में contract हुआ कि मैं आपको पढ़ाऊंगा और आप मुझे fees पे करेंगे respective amount अब हमने उस agreement में ये भी clause रख लिया है कि अगर आपको कोई grievance होता है इस contract से तो आप मुझे sue नहीं कर पाएंगे आप मेरे against court नहीं जा सकते अगर ये clause हमने अपने agreement में रख लिया है तो up to that limit वो clause particularly void होगा rest of the agreement may be enforceable लेकिन ये जो covenant ये जो clauses agreement में हमने रखा है जिससे मैं आपको रोक रहा हूँ मेरे against legal proceeding करने से this is void ये आप नहीं कर सकते आप logic समझ रहे है ना क्योंकि ये सब public policy क्या against रहा है जब law ने अधिकार दिया है कि आपके right का violation होता है तो आप court move कर सकते है तो हम उस बात को agreement से forfeit नहीं कर सकते हम उस चीज़ को हटा नहीं सकते agreement से इसी में एक चीज़ और है 28 में कि limit भी नहीं कर सकते जैसे limitation act हमारे पास separately है जो suit file करनी की limitation को दर्शाता है या बताता है है ना तो उस limit को हम agreement के तुरू कम नहीं कर सकते जैसे मान लीजे for an example बता रहा हूँ अगर मान लीजे breach of contract के लिए मान लीजे limitation act में 3 साल का समय prescribed है कि भाई आप 3 साल तक breach of contract का suit file कर सकते हैं court में जिस दिन breach हुआ तीन साल तक आप जा सकते हैं मान लीजे अगर यह prescribed है और हमने जो contract किया हमने उसमें लिख लिया कि भाई अगर contract का breach हुआ तो आप court सिरफ एक साल तक जा पाएंगे उसके बाद आप नहीं जा पाएंगे तो basically हमने agreement से क्या किया कि limitation law जो limit prescribe कर रहा है हमने उसको अपने agreement से कम कर लिया यह covenant भी void होता है आप ऐसा भी नहीं कर सकते ना तो आप absolutely बार कर सकते हैं किसी व्यक्ति को court जाने से और ना ही जो समय अवधी उसको law से मिली है उसको आप कम कर सकते हैं यह दोनों चीज़ें आप नहीं कर पाएंगे और यह 28 के clause A में लिखी हुई है यह 28 के clause A में लिखी हुई है दोनों बाते हैं अब आप सोचेंगे B में क्या है बी एक अलगी कहानी है उसको मैं अभी deal नहीं कर पाऊंगा amendment हुआ है insurance contract के लिए था basically होता क्या है कि जब आप agreement करते हैं किसी व्यक्ति के साथ तो वहाँ आपके दो अधिकार होते हैं एक तो उस agreement में जो right arise हुआ और एक यह अधिकार की आप court चले जाए उसकी against जैसे मां लिजे आपने मेरे साथ contract किया और हमारा agreement यह है कि आप मुझे एक लाख रुपे फीज देंगे और मैं आपको एक साल जुडिशरी की तैयारी करवाऊंगा अब आपका जो अधिकार है इस contract में दो तरीके के rights हैं एक right वो contractual right वो क्या है पढ़ने का मुझ से कि एक साल तक मैं आपको पढ़ाऊंगा इसी बात की वहने आपसे फीज लिए है तो एक यह अधिकार हुआ आपका आपका एक और अधिकार है दूसरा अलग से जो लॉने आपको दिया है कि अगर इस contract से related कोई dispute होता है ब्रीच होता है कोई समस्य होती तो आप मेरे against court जा सकते है that is the second right तो clause A जो है वो second right की बात कर रहा है कि आपको court जाने से नहीं रोका के रोक रहे थे उन्होंने कह दिया था कि जो contract से आपका right arise हो रहा है वो ही void हो जाएगा एक समय के बाद इस चीज़ को prohibit करने के लिए basically clause B है अब उसकी detail में नहीं जाएंगे क्योंकि वो एक लंबा concept है मतलब एक घंटा मेरे को लगबग आपको से simplify करके समझाने में और pre मे जनरली पूछानी जाता 28 में आप बस फिलहा लिए ध्यान रखिए दो बातें कि अगर आप किसी को legal proceeding करने से रोक रहे है through an agreement या फिर limitation में जो समय prescribed है उससे कम कर रहे हैं समय agreement के through तो वो agreement जो है वो void होगा under 28 बट 28 सिर्फ इतना सा नहीं है कभी detail में पढ़ेंगे तो मैं करने के लिए amendment के थू लाया गया था इसको इसको लाया गया था 1997 के amendment के थू ठीक कभी और बात करेंगे detail में इसके बारे में कि अगर agreement के terms uncertain है certain नहीं है ambiguity है उसमें तो agreement void होगा 29 बेरेक्ट में देखिए जरा so 29 कहता है agreement void for uncertainty agreements the meaning of which is not certain और capable of being made certain are void इसको भी थोड़ा समझना इसमें ना कि में ट्रिकी illustrations आते हैं थोड़े कोई भी ऐसा agreement जिसके terms certain नहों clear नहों ambiguity void होगा जैसे for example मैंने आपके साथ contract किया कि भाइटी कि आप मेरा foundation batch join कर लो आपको मैं जो पिश्री की तयारे एक साल कराऊंगा और बदले में आप फीस दे देना पचास हजार से असी हजार के बीच यह अगर अग्रमेंट के terms हैं तो agreement is uncertain and it will be void क्योंकि हमने जो फीस डिसाइड करें कितनी पचास से असी के बीच कुछ भी दे देना यह तो simple चीज हो गई यह तो understandable है कि यह uncertainty है अब मैं आपको कुछ अलग examples बता दिता हूं जिससे related tricky questions problems में बनते हैं जैसे for example मैं एक व्यक्ति के साथ contract करता हूं मान लेजे मेरे पास एक warehouse है एक warehouse है जिसमें x quantity of grains है मुझे भी नहीं पता किती quantity है लेकिन इस warehouse में कुछ grains रखे हुए है wheat रखा हुआ कि हूँ रखा हुआ इसमें कितना है मुझे भी नहीं पता किना नहीं है एक x quantity है मैं एक व्यक्ति के साथ agreement करता हूँ कि भाई मेरे इस वाले go down में जितने grains रखे हैं वो सारे के सारे तुमारे पचास अजार रुपे में हम दोनोंने agreement कर लिया कि मेरे इस वाले x go down में जितने भी grains रखे हैं पुजत्ती भी quantity रखे हैं वो पूरी तुम्हारी पचास अजार रुपे में मैंने गिने भी नहीं है कितने है क्या यह agreement void होगा because of uncertainty या फिर यह valid होगा जरा comment में बता दीजिए मुझे जरा बता दीजिए मुझे बताओ भाई क्या होगा is it void और valid क्या यह uncertain है uncertain है तो void होगा या फिर valid होगा मैंने agreement किया एक व्यक्ति के साथ कि मेरे इस go down में जितने grains हैं मुझे नहीं पता कितने हैं जितना रखा है सब तुमारा पचास अजार में कि is it certain or uncertain as per 29 क्योंकि यहां लिखा है agreements the meaning of which is not certain और capable of being certain तो भाई एक चीज़ ध्यान रखिएगा illustration में भी इस बात को बताया गया है कि this is certain यह uncertain नहीं है certain क्यों है क्योंकि एक specific quantity ही होगी इस में हमें अभी पता नहीं है कि कितनी है लेकिन एक specific number ही होगा है ना 100 kg 20 kg 50 kg 200 kg 500 kg whatever लेकिन एक specific quantity ही होगी इस particular warehouse में that's why it is certain अगर माल लीजे हम यह करते हैं कि भाई आप मेरे साथ agreement कर रहे हैं कि मैं आपको judiciary के लिए पढ़ाऊंगा और जो आपको fees देनी है वो एक x वक्ति decide करेगा कि एक वो वक्ति जित्ती हम दोनों ने इस बात के लिए agree किया है कि एक तीसरा वक्ति है वो जो fees बोलेगा वो आप मुझे देंगे यह agreement है is it valid or void बताइए ज़रा comment में मुझे is it valid or void यह valid होगा या हमने agreement किया है मैं आपको पढ़ाऊंगा और आप मुझे वो fees देंगे जो वो विक्ति बोलेगा जो भी amount वो बोल दे वो आपको देना पड़े आप देंगे मुझे is it valid or void so that is also valid क्योंकि वो भी एक specific amount होगा हमें अभी पता नहीं है कि क्या है लेकिन होगा वो एक specified amount लेकिन अगर हमने यह agreement किया है कि मैं आपको जोड़ी शरीक लिए पढ़ाऊंगा आप 50 में 50 से लेकि 80,000 तक कुछ भी fees दे दोगे मुझे या दे देना तो that is not valid क्योंकि वह यहां ambiguity है वहां uncertainty है बट यहां पे चीजें certain है भले उसका knowledge अभी ना हो इस तरीके के illustration based question इस provision से आते हैं इसलिए इसके सारे illustrations को पढ़ने ना जो मैंने आपको बताएं इसी तरीके के illustrations दिये गए हैं अच्छा एक बात section 28 में जो रह गई थी आक्षिता ने point out करी है वो मुझ से miss हो गया था एक point और मैं आपको बता दू section 28 में कि आप jurisdiction को limit कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं वो तो दोनों बाते मैंने आपको 28 में बता दी कि आप ये नहीं कर सकते हैं कि कि किसी वक्ति को legal proceeding करने से रोक दे या फिर उसका समय खम कर दे लेकिन अगर मान लीजे हमने ये contract किया इस तरीके करना भी DJS में भी एक सवाल आया था उससे related बात दी मैं आपको बताता हूं तो अगर मान लीजे हम ऐसा agreement कर रहे हैं जिसमें क्योंकि भाई आपने CPC में देखा होगा कि multiple courts का jurisdiction एक उस पर आ जाएगा आ सकता है क्योंकि जहां cause of action arise हुआ वहाँ भी jurisdiction होता है या फिर जहां registered office है वहाँ भी jurisdiction होता है या फिर defendant जहां रहता है वहाँ का भी jurisdiction होता है और जहां cause of action arise हुआ वहाँ का भी jurisdiction होता है जैसे मान लीजे आपके और मेरे बीच में contract हुआ है दिल्ली में और मैं रहता हूँ भुपाल में अब cause of action arise हुआ दिल्ली में मैं रहता हूँ भुपाल में मैंने contract का breach किया है तो ऐसे case में दोनों जगे का jurisdiction आएगा जहां contract हुआ दिल्ली का भी और जहां defendant reside करता है मैंने breach किया है मैं भुपाल में रहता हूँ तो आपके पास as per cpc दोनों में से option है तो हमने अगर अपने agreement में ये लिख लिया अगर हमने अपने agreement में ये लिख लिया कि भाई कल को हमारे बीच कोई भी dispute arise होगा उसको सिरफ दिल्ली का court देखेगा उस पे jurisdiction सिरफ दिल्ली के court का होगा या फिर हमने ये लिख लिया कि उस पे jurisdiction सिरफ और सिरफ भुपाल के court का होगा तो ऐसे case में ऐसे covenant valid होते है ये बार्ड नहीं है 28 से लेकिन एक बात इसमें ध्यान रखना कि जिस court के jurisdiction को आप assign कर रहे हैं contract में वो lawful होना चाहिए law से वो jurisdiction होना चाहिए जैसे contract दिल्ली में हुआ defendant recite करता है भुपाल में और आपने अपने contract में लिखाता है कि हमारे बीच में कोई dispute arise होगा तो वो हम लखनाओ में लखनाओ के court के पास उसका jurisdiction होगा वहीं लेके जाना है उसके अलावा कहीं नहीं ले जाना है ये जो covenant है ये valid नहीं होगा ये valid होगा क्योंकि भाईया law allow नहीं करेगा लखनाओ में इसमें अगर आपने दो में से एक को रिस्टर्ट कर लिया है तो चलेगा तब वो वालिड होगा इसी तरीके का सवाल आया था गुरुग्राम और दिल्ली का अगर आपको ध्यान ओडिल जेस्क अगर आपने पेपर देखा हो तो सेम लॉजिक वहां पर बैठ रहा था I hope that is clear Akshita thank you for reminding me about this चलिए so that is 28 29 29 भी मेरे ख्याल आपके समझ में आ गया it is about uncertainty चीक 28 के भी exceptions है जैसे arbitration वगेरा तो वो मेरे ख्याल आप already जानते हैं कि arbitration भी allowed है अगर आप ये कर लेते हैं अपने agreement में लिख लेते हैं कि arbitration में जाके हम decide करेंगे तो वो तो obviously allowed ही है इसके बाद जड़ा आईए section 30 पे ये भी बात करता है agreement के void होने की बहुत important provision है section 30 और section 30 को हम पढ़ेंगे 31 के साथ correlate करके इन दोनों के बीच का अंतर आपके समझ में आना चाहिए section 31 listening agreement की बात करता है और section 15 आपका बीचरिंग के बारे के दोनों में क्या अंतर है विजेंशिल्ग के एसेंचल आप समझ लेंगे तो डिफरेंस आपको ेए हो जाएगा देखिए अब समस्या क्या है कि section 30 ने define नहीं किया है कि wagering agreement उता क्या है यह wagering agreement क्या होगा यह define नहीं किया section 30 section 30 ने बस यह बताया कि कोई भी agreement by way of wager अगर किया गया है तो वह void होगा section 30 देखिया agreement by way of wager void agreements by way of wager are void and no suit shall be brought for recovering anything at least to be won on any wager or interested to any person to abide the result of any game or other uncertain event on which any wager is made to wagering से कोई भी legality arise नहीं होती उसमें होने वाला profit loss आप claim नहीं कर सकते अब समझाया नहीं है कि wagering होता क्या exception की बात करेगा यह horse racing as an exception expressly दिया हुआ उसके पीछे कोई logic नहीं है उस exception को create करने के लिए क्योंकि जब इंडियन contract act बना था उस समय वार से racing काफी popular event था तो उसको exempt कर दिया होता वो भी वेजर होता क्या है इसको समझना वेजरिंग होता क्या है वेजरिंग ऐसे transactions को कहा जाता है जो सिर्फ speculation पर चलते हैं जैसे आपके और मेरे बीच में एक contract होता है जिसमें आपका वेजरिंग अग्रिमेंट अब इसके essentials क्या है उसको अपन देख लेते हैं तो आप contingent से उसको अलग कर पाएंगे वेजरिंग में सबसे पहले यह यह essentials अगर आपने generally क्या होता है यह चीज मेरे देखिए कि वेजरिंग और contingent का जो difference है वो समझने में problem होती है students को कफी बट अगर आप थोड़ा सा ध्यान से मेरी बात सुनेंगे तो आगे मेरे को नहीं लगता कि कभी आपको फिर यह confusion होगा अगर आप वेजरिंग के essential अच्छे से समझ लेंगे ना तो आप contingent उसको हमेशा वो contingent होता है जैसे माल लेजिए for example आपने fire insurance करा रखा है या आपने अपने vehicle का insurance करा रखा वेहिकल के insurance से अपने इसको समझ लेते हैं भाई देखिए वेजरिंग में क्या है वेजरिंग में यह है कि आप कैसे पहचाने की agreement वेजरिंग है या फिर वो contingent contract है तो वेजरिंग agreement का सबसे पहला एक जो essential है वो है opposite view of parties opposite view of parties opposite view of parties का क्या मतलब जो मैंने आपको अभी example दिया आप कह रहे हैं कि शाम को बारिश होगी मैं कह रहा हूं नहीं होगी there is opposite view of parties in it आप कह रहें मान लिजे world cup चल रहा है आपने का भारत जीतेगा मैंने का ऑस्ट्रेलिया जीतेगा नहीं देज्टरो ही नहीं हूँ मैं मैं सरफ example बता रहा हूँ आप वैसे तुरंद मत बोल ले ना comment में आप कह रहें भारत जीतेगा मैं कह रहा हूँ ऑस्ट्रेलिया तो देर इस अपोजट भी अपोजट भी होता है पार्टी का कि अगर इंडिया जीती तो मैं आपको 5000 दूंगा ऑस्ट्रेलिया जीती तो आप मुझे 5000 देंगे इसके बाद जो second essential है जो important है वो है chance of gain and loss चांस ओफ gain and loss अच्छा इतने से से अभी होगा नहीं मैं कुछ cases discuss करूँगा तो थोड़ी सी और आपको मेरे ख्याल इस पर clarity आईगी chances of gain and loss वेजरिंग में हमेशा क्या होता है वेजरिंग में हमेशा ये होता है कि एक वेक्ति का loss दूसरे का फाइदा बनता है जिस वेक्ति को फाइदा हो रहा है वो दूसरे वेक्ति की कॉस्ट पे हो रहा है उसका नुकसान करके मेरा फाइदा होगा ये एक एसेंशल फीचर होता है विजरिंग अग्रेमेंट का जैसे बारिश वाला एक्जामपल ले ले जे इंडिया उस्ट्रेलिया ले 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 जे मैं जो लूज करूँगा वो आप करेंगे आप जो गेन कर रहे हैं वो मैं लूज कर रहा हूं मैं 5,000 रुपए आपको दूँगा अगर इंडिया जीती और आस्ट्रलिया जीती तो आप मेरेffen को 5,000 देंगे मेरा गयन आपका लॉस और आपका गयन मेरा लॉस that's another essential feature of wagering agreement बारिश होई तो आप मुझे पास्टो देंगे नहीं होई तो मैं आपको पास्टो दूँगा that is also a feature of wagering agreement इसके अलावर एक तीसरी और important चीज यह है wagering के बारे में कि there is no other interest no other interest of parties यह भी एक generally feature होता है अब यह सब absolute नहीं है कि हर उसमें आपको मिलेंगे but it is an indicative कि यह चीज़े है तो most likely वो agreement void होगा opposite view essential chance of gain loss साथ में party का और कोई interest नहीं होता अब जैसे बारिश होगी या नहीं होगी इससे हमको मतलब नहीं हमें तो किस चीज़ से मतलब है उससे होने वाले gain और loss से अब भाराज जीते चाहाए उस्ट्रेलिया जीते हमें इससे मतलब नहीं है हमें जो 5,000 मिलने वाले है हमारा जो interest है majorly वो वो interest है आप देखो common features तो बहुत हैं चाहे contingent की बात करें आप चाहे wagering की बात करें जैसे uncertain future event पर depend करतें दोनों uncertain event से related विजरिंग भी और contingent भी दोनों uncertain event की ही बात करतें differentiate कैसे करेंगे तो यह essentials है wagering समझने के on the contrary अब बात करते हैं अपन contingent की तो आप देखो contingent में यह elements नहीं मिलेंगे इसको किस से समझेए vehicle के insurance के example से जैसे आपने अपनी गाड़ी का insurance कराया दो parties है एक आप है जो insured है और दूसरा वक्ती है जो insurer है जो insurance कर रहा है ठीक अब यहाँ पे कोई opposite view नहीं होता insurance company यह नहीं कह रहे या आप यह नहीं कह रहे कि मेरी गाड़ी चल जाए क्योंकि insurance का पैसा आपको कब मिलेगा claim company कब liable होगी आपको claim pay करने के लिए जब आपकी गाड़ी को नुकसान होगा तो यहाँ पर parties का opinion यह नहीं है कि insurance company यह सोच रही है या उसका view यह है कि भाया इसकी गाड़ी को कुछ नहीं हो और आपका view यह है कि गाड़ी टूड़ जा है ताकि मैं पैसे लूँ ऐसा नहीं होता insurance में आप भी यह चाहती है कि गाड़ी को कुछ ना हो लेकिन अगर बाइचांस हो गया तो insurance company बैठी है पैसा देने के लिए आप यह नहीं लेकिन आपका opposite view नहीं होता जनरली यहाँ ऐसे ही जो gain और loss है वो भी एक की cost पे दूसरे का नहीं होता क्यों क्योंकि एक separate consideration होता है insurance company का क्या consideration है premium आप पे कर रहें insurance company को आप premium देते हैं जिसकी वज़े से वो आपको assurance आपका consideration क्या है वो assurance जो insurance company ने आपको दिया कि भाईया कल को आपकी गाड़े में कोई नुकसान हुआ तो हम उसकी भरपाई करेंगे यह assurance आपके लिए है वहाँ claim तो एक separate event है जो होगा अगर गाड़े को नुकसान हुआ तो तो वो जो collateral event है वो contingent है इदर basically कि अगर आपकी गाड़े को नुकसान हुआ claim तो तभी पे करेगी insurance company otherwise उन्हें कोई claim आपको नहीं देना है that is also to be understood लेकिन आप insurance company को premium बिल्कुल देंगे तो insurance company का फाइदा जो है consideration है या gain है वो आपका premium है और आपका gain वो assurance कि कल को नुकसान हुआ तो उसकी भरपाई करने के लिए कोई बैठा है that's why contingent is different interest की भी बात की वेजरिंग में पार्टी का interest नहीं होता लेकिन उसमें interest है आप क्योंकि आपने अपनी गाड़ी का insurance करवा लिया और आपको पता है कि गाड़ी को नुकसान हुआ तो इसका मतलब आप धाड़ी में आग नहीं लगा देगे वह आपका उस subject matter में इंट्रेस्ट होता और यह बहुत important insurance के लिए कि आपका interest होना चाहिए तभी आप insurance करा सकते हैं नहीं तो company हमेशा owner के नाम पर insurance करती है अगर आपने देखा हो vehicle का जिसका interest है वो ही insurance करा सकता है तूसरा अगर मालीजे मेरी गाड़ी का insurance आपने करा दिया आपके नाम से insurance होगे आपने premium भर गया कि इनकी गाड़ी को कुछ हो जाएगा तो हमें पैसा मिले तो कहीं और से कुछ नहीं होगा आप याग लगा देंगे उसमें क्यों क्योंकि आपका interest गाड़ी में तो है नहीं आपकी तो है नहीं आपका interest क्या है premium claim बस इसलिए आप देखेंगे term insurance life insurance भी जो होता है या term insurance जिसको हम बोलते हैं वो भी interested वेक्ती ही करा सकता है कोई भी x y z वेक्ती term insurance या life insurance न मेरे मरने के बाद जो claim है वो आपको मिलेगा तो 14 जनवरी के बाद ही आप मुझे जहर दे देंगे तो कि मैं आपके काम का तब तक ही हूँ जब तक paper नहीं निकालवा है कि अभी सर नाई बचा है अभी किसी ने लिखा था सर time मिल जा है तो नाई पढ़ा देना पढ़ाओं इंशरेंस कंपनी आपको कभी opportunity नहीं देगी कि आप मेरा इंशरेंस करा दें सब्जेक्ट मैटर में इंट्रेस्ट होना चाहिए देखो अक्षिता ने लिखा है टीपी ये भी पढ़ा देंगे ना टीपी और हो जाए बस अभी यूपी भी आ रहा है उसके local law भी रह रहा है बाकी उसके भी चीज़ें है इतनी जल्दी इसलिए जरूरत खतम नहीं होगी मेरी ध्यान लखना कि टीपी हो जाए बस फिर इनको गोली मार देंगे हैं फिर मतलब नहीं है इतना मतलब ही होना अच्छी बात नहीं है भाई है डिफरेंस समझ रहो ना दोनों का वेजरिंग यह फीचर अगर आपने समझ लिए इससे अलग करते हुए तो यह कंफूशन आगे नहीं होगा आपको वेजरिंग क्या है और कंटेंजेंट क्या है तो ध्यान दखना हिमांची मेरा जो वेरा जो वाल्यू है वो तीन तारिक के बाद खतम नहीं होगी ध्यान रखना कि टीपी और नाई दो रहना है अना इंपर्टन अब कॉंट्राक्ट क्यूंकि एक क्लास और में लेने वाला हूँ तो ट्यूसडे में कॉंट्राक्ट की क्लास लूगा तो टीपी वेंस्डे से चाली होगा एक दिन पोस्पोन होगा बाट एनाई वही रहेगा दो तीन बीच में इसलिए मैंने एक दिन एक्स्ट्रा ही रखता हूं मैं ताकि कुछ उपर नीचे हो एक सब्जेक्ट तो आगे डिस्टर्ब ना हूँ ठीक है तो वो ध्यान रखना अच्छा एक बहुत इं देन हाउ लाइफ इंश्रेंस कद भी कंटेंजेंट वखते हैं जो अंसर्टेन इवेंट पर बिज़द हो पाटाला डेथ इससर्टेन अभिशेक यह समझ नहीं आरा कब जूडिसरी निकलेगा है तो अंसर्टेन तो जिन यह बात सही है तुम्हारी बट टर्म इंश्रेंस ह होता है ना वो death होने पर नहीं होता वो यह होता है कि एक certain age में अगर आपकी death हो गए तो आपको पैसा मिलेगा आप कभी भी मरेंगे तो life insurance का पैसा नहीं मिलता आप अगर life insurance की कभी inquiry करें कोई भी company यह assurance नहीं देती life insurance में कि आप जब मरेंगे तब आपके family को पैसा मिलेगा नहीं उसमें एक date होती है एक age होती है कि अगर 60 की age के पहले आपकी death होई है तो company claim देगी 70 के पहले लिसे आप LIC की बात करेंगे तो वो सिर्फ 60 तक देता है private company 70-80 तक देती है लेकिन एक age होती है उसमें कि इस age को attain करने के पहले अगर आपकी death हुई and that is contingent बेटा that is contingent किसी को नहीं पता आप कितना जीएंगे है ना that is the contingent element which is there in life insurance ध्यान रखना life insurance contingent contract होता है contract of indemnity होता है या नहीं life insurance इसकी बात में indemnity में करूँगा contingent होता है ध्यान रखना क्यों होता है contingent क्योंकि life insurance यह नहीं होता कि income insurance and that is a contingency contingency यह contingency यह सटेन नहीं है यह आप साट जीएंगे कि असी पता नहीं साट के पहले निपट सकते हैं तो जो LIC जो देता है term policy उसमें जनरली 60 साली रखने हो कि साट साल के अंदर डेथ भी तो मिलेगा नहीं तो कुछ नहीं मिलेगा that's how it operates i hope abhishek that is clear और यह आता है यह प्री में questions भी आते हैं indemnity से रिजट भी आता है उसकी बात अपन indemnity का concept समझने के बात करेंगे कि life insurance indemnity होता है यह नहीं बाकि insurance जो भी है अब के सब contingent हैं कि ध्यान रखियेगा तो दाट इस अबाउट वेजरिंग आन कंटेंजन और दोनों के डिफरेंट अब पंटेंजेंट एक बार पड़ भी लेते हैं to such contract does or does not happen contract में क्या आब agree करते हैं कुछ करने या ना करने की बात agree करते हैं और वो किस पर depend होती है collateral event पे जो contingent है event contingent मतलब certain नहीं है uncertain है और बिल्कुल जैसे मैंने आपको कहा vehicle का insurance fire insurance आपने अपने promise का fire insurance कराया है तो आप premium दे रहे हैं company ने आपको assurance दिया है collateral event क्या है आग लगना अगर आग लगी तो company आपको claim देगी अगर आपके vehicle को damage हुआ तो company आपको claim देगी that's how it operates that's why insurance के जो contracts होते हैं दे यार contingent contracts ठीक अब इसके अलावा आप देखेंगे 31 onwards 32 से लेके जो कहानी आपकी 36 तक चल रही है इसको मैं sum up कर देता हूं क्योंकि contingent दो तरीके से बनते हैं उसको ज़रा आपन समझ लेते हैं contingent contract को कि दो तरीके से contingent contract बनते हैं कि अधियर कोंट्राक्ट को देखो बाइं कंटेंजेंट कॉंट्राक्ट में यह जो collateral event की हमने बात करी है यह collateral event happening किसी चीज़ के होने पर भी depend कर सकता है आपका contract किसी चीज़ के ना होने पर भी depend कर सकता है दोनों तरीके से होगा तो दोनों में कब void होगा कब valid होगा यह समझना जरूरी है एक तो dependent on the happening happening of future event happening of future event एक होता है dependent on the non happening non happening of future event happening of future event and non happening कैसे होता है कि अगर मान लिजिए मान लिजिए आपने कोई contract किया कि यह हुआ तो आपको पैसे मिलेंगे जैसे मान लेजिए हमने एक आप अच्छा आप इसमें ना वेजरिंग मतला ना मतला हो सकता है कि जो आप जो बाते हमाँ डिसकस करने जारा हूँ उसमें वेजरिंग और उसको मतलाना मैंने इसलिए separate कर दिया मुझे एक अलग बात यहां convey करनी है इसलिए उस नजर से उन examples को मत देखिएगा सिर्फ इस point को समझेगा happening और non happening जैसे मान लेजे मैंने आपको crash course के लिए पढ़ा दिया आपने मुझे fees दे दी और उसके बाद यह बात हुई कि अगर आपका प्री निकल गया तो आप मुझे एक X amount देंगे पढ़ा दिया मैंने हमारा अलग consideration हो गया लेकिन यह बात हुई कि अगर आपका प्री निकला तो आप मुझे कुछ एक अलग गिफ्ट लाके देंगे ठीक कि अगर यह इवेंट हुआ तो आप मुझे पैसे देंगे जैसे इंशॉरेंस में कि अगर वेहकल को डामेज हुआ तो कंपनी क्लेम देगी प्रमाइस का फायर इंशॉरेंस कराया आग लगी तो क्लेम मिलेगा तो ऐसे जो कॉन्ट्राक्स होते हैं जो किसी इवेंट के हपनिंग पर डिफेंड करते हैं अब इसमें यह सवाल आता है कि वो agreements या वो contracts कब enforce करे जाएंगे, बात समझ ना, कब enforce होंगे और कब वो contract void हो जाएगा, क्या होगा ये void, contract, मैंने आपको पहली class में बताया था contract की, कि void contract होते क्या हैं, जो at the time of formation valid होते हैं, जैसे कि contingent contract, जब form होते हैं, तब valid होते हैं, लेकिन आगे चलके वो void हो सकता है, कैसे देखिए, जब आपने एक insurance company के साथ ये contract किया है, जो dependent है किसी event के होने पे, happening पे dependent है, तो वो contract enforce कब होगा, enforce होगा, on the happening of the event, yes or no, वो event हो जाएगा, तो enforce होगा, जैसे मान लेजिए, fire insurance कराया, fire insurance का क्या term होता है, कि अगर आग लगी तो claim मिलेगा, तो fire insurance का contract enforce कब होगा, जब वो event हो जाए, जब वो event होगा, तो आपको enforce कराया जाएगा, आप insurance company से claim मागेंगे, क्योंकि आपका जो contract किस चीज़ पर dependent है, on the happening of certain event, happening पर dependent है, यह agreement वोईड कब होगा, जब उस चीज़ का होना असंभव हो जाए, कब वोईड होगा, बहुत लोजिकल सी बात है, बस थोड़ा सा न, typical language, थोड़ा सा complicated language में लिखा, इसलिए समझने में problem होथी, बात बहुत लोजिकल है, simple है, वोईड कब हो जाएगा, जब इस event का होना असंभव हो जाए, जब यह happening, impossible हो जाए, impossible कब हो जाएगा, जैसे मैंने आपको एक example दिया, कि अगर आपका MPCJ 2023 का prelims निकला, तो आप मुझे एक gift देंगे, जैसे आपने मुझे promise किया, कि सर बढ़ी अपड़ा दिया, आपने अगर pre निकल गया, तो आपको latest iPhone gift करूँआ, आपने, आप जो सब मुझे देख रहे हैं, अभिशे, के माजशी, स्रश्टी, अक्षिता, बहुत ही प्यारे बच्चे हैं, इन लोगों ने मुझे ये promise किया है, रवी, इन लोगों ने मुझे ये promise किया है, कि अगर हमारा MPCJ का pre निकल गया, क्योंकि आपने पढ़ाया है, आपको iPhone का latest लाके देंगे, अब ये जो contract है, ये किस चीज़ पर dependent है, on the happening of a certain event, happening of, कि आपक paper निकल जाएगा, अगर pre का result आया, 26 फरवरी को आना है, असपरदी calendar, तो 26 फरवरी को अगर आपने clear कर लिया, तो फिर enforce करा पाएंगे, ये void कब हो जाएगा, 26 तारिक को result आया, और आपका paper नहीं निकला, इसका मतलब अब उसके होने की संभावना खतम हो गया, impossible हो गया, त इस दिन पता चल गया कि आपका नहीं निकला, अब वो होना संभब नहीं है, तो जिस दिन वो event impossible हो जाए, उस दिन क्या होता है, ऐसे contracts void हो जाते हैं, जो happening पे dependent हैं, I hope you are getting this, जिक, समझ गया, void कब हो जाएगा, जब उस event का होना impossible हो जाए, और वो event हो जाए, तो enforce हो जाएगा, ऐसे ही जब contract non happening पे हो, जब contract non happening पे depend हो, मान लिजिए हमने ऐसा कोई contract किया है, कि अगर आपका MPCJ का pre नहीं निकला, तो मैं आपको UP के लिए पढ़ाऊँगा, अब यह हमारा contract किस पे dependent है, किस contingency पे non happening of certain event, किसी चीज़ के ना होने पे dependent है, ऐसा contract कब enforce होगा, और कब यह void हो जाएगा, तो देखो, enforce कब होगा, जब यह certain हो जाए, कि यह event अब नहीं हो रहा है, जिस non happening पे dependent है, किस non happening पे dependent है, अगला हमारा contract कि मैं आपको UP की तैयारी या राजिस्थान की तैयारी तभी कराऊँगा, जब आपका MP का pre अगर नहीं निकला, तो यह enforce कब होगा, जिस दिन यह certain हो जाए, कि अब इनका pre नहीं निकल सकता, तो जैसे ही यह non happening का होना certain हो जाए, non happening certain कब होगी, जब उसकी happening, यह clear हो जाए, कि अभी यह चीज नहीं हो सकती, अब आपका pre 26 को जो result आया, अब आपका pre नहीं निकल सकता, तो जैसे ही जिसकी non happening पे dependent है, अगर हमारा contract, किसी भी event के non happening पे, तो जैसे ही उसका होना असंभाव हो जाए, इस तरीके से लिखा, इसकी समझे में problem होती है, इस तरीके की language है, logic बहुत simple है, क्योंकि हमारा dependent किस पे है, non happening पे, तो जिस दिन यह certain हो जाएगा, कि अब यह चीज नहीं हो सकती, उस दिन enforce हो जाएगा, तो 26 फरवरी को अगर यह clear हो गया, कि आपका MPCJ का pre नहीं निकला, तो यह contract enforceable हो जाएगा, उस दिन यह contract enforceable हो जाएगा, void कब हो जाएगा, अगर वो event हो जाए, जब हमने event की non happening पे depend किया है contract को, तो अगर वो event हो गया, तो contract हमारा void, कब हो जाएगा void, अगर आपका 26 फरवरी को pre निकल गया, क्योंकि हमने contract क्या किया था, कि अगर pre नहीं निकला, तो मैं UP के लिए पढ़ाऊँगा, तो अगर आपका pre निकल गया, वो event अगर हो गया, तो वो जाएगा, तो यह क्या है, happening of the event, क्योंकि हमारा contract किस पर dependent है, non-happening पर, तो अगर वो event हो गई, तो contract void, फिर obligation फुल्फिल नहीं करना है मुझे, अगर आपका pre निकल गया, तो फिर मुझे आपको UP के लिए नहीं पढ़ाँगा है, I hope you're getting this, I'll be discharged from my obligation, क्योंकि फिर contract क्या हो जाएगा हमारा, void, so that's how it is, that's how it is, यही बातें बस provisions में लिखी हुई है, थोड़ा सा language different होती है, और आपका दिमाग भूम जाता है, logic साथ रखेंगे, तो कोई problem नहीं होगा, अब मैं बतारों, provision पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, that's the conclusion, that's the conclusion of contingent contract का सारा, चलिए, इसके बाद अब बात करेंगे, यह हो गया हमारा formation complete, general principle का एक पूरा part हमने complete कर लिया है, that is formation of contract, अब ज़रा इदर आ जाईए कि formation में हमने क्या-क्या पढ़ लिया, यह जो मैं आपको बता रहा था, formation में हमने क्या-क्या पढ़ लिया है, offer acceptance complete कर लिया, intention to create legal obligation के बारे में discussion कर लिया, lawful object और consideration कब होता है, वो बात कर लिया, parties competent कब होती है, वो बात कर लिया, consent free कब होता है, यह बात कर लिया, agreement expressly void जो declared है, 26-29, 27-30, उनकी बात कर लिया, विजरिंग भी है, expressly void declare है, विजरिंग, वो भी कर लिया, इसके बाद हमने contingent की भी बात कर लिया, that is also a part of, kind of formation only, कि contingent valid होता है, इस बात को बताया गया, और कब वो enforce होगा, कब वो void होगा, इस बात को बताया गया है, section 36 तक, तो इस तरीके से section 36 तक हमने पढ़ा, और यह सारी चीज़े हमारी इसमें cover हो गई है, चीक, अब इसके बाद, दूसरा जो portion हम पढ़ने वाले हैं, पहले इसका overview समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि अब बहुती scattered provisions हैं, कैसे होगा, तो खतम होने के लिए हमने चार चीज़ें देखी हैं, कैसे खतम होता है contract, सबसे पहले, end होने का क्या mode है, performance, performance से हो जाता है, देखिए, discharge of contract का मतलब, मैंने आपको पहले भी बताया है, discharge का मतलब, जब एक valid contract existence में आता है, जब एक contract form होता है, तो दो parties के बीच मे एक legal contractual relationship establish होती है, एक contractual relationship create होती है, एक valid contract के form होने से, ये contractual relationship कब खतम होगी, उसको अपन कहते हैं, discharge, legal relationship, contractual legal relationship के खतम होने को कहा जाता है, discharge of contract, सबसे पहला mode क्या होगा, discharge का, by performance, दोनों party ने अपना obligation परफॉर्म कर दिया, खतम, मैंने contract किया था आपके साथ, कि मैं आपको पढ़ा होगा, आपने obligation लिया था, आप fees देंगे, मैंने आपको पढ़ा दिया, आपने fees दे दी, contract comes to an end, our contractual relationship comes to an end, this is the most obvious mode of discharge, discharge का सबसे obvious mode है, performance, अब अपन इसी के बारे में discuss करेंगे, इसमें बटा कई सारी चीज़े हैं, अच् अगर performance नहीं हुआ, तो क्या होगा, वो भी लिख देता हूँ इदर, एक mode और, अगर performance नहीं हुआ, तो क्या होता है, breach होता है, अगर performance नहीं हुआ, तो breach होता है, अच्छा इदर नहीं चलो, इसके साथ deal नहीं करता हूँ मैं, क्योंकि इसके साथ damage भी पढ़ेंगे अपन, तो breach, एक अलग mode है, performance का opposite क्या होगा, breach, या तो perform करेंगे या तो नहीं करेंगे, ठीक? अब आईए ज़रा, इस performance के regarding कुछ ऐसे provisions हैं, जो generally समझने में problem होती है, बेरेट की, I'll try my level based की वो आपको मैं convey, आज कर दूँ सारे के सारे, कुछ illustration based questions होते हैं, section 55 बहुत जादा important है, अब performance के बारे में सारी बाते समझना, हाँ, अक्षिता, that's correct, 39 is about anticipatory breach, बट breach की बातना मैं अ separately daily करते हैं, आज performance की बात करते हैं पहले हम, तो देखिए, जो performance है, discharge by performance है, ये जो performance का फंड़ा है ये दो तरीके से हो सकती है, performance कैसे हो सकती है, दो तरीके से, देखिए, मैंने आपके साथ अगर contract किया है, कि मैं आपको पढ़ाऊंगा और आप मुझे पैसे देंगे, तो ए अपना पार्ट perform कर दू, that's actual, कि मैंने आपको पढ़ा दिया, मैंने आपको पढ़ा दिया, that is actual performance, यह हो सकता है कि मैं willingly, मैं ready हूँ और मैं आपको tender कर रहा हूँ, या offer कर रहा हूँ अपना performance, इसको कहते हैं, अपन offer of performance, अगर मैं अपनी performance offer कर रहा हूँ और आप उसको obtain नही perform कर दिया भाई मैं अगर आपको एक reasonable तरीके से अपना obligation perform करना offer कर रहा हूं लेकिन आप उस performance को नहीं accept कर रहे हैं तो उसमें मेरी गलती नहीं है मैं तो अपने contract का obligation fulfill कर रहा हूं जैसे मैंने आपके साथ contract किया है कि मैं आपको judiciary के लिए अगले एक साल पढ़ाऊंगा और बदले में एक x amount की fees मैं आपको charge करूँगा अब मैं तो रोज class कर रहा हूं या मैंने आपको बता दिया है भाई या इतने बज़े इस जगे हाँ वो जो मेरा offer है performance का यह offer हमेशा reasonable होना चाहिए इसी से related सारे provision आपको देखने को मिलेंगे contract act में आगे reasonable मतला एक reasonable place होनी चाहिए एक reasonable time होना चाहिए अब यह नहीं कि मैं बोलू कि रात को दो बज़े आना मैं पढ़ाऊंगा that is not a valid offer of all valid tender of performance वो valid tender of performance यह valid offer of performance नहीं होगा एक reasonable समय एक reasonable place और reasonable mode में वो होना चाहिए आगर ऐसी performance मैंने आपको offer कर दी है लेकिन actual performance नहीं हो पाया है क्योंकि आप ready नहीं है तो उसका खामियाजा मैं नहीं भुगतूंगा मान लिया जाएगा that I have already performed my part and I will be entitled for my obligation मैं अपने right के लिए भी entitled होंगा मैं fees लेने के लिए entitled होंगा अगर मैंने पढ़ाया है आपने नहीं पढ़ा that's your fault क्योंकि मैंने अपनी performance offer करी आपने avail नहीं करी that's your fault मैंने अपना obligation perform किया है अब मैं कभी liable नहीं होंगा breach के लिए because I have offered my performance to you आपने accept नहीं करा इसलिए वो performance नहीं हो पाई है मैंने तो आपको offer किया था आओ मैं पढ़ा रहा हूं लेकिन आप ही नहीं आए तो ऐसे case में court तो यह मानेगा law तो यह मानेगा that I have done my part I have done my performance आपकी वज़े से वो नहीं हो पाई है तो that is your fault और मेरा जो right है उस contract में fees लेने का वो as it is रहेगा and I won't be liable for breach मैं breach के liable नहीं होंगा क्योंकि मैंने एक valid एक reasonable offer करी अपनी performance बस इसके बारे में न आगे प्रावधाने अब ज़र आप बेरेट पर आ जाईए तो इस देखिए 37 बात करता है obligation of parties to contract the parties to a contract must either perform क्या लिखा है the parties must either perform मतलब actually perform कर दे या फिर और offer to perform क्या लिखा है offer to perform या तो actually perform कर दे या offer कर दे अपनी performance आगे लिखा है their respective promises unless such performance is dispensed with or excused under the provision of this act or of any other law अगर किसी और provision से आपकी performance excuse नहीं करेगे या भी वो भी पढ़ेंगे कि कब आपको law ही excuse कर देता है छूट देता है ठीक है मत करो वो mode भी है क्योंकि mode of discharge में अपने कई सारे पढ़े है ना जैसे यहां लिखा है performance तो एक impossibility अगर उस चीज़ को करना संभव ही ना हो तब आपको perform नहीं करना है एक हमने बात करी थी agreement party खुदी agree कर ले agreement या innovation party खुदी agree कर ले कि भाईया ठीक है obligation मत करो तो भी आप अपने liability से discharge हो जाएंगे मान लिया जाएगा तो यह otherwise आपको relief अगर नहीं दिया गया है तो आपको अपना obligation perform करना है और as per section 37 इन दोनों तरीके से आप perform कर सकते actually perform कर दीजे या अपनी performance आप बस offer कर दीजे अगर आपने valid offer दिया है तो आपकी performance मान ली जाएगी आगे लिखा है इसमें 37 में promises bind the representatives of the promises in case of the death of such promises before performance unless a contrary intention appears from the contract देखे भाई यह जो आगे provision दिया गया है यह कह रहा है अगर party ने contract किया और contract करने के बाद party की death हो गई अब देखिए यहां जो mode of discharge मैंने लिखे है इसमें कहीं death of party नहीं यह कि party का contract party ने contract किया उसके बाद party की death हो गई तो इससे कोई discharge नहीं होता इससे party discharge नहीं होती legal representatives को perform करना पड़ेगा पार्ट उसका exception क्या है जो प्रोवाईशों में दिया है अगर contract में otherwise intention दिख रहा है यह बात प्रोवाईशों में clear नहीं लिखिए promises bind the representatives of the promises in case of death of such promises before performance unless unless a contrary intention appears from the contract यह contrary intention कब appear होता है जब skill based contract हो जैसे आपने SRA अगर पढ़ा है SRA मैं already पढ़ा चुका हूँ उसमें हमने देखा ऐसे contracts जो परसनल इसके लिए या personal qualification पे based है वो उन contracts का specific performance नहीं देता court और यहां पे भी यह चीज़ है कि जो legal representatives है वो ऐसे contract में bound नहीं होंगे जो personal skill पे based है जैसे आपने contract किया एक painter के साथ कि वो आपका sketch बनाएगा उस painter की death हो जाती है आप क्या legal representatives bound है नहीं क्योंकि भाया वो skill उस painter का था जरूरी नहीं ह representative के पास वो skill वो person based काम था skill based काम था तो ऐसे में legal representatives bound नहीं होते हैं otherwise होते हैं अगर मान लीजे आपने किसी से किसी वक्ति से उसका घर खरीदने का contract किया है तो वो वक्ति की death भी हो जाएगी तो legal representatives bound है घर देने के लिए आपको तो क्योंकि उसमें skill required नहीं है लेकिन ऐसे contract ज खराब पढ़ाएगा exactly same काम skill based कोई नहीं कर सकता तो यह एक आपको समझना है provisor में कि intention अगर otherwise appear हो रहा है तो वहां bound नहीं है otherwise bound है I hope that is clear आप यह तो offer कर दीजिए यह actual अब यह offer आपका कब valid होगा performance का यह आपको बताता है section 38 38 में कुछ conditions है और बाकी आगे है so that 38 effect of refusal to accept offer of performance सामने वाले ने offer किया आपने reject कर दिया तो मान लिया जाएगा contract का obligation fulfill है यहां लिखा है where a promisor has made an offer of performance to the promisee and the offer has not been accepted the promisor is not responsible for non-performance पहली चीज़ तो वो non-performance के लिए responsible नहीं है कहने का मितलब आप अब उसके against suit नहीं कर सकते breach of contract का मैंने आपके साथ पढ़ने का contract किया था and I was ready to teach you मैंने आपको समय प्लेस सब बता दी थी आप नहीं आए इसलिए पढ़ाया है नहीं मैंने जो मेरे को जो फीस मिलनी है वो मैं आपसे लूँगा आप नहीं आए इस वज़े से आप पढ़ नहीं पाए यह मेरी गलती नहीं है नॉन performance के लिए liable नहीं हूं मैं क्योंकि मैंने तो अपनी performance आपको offer करी थी और दूसरी चीज कि मेरा जो अधिकार था पीस लेने का मैं लंगा चाहे आपने पढ़ा ओप लुद ठीफ भार बच्चे अपनी performance आप Mia हमने आपनी आपने वो accept नहीं किया, that's your fault, ना तो मैं अपना right lose करता हूं उस contract में, और ना ही मैं non performance के लिए libel होंगा in such a case, अच्छा आप इसके बाद नीचे देखिए, every such offer must fulfill the following condition, कौन से offer की बात चल रही है, offer of performance, conditions fulfill होनी चाहिए, वही सब लिखा है, एक बार read करना, कि वो reasonable होना यह सारी बात है, 39 बात करता है, effect of refusal of party to perform promise holy, यह anticipatory breach और breach को basically बताता है, फिल हाल छोड़ देते हैं, आज अभी पहले में performance complete करा दूँ, उसके बाद तो 39 हम, यह हम बात करेंगे, breach के तहत, anticipatory breach क्या होता है, actual breach क्या होता है, उनकी impact क्या होता है, सब की बात करेंगे, जहां से question बनते हैं, अब आजाए इसके बाद अगली subheading पे, by whom contract must be performed, यह performance related provision है, वापस आपके section 40 onwards, यह performance related है, इसलिए उसको अपन यहां देखें, अब देखें, सिर्फ head note पढ़ रहा हूँ, content आप खुद पढ़ लेंगे, कोई technicality उसमें नहीं है, persons by whom promises to be performed, कौन perform करेगा, वही सार of accepting performance from third person, तीसरे वक्ती से अगर आपने accept कर लिया है, तो बाद में आप non-performance नहीं कर सकते, जैसे आपने मेरे साथ contract किया था, कि मैं पढ़ाओंगा, मेरी जगे किसी और ने पढ़ाया, आपने उसको accept कर लिया, तो फिर आप बाद में non-performance के लिए मुझे liable नहीं कर सकते, फि सारे provision उसी में cover हो जाएंगे, ये बात चल रही है, joint liability और joint right के devolution की, आप 42 का head note देखिए, devolution of joint liability और 45 बात करता है, devolution of joint right, ये होते क्या है, पहले बात कर रहा हूँ section 42 की, और हमारा section 42 बात करता है, section 42 बात करता है, devolution of joint liability, joint liability, इसको जरा समझिएगा, joint liability कैसे dissolve होगी, देखो, मान लिजिए, तीन लोगों ने एक वक्ती से पैसा उधार ले रखा है, कौन हैं वो तीन लोग, A, B और C, इन तीनों ने मिलके 30,000 रुपे उधार लिये थे, किसे लिये थे तीनों ने मिलके 30,000 रुपे, X से, X से इन तीनों ने 3000 रुपे उधार लिये थे, इनने वापस करना है, इसलिए हम इसको क्या कह रहे है, जोइंट है ये liability, joint मतलग इन तीनों की, A, B, C, तीनों न लिये थे, तीनों को मिलके वापस करना है, इसलिए 42 किसकी बात कर रहा है, जॉइंट लाइबिलिटी की जॉइंट लाइबिलिटी है तीनों की अब इसके रिगाइडिंग जो प्रावधान आप पढ़ेंगे चाहे 42 पढ़िए 43 पढ़िए मिला के पढ़ना है दोनों को उसका क्रक्स क्या है वो समझ लीजे एदर अब यहां पर X के पास अधिकार है ट पूरे के पूरे 30,000 रुपे यह किस से मांग लेगा एसे मांग लेगा पूरे 30,000 कि लभाईया तू देदे मुझे अच्छा अगर यह इसको बाउंड कर देता है 30,000 देने के लिए तो इसके पास अधिकार रहेगा कि यह इनसे शेर लेले बाद में क्योंकि तीनों ने पर तीनों की लाइबिल्टी है एक्स को हमने यह उप्शन जरूर दे दिया है कि तू पूरे के पूरे एसे लेले लेकिन एक ओभी राइट दिया है कि वो बी और सी से उनका शेर लेलेगा यह 42 और 43 मिला के आपको बताते हैं कि जहां जॉइंट लाइबिलिटी है तो जो र है वहां आपके पास अधिकार कम होंगे विकाश्य आरे लए से लेले तू चाहें असे लेले तूचाहे बी और सी से लेले मिलके तीसफ़ार यह दे देंगे लेकिन फिर यह दोनों एसे दसजार लेंगे बाद इसको हमने पूरी फ्रीडम दे रख्विए है कि तू किसी से भी ले ले भाई एक से, that's the conclusion of 42 and 43, इसके बाद आईए, उसके बाद हम बात करते हैं, आगे, dissolution of joint right की, joint right की बात करते हैं, तो ये आपका दिया हुआ है, है हमारा section 45, section 45 talks about devolution of joint right, joint right मतलब दो-तीन लोगों का अधिकार है, किसी से पैसे लेने का, उसको इस तरीके से समझ ना, अब यहाँ पे क्या हो रहा है, पैसे जिनको लेना है, वो तीन लोग है, x, y और z, इन तीनों ने मिलके, किसको पैसे दे रखे हैं, एको पैसे दे रखें, कित्ते पैसे, 30,000, 30,000 रुपे, अब यहाँ पे, इन तीनों का क्या है, राइट, तीनों का अधिकार है पैसे लेने का, joint right है, तीनों को मिलके 30,000 लेना है, इसे, एन इन तीनों से पैसे उधार ले रखें, इधर क्या था, joint liability थी, कि इन तीनों को देना था, x को, so liability joint थी इधर, इधर क्या joint है, अधिकार joint है, इन तीनों को लेना है, 30,000 A से, अब इस case के लिए लो क्या कहता है, अब उस बात को समझेगा, क्या यहाँ, जैसा अपन ने पिछले में देखा, क्या यहाँ, x अकेला, क्या x अकेला पूरे 30,000 रुपे ले सकता है, A से, बताइए yes और no, क्या x अकेला पूरे 30,000 ले सकता है, joint right है इनका, क्या अकेला x, A से, पूरे 30,000 ले लेगा, और फिर यह दोनों भटकते रहें, इससे पैसा मांगनी के लिए, अपने दद्द सजा, dancer is no, dancer is no, joint right है, तो तीनों को साथ में क्लेम करना पड़ेगा, यह option इदर नहीं मिलेगा, तीनों को क्लेम करना पड़ेगा, साथ में, तब ही मिलेगा, joint right एक बंदा नहीं ले सकता, इन में से कोई एक, क्यों, क्योंकि इनको हम किसी और के पीछे नहीं भगाएंगे, they are the right holders, इनको किस से लेना था, A से लेना था, पता चला, यह पूरे लेके भाग गया, x, फिर यह दोनों इसके पीछे पड़ गए, पहले उसके पीछे पड़े ते फिर इसके, तो जिसका अधिकार है आप उसको नहीं सताएंगे, समझ रहें, इसलिए यह तीनों मिलके ही ले सकते हैं, that's the story of joint right, एक बात और समझना इसमें, यहाँ पे भी समझना है, liability में और right में भी, जैसे मान लिजीए, एक सवाल, यह प्री में सवाल भी आता है, और कि मान लिजीए, यह तीन लोग थे, A, B और C, और इन तीनों से 30,000 रुपे x को लेना था, इसके पास तो अधिकार है चाहे, A से ले ले चाहे, B से ले ले चाहे, C से ले ले, अगर मान लिजीए, C की death हो जाती है, तो क्या होगा, what if C dies, अब क्या यह दोनों मिलके 30,000 देंगे, अगर C की death हो गई, the answer is no, C की अगर death हो गई है, तो death के case में कौन आ जाएगा, LR, C के legal representatives libel होंगे, पे करने के लिए, अब इसमें भले A ने दे दिये, चाहे B ने दे दिये, वो compel करेंगे, C के legal representative को उसका share देने के लिए, 10,000 वो देगा, legal representatives bound होंगे, I hope that is clear, एक situation यह बनती है, कि मान लिजीए, C क्या हुआ, insolvent हो गया, यह भी प्री में सवाल आता है, एक तो death हो गई, death हो गई तो legal representative bound है, insolvent हो गया, अगर C, in that case क्या, कुछ पैसा ही नहीं वचा उसके पास, in that case, no liability, और अब liable कौन होंगे, यह दोनों, और यह दोनों मिलके देंगे, 15 प्लस 15, यह ध्यान रखना, यह दोनों फिर 15-15,000 देने के लिए liable होंगे, क्योंकि वो जो बड़ा, insolvent property भी नहीं, insolvent का मतलब ही होता है, कि आपकी liabilities assets से जादा है, ठीक है, liquidator appoint होता है, या receiver appoint होता है, वो manage करता है, कि जित्ता बचा, उसमें से कुछ यह, मैं कहा रहा हूँ, कुछ नहीं बचा इसके पास, C, इस तरीके से insolvent हो गया है, कि उसके पास कुछ बचा ही नहीं है, देने के लिए, ऐसे case में A, B contribute करेंगे, C के लिए, ठीक, insolvent का मतलब ही होता है, प्रोपर्ट्यूपर्टी कुछ नहीं बचा उसके पास, यह है insolvency की कहानी liability में, राइट में भी ऐसा होगा, कि इन तीनों का अगर अधिकार है, अगर मान लिजे, Z की death हो गई, तो क्या होगा, तब क्या X और Y अकेले ले लेंगे पैसे 30,000, अगर Z की death हो गई, तो क्या X और Y अकेले लेंगे 30,000, एसे the answer is no, क्योंकि death के case में कौन लेगा, LR लेगा, एक और सवाल, इन्सॉल्वेंट हो गया अगर ये तो, अगर इन्सॉल्वेंट हो गया तो, तो क्या बस ये दोनों ले लेंगे, बताओ, अगर इसका आपने सही जवाब दे दिया, तो मैं समझ लूँगा कि इतने दिन से जो मैं आपको लॉप बढ़ा रहा हूं, वो आपके दिमाग में कुछ, कुछ प्रूडेंस आपका डेविल अप हो रहा है, बताइए भाई, कमेंट बॉक्स में मुझे जल्दी से, इस केस में क्या होगा, जब ये बंदा इंसॉल्वेंट हो गया, तीनों लेंगे अक्षिता का कहना है, यहां लेना है पैसे, देना थोड़ी है, एक्चुली वो इंसॉल्वेंट हुआ ही नहीं है, अगर उसको पैसे लेना है किसी से, बचे हैं उसके पैसे, तो वो एक्चुली इंसॉल्वेंट हुआ ही नहीं है, यह हो सकता है कि लाइबिल्टी जादा हुए एसेट कम है, लेकिन रिकवर तो करेगा ना वो अमाउंट, इंसॉल्वेंटी का रिकवरी पर थोड़ी कोई फराख पड़ेगा, उल्टा अगर वो इंसॉल्वेंट डेकलेर हुआ है कि उसकी लाइबिल्टी जादा हुए एसेट से, तो जो भी रिसीवर अपॉइंट होगा, वो उसकी जो एसेट से हो लेगा, जित्ते लोगों से वापस लेना है लेगा, और जिनको देना है उनको प्रपोर्शनेटली द जेना है, तो जनरली क्या होता है कि जो नवे मिले हैं, वो तीनों में प्रपोर्शनेटली बाट दिये जाए, क्योंकि तीनों को सौसर रुपे लेना था, तो नवे के भी तीन पार्ट करके उन तीनों में बाट जाएगा, तीस तीस रुपे बुलेंगे बस हो गया, इस से बचा नहीं इसके पास, insolvent हो गया, that's how it operates, तो भाईया लेने में कोई समस्या नहीं है, इसे लेने में कोई समस्या नहीं है, insolvency में, I hope this is clear, devolution of joint right, joint liability, अब 42 से लेके 45 तक पूरा पढ़ेंगे, तो इसके लावा कुछ और मिलेगा नहीं, और यही सब सवाल आपको, prelims में पूछे भी जाएंगे, वापस आ जाईए अपने, performance वाले पार्ट पे जरा, फिर आईए, आगे, section 46 के उपर एक heading लिखी है, sub heading time and place for performance, यह भी वही performance से related है, time and place, बहुत general provision है, generally पूछे नहीं जाते, एक बार read कर लेना, general understanding के लिए है, बस, that's it, कब करना है, कैसे करना है, वो सारी बाते यहां से लिखी हुई है, 50 तक, manner भी बताया है कि किस तरीके से, इसके बाद देखिए, अगली sub heading है, performance of reciprocal promise 51 से लेके, 55 तक, in fact, 55 तक, यही चलेगा आपका, कौन पहले करेगा, reciprocal मतलब दोनों ने अलग-अलग एक promise, जैसे इसको example से सम प्रोविजन आप रीड करेंगे, आपको समझ आ जाएगा, जब भी reciprocal promise, reciprocal promise मतलब एक promise आपने लिया, एक promise मैंने लिया, that's reciprocal promise, इसको best तरीका है समझने का, जैसे आप online समान मंगाते हैं, online आपने कोई समान मंगाया और उसमें आपने क्या किया, pay on delivery रखा है, अगर आपने cash on delivery और pay on delivery का option चूज किया है, तो यहाँ पर दो reciprocal promise है, एक promise उस e-commerce company की तरफ से कि they will deliver you the goods, and you have also undertaken a promise कि on delivery you will pay, you will pay the amount, ऐसे case में क्या होता है, कि वो व्यक्ति के पूस व्यक्ति के पास भी अधिकार है, कि वो जब तक आपको deliver नहीं करेगा, जब तक आप ready नहीं दिखेंगे, पे deliver ना हो जाए, इसको केते हैं reciprocal promise, इसी के regarding पूरे rules and regulations यहाँ आगे लिखे हुए है, reciprocal promises को लेके, order क्या होगा, कौन पहले पर करेगा, तो उसके regarding provisions आप पढ़ेंगे, तो आप समझेंगे, या तो expressly contract में यह लिखाओ, कि पहले वो जो delivery boy आएगा, वो आपके हाथ में समान दे देगा, तब आप पे करेंगे, या तो expressly हो, या फिर nature of contract भी यह चीज़ डिपेंड करती है, जैसे मान लीजिए, मैंने एक contractor के साथ contract किया, कि भाया, तुम मेरा घर, मेरे लिए घर बनाओगे, एक building बनाओगे, और तैय यह हुआ कि raw material मुझे देना है, और जो builder है, वो construction देगा, हमने reciprocal promises लिए, उसका promise है कि वो घर बनाओगे देगा, मेरा promise है कि मैं raw material supply करूँगा, हमने expressly decide नहीं किया कि कौन अप पहले अपना promise perform करेगा, तो यहाँ पे nature of agreement सी समझ में आ रहा है, कौन पहले करेगा, भया, घर बनाने का contract है, उसके लिए raw material मुझे supply करना है, तो बड़ी obvious सी बात है कि जब तक मैं raw material supply नहीं करूँगा, वो घर का construction चलूँ कैसे करेगा, so nature of contract पर ये depend करेगा, जहाँ express बात नहीं हुई है, वहाँ nature of contract पर ये depend करेगा, कि कौन पहले अपना part perform करेगा, तो बहुत obvious सी बात है कि यहाँ मेरे raw material supply करना होगा, उसके बाद वो liability से भी discharge हो जाएंगे, अगर contract में यह हुआ है कि मैं raw material supply करूँगा और जो builder है वो में को घर बना के देगा, तो अगर मैं raw material supply नहीं करता हूँ, मेरे default की वज़े से वो वेक्ती perform नहीं कर पाया, तो वो non performance के लिए liable नहीं होगा, वो non performance, अगर मैंने abstract किया है, मैंने रोका है उसका performance अपने किसी act से, तो उस बंदे की कोई liability नहीं होगी, इनी general बातों को यहाँ अलग-अलग provision में बताया गया है, एक बार read करेंगे, you will understand, concept मेरे खहला आप पूरा समझ गए क्या है, reciprocal promise से related, order से related, 51 से 54 पढ़ेंगे, you will get it, अब आईए ज़रा 55 पे, इसका एक एक पार् essence, यह भी performance के तहत ही हमें पढ़ना है, कहा time essence है contract में, इसका थोड़ा सा overview लेते हैं, फिर अपन 55 को पढ़ते हैं, एक एक करके, बहुत ध्यान से इस concept को समझना, क्योंकि जो language लिखी है 55 में, थोड़ी सी complex है, देखिए, एक बात समझेगा, contract में अगर मान लीजिए, यह decide कि time essence है, यह नहीं contract का, तब आप यह कह सकते हैं, कि within time आपने अपना obligation फुल्फिल नहीं किया, जैसे for example, आपने किसी भी commerce website से एक goods मगाए, मान लीजिए आपने earphone order किये, earphone order किये, और वहाँ पे जो date stipulated थी, वो मान लीजिए यह थी, कि 1 जनवरी 2014 तक आपके earphone deliver हो कि ऐसा वहाँ पे लिखा हुआ था, अब 1 जनवरी 2024 तक आपके earphone deliver होने थे, लेकिन एक जनवरी को वो नहीं हुए, वो आया आपके पास 5 जनवरी या 10 जनवरी को, अब क्या आपके पास यह अधिकार है, कि आप वो earphone लेने से मना कर दे, yes or no, बताइए क्या आपके पास य earphone लेने से मना कर दे, तो इसके लिए Indian contract act कहता है, कि जहाँ time essence है contract में, वहाँ आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन जहाँ time essence नहीं है, वहाँ आप ये नहीं कर सकते, अब ये समझना कि कहा time essence है, कहा नहीं, ये एक खेल है अपने आप में, दो चीजे है, time का essential होना, और एक time का stipulated हो stipulated मतलब agreement में time mention किया हो, जैसे हमने contract में लिखा है कि एक तारिक को delivery होनी है, that is specification, specify किया है आपने, stipulate किया है, लिखा है, क्या जरूर क्या ये मान ले, कि जहाँ time लिखा गया है, वहाँ time essence भी होता है, क्या ये मान लिया जाए, इसको समझना है, थोड़ा ध्यान से समझना, अगले 10 से 15 मिनिट जो मैं आपको समझा रहा हूँ, 55 का सबसे पहले पहला paragraph पढ़ते हैं, देखिए, effect of failure to perform at a fixed time in contract in which time is essential, ऐसे contracts जिनमे time essential है, वहाँ क्या effect होगा अगर आपने time पे contract perform नहीं किया तो, इसके लिए लिखा है, when a party to a contract promises to do a certain thing at or before a specified time, आपने promise किया है कि आप अपना काम एक specified time में करेंगे, और certain things at or before specified time, and fails to do any such thing at or before the specified time, और उस specified time के पहले या उस specified time पे आप काम नहीं कर पाते हैं, ऐसे case में क्या होगा, आगे लिखा है, the contract or so much of it as has not been performed, becomes voidable, becomes voidable at the option of the promisee, promisee के पार्ट पे contract voidable हो जाता है, voidable होने का मतलब वो चाहे तो enforce हो, वो चाहे तो enforce ना हो, इफ लेकिन आगे condition लिखी है कॉमा के बाद, if the intention of the parties was that time should be of the essence of the contract, ये भी जरूरी है कि parties का intention होना चाहे ये contract करते समय, that time is the essence of the contract, अब देखो भाई, ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर आपने थोड़ा सा भी इदर उदर भटके, तो आपको समझ नहीं आएगा, जो मैं समझाना चाहरा हूँ, यहाँ पे ना थोड़ा सा game है, इस provision में actually, अभी तक आपको ये लग रहा होगा, कि भाईया time specify किया है, क्योंकि अभी मैंने आपसे पूछा, कि आपने एक earphone order किये है, जिसमें time of delivery लिखा था, by first january, लेकिन एक january को आपके earphone deliver नहीं हुए, वो deliver हुए 10 january को, तो क्या आपके पास अधिकार है delivery लिने से मना करने का, कहने का मतलब क्या आपके part पे contract voidable है, कि आप उसे set aside कर सकते हैं, लेने से मना कर सकते हैं, तो आपने कहा था yes, लेकिन जो paragraph 1 हमने 55 का पड़ा, वो कहा रहा time specified है, ये तो एक चीज है, आपको ये भी proof करना पड़ेगा कि party का intention था that time is essential, दो बाते हैं, एक time का specified होना contract में, और time का essential होना, ये party का intention होना चाहिए, तब ही voidable होगा नहीं तो नहीं, बात समझ रहें, specify होन, इसका मतलब ये है, कि सिरफ specify कर देने से intention नहीं होगा, कि time essential है, इसको समझ येगा एक और paragraph पड़के, second paragraph पड़िए, effect of such failure when time is not essential, second paragraph कौन सा effect बता रहा है, कि जहाँ time essential नहीं होता है, वहाँ क्या effect होगा, तो यहाँ लिखा है, if it was not the intention of the parties, अगर party का intention नहीं था, that time should be of the essence of contract, कि इस contract में time पर परफॉर्म होना essential है, ये intention party का नहीं है, आगे लिखा है, the contract does not become voidable, the contract does not become voidable by the failure to do such thing at or before the specified time, उन्हें, देखो भाई, specified time दोनों में है, पहला paragraph बात कर रहा है, जहाँ time essential है contract में, parties का intention था, कि time essential है, वहाँ अगर आपने specified time में अपना obligation परफॉर्म नहीं किया, तो contract voidable होगा, लेकिन जहाँ time essential नहीं है, वहाँ अगर आपने specified time में अपना contract fulfill नहीं किया, obligation fulfill नहीं किया, तो contract voidable नहीं होगा, इसका सार क्या है, time specify होने से, ये conclude हम नहीं कर सकते, कि time was essential for the contract, ये conclude नहीं कर सकते, क्योंकि दोनों paragraph में, दोनों paragraph में ये लिखा है, कि stipulated time में आपने अपना काम नहीं किया, उसमें दो situation बन सकती है, जहां time essential था, जहां time essential नहीं था, इसको एक figure से मैं आपको थोड़ा सा समझा दूँ, तो एक बात कर रहे हैं हम specified time की, specified time मतलब contract में समय लिखा है, आपने की कब perform करना है, आपने earphone order किया, तो लिखा था कि एक जनवरी को deliver होगा, अब time specified कर देने से, हम ये conclude नहीं कर सकते, कि time essence ह क्योंकि दोनों paragraph, जो first paragraph है, जो कह रहा है कि time essence है, जिन contract में उसमें भी एक stipulated time होगा, और second paragraph जो बात कर रहा है, कि जहां time essence नहीं है, time essential नहीं है, वहां भी stipulated time की बात कर रहे है, specified time की बात कर रहे है, कि आपने time specified किया है, उस समय में आपने काम complete नहीं किया, लेकिन time was not essence, तो अब सवाल ही आता है कि यह पता कैसे चलेगा, कि time essence है या नहीं, पहले इस classification को समझी है, कि specified time में भी दो चीज़े होंगी, पहली वो, where time is essence, where time is essence of the contract, इसका मतलब time essential है contract में, और दूसरे situation बनेगी, where time is not the essence of the contract, जहां essence नहीं है समय, दोनों situation बनेगी अलग अलग, जहां time essence है, जहां नहीं है, और दोनों में specified तो था, तो सिर्फ एक जनवरी लिख देने से time essence नहीं होता, तो अलग-अलग situations बनती है, specified time में भी, अभी मैं आपको बताऊंगा with example, कि कैसे पता चलेगा, party का intention, so, देखे भाई, सिर्फ specify करने से तो पता नहीं चल रहा है, इसका मतलब situation क्या बनेगी, time essence है या नहीं है, ये पता करने के दो तरीके हैं, इसको भी समझ लेते हैं, पहले हम, कि कहा time essence है, कहा नहीं है, so, time is essence, इस बात को समझने का तरीका क्या है, दो तरीके से होता है, contractment parties का intention दिखता है, एक दिखता है आपका express, एक दिखता है, express, कि expressly party ने ये mention किया हो, कि भाया, इस समय अवधी में ही आपको काम complete करना है, या फिर दूसरा होता है, implied, जहां nature of transaction से आपको समझना पड़ेगा, कि time essence है या ने, बात समझना, time essence है या ने, express, सिर्फ इस बात से नहीं होगा, कि आपने contract में एक time specify कर दिया, लिख दिया है, इस से time essence नहीं होगा, सिर्फ लिखने से, ये लिखने से कि इस समय पे होना है, time essence नहीं होगा, जैसे, अगर माल लिजिए, आपने Amazon से order किया, earphone, और ये बात expressly mention है, कि एक तारिक तक ही आपको मिलना है, generally क्या होता है, आप देखेंगे, लिखा होता है, expected time of delivery, तो वहाँ पे stipulated है समय, कि एक जनवरी तक, लेकिन क्या लिखा रहता है, expected time of delivery, expected मतलब इस तक हो सकती है, वहाँ party का intention बिल्कुल नहीं है, time को essential बनाने का, क्योंकि stipulate कर दिया है, इसका मतलब बिल्कुल नहीं है, कि time essential है, उस contract के लिए, यह clear intention या तो expressly होगा, माल लिए जैसे expressly कब होता है, जैसे आपने देखा होगा, कि बीच में ना, डॉमिनोज ने पीजा अर्ट ने किसी नहीं किया था, 30 minutes delivery, 30 minutes में deliver होगा, नहीं तो free, यहाँ time is essence, यहाँ expressly दिख रहा है, that time is essence, जहाँ उनने यह कर दिया, कि 30 minutes में आपको deliver होगा, नहीं तो free, यहाँ party का intention दिख रहा है, और बाकी आप समेटो से, सुटी से कुछ बंगाईए, कुछ order करिये, तो वहाँ क्या लिखा रहाता है, expected time of delivery, specify वहाँ भी है, कि 9 बज़े तक आपका order आएगा, लेकिन आप यह नहीं बूल सकते, कि time essential है, time essence है, उस contract है, just because कि specified है, intention नहीं है, intention किस से दिख रहा है, इस word से, expected time, और जहां यह लिखा है, कि 30 minute में deliver होगा, नहीं तो free, there the time is essential, expressly, और वो expressly है, लिखा हुआ, clear लिखा है, कि भईया, इस समय पे होगा, I hope you are getting this, तो expressly time essence हो सकता है, जब contract में वो चीज manifest करी गई हो, दर्शाई गई हो, expressly, कैसे दर्शाई जाएगी, मैंने आपको example भी बता दिया, जहां लिखा है, 30 minute में पे से deliver होगा नहीं तो free, that's expressly, आपने time को essential बना लिया, एक बार yes या no लिखके बता दिजे, समझ आ गया हो तो, थोड़ा सा important point है, इसलिए emphasize करके बता रहा हूं, समझ नहीं आता, 55 लोगों के पढ़के, paragraph 1 और 2 में difference क्या है, क्योंकि दोनों में specified है समय, आ गया, good, ठीक, बात समझे आप, तो express सिर्फ stipulate होने से, या specify होने से time essence नह या इस समय में complete होना है, नहीं तो हम मानेंगे नहीं आपका performance, ऐसा express होना चाहिए, अब कई बार क्या होता, express नहीं होता, implied, वो infer करना पड़ता है, ये कैसे होगा, इसको भी समझ लीजे, implied कैसे होगा, मान लीजे, आपने किसी bakery में order दिया, कि भाई साब मिर को birthday का cake चाहिए happy birthday का cake चाहिए मिर को, कब चाहिए, आपको मान लीजे, आपने कर दिया, कि साब 28 दिसंबर को मुझे happy birthday का cake डिलेवर चाहिए अपने घर पे, छीक, कोई बात नहीं हुई, expressly कि time essence है, expressly ये नहीं हुआ, कि time essence है, आपने सिर्फ एक time specify किया है, कि 28 दिसंबर को मिर को happy birthday का cake डि लेवर कर देना, अब बेकरी वाला आपके पास दो दिन बाद आता है, 30 दिसंबर को, आप किया डोर वेल बजाता है, cake लेख खड़ा के ता happy birthday, अब आप लपड़ा नहीं मार दोगे उसको, है की नहीं, क्यों मार दोगे लपड़ा आप उसको, भाया, 28 तारिक को तुझे happy birthday का cake बुलवाया है, तो आदमी बड़े अपने birthday की दिन ही मनाएगा ना, दो दिन बाद थोड़ी मनाएगा, मनाएगा, अगर आपने anniversary का cake मनाएगा है, तो उस दिन उसका importance है, अगले दिन उसका कोई मतलब नहीं, भले एक्सप्रेस बात नहीं हुई है, लेकिन impliedly पता चल र है, हाँ, कि अभी शेक ने लिखा है, साधी की सेरवानी, माल लिजे, आपने किसी फ्लोरिस्ट को, फूल वाले को, order दिया है कि भाया, 26 दिसंबर को इस marriage garden में दो वरमाला पहुचानी है, नो बजे, वो भाई अगले दिन जा रहा है, ये लो, वरमाला, आप लपड़ा मार दो कि उसको, भग जा इधर से, क्या लिए आई आप, बले एक्स्प्रेसली आपने ये डिसाइड नहीं किया, that time is essence, but the nature of the transaction shows that time is essence, इसको कहते हैं, implied, आपने सेंटा क्लॉस की ड्रेस ओर्डर करी, क्रिसमस आने वाल, आज के 23 तारिक है, 24 तारिक है, आज 23 है, दो दिन बार, क्रिसमस का केक ओर्डर किया आपने, वो 26 तारिक को आरा आपके घर, मेरी क्रिसमस, जोते मार के भाग होगे आप उसको, किस से पता चल रहा है, nature of transactions, माल लीजिए कोई vendor है, जो आपने देखिया ना, vendors, कपड़े उपड़े वाले आइस तरीके होते हैं, जो seasonal चीज़ें पहले तक, कुछ दिन पहले तक वो दिवाली का सामान बेच रहे थे, अब वो क्रिसमस का सामान बेच रहे, ऐसा एक vendor सेंटा क्लॉस की ड्रेस ओडर करता है, और क्रिसमस से रिलेट चीज़ें एक होल सेलर को ओडर करता है, और कहता है भाई, 22-23 तारिक तक मेरे को सप्लाई कर देना, और वो वेंडर सेंटा क्लॉस की ड्रेस उसको कब सप्लाई करता है, 27 दिसम्मर को, तो आप बताईए, टाइम एसंस थाया नहीं, विल्कुल था टाइम एसंस, नेचर ओफ ट्रंजक्शन से पता चल रहा, बले, एक्स्प्रेस नी लिखा है, लेकिन नेचर आफ ट लेना, मेरे भाई, लाइव है कि रिकॉर्डिंग है, इसमें, मैं तो आजकल के बच्चों से बहुत परिशान हो, मैं आपके प्राइरटी नी समझ आती, यार, मुझे, किस टाइप का आपका वो है, कि ये वीडियो लाइव चल अरे यार, कुछ भी चल रहा, तो समझना है, कि टाइम असेंस कोई नी समझाया गाना, लाइव ना, रिकॉर्ड ना, अफलाइन न, कुछ, ये समाजना भाई, उसे जाब है, यार, so, I hope, that is clear, yes or no, आपको समझ में आगा बटा, लाइव चल रहा है, हां, समझाया, कब होगा, इम्प्लाइड, और कब होगा, एक्स्प्र Yes, that's essence of time, तो अब इस चार्ट को समझते हैं, दुबारा, जहां time essence है, जहां time essence नहीं है, क्या consequences होंगे, अगर आपने specified time में अपना obligation फुल्फिल नहीं किया, तो, क्या consequences होंगे, time specified तो दोनों में है, जहां time essence है, वहां भी, जहां time essence नहीं है, वहां भी, तो, अगर time essence है, और आपने specified time में अपना obligation फुल्फिल नहीं किया, तो first paragraph क्या कहता है, 55 का, 55 का first paragraph, आपको clearly ये बात समझाता है, that the contract is voidable, promise के part पे voidable है, अगर time essence है, बड़े का cake order किया है, वह अगले दिन लेके आया, it is voidable at your option, आप चाहे तो मना कर सकते हैं, फुल्फिल करने से, I hope you got this, अगर time essence नहीं था, भले time specified था, लेकिन time essence नहीं था, ऐसे case में, the contract is not voidable, voidable तो नहीं होगा, earphone order करें हैं, अपने Amazon से, एक January date दी थी specified, लेकिन वो लेके आया, पांच जनवरी को ध्यान रखना, आप मना नहीं कर सकते, time was not essence in that contract, time was not, या तो expressly ये बात हो, nature of transaction से तो नहीं यहाँ पे recognize होगा, कि भाई आपकी क्या जरूरत है, है ना, या तो वो बात expressly होई हो, तभी होगा, otherwise नहीं होगा, है ना, so इस बात को ध्यान रखियेगा, so time is not essence, तो वहाँ पे contract is not voidable, ये second paragraph से मिल गया, चलिए अब third paragraph भी कुछ बातें आपको बताएगा, एक बार दुबारा 55 पढ़ते हैं, तो ये सारी कहानी आपको relate कर पाएंगे, first paragraph देखिये 55 का, when a party to a contract promises to do a certain thing, at or before a specified time, or certain things at or before specified time and fails to do any such thing, at or before the specified time, the contract or so much of it, as has not been performed, becomes voidable, becomes voidable at the option of the promise, उसके part पे voidable है, if the intention of the parties was that time should be of the essence, अगर parties का intention था, कि time essence होगा, तो वो voidable है, ये हमने conclude यहाँ पे, कहां से किया, first paragraph से, अब second paragraph की बात करते हैं, if it was not the intention of the parties, that time should be of the essence of the contract, अगर party का intention नहीं है, कि time essence हो, ऐसे case में क्या होगा, the contract does not become voidable, the contract does not become voidable, by the failure to do such thing, at or before the specified time, but, इसके आगे भी कहानी है, इसको ध्यान से देखिएगा, but the promise is entitled to compensation from the promisor, for any loss occasion to him, by such failure, तो भाईया, voidable तो नहीं है, but you are entitled for compensation, compensation आप ले सकते हैं, और compensation कब मिलेगा, where there is some loss, अगर उस delay, Amazon ने बोला था, एक तारिक को earphone deliver कर देंगे, लेकिन करें 5 तारिक को, तो ऐसे compensation नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि 5 को आए, ना, उस 5 को आने की वज़े से, अगर आपका कोई actual loss हुआ है, तो उसको compensate कराया जा सकता है, voidable तो नहीं है, आप set aside तो नहीं कर सकते, आप linus मना तो नहीं कर सकते, लेकिन अगर उस delay की वज़े से, अगर आपका कोई actual loss हुआ है, तो उसे compensate करवाया जा सकता है, I hope that is clear, हारा भाई समझ में, एक बार yes नो लिखके बता दो कुछ ज़रा, जैसरी राम का एक और डाउट है कि test series कैसे join कर सकते हैं, बटा एक number चल रहा होगा screen पर, है इसे चीज़े पूछा करो, कुछ पैसे ऐसे दो, जिसमें कुछ मज़ा है, मुझे भी जीवन में है, ये number चल रहा होगा ना, इस पर phone कर लेना, you'll get all the details, समझा रहा भाई, loss होना चाहिए, तब आपको compensation मिलेगा, otherwise नहीं, चलिए, तो ये हो गई बात, जहाँ time essence नहीं होता, लेकिन specified तो है, तो क्या होता, चिक, आगे बढ़ते हैं, third paragraph देखिए, effect of acceptance of performance at time, other than the agreed upon, अब देखो एक बात समझना, इसका मैं crux आपको पहले समझा करते हैं, देखो जहाँ time essence है, वहाँ हमने क्या कहा, कि contract promisey के part पर voidable होगा, वो चाहे तो enforce होगा, वो चाहे तो set aside भी कर सकता है, अगर time essence था, और हो गया, all right, हाँ एक बार confirm कर दीजिए, आवाज आ रही है तो, disconnect हो गया था, और कुछ network issue की वज़े से, फिर हो रहे है शायद, all right, आ रही चलो, ठीक है, अच्छे कर लो, पहले अच्छे से तोई चालू करूँ है, एक second का समय देना भाई, थोड़ा से पहले एक बार check कर ले, बीच में और ना बंद हो जाए, थोड़ा से topic बचा है मेरा, ठीक है, ओके, चलो, आजो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, देख रहा हूँ, सुनाई दे रही है आवाज, किसी नहीं कहा था, बड़ी मदूर आवाज आ रहे है, थांक्यों फर राइल्टी, मदूर तो नहीं है, तो वह भी रूख जाती, बीच में नेटवक के खाले, देख वाई, तो time essence है, अब एक बा option होता है, प्रॉमिसी के पास option होता है, इधर टो enforce the contract, और टो set aside, दोनों, तो भाई इधर पर दो condition बन जाएंगे, इधर you will reject the performance, कि भाई आप लेट हो गए, समय essence था, अब हमें नहीं चाहिए, बड़े के अगले दिन cake लेके आया, आप मना कर सकते, तो या तो आप मना या तो आप क्या करेंगे, accept करेंगे, दोनों option है आपके पास, voidable का मतलब दोनों option है, या तो reject करेंगे, या accept, तो reject कर दिया तो बात खतम हो गई, लेकिन अगर आपने accept कर लिया, क्योंकि ये भी एक option है, ऐसे case में क्या होगा, वो दिया है third paragraph में, अब आईए उसको पढ़त of the promises failure, जहां पे contract voidable होता है, और voidable किस किस में होता है, where time is essence, क्योंकि यहां तो voidable होता ही नहीं है, जहां time essence नहीं है, इसलिए third paragraph किसको refer कर रहा है, इसको refer कर रहा है, so if in case of a contract voidable on account of the promises failure to perform his promise at the time agreed, the promisee accepts performance of such promise at any time other than the agreed, the promisee cannot claim compensation, this is very important, the promisee cannot claim compensation for any loss occasion by the non-performance of the promise at the time agreed, unless at the time, यह भी underline कर लो, unless at the time of such acceptance, he gives notice to the promiseer for his intention to do so, तो देखो भाई, आपके पास एक option था सीधे सीधे reject कर देने का, जहां time essence है और समय पर performance नहीं हुई, आपके option पर voidable है, तो आपके पास option था reject करने का, लेकिन आपने चोज़ किया accept करना, दोनों कर सकते हैं, आपने का चलो ठीक ह या लेट होगा है, कोई बात नहीं, cake खाना था, बड़े चला गया, ठीक है, cake खा लेंगे, आपने accept कर लिया, अगर इसको accept करते समय, ये बात ध्यान रखना, आगर ऐसे performance को accept करते समय, आपने specify कर दिया उस बंदे को, जिससे आप accept कर रहे हैं, अगर आपने उसको ये चीज specify कर दिया, कि भाई, हम accept तो कर रहे हैं, लेटर डेट पे, लेकिन compensation लेंगे हम अपना, तुमको मंगवाया तुमसे एक तारिक को था, तुमने 5 को दिया है, तो हम accept तो कर रहे हैं, लेकिन compensation लेंगे, अगर आपने ये बात notice में लाए हैं, आप उसके, accept करते समय performance को, तो ही आ सबको compensation मिलेगा, otherwise compensation नहीं मिलेगा, otherwise आप compensation के लिए liable नहीं होंगे, अगर आप specified time के बाद performance accept कर रहे हैं, ऐसे case में, where time is essence, यहाँ आपके पास क्योंकि एक option और था, जहाँ आप reject कर सकते थे, लेकिन आपने accept किया है, तो आपके उपर एक duty impose करी गई है, उसको ये बात रहे हैं, लेकिन compensation लेंगे, तब ही compensation ले पाएंगे, otherwise delay का compensation नहीं होगा, लेकिन जहाँ time essence नहीं होता है, वहाँ क्योंकि आपके पास दूसरा option ही नहीं है, you will have to accept it, आप reject करी नहीं सकते, तो वहाँ compensation आपको मिले गई ही मिलेगा, वहाँ आप लही सकते हैं, क्योंकि आपके बस दूसरा option नहीं है, बट यहाँ आपके पास एक reject करने का option है, इसलिए अगर आपने accept का option चूज किया, तो आपके उपर एक responsibility डाली गई है, आपको इस बाग का notice देना पड़ेगा, कि हम accept तो कर रहे हैं delay में, लेकिन compensation claim करेंगे, I hope that is clear, अब समझ आया, पच्पन पूरा, यह तीनो paragraph का क्या मतलब है, यही समस्य होती है, कि पच्पन ऐसे हवा में तोड़ा लेते हैं, कि time is essence, लेकिन तीनो paragraph से क्या निकल के आ रहा है, वो समझ नहीं आता है, अगर आ गया है, तो yes लिखके एक बार please comment box में बता दीजे, तो मैं assured हो जाओं, कि जो मैं इत्ती दिर से बोल रहा था, वो आप तक कहुंच गया है, क्योंकि वो बहुत जरूरी है, सिग्रिफाय नहीं हो पाया, तो communication complete नहीं है, कि देखो कितनी तेज है लिटके team, किसी ने test series के बारे में पूछा, तुरंट phone number आया, पैसे के मामले में कोई मजात नहीं है, है ना, अधी admission team वैसे मुझसे आज कल परिसान चल रही है, वो कि रहें सर आप YouTube पे इतना पढ़ा रहे हो, तो फिर हम बेचेंगे क्या पैसे लेके, पर admission क्यों लेगा बच्छा, तो इस बात को भी मैंने समझाया उन्हें भी, कि ये तो सिरफ जहांकी है, असली picture तो उदर होती है, जब foundation की class होती असली picture तो उदर है, इस से परी तो निकल जाता, final selection नहीं हो पाता है, उसके लिए time देना पड़ता है, basic चीज़ है समय, तो एक साल लगता है इस तरीके से सारे subject complete करने में, क्योंकि ये सिरफ जहलक है उपर की, अभी इनमें cases है, और concepts हैं दुनिया बहर के, बहुत सारी चलिए, यह आगया ना बाई, यह sorted है न, 55 complete तीनो paragraph समझा आगया ना आपके, alright, चलिए, चलिए, चो यह हो गया हमारा performance, ठीक, यह पूरा हो गया हमारा performance, complete, time mind, सबकी बात कर ली है, अब इदर आईए, formation खतम, discharge पढ़ रहे हैं, discharge में, performance खतम, पूरा निप्टा दिया है हमने performance, पूरा, complete, चीक, अब बात करनी है हमको impossibility की, impossibility की बात करेंगे, उसके बाद agreement innovation, breach की बात और part 2, तो यहां से अपन next पढ़ेंगे, आज इसको निप्टा लेते हैं, impossibility, ज्यादा कुछ है नहीं, मतब है तो बहुत उसमें, impossibility में, बट जो pre के लिए important होता है, concept समझने के लिए, वो मैं आपको बता देता हूँ, इसको complete क बीच, contractual relationship start हुआ है, ठीक, contractual relationship existence में आया है, एक contract form हुआ है दुनों के बीच, ठीक है, contract जब form हुआ, relationship दुनों के बीच, establish हुआ, ये खतम करने का एक तरीका है, तो दोनों अपना obligation fulfill कर दे, perform कर दे, तो performance से हो जाएगा, discharge, एक party perform करने से मना कर दे, या disable कर ले, खुद को perform न परिस्तिती ऐसी बन जाए, कि party चाहते हुए भी ना कर पाए perform, practically स्कंभव नहीं है, कुछ ऐसा हो जाए, जो party के control से बाहर है, और वो अब इस हालत में नहीं रहे कि अपना obligation perform करें, इसको basically हम deal करते हैं, इस impossibility के अंदर, इसको बोलते हैं, impossibility, या इसको कहा जाता है, doctrine of frustration, इ हो गया, अब ये जो impossibility होती है, बेटा, ये अलग-अलग तरीपों की होती है, जब means-wins के लिए कभी discuss करेंगे, तो उसमें एक-एक ground पे अपन बात करेंगे, अभी मैं आपको बताता हूँ, brief में ये क्या-क्या हो सकते हैं, एक तो होता है practical impossibility या subject matter ही खतम हो जाए, cases के ये 55 का क्रक से पूरा, तीनों paragraph चलिए, अब देखो, impossibility है section 56 की हम जो बात करेंगे, अभी पढ़ेंगे भी उसके provision को, पहले basic समझ लो तो impossibility 56 में वैसे तो दो तरीके की खरी गई है, एक initial impossibility, एक बात करी गई है, subsequent impossibility, ठीक? कैसे होती है, initial और subsequent देखिए, दो paragraphs में divided है 56, एक है initial, initial impossibility, एक है subsequent, subsequent या superweening भी कहते हैं इसको, subsequent impossibility या superweening impossibility, जो बाद में, जिस समय contract हुआ था, तब application कर पाना संभव था, possible था, subsequently impossible हो गया, initial में क्या होता है, शुरू से ही वो चीज impossible है, जिसका आप contract कर रहे हैं, so initial impossibility कैसे होती है, जो subject matter exist ही नहीं करता, उसका contract कर रहे है, initial impossibility, आपको यासी चीज, जैसे मान लीजिए, मैं आपके साथ contract करूँ, कि मैं आपका MPCJ prelims निकलवा दूँगा, एक अपन मंत्र पढ़ेंगे, और उससे आपका MPCJ prelims निकल जाएगा, उस मंत्र को पढ़ने कि आप मुझे 50,000 रुफे देंगे, यकीन मानी है, आप तुरंद द हुआ, जिससे तुम्हारा पुरी निकल जागा, तो तुम 50,000 रुफे तुरंद दे दो, यह बड़ी basic human tendency है, यह इनसान की फितरत है, कि हमारा effort मतलो और हमें सब result दे दो, और ऐसा संभव नहीं होता, यह क्या है, impossible है यह, तो ऐसी चीज का अगर आपने agreement किया है, जो कर पान संभव ही नहीं है, जिस दिन agreement किया, तभी से वो चीज संभव नहीं है, इसको कहते है, initial impossibility, ठीक, तो यह तो void हो गई होगा, 56 पे आजाईए ज़रा एक बार, तो पढ़के समझ लेते हैं, initial की बात किदर चल रही है, 56 में लेका है, an agreement to do an act impossible in itself is void, कोई भी ऐसा agreement आपने किया है, जिसको कर पाना संभव नहीं है, तो वो वोईड होगा, that is initial impossibility, second paragraph बात करता है, contract to do an act, afterwards becoming impossible or unlawful, जब आपने contract किया था, तब वो कर पाना संभव था, valid था, lawful था, but something happened, subsequently, बाद में कुछ ऐसा होता है, जो उसको impossible बना देता है, that's subsequent impossibility और supervening impossibility, यह कैसे कैसे होता है, उसके अलग-अलग mode होते हैं, इस बात को पंजरा समझते हैं, जैसे मैंने कहा, कि subject matter ही destroy हो गया, मान लेजे, तो फिर वो possible नहीं हो पाएगा, कर पाना, जैसे आपके और मेरे बीच में आज एक contract हुआ, कि आप अपनी पुरानी एक गाड़ी, मुझे 5 लाक रुपे में sale करे आज की date में completely lawful है, valid है, सारे essential fulfill हो रहे हैं, आपके और मेरे बीच में ये contract हो गया, लेकिन 26 December को एक नया कानून या 27 December को एक नया कानून आ जाता है भारत में, जिसमें second hand car की sale और purchase को ban कर दिया जाता है, अब जब हमने contract किया था, तब तो वो completely valid था, इसलिए initial impossibility नहीं है, ल मान लिजे contract हमने किया था, और बात ये हुई थी कि एक तरिक को आप मुझे अपनी गाली देंगे, मैं 5 लाक रुपे दूँगा, तो subsequent impossibility इसको कहते है, कि जब contract हुआ तब वो valid था, later on it became unenforceable, अब ये subsequent impossibility अलग-अलग तरीके से हो सकती है, because of law हो सकती है, कोई law आग जाए कोई regulation आजाए, नया जैसे अभी मैंने आपको example दिया, नया कानून मिन जाए भारत में, कि आप कोई second-end sale और purchase नहीं होगा गाली का, transfer नहीं होगा second-end गाली का, owner transfer नहीं हो सकते, ऐसा कोई कानून आजाए, उस बज़े से हम बार हो जाए, अपना obligation परफॉर्म करने से, that's called superven impossibility, party का कोई fault नहीं होता, इसमें, तो law से हो सकता है, practical हो सकता है, impossible, practical बोले तो subject matter से related, subject matter ही destroy हो जाए, जिस गाड़ी का contract हुआ था, वो चोरी हो गई, आपकी गलती नहीं थी उसमें, और चोरी हो गई, यह उसमें आग लग गई, बिना आपकी गलती के, जिसका contract किया था, delivery क पहले उस गाड़ी में लग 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 लिए, बिना दोनों की गलती के, so the contractual relationship comes to an end, इसको भी कहते हैं, doctrine of frustration, इसके अलावा, object भी frustrated हो सकता है, या change in circumstance भी कहते हैं, इसको object frustrated, या फिर इसको कहते है, change in circumstance, circumstances ही change हो जाए, बहुत important case है, cases लिखते जाए, इसके तो मैं बताते इसके modes तो बहुत सारे हैं, काफी लंबा चोड़ा discussion होता है, doctrine of frustration पे, लेकिन उसमें नहीं जाएंगे, basic basic बाते हैं अपन सारी लेकिन समझते चलते हैं साथ साथ, तो देखिए मैं आपको cases बताते जाओं, सत्वरत घोश आपने सुनी रखा होगा मेरे ख्याल, अगर इसको आप जानी रहे होंगे, मैं आपको note-down करा देता हूं, जरा दो-तीन important case क्या-क्या इसमें हैं, सबसे पहले एक Indian context में सत्यबरत घोश वर्सेज मगनी राम, बहुत important judgment है, doctrine of frustration पे, सत्यबरत घोश वर्सेज मुगनी राम, बगनी राम ऐसे, M-U-G-N-E-E-R-A-M, यह case है Taylor versus Caldwell, बहुत ही important English case, बहुत ही landmark case, Taylor versus Caldwell, इसमें होता यह है, कि एक music concert के लिए एक hall book किया जाता है, और उस hall में बिना किसी की गलती के आग लग जाती है, अब वो hall ही destroy हो गया, तो भया practically संभव नहीं है कर पाना, subject matter ही destroy हो गया, that's की hall में आग लग गई, ठीक, बहुत cases है यार, इसमें वैसे तो, मैं आपको एकदमी जो important है, बस वो करार हूँ, बाकि है, इसमें काफी discussion होता है, इसमें, अच्छा, यह जो change in circumstance है, इसमें बहुत important case है, कि object frustrated हो जाए या circumstance change हो जाए, हेंरी, क्रेल वर्सेज हेंरी, बहुत important, क्रेल वर्सेज हेंरी, इसके भी facts, शायद कुछ लोगं को पता हूँ, इसमें होता यह है कि England में king का procession निकलने वाला होता है, एक particular road से, उसका procession निकलने वाला होता है, rally type की निकलने वाली होती है, तो लोग क्या करते हैं, booking कर लेते हैं, उस road के इर्द के जितनी भी hotels और guest house थे उन में, ऐसा ही एक vaccine है, जहां से वो king का procession निकलने वाला था, जिस दिन, उस दिन की booking कर ली एक hotel में, जिसकी खिड़की से वो procession properly देख पाए, अब उसने booking तो कर ली, advance amount भी दे दिया, लेकिन बाद में होता है कि king की तबियत खराब हो जाती है, इस वज़े से वो procession cancel हो जाता है, तो इसको हम क्या केते हैं, change in circumstance या objective frustrated, जिस लिए उसने वो room book किया था, वो event ही खतम हो गया, और इसमें उसका कोई role नहीं है, तो ऐसे cases में भी इसको भी super winning या subsequent impossibility माना जाता है, और आग लेकिन पढ़ना, concept है समझना, अब मान लेजिए इसमें कुछ advance amount भी दे रखा था, होटल वाले case में मान लेजिए, कुछ advance amount भी तो क्या advance वापिस मिलेगा, इस चीज़ पे थोड़ा सा research आप खुद से करिएगा, आगे का obligation perform नहीं करना है, वो तो ठीक है, लेकिन क्या जो का जुड़ी सरी निकल गिया, बड़िया भव शादी का आयोजन आपने किया, एक marriage garden आपने book किया, एक specific date पे, आज से 6 मेने बाद आपकी शादी है, आपने अभी से एक book कर दिया marriage garden, और शादी के एक हफते पहले, या दो दिन पहले, मतलब आए, विश की ऐसा किसी के साथ ना हो, लेकिन example समझना है, इसलिए बता रहा हूँ, माल लीजिये, शादी cancel हो जाती है, किसी वज़य से, माल लीजिये सामने वाली party ने मना कर दिया, शादी करने से, दो दिन पहले, तो क्या ऐसे case में वो contract, subsequent impossibility की वज़य से, वोईड मान लिया जाएगा, वोईड होता है, इसलिए वोईड contract बोलते हैं, उसको subsequently वोईड होता है, initially तो वालेट था, तो क्या contract वोईड हो जाएगा, आपने शादी का गार्डन बुक किया, और आपके fault नहीं था, और शादी cancel हो गई, इन चीजों पर थोड़ा सा आप ख object frustrated होने के और इसी तरीके की चीजों से subsequent impossibility होती है, या इनको हम कहते हैं, super weaning impossibility, चेक, और इंडिया में भी ये, properly applicable माना जाता है, इस super weaning impossibility को बिलकुल माना जाता है, properly, so that's about doctrine of, अच्छा एक चीज और इसमें, जो अभी शेक ने भी लिखा है, यहां sir, what about financial hardship, commercial impossibility को इसमें consider नहीं करते, subsequent impossibility या super weaning में commercial hardship नहीं आता, commercial hardship का मतलब, जैसे मान लेजे, मैं किसी व्यक्ति को कोई चीज, एक particular price में contract कर लेता हूं कि मैं दूंगा, भाई मान लेजे, मै कहीं से raw material procure करता हूं, जो में को 50 रुपे का पड़ता है, मैं उसको finished goods में convert करके 100 रुपे में आगे लोगों को sale करता हूं, अब मैंने एक vendor के साथ contract कर लिया, कि भाई मैं जो भी product बनाता हूं 100 रुपे का, वो मैं तुम्हें supply करूंगा, एक later on date पे, जैसे मान लेजे, 2024 में म आपको deliver करूंगा at the rate of 100 rupees each, ये मैंने contract कर लिया, अब जो raw material मेरे को 50 रुपे का मिलता था, जनवरी में उसके rate बढ़ जाते हैं, फरवरी में उसके rate बढ़ जाते हैं, और वो 50 की जगे अब मुझे 70 का मिलने लगा, तो क्या मुझे super winning impossibility का benefit मिलेगा, क्या मैं उस contract को cancel कर सकत हूँ, so the answer is no, commercial hardship super winning impossibility में नहीं आता, अब इस से related भी discussions तो और भी है, कुछ और भी इस तरीके के सवाल आते हैं, जैसे माली जे वरकर्स ने strike कर दी, एक manufacturing company है, जिसको goods deliver करना था, आस पर दी contract, उसके workers ने strike कर दी, क्या ये super winning में आएगा, तो इसके लिए थोड़ा सा आपको intricacies में जाना पड़ेगा, थोड़ा detail में जाना पड़ेगा, थोड़ा cases पढ़ने पढ़ेंगे, खेर वो अलग discussions हैं, अभी उसको पन नहीं लाते हैं, इस class के purpose में के लिए नहीं है, basic concept समझ आ गया, that is sufficient for this, जैक तो ये doctrine of frustration मेरे ख्याल आपके समझ आ गया, यहाँ पे, यह ए की बात करेंगे, उसमें anticipatory, actual, यह सारी बातें, अब हम करेंगे, good morning everyone, तो भाई देखिए, Indian Contract Act में फिलहाल जो हमने पढ़ लिया है, एक बार दुबारा मैं उसको आपको recall करा देता हूँ, अपने उस chart के माध्यम से, जिसमें हमने Indian Contract Act को दो पार्स में डिवाइड किया था, जब हमने Contract Act पढ़ना शुरू किया था, हमने दो पार्स में इसको डिवाइड किया है, एक बार जरा वो आपको मैं दुबारा recall करा दूँ, क्योंकि अब end का थोड़ा सा portion रह गया है, तो एक overview आपके जहन में रहना चाहिए, कि कहां से हमने चालू किया था, और कहां हम जा रहे हैं, तो उसके बारे में थोड़ा सा एक overview ले लेते हैं, तो अब अपन आ जाते हैं, इस Indian Contract Act के जो classification है, एक बार थोड़ा सा उसको हमें recall करना होगा, उसका कारण बहुत simple है, कि अब हम end पे आ रहे हैं, तो हमें पूरी picture clear होनी चाहिए, कि जिस चीज को हमने पढ़ा है, वो किस category के तहट हम पढ़ रहे हैं, ये clarification आपके जहन में हमेशा रहना ही चाहिए, ऐसा मेरा मानना है, topic को पढ़ते समय, अगर आपके ये समझ नहीं आ रहा है, कि ये क्यों पढ़ रहे हैं, क्या purpose है, तो उस topic पे clarity नहीं होती है, इसमें एक चीज हमने पढ़ी थी, जनरल प्रिंसेपल, जनरल प्रिंसेपल, और दूसरी चीज हम पढ़ रहे थे, स्पेशल कॉंट्राक्ट्स, स्पेशल कॉंट्राक्ट्स, ये दो पार्स में बेसिकली आपका पूरा स्थाट्यूट डिवाइड़ है, इंडियन कॉंट्राक्ट आप्ट, चीक है, सेक्शन 1275 यहां पढ़ते हैं हम, स्पेशल कॉंट्राक्ट में पढ़ते हैं, अब ये जो जनरल प्रिंसेपल हम लोग पढ़ रहे थे, इसको हमने दो पार्स में डिवाइड करके पढ़ा है, इस जनरल प्रिंसेपल को, वो दिस्टिंक्शन भी आपके जहन में बहुत क्लियर होना चाहिए, तो फर्स वोन वन हेर वाज, फॉर्मेशन ओफ दी कॉंट्राक्ट, फॉर्मेशन और दूसरा इस्चार्ज, फॉर्मेशन का मतलब होता है, कब दो पार्टीज के बीच एक कॉंट्राक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् offer acceptance offer acceptance हमने पढ़ा consideration हमने पढ़ा हमने पढ़ा competent parties कब party competent होती है कब उनका consent free होता है तो free consent हमने इसके तहत पढ़ा ऐसे agreements हमने पढ़े जो expressly void declared है so agreement expressly declared to be void ये चीज़े हमने पढ़े ये सब हमने किसके तहत पढ़ा formation के तहत wagering agreement ये सब हमने formation में पढ़ा अब जब हम discharge पे आए तो discharge of contract में हमने अलग-अलग modes पढ़े हैं कुल मिला के चार modes के बारे में हमें बात करनी थी पहला mode जो discharge का होता है दूसरा तीसरा और ये चौथा ये चार चीज़े हमें discharge के अलग-अलग modes हैं एक था performance ये हमने पूरा complete कर लिया है फिलहाल अभी जितना हमने contract पढ़ा है उसमें discharge of contract हमने by performance हमने complete कर लिया है दोनों parties जब अपने obligation को perform कर देते हैं तो वो parties अपने-अपने legal obligation से discharge हो जाते हैं that is discharge by performance formation में अपन क्या पढ़ते हैं कि दो parties कैसे contractual relationship में आएंगी और formation, sorry, discharge में हमने पढ़ा कि कैसे उनका वो contractual relation खतम होगा कैसे वो legal contractual relation end पे आएगा तो सबसे पहला और obvious mode इसके लिए होता है हमारा performance दोनों ने अपना part perform कर दिया, खतम इसके बाद हमने पढ़ा impossibility ये भी हमने complete कर लिया है impossibility जो कि section 56 में दी है 56 जिसको doctrine of frustration भी कहते हैं कि आगर दोनों parties के bus के बाहर बात थी और किसी वज़य से ऐसी circumstances create हो गई है कि अब party अपना obligation perform नहीं कर सकते हैं वहाँ एक valid discharge मिलता है without compensation किसी party को किसी को compensate नहीं करना दोनों का contractual relation comes to an end जिससे subject matter destroy हो जाता है या change in circumstance ये सारा discussion हम लोग already कर चुके हैं अब जो हमें बात करनी है जो बचा है उसमें एक तरीका यहाँ पे था by agreement agreement मतलब दोनों party खुदी अगरी कर ले कि चलो ठीक है और तुम अपना obligation करने से मना कर दे या खुद को disable कर ले और obligation complete ना करे इससे भी contractual relationship end होगा लेकिन यहां से क्या आएगा तो यहां एक बात ध्यान रखिएगा बहुत important कि यहां पे आपको discharge ऐसे नहीं मिलेगा जब आपने इन सब में discharge आपको मिल जाएगा लेकिन ब्रीच अगर आपने किया है तो फिर एक remedy आईगी उस remedy को हम कहते हैं damages आपको damages पे करने पढ़ेंगे और इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे Indian contract act में इसके भी provisions हैं तो जब ब्रीच से contractual relationship end पे आता है तो उसका एक consequence होता है जिसको हम कहते हैं damages ठीक तो यह पूरा general principle के तहत हम लोग पढ़ रहे हैं contract और फिर special form of contract पे जब हम आएंगे तो यहां भी हमें पढ़ना है यहां हम पहले पढ़ेंगे indemnity और guarantee color change करेंगे तो यहां हम पढ़ेंगे क्या indemnity और guarantee indemnity and guarantee सबसे पहले इसमें हमें पढ़ना है फिर जो second आएगा आपका indemnity guarantee के बाद वो होता है bailment bailment के बारे में पढ़ेंगे फिर पढ़ेंगे हम pledge के बारे में और उसके बाद हम पढ़ेंगे agency के बारे में इतनी चीज़े हमें इस special contract में पढ़नी है indemnity guarantee, bailment, pleasure, agency यह हम special contract के फॉर्म में पढ़ेंगे मैंने आपको पहले भी ब्रीफ में यह बात बताई थी कि यह जो portion है क्योंकि जनरल प्रिंसिपल के सारे जो principles हैं यहां वो as it is कई बार applicable नहीं होते कुछ specific contracts पर कुछ special तरीके के contract पर यह वो special contracts है जिनको Indian contract act separately deal करता है section 124 onwards और बाकी जो एक से पिशित्तर है वो आपका यह है पूरा का पूरा general principle ठेक तो इसमें यह portion हम पूरा complete कर चुके है information discharge में भी हमने कुछ चीज़ें already complete करनी है जैसे performance complete कर चुके हैं impossibility हम complete कर चुके और यह तो हम as a whole पूरा complete कर चुके हैं अब बात करेंगे agreement innovation और इस तरीके से जो discharge मिलता है उसके बारे में तो बेरेट निकाल लेजिए section 55-56 यह सब हमने कर लिया था है ना performance में 55 पढ़ लिया था और section 56 हमने पढ़ लिया था impossibility अब सीधे आप आजाईए section 62 पर reciprocal promises वगेरा भी पढ़ लिये थे एक section appropriation of payment का है कि आपने कुछ pay किया है तो कैसे appropriate होगा एक बार read करिएगा बहुत ज्यादा chances exam में आने के नहीं होते हैं थोड़ा नहीं है तो वह यह होगा आपका agreement, innovation और यह वाली चीज़ें यह तीसरा सो बेरेट में section 62 निकाली है तो यहां से हम इस अलग तरीके के discharge के बारे में पढ़ते हैं section 62 देखिए effect of innovation, recession and alteration of contract एक contract था दो parties under contractual relationship थी उन्होंने खुद आपस में mutual agreement के थुरू से change कर लिया तो पिछले obligation से आप discharge हो गए that is called innovation चीक इसको पढ़ते हैं if the parties to a contract agree to substitute a new contract for it or to resent or alter it the original contract need not be performed एक पहले आपने contract किया और फिर लेटर ओन आपने उसमें कुछ change करके उसे नया contract बना दिया तो अब आपको कौन सा obligation fulfill करना है नया वाला पिछले वाले से आप automatically क्या हो जाएंगे discharge इसलिए इसको भी किस head के अंदर हम पढ़ रहे हैं under the very obvious mode discharge का एक mode novation या mutual agreement इसलिए इस novation या mutual agreement को हम किसके तहत पढ़ रहे हैं discharge के तहत पढ़ रहे हैं so illustrations देखें यहां से illustration के questions भी आते हैं a owns money to b under a contract it is agreed between a and b a b and c that b shall then support accept c as his debtor instead of a the old debt of a to b is at end and a new debt from c to b has been contracted जैसे मान लीजिये मुझे आपसे 50,000 रुपे लेने हैं आपने मुझे 50,000 उधार लिये हैं या मेरा कोई contract हुआ था पढ़ाने का आपने मेरी fees पे नहीं की है आपको मुझे 50,000 रुपे देने हैं आप मुझे देंगे 50,000 और मुझे एक व्यक्ति है कोई X उसको 50,000 देने हैं तो आपके और मेरे बीच में जो contract था जिसमें आपका obligation था मुझे 50,000 रुपे देने का उसकी जगे हम तीनों अगर agree करें X जिसको मुझे 50,000 देने हैं मैं और आप हम तीनों अगर agree करते हैं तो हम इसकी जगे पे ये contract कर सकते हैं कि आपको जो 50,000 मुझे देने हैं वो आप सीधे किसको दे देंगे? X को दे देंगे X को that's basically novation चीक तो इस तरीके से अब क्योंकि हमने ये कर लिया मैंने खुदी agree कर लिया कि जो पैसे आपको मुझे देने थे 50,000 वो आप X को देंगे तो मेरी तरफ से आप obligation पुराने वाले obligation से discharge आपको अब मुझे 50,000 देने की जरूरत नहीं है जो आप मुझे 50,000 देने वाले थे उससे आप discharge हो गए that's why it is also a mode of discharge agreement, novation, alteration उसी तरीके के बाकी illustration एक बार रीड करिएगा इसके बाद देखिए 63 प्रामिसी में dispense with और remit performance of promise प्रामिसी खुद remit कर सकता है या dispense with कर सकता है आपकी performance जैसा मैंने कहा, मैंने आपको पढ़ाया, contract हुआ था कि आप बदले में मुझे 80,000 fees pay करेंगे और मैं आपको पढ़ाऊंगा, मैंने पढ़ा दिया, उसके बाद मैं खुद willingly आपको discharge कर सकता हूँ अगर मैं आपको कह देता हूँ कि ठीके बाई, तो मैं पैसे, या तो पूरा wave off कर सकता हूँ कि पूरी 80,000 मत देना, या मैं ये कर सकता हूँ कि 40 दे देना, 40 रहने देना, ऐसा भी हो सकता है तो अगर willingly इसको कहते हैं agreement, खुद से ही मैंने agree कर लिया कि चलो, रहने दो, मत करो, अपना obligation fulfill that is 63 illustration जरूर पढ़ लेना, similar illustration है उसके इसके बाद 64 और 65 ये थोड़ी सी अलग बात करते हैं, ये compensation की बात करते हैं, ये damage पे करने की बात करते हैं या फिर ये basically equity की बात करते हैं, 64 और 65 को भी देख लीजे, वो discharge का as such part नहीं है, वो एक अलग remedy है और इसको quantum marriate भी कहा जाता है, कि अगर मान लेजे, एक contract end हो रहा है, देखो, 64, 65 का मैं आपको पूरा brief बता दू, 64 का head note अगर आप देखेंगे, तो लेखा है consequence of recession of a voidable contract, अगर आपका किसी के साथ एक contract है, और वो contract कैसा है, voidable contract voidable contract आप बहुत अच्छे से जानते हैं, अपन पढ़ चुके है, enforceable at the option of one party, जैसे free consent हमने पढ़ा है, मान लीजिए, मैंने और आपने contract किया है कि आप अपनी गाड़ी मुझे 5 लाख रुपए में sale करेंगे, जबकि आपकी गाड़े की current market value 15 लाग के असपास है, और आपका कहना है कि मैंने undue influence exercise करके, क्योंकि आप student है, मैं teacher हूँ, मेरा आपके उपर fiduciary relationship है, मेरा और आपका कैसा relationship है, fiduciary, आपका कहना है कि मैंने उस fiduciary relationship, उस dominating position का undue advantage लेते हुए आपसे consent obtained किया है, इस contract के उपर, तो इसमें जो contract है, वो कैसा हो जाएगा, अगर ये proof होता है, तो voidable हो जाएगा आपकी option पर, आप चाहेंगे तो enforce होगा, otherwise नहीं, अब मैंने आपके साथ voidable contract किया तो है, और मैंने undue influence से आपको अगरी तो किया है, कि आप मुझे 5 लाग रुपे में आप वो गाड़ी देंगे, जिसकी market value 15 लाग से जादा है आज की date में, ऐसे situation में क्या होगा, तो ऐसे situation में भाई, अगर मान लीजिए, मैंने कोई advance amount आपको दे रखा है, बात तो हुई थी, contract हुआ है 5 लाग रुपे का, लेकिन अगर मैंने आपको advance 1 लाग रुपे दे रख और you may enforce it, आप इसे reject भी कर सकते हैं या enforce करा सकते हैं, तो अगर आप इसे enforce कराना नहीं चाते और आप इसे cancel कर रहे हैं, तो भाई ठीक है, आपके option पे voidable है, आपके option पे enforceable है, क्योंकि आपका consent and due advantage से लिया गया है, तो आप चाहें तो इसे क्या कर सकते हैं, इस contract को cancel कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ ये बताईए, कि अगर आप इस contract को cancel कर रहे हैं, जिसमें एक लाख रूपे आप मुझसे advance ले चुके हैं, मैंने आपको एक लाख already दे दिया है, अगर आप इस contract को cancel कर रहे हैं, तो क्या आप मुझे वो एक लाख रूपे वापस करेंगे, क्या आप को करना चाहिए तो equity says yes, भले वो आपके part पे voidable contract है, आप चाहें तो उसको enforce कराएं या ना कराएं, लेकिन अगर आपने कोई benefit obtained कर लिया है out of that contract, अगर आपने कोई benefit obtained कर लिया है, तो आपको वो benefit मुझे return करना पड़ेगा, वो benefit आपको मुझे वापिस करना पड़ेगा, जो भी benefit आपने ले लिया है, एक लाख रुपए आपने advance ले लिया है, तो वो आप मुझे return करेंगे, भले आप cancel कर दीजे contract, वो ठीक है, लेकिन मेरा पैसा, क्योंकि आप cancel कर रहे हैं, आपको मेरा पैसा लोटाना पड़ेगा, that's what 64 says, और 65 same cases में बात करता है किसकी, void, जब agreement या contract void हो, इसके लिए आपका है, 65 same बात, कि किसी भी party ने अगर कुछ ले लिया है, उस contract के बदले, कोई benefit obtain कर लिया है, तो वो benefit आपको वापस करना पड़ेगा, that's what 65 says, so यह है 64 और 65, अभी 65 का एक illustration है, बहुत important, जिसको मैं आपके साथ discuss कर होगा, बट वो अपन breach के साथ करेंगे, थोड़ा सा correlation है, इसलिए फिलहाल रुक रहा हूँ, चेक, तो यह है आपका 64 और 65, कि contract voidable है, तो कोई benefit obtain कर लिया है, तो return करना है, contract या agreement void होता है, तो 65 कहता है, आपने जो obtain किया, वापस करेंगे, इसी की तरह एक और remedy होती है, जिसक उसको बताता हूँ, इस particular illustration है, जो दो-तीन अलग-अलग तरीके से इस contract में आपको मिलेगा, singer और theater के manager वाला, उसकी पूरी कहानी एक साथ समझ लेंगे, तो फिर जहां भी आपको देखने को मिलेगा, you'll be able to understand, अब ज़रा आईए इस पे वापस, सो भाई देखो, performance हो गया, imposs possibility से हो गया, और novation और agreement के तुरू discharge हो गया, अब जो discharge कि हमें बात करनी है, वो करनी है, breach, breach से भी party discharge तो होती है, तो अब अपन पढ़ेंगे, breach को, कि ये breach of contract होता क्या है, देखिए, breach या anticipatory breach भी एक इसी का variant है, इसके लिए हमको वापस आना पड़ेगा, section 39 पे, expressly आप देखेंगे, तो breach के लिए provision नहीं है, remedy के लिए जरूर है, section 39 देखिए, जो इसकी बात करता है, section 39 कहता है, effect of refusal, वेरिट में वापस आजा, यह मैंने performance के समय छुड़वाया थ मैंने का था, breach में पढ़ेंगे इसको, so 39 is, effect of refusal of party to perform promise हो ली, party अपना promise परफॉर्म करने से मना कर देती है, that is breach, इसी को हम breach कहते हैं, कि आपने जो obligation लिया है, आप उसको perform करने को तैयार नहीं है, ready नहीं है, इसी को हम breach कहते हैं, अब 39 में ही implied है, एक particular चीज, जिसको हम कहते ह है, anticipatory, देखिए, breach कैसे होगा, एक होता है, actual, इसको ध्यान से समझना, यह anticipatory breach, यह जो anticipatory breach की कहानी है, इसको थोड़ा ध्यान से समझ लेना, क्योंकि इससे related, pre में भी questions बनते हैं, और concept अगर आप समझ लेंगे, तो means में भी आपके लिए help होगी, एक तो actual breach होता है, एक होता देखिए, actual breach कब होता है, date of performance या time of performance पे, जब perform करना था, तब आपने मना किया, that's actual breach, और anticipatory breach कब हो जाता है, before performance, अभी performance due नहीं होई थी, उसके पहले ही आपने मना कर दिया, कि अपना obligation आप fulfill नहीं करेंगे, इसको क्यों पढ़ रहे हैं, ये बात भी मैं आपको समझाऊंगा, 10 मिनट अगले ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, मान लिजे आपके और मेरे बीच एक contract होता है, कि आप अपनी car मुझे 5 लाख रुपे में sale करेंगे, और बात हुई थी गाड़ी देने की 1st January, मैंने काया य गाड़ी मुझे देंगे, आप जो deliver करेंगे, आप जो perform करेंगे अपना contract वो कब करेंगे, एक जनवरी को, अब एक जनवरी आने के पहले आज ही, आज 27 तारिक है, आज ही आप मुझे बोल देते हैं कि सर वो गाड़ी नहीं दे पाएंगे, हमको किसी और ने बढ़िया प्र पाँगा अपना obligation perform, इस breach को हम क्या कहते हैं, anticipatory, performance के पहले ही जो breach हो जाए, उसको कहते हैं, anticipatory, या फिर आज ही आपने वो गाड़ी उठा कि किसी और को बेच दी, तो आपने खुद को disable कर लिया, अब जब किसी और को वो गाड़ी बेच दी, जिसकी मेरी बात चल रही थी, ये मेरे साथ contract हुआ था, तो आप मुझे तो बेच नहीं पाएंगे, तो या तो आपने वो गाड़ी किसी को बेच दी, या आपने मुझे मना कर दिया वो गाड़ी बेचने से, इसको हम कहते हैं, anticipatory breach, और माल लीजिए, एक तारिक को मैं आपसे गाड़ी मांगता, और फिर आप मना कर देते कि सर नहीं दे रहे, या एक को आप नहीं देते, उसको हम कहते actual breach, so breach जो है, वो दो तरीके का है, एक actual, एक anticipatory, इस बात को मेरे ख्याल, आप समझ गए हैं बहुत अच्छे से, anticipatory मतलब actual date, जब performance जब due हो रही है, उसके पहले ही आपने खुद को disable कर लिया है या फिर date of performance पे आपने perform नहीं किया, तो that will be actual breach, अब इसका distinction की जरूरत क्या है, क्यों इस distinction की जरूरत पढ़ रही है, breach तो breach है, anticipatory से क्या मतलब, उस कहानी को ज़रा ध्यान से सुनिएगा, उस बात को समझ लिजेगा, कि anticipatory breach के case में होगा, क्या actually, और क्यों actual और anticipatory की हम यहा बात कर रहे हैं, अब देखो, date of performance जो थी, हमारे contract में गाली खरीदनी थी, जो मुझे, that was 1st January 24, चीक, और आपने anticipatory breach किस दिन कर दिया है, that is 27th December 23, 27 December को यह आपने anticipatory breach कर दिया, अब एक question यहां यह arise होता है, कि अगर आपने 27 December को ही breach कर दिया है, तो क्या कल मैं आपके against court चला जाऊं, 28 तारिक को contract enforce कराने, भाई, अगर आपने breach किया है, तो मैं court में जाके enforce करा सकता हूं, और अगर आपने आज ही, आप बात समझ रहे हैं, अगर आपने 27 तारिक को ही breach कर लिया, rate of performance एक जनवरी है, लेकिन आपने 27 को ही खुद को disable कर लिय तो क्या मैं कल, that is 28, क्या मैं 28 को court जा सकता हूं आपके against, इस contract को enforce कराने के लिए, या फिर मुझे वेट करना पड़ेगा एक जनवरी का date of performance का, तभी मैं contract enforce कराने जाऊंगा, पहले तो इसका जवाब दीजिए, तो मैं आगी की कहानी बताऊं, अब इसमें एक twist और है, तो पहले मुझे ये बताइए, आपको क्या लगता है, will I have to wait, या फिर मैं जा सकता हूं, सीधे, so Monika का कहना है, जा सकते हैं, अब हमने कुछ है, good afternoon sir, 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 अगर किसी को आपके साथ पढ़ना हो, तो क्या eligibility criteria होगा, आप से बात कैसे हो सकती है, बटा एक number चल रहा है, आपके screen post पे call कर लेजे, you'll get all these details, मेरे साथ पढ़ना है, तो fees देनी पढ़ती है, उसके लिए, है ना, चलिए, खिर मजाब कर रहा हूं, आप बिल्कुल call करिए, आप बिल्कुल connect हो सकते हैं, मेरे time की availability के हिसाब से, आप से बिल्कुल बात मेरी हो जाएगी, दिये हुए number पे आप call क करेंगे, somebody will respond, एक बार time की availability देखके, बिल्कुल बता दिया जाएगा, कि आप बिल्कुल बात कर सकते हैं, कोई परिशारी नहीं हो से, हाँ जी, मोनिका का कहना है, कर सकते हैं, मेसेज जाल दीजिए, अगर by chance call receive नहीं हुआ है, तो एक बार मेसेज भी डाल दीजिए, ठीक ह अच्छा, अब ये चीज़ बताईए मुझे, कि हाँ, आप कहरें, 27 तरीक को कर सकते हैं, तो कर सकते हैं, मतलब मैं चले जाऊँगा, 28 को मैं चले जाऊँगा, 27 को आपने breach कर दिया, 28 को मैं आपके against court चले जाता हूँ, और suit file कर देता हूँ, breach of contract का, contract enforce कराने के लिए, मैं आ हमारा आज mood बदल गया है, आज तुमने बोल दिया है, अगर आपने ये कह दिया है कि आज आपने बोल दिया 27 तरीक को कि हम काड़ी नहीं देंगे, लेकिन एक जनवरी को तक मैं वेट कर रहा हूँ कि हो सकता इस बीच में कुछ आपका दिमाग वापस बदल जाए और सीज का एक आपका एंफोर्स करने के लिए, लिमेटेशन आक्ट आपको ठीक ठाक समय अवधी देता है, एक साल, तीन साल, इमोवेबल प्रापर्टी के इसमें 20-20 साल, तो उस दौरान आप कभी भी जा सकते हैं भाई, भले मेरा राइज आज हो गया, एंटिसेपेटरी ब् कमेंटोमेंट की चक्करों में ना पढ़ो बेटा, इधर पढ़ लो, यह कोई नहीं पढ़ाएगा, वो सब बातें बाद में हो जाएंगी, यह ज़्यादा ज़रूरी है, तो अगर मान लीजिए 27 तरिक को आपने तो ब्रीच कर दिया है, लेकिन पर्फॉर्म के डेट, बाद पूर्ट नहीं जाता हूं, एंटिसिपेटरी ब्रीच के बाद, इसके बीच में एक संभावना यह हो सकती है, कि बिफोर दी टेट ओफ पर्फॉर्मेंस कम्स, एक जनवरी के पहले, मान लीजिए, मान लीजिए 29 डिसेंबर को, आपके साथ वो हो जाता है, इंपॉसि करना था, अगर 29 डिसेंबर को ही, आप इंपॉसिबिलिटी के करण, रिफ्रेन हो जाते हैं, उस अबलिगेशन को आगे कर पाने के लिए, अगर वो कर पाना इंपॉसिबल हो जाता है, आपने एंटिसेपेटरी ब्रीच, आपने मुझे बोल दिया कि सर अब गाड़ी भेच करने का मन नहीं है, मैं कॉंट्राइट कैंसल कर रहा हूं, मैं आपको एक तरिक को नहीं दूंगा, गाड़ी, लेकिन 29 तरिक को आपकी वो कार बिना आपके फॉल्ट के चोरी हो जाती है, या उसमें आग लग जाती है, सब्जेक्ट मैटर डिस्ट्रॉई हो जाता है, अब अल्रेडी हम पड़ चुके हैं, डिस्चार्ज बाई, इंपॉसिबिलिटी या डॉक्ट्रीन ओफ फ्रस्ट्रेशन 56 में, मैंने आपने ब्रीच किया, लेकिन मैं कोट नहीं गया, सूट फाइल करने के लिए, ब्रीच में इंपॉसिबिलिटी हो गई, क्या आपको इस इंप मिलेगा, क्या इस सुपर वीनिंग इंपॉसिबिलिटी या सब्सिक्वें इंपॉसिबिलिटी का बेनिफिट आपको मिलेगा, अब बताइए, यस और नो, तो कि आपने इंपॉसिबिलिटी का बेनिफिट आपको मिल सकता है, या आपको इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो कि आपने अंटिसिपेटरी ब्रीच कर लिए एक्च्वल टॉट फर्फॉर्मेंसेज 1st January I hope you got the I hope you got the concept यार प्लीज एक बहुत विनम्र निविदन है आपसे जब मैं पढ़ा रहूं मिर से इस बाते मत करा करो कुमेंट मैं आपको इससे related कुछ बात है तो कर लो सब नंबर नंबर चल रहे है फोन निन लग रहा है मैसेच कर लो यहाँ इस अपन चाहरा मत करो आक और था जबां भइसे तो बिल्खुल नहीं दे पाहूं German कि आप आपको अगर इतनी हमियत समझ में नहीं आ रही कि कोई बंदा या खड़े हो के concept समझा रहा है उसमें आप ये comment कर रहे हो तो मुझे नहीं लगता आप पढ़ाने रहा है आपको सीधी सी बात यह है हाँ बाई बताई यह कि अधर समय देखो ना कब क्या बात करनी है किस से अगर आप पढ़ाना चाहते हैं तो यू में भी नोइंग वाट इटेक्स तो टीच है ना concept पढ़ना फिर उसको समझाना उसके बीच में तुम लगे हो इस सब बाते करने आप इतनी बार समझा चुका हूँ बाई जब मैं पढ़ा रहा हूं मेरे को डिस्टरब मत किया करो बीच में अल्राइट सो विशाल का कहना है नू नहीं मिलेगा impossibility का benefit तो मेरे ख्याल आपका यह सोचना है इस चीज़ पे विशाल और अभीशेक सभी लोगों का जो भी इसको कह रहे हैं मेरे ख्याल आपका सोचना यह है क्योंकि actual date of performance से मतलब नहीं है क्योंकि आपने anticipatory आपने anticipatory breach कर लिया इसलिए आपके हिसाब से इस impossibility का फाइदा नहीं मिलना चाहिए that's what you are thinking but the courts have a difference a different opinion but the courts has a different opinion अब मेरी बात बहुत ध्यांग से सुन लेना अगले पांच मिनिट के लिए देखो भाई मैं आपको पूरा क्रक्स बता रहा हूं multiple judgments है case के नाम मैं अलग से लिखवा दूँगा आप concept समझ देजे फिर आप कोई भी judgment पढ़ेंगे you will be able to understand अगर आपने anticipatory breach कर दिया है 27th December को ही आपने contract का breach कर दिया आपने मुझे inform कर दिया that you are not in a position to fulfill the obligation or to perform your path now I have an option मेरे पास option है मैं 28 कोई court चले जाओ या फिर वेट करूँ अगर मैंने वेट किया एक जनवरी तक का अभी मैं court नहीं गया हूँ अगर मैंने वेट किया है तो ध्यान रखना impossibility का benefit आपको मिल जाएगा अगर मैंने suit institute नहीं किया है enforcement of contract का अगर मैंने suit institute नहीं किया है damages का तो एक बात ध्यान रखना आपको impossibility का benefit मिलेगा क्योंकि actual date of birth क्योंकि मैंने ये option आपके लिए open कर दिया by not filing a suit against you immediately after the anticipatory breach मैंने ये opportunity आपको दी है मैंने ये option आपके लिए open कर दिया है कि आप बाद में इस impossibility का benefit भी आप ले सकते हैं अगर मैं wait करता हूं till 1st of January in that case आप इस impossibility का benefit ले सकते हैं ऐसे cases आपको मिल जाएंगे ऐसे cases आपको मिल जाएंगे यहां पर ठीक जहां ये चीज हेल्ड होई है कि भले ही anticipatory breach हुआ हो लेकिन आपने क्योंकि action institute नहीं किया है और actual date of performance के पहले कोई impossible event हो जाता है तो ऐसे में जो person breach कर रहा था उसको impossibility का benefit मिल जाएगा actual date of performance से ये देखा जाएगा super winning impossibility का benefit आपको मिल जाएगा एक ये बात ध्यान रखिए दूसरा अगर मैंने suit institute कर दिया मान लीजिये 28 को ही 28 December को ही मैं court चला जाता हूँ अगर मान लीजिये 28 December को ही मैं suit file कर देता हूँ आपके against for the enforcement or damage in that case अब 29 को अगर impossibility होती भी है तो इसका benefit आपको नहीं मिलेगा क्योंकि आपने anticipatory breach किया बदले में मैंने action ले लिया 28 December को तो अब भले ही impossibility हो जाए 29 तारिक को आपको इसका benefit बिलकुल नहीं मिलेगा I hope the concept is clear regarding anticipatory and actual क्या इंपाक्ट होगा impossibility का इंटिसेपेटरी ब्रीच होने के बाद मेरे पास बिलकुल राइट है आपके एक इंट सुट फाइल करने का मैं अन्शी का करी इस समझ नहीं बिटा बीच में इदर उदर जाओगे तो नहीं समझ आए कितने लोग को आ गया समझ यस लिखके बता दीजिए एक तो एक बार यस समय है हमारे पास कि अगर आप अपना पर्फॉर्म करने से मना कर देते हैं उसको कहते हैं इंटिसिपेटरी ब्रीच आपको गाड़ी मुझे देनी थी एक जनवरी को आपने 27 दिसंबर को ही मना कर दिया कि नहीं उपाएगा कि या तो में 28 कोई आपके अगयंस कोट चले जाऊं भी ये लेटर किसी डेट we अगर मैं 28 कोग देता हूं आपके अगयंस कोट चला जाता हूं इसके बाद कोई भी सफर वीनिग impossibility होती रहे doctrine of frustration में जो हमने पढ़ा था section 56 ऐसी कोई भी impossibility होगी तो उसका impact हमारे contract पे मेरे suit पे अब नहीं पड़ेगा क्योंकि आपने anticipatory breach 27 को कर दिया 28 को मैंने suit file कर दिया अब इस 29 तारिक को अगर मालेजे आपकी गाड़ी चूरी हो जाती है आग लग जाती है जिससे आप शायद benefit ले सकते थे 56 का अब नहीं ले पाएंगे क्योंकि आपने anticipatory breach किया और मैंने आपके against action ले लिया suit file कर दिया लेकिन अगर मालेजे आपने anticipatory breach किया है 27 दिसंबर को और मैं अभी वेट कर रहा हूं मैंने आपको टाइम देती है कि चलो ठीक आर एक जनवरी तक हो सकता है मूड बदल जा है फिर सही बेचने को तैयार हो तब देखेंगे एक को नहीं दिया तो suit file करेंगे मैं बैठा हूं ऐसा सोचके ऐसे मैं अगर 29 को कोई सुपर वीनिंग impossibility हो जाती है कोई doctrine of frustration का ground आपके पास आ जाता है वो गाड़ी चोरी हो जाती है उसमें आग लग जाती है in that case आपको इसका benefit मिल जाएगा अगर मैंने suit file नहीं किया है तो एक जनवरी के पहले तक आपको इसका benefit मिलेगा अच्छा आप एक चीज़ बताईए मान लीजे मैंने suit file नहीं किया 27 के बाद अभी मैंने suit file नहीं किया और तीन जनवरी को instead of first third january को अगर यह impossibility होती है तो गाड़ी चोरी किस दिन हो रही है तीन तारिक को तीन जनवरी को यह गाड़ी अगर चोरी होती है तो क्या आपको impossibility का benefit मिलेगा yes or no कि इस से related भी कोई confusion ना हो आपको है ना बताई यह तीन तारिक को मिलेगा yes or no करेक्ट स्रश्टी बिलकुल नहीं मिलेगा क्योंकि actual date of performance अब जा चुकी उस दिन तक करना था इसके बाद कोई benefit नहीं ठीक तो I hope the whole concept is now clear actual anticipatory होता क्या है क्या consequences होंगे action ले सकते हैं नहीं ले सकते that's the whole story regarding this case पड़ लीजेगा इसमें Hofster versus De La Torre एक बहुत important case है बिलकुल इसी तरीके के facts हैं इन cases के बिलकुल इसी तरीके के जो मैं आपको बता रहा हूं अल्मोस्ट इसी तरीके के facts आपको देखने को मिल जाएंगे कि यह एक केस है बहुत important कि एंटिपेटरी ब्रीच के रिगार्डिंग फ्रॉस्ट वर्सेज नाइट एक बहुत important case है that is also important कि आपको कॉंसेट्ट सब का जो कंक्लोजन है वो मैंने आपको समझा दिया है हाँ अभिशेख का यह डाउट है कि अगर पार्ट में परफॉर्म नहीं किया उस पर आ रहे हैं उसका इलस्ट्रेशन है जो मैंने आपको कहा था दो तीन जगे इंडियन कॉंट्राक्ट एक्ट में आपको मिलेगा उस पूरे इलस्ट्रेशन को अपन इदर समझ लेते हैं ठी यहां पर रख रहा हूं समझा रहा हूं क्योंकि यह सिर्फ तीन इन में नहीं यह आपको 65 में भी मिलेगा और इसके बात 75 में भी मिलेगा कहां-कहां मिलेगा सेम इलस्ट्रेशन section number यहां लिख दे रहा हूं, फिलहाल पढ़ने मत जाईएगा, वो आप तब कर सकते हैं, जब मैं आपके सामने ना हूँ, है ना, अभी मेरी बात सुन लेना भाई, नहीं तो फिर कहोगे समझ नहीं आया, इन तीनों section में, same आपको एक illustration मिलेगा, मैं तीनों में जो बातें बत कि यहां पर एक है manager, theatre के manager है, इनका contract हो रहा है, एक singer के साथ, गाना गाने के लिए, S singer है, M manager है, इनका contract हुआ है, कि week में, दो दिन आपको आके गाना गाना है, अगले 6 nights के लिए, ऐसा, अपन उसको समझ लेते हैं, कि 6 बार आके आपको गाना गाना है, हमारे theatre में, 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, और 6th, मान लीजिए, 6 nights पे आपको आके गाना गाना है, अब आप illustration पढ़ेंगे, तो उसकी कहानी आप समझ जाएंगे, आप ऐसा समझ लीजिए, कि एक manager ने theatre के, एक singer के साथ contract किया है, कि आपको 6 nights पे आके हमारे यहां गाना गाना है, होता यह है, दो दिन यह singer गाना गाता है, तीसरी, 3rd night पे, यह willfully absent हो जाता है, without any reason, अब देखिए, इसमें दोनों चीज़ हो सकती है, अगर मान लीजिए, तीन तारिक को, वो willfully absent हो जाता है, अगर वो willfully absent हो जाता है, 3rd night पे, now the manager has an option, बात समझना अभी शेक जो भी डाउट था कि अगर पार्ट में perform, अब दो दिन उसने perform कर दिया है, 1st को perform कर दिया, 2nd perform कर दिया, 3rd को absent, now the manager has an option of either to cancel the contract or to continue with it, अब manager के पास क्या दिकार है, वो यहीं पे cancel कर सकता है, contract को, कि भई आप चौथे दिन हम अलाओ नहीं करेंगे, क्योंकि तीसरे दिन आप absent हो गए, चौथे दिन हम अलाओ, नहीं करेंगे, that's the option the manager has, ठीक, या फिर क्या option है, continue करा दे, ठीक है, 4 को वो आया singer, उसने allow कर दिया, अगर उसने 4 को गाना गाने दिया, इसका मतलब implied consent दे दिया उसने, कि हाँ आप continue करो, तो continue भी करा सकते हैं, उसके बाद वो cancel नहीं कर पाएगा, अगर 4th night को manager ने गाना गाने दिया singer को आके, कि per night 100 rupees दिये जाएंगे, जत्ते दिन आप गाना गाना है, 6 दिन की बात हुई है, 6 दिन आपको गाना गाना है, हर दिन का आपको 100 rupees दिया जाएगा, अब एक बात समझना कि जब तीसरी night को singer absent होता है, manager has an option, either to continue or to cancel, अगर मालीजे manager cancel करता है, तो आप common sense से बताईए, अगर 3 तारिक को ये cancel करता है, तो क्या manager को singer को remunerate करना पड़ेगा for these two nights, 200 rupees देने पड़ेंगे, yes or no, आप बताईए जड़ा, दो दिन उसने गाया, तीसरी दिन absent हुआ, इसलिए manager ने आगे का contract cancel कर दिया, क्या इन दो दिन का payment करना पड़ेगा, क्या legally recoverable है, singer ले सकता है दो दिन का payment, बताईए, Yes or no? बिल्कुल, common sense क्या है, बाई, दो दिन तो परफोर्म किया है, तो दो दिन का पैसा तो बनता है, हमारा, दो दिन का पैसा बिल्कुल लेने के लिए कौन entitled होगा? आपका singer बिल्कुल दो दिन का पैसा लेने के लिए entitled होगा, अगर मान लीजिए ये जो manager है, third night को singer absent हुआ, उसने fourth, fifth, sixth को allow कर दिया, तो क्या manager, ये जो third night को absent हुआ है singer, इसका जो नुकसान हुआ manager का इस एक दिन का, क्या manager इससे वसूल सकता है damages, एक दिन ना आने के लिए, भल उसने allow कर दिया है, 4-5-6 को गाने के लिए, और 4-5-6 का भी payment तो करना पड़ेगा, अगर आप मेंने गाना गवाया है, लेकिन जो तीन को absent हुआ singer, क्या इसका compensation manager ले सकता है, yes or no, ले सकता है बिल्कुल, क्योंकि भाई इस दिन तो आपने उसका नुकसान किया ना, ना आके, तो वो compensation claim कर सकता है, बाकी दिन वो आया, तो बिल्कुल, remuneration आगे का भी मिलेगा, और अगर इसने यहीं cancel कर दिया, अगर मान लीजे, इसने absent हुआ, cancel कर दिया, क्या manager compensation लेगा, is cancellation of contract का, there also the answer is yes, बिल्कुल compensation लेना चाहिए उसे और लेगा, legally recoverable होगा, that's the whole story regarding this illustration, तीसरे दिन absent हुआ है singer, आप चाहें तो cancel कर सकते हैं, चाहें तो continue कराईए, जितने दिन गाना गवाया, उसका पैसा देना पड़ेगा, जब उसने नहीं गाया, तो वो पैसा, आपको, जिस दिन गाना नहीं गाया, उसका damage आप ले सकते है, manager ले सकता है singer से, अच्छा एक च theater में, manager ने, singer को hire किया था, एकी दिन first January को गाना गाना था, और first January को due to bad health, उसको इतना ज़्यादा बिमार हो गया कि गाना गाना की हालत में नहीं था, इसलिए singer perform नहीं कर पाया, और singer को 1000 रुपे advance manager दे चुका था, एक तारिक को जो performance होना था, 1000 रुपे advance मिल गए थे, और singer बिमारी की वज़े से गाना गाने नहीं आ पाता है, अब देखो, क्योंकि बिमार हुआ है, इसलिए गाना गाने नहीं आ पाया, तो doctrine of frustration का benefit मिलेगा section 56 में, ठीक है, practically possible नहीं है वो काम कर पाना, तो यहाँ पे breach तो नहीं हुआ, compensate तो नहीं करेगा singer, लेकिन singer ने जो 1000 रुप क्या लगता है आपको, क्या 1000 रुपे singer को वापस करने पड़ेंगे, बिमारी की वज़े से वो गाना गाने नहीं आया है, बिल्कुल करने पड़ेंगे, बस यही बात इन illustrations में लखी है, अब एक बार मेरे साथ इन illustrations को follow कर लीजे, तो आपको यह पूरा concept clear हो जाएगा, क्यों nights in every week, इन्होंने क्या किया, एक हफते में दो nights पे आना है, in every week during next two months, and B engages to pay her 100 rupees for each night's performance on the sixth night, A willfully absent herself, एक नाइट पे singer willfully absent हो जाता है, इन्होंने sixth night पे किया है, मैंने वो चीज थर्ड कर लिया, बात से है, A willfully absent herself from the theater, B is at liberty to put an end to the contract, तो सबसे पहले illustration में क्या बात बताई गई, कि जैसे ही willfully absent होता है singer, manager के पास right है कि यहाँ पे वो willfully cancel, वो यहाँ पे rightfully contract को end कर सकता है, cancel कर सकता है, यह हमने समझा, illustration, B देखिये, A, a singer enters into a contract with B, the manager of a theater to sing at his theater two nights in every week during next two months, and B engages to pay her at the rate of 100 rupees for each night, on the sixth night, A willfully absence herself with the ascent of B, A sings on the seventh night, इस दिन absent हुआ singer, लेकिन manager के consent से, चौथे night से फिर गाना चालू कर दिया, ऐसे case में क्या होगा, So, यहाँ लेका है, B has signified his accusations in the continuous of the contract, and cannot now put an end to it, क्योंकि singer को चौथे दिन गाना गाने दिया है, manager ने, इसका मतलब, उसने किसी इसका ascent रे दिया, consent रे दिया, कि यह contract continue कर रहा है, और अब वो इसे cancel नहीं कर पाएगा, अगर चौथे दिन से वो गाना गाने आता है, तो, किसी और वो चौथे दिन आके पांच पे दिन नहीं आता है, again the manager has a right to cancel, वही सारी चीज़ें, पांच को भी applicable हो जाएंगी, जो तीन को थी, आगे देखिए, but is entitled, that is very important, but is entitled to compensation for the damage sustained by him through his failure to sing on this sixth night, यह बाद भी मैं आपको समझा दी, यहाँ पे manager के पास अधिकार है कि third को singer absent था, उसके बाद भी वो fourth, fifth, sixth में continue करा ले contract, लेकिन तीन तारिक का damage या compensation वो claim करेगा, इसका अधिकार manager का रहेगा, यह बात illustration के letter part में लिखी हुई है, ठीक, तो यह बातें conclude हो गई, अब एक चीज़ हमने यह भी कही, कि भाया यह जो दो दिन singer ने गाना गाया है, भले तीन को manager cancel कर दे उसका contract, लेकिन यह जो दो दिन गाना गाया है, इसका पैसा recover करने के लिए भी, entitled है singer, यह बातें भी आगे मिलेंगी, तो यह हमने 39 में illustration पड़ा, इसके बाद सीधे आ जाईए जरव 65, section 65 देखिए, 65 में illustration C or D, section 65 में illustration C or D देखिए, C, A, a singer contracts with B, the manager of a theater, to sing at his theater for two nights in every week during the next two months, and B, engages to pay her 100 rupees for each night performance, on the sixth night, A, willfully absence herself from the theater and B, in consequence, recents the contract, तीन को जैसे ही, third night को singer नहीं आया, manager ने क्या किया, contract cancel कर दिया, आगे लिखा है, B must pay A, for the five nights on which she had sung, जिन दिनों पे उसने गाना गाया है, उसके लिए payment मिलेगा singer को, यह बात यहाँ लिखी है, ठीक, D, देखिए, A contracts to sing for B, at a concert for thousand rupees, which are paid in advance, A is too ill to sing, A is not bound to make compensation to B for the loss of the profits, which B would have made, if A had been able to sing, but must refund to B thousand rupees, यह वो example जो मैंने आपको बताया, कि एक January का ही contract हुआ है, कि एक January को New Year पे आके आपको perform करना है, advance 1000 rupees दे दिये गए, लेकिन बिमारी के वज़े से singer गाना गाने नहीं आ पाता है, तो अब जो loss हुआ, manager का, वो compensate यह नहीं करेगा, किसका benefit मिल जाएगा, impossibility का, frustration of contract है, उसमें को advance amount singer ने ले रखा है, manager से 1000 रुपे का, वो उसको वापिस करना पड़ेगा, इसके बाद आजाएए 75 पे, section 75 में भी है, यह illustration, concept बाद में समझ लेंगे 75 का, पहले यह illustration समझ लेते हैं, ताकि फिर आभी आगे मैं पढ़ा हुआ, तो correlate हो जाएगा, 75 में illustration लेगे, लिखा है, same, A A singer contracts with B, the manager of a theater, to sing at his theater for two nights in every week during the next two months, and B engages to pay her 100 rupees for each night's performance, on the sixth night a willfully absence herself from the theater and B in consequence resents the contract, contract cancel कर देता है, manager, B is entitled to claim compensation for the damage which he has sustained through the non-fulfillment of the contract, अब 3 को singer नहीं आया, तो उसने आगे का पूरा contract cancel कर दिया, अब यह जो पूरा contract cancel हुआ, अभी हमने कौन से compensation की बात करी थी, 3 तारिक के compensation की, अगर theater manager allow करता है 4th, 5th, 6th को performance, लेकिन 3 को तो absent हुआ है, इस दिन का जो loss है, वो recover हो जाएगा, यह बात तो 39 में लिखी थी, लेक अगर theater manager ने cancel किया है, तो आगे का जो पूरा contract cancel हुआ, उसका compensation theater manager singer से लेगा, उसकी non-performance की वज़े से आगे का cancel कर रहा है, जो theater manager है, तो पूरा compensation वो वसू लेगा, यह बात 75 में लिखी है, I hope now the correlation is clear, तीन जगे same illustration है, अलग-अलग respect में समझाया गया है, उसे, so I hope that illustration is clear, pre में आता है, बहुत important है, जी, किसी भी state judiciary का exam आप देखेंगे, आपको बड़े आराम से यह illustration सवाल में मिलेगा, अंशिका का doubt है, अगर manager को as a compensation, fourth को allow करता है, सिंग करने के लिए, बड़ बाद में, fifth, sixth के मना कर दिया, तो, कैसे होगा मतलब, अंशिका बड़े अभी तो मैंने बताया आपको यह, fourth को allow कर दिया, fifth and sixth, मना थोड़ी ना कर सकता है, यह बात ही नहीं समझे, third को option है, theater के manager के पास, third को अगर singer नहीं आया है, तो option है manager के पास की पूरा contract cancel करे, third, fourth को अगर उसने allow कर दिया, यह बात तो बेटा, 39 के illustration मैं भी बताई ना मेंने, अगर उसने allow कर दिया एक बार, तो फिर थोड़ी ना cancel कर पाएगा, अगर fourth को गाना गाने दिया, तो fifth, sixth को manager cancel नहीं कर सकता, उसके right के बाहर है फिर वो चीज, वो मैंने उस context में बोला था, आपने एक यह doubt रखा था अभी, कि अगर fourth को गाना गाने आया singer, और fifth को फिर absent हो गया, अगर fifth को singer absent होता है, तो manager का दुबारा वो right आजाएगा, कि वो यहाँ cancel कर पाएगा, अधर वाइस थोड़ी ना करेगा, fourth को अगर manager ने allow किया है, तो अब वो आगे cancel नहीं कर सकता, वो situation ही नहीं होगी, बिल्कुल मोनिका, compensation मिलेगा, बात समझो, conflict कुछ नहीं है, भया cancel क्यों हो रहा है, manager की गलती से तो नहीं हो रहा, third को आपने छे दिन गाने का contract किया था ना, singer की गलती है ना, कि वो नहीं आया third को, manager का right वहाँ से arise हुआ ना, क्योंकि singer गाना गाने नहीं आया, इसी लिए manager का right arise हुआ ना, cancel करने का आपके fault की वजए से, तो अब अगर हम उसको cancel करने का right दे रहे हैं, तो compensate भी तो कराएगा, क्योंकि उस भाई ने तो 6 तारिक तक का contract किया है, उसकी तो वही गलती नहीं है ना, इसमें, उसने तो 6 nights का contract किया है, यह जो cancellation हो रहा है, यह आपके fault की वजए से हो रहा है, So this is about 65, और आगे का भी मैंने correlate करके anticipatory के साथ आपको यह बात बता दी है, So this is about actual breach और anticipatory breach और उसके जो illustration है, सिंगर वाला बहुत important है, that's the conclusion, तीनों provisions में जो illustration दिया है, उसका conclusion मैंने आपको यहां समझा दिया है, अब हम move कर रहे हैं एक दूसरे chapter की तरफ, अब देखो इदार आजो पहले एक बार यह देखते चलो कि क्या-क्या हमने पढ़ दिया है, सो देखो भाई, formation पूरा हो गया हमारा, फिर हम discharge में आये, performance पूरा पढ़ लिया, impossibility पढ़ लिया, agreement innovation पढ़ लिया, breach भी पढ़ लिया, breach में हमने दो चीज़ हैं पढ़ी, anticipatory breach और actual breach, अब क्या बचा है हमारा damages, इसकी बात करेंगे, यह remedy है क्योंकि, इसकी बात करेंगे, damages की बात अभी करते हैं, हना उसके पहले हमको पढ़ना है, एक separate chapter है Indian contract act में, that is chapter 5, जिसको हम कहते हैं quasi contract, वो इससे अलग है, discharge का part नहीं है, quasi contract, actually contract ही नहीं है, उसके पूरे concept को समझ लीजिए, कि यह है क्या, थोड़ा बहुत brief मैंने आपको पहले भी बताया था, ठीक, तो जो हमारा chapter 5 है, Indian contract act का, यह actually contract नहीं है, chapter 5 में किन चीज़ों की बात करी गई है, दो parties के बीच के relationship की बात करी गई है, बट यह जो relationship है, they are not contracts, contract नहीं है यह, तो फिर क्या है, resembles contract, क्या करते हैं यह, contract से create होने वाले relationship को resemble करते हैं, resembling contracts, exactly contract नहीं है, लेकिन contract की तरह है, resembling मतलब उसके जैसा, चीक है, so chapter 5 में कुछ ऐसे relationships की बात है, दो लोगों के बीच ऐसा relationship develop होता है, जो law से enforceable है, party को obligation, resemble हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि obligation है, और कैसा obligation है, legal obligation, legal obligation मतलब उसको आपके against enforce कराया जा सकता है, कराया जाएगा, लेकिन क्या वो contract है, the answer is no, contract नहीं है, अभी आप देखेंगे, जैसे अपन provision पढ़ना चलू करेंगे, तो आप एक बात समझेंगे, कि वहाँ contract का कोई न कोई element lacking है, कुछ न कुछ missing है, इसलिए वो strictly contract नहीं है, लेकिन उसके जैसे relationship है, इसलिए उनको legally binding किया गया है, तो ऐसे कौन से relationship है, इसलिए आप chapter का नाम देखिए, मैं आपको हमेशा कहता हूँ, कोई भी statute आपको पढ़ना है, अगर आपको वो overview समझ आगे है, तो provision समझने में मुश्किल नहीं होती है, प्रोविजन समझने में मुश्किल बस इसलिए होती है, क्योंकि हमने उसके context को ही नहीं समझा, same problem आपके सांट TPA और NI में भी है, जिसके लिए आप पागल हो रहे हैं, हमेरे हार वीडियो के comment में मैं नहीं देखा है, कि जब तक contract नहीं पढ़ा थे, तो तक आप contract के रहे थे, अभी आपके रहे हैं TPA और NI, और the same problem is there as well, मैं बता रहा हूँ न, क्योंकि context ही नहीं पता हमें किस बारे में बात चल रही है, इसलिए बस समझने में समस्य होती है, otherwise इतना मेरा विश्वास है, आप लोगों में, कि आप इतने competent हैं कि आप provision पढ़के आप meaning समझ पाएं, बस आपको ये context समझने आता, इसलिए थोड़ी सी problem होती है, ठीक, सो भाई ये ऐसे relations हैं जो contract नहीं है, लेकिन contract की तरह ही binding है, देखिए 68, चेप्टर का नाम देखिए, इसलिए मैं कहता हूँ नहीं, वो सब important है, चेप्टर का नाम, section का head note, वहीं से आधी चीज़ें clear हो जाती है, चेप्टर का नाम क्या है, of certain relations, resembling those created by contracts, contract के से जो relationship create होता है, उसी को resemble करने वाले कुछ relationships की बात हम इस चेप्टर में करेंगे, 68 बात करता है, claim for necessary supply to a person incapable of contracting or on his account, ये किन लोगों पर applicable है, minor के साथ अपन ने इसको पढ़ लिया था, अगर आपने किसी ऐसे वेक्ति को necessary supply करी है, जो खुद competent नहीं है, contract में enter होने के लिए, आप क्योंकि वो वेक्ति incompetent declared है, तो valid contract force में आएगा क्या नहीं, लेकिन फिर भी य 60 एक binding obligation देता है, जैसे अगर किसी वेक्ति ने minor को necessary education, health, इन चीजों से related कोई चीज सप्लाय करी है, पैसा दिया है, तो वो legally recoverable है, भले ही वो binding contract नहीं है, क्योंकि minor is not competent to enter into contract, या person of unsound mind को भी आपने ऐसी चीज़न सप्लाय करी है, तो वो भी contract valid नहीं होगा, क्योंकि competent नहीं है, person of unsound mind, लेकिन अगर आपने necessary supply करी है, उसे आप reimburse कर सकते हैं, minor या person of unsound mind की property से, उसकी property से आप पैसा recover कर सकते हैं, estate से recover कर सकते हैं, ये बात 68 आपको बताता है, इसलिए 68 को हम कह रहे हैं, relationship which resembles contract, exact contract नहीं है, क्यों नहीं है, party competent नहीं है, लेकिन क्योंकि आपने उसकी जरूरत का समान उसको दिया है, आप legally recover उसको कर सकते हैं, that's what section 68 is, इसके बाद आईए 69, reimbursement of person paying money due by another in payment of which he is interested, इसकी दरह language समझेगा, थोड़ी सी complex है, but जैसे ही illustration से उसको समझेंगे, you will get it, यहां लिखा है, a person who is interested in the payment of money, एक person है, जो interested है, money के payment में, which another is bound by law to pay, लेकिन उसको pay करने के लिए bound कोई दूसरा वक्ती है, एक वक्ती है, जो payment में interested है, और एक वक्ती है, जो legally bound है, उस payment को करने के लिए, and who therefore pays it is entitled to be reimbursed by the other, समझ लीजे एक illustration से, एक है landlord, इस landlord ने tenant को अपना घर किराए पे दिया, यह घर है, landlord ने tenant को rent पे दिया है, रहने के लिए, अच्छा, rent का agreement होता है, तो generally उसमें क्या होता है, electricity और water charges जो है, वो tenant पे करेगा, लेकिन अगर मान लेजिए, कोई property tax वगेरा भरना है इस घर का, तो अगर parties ने expressly agree किया है, तब तो ठीक है, अगर यह agree कर लिया कि tenant भरेगा property tax भी, तब तो ठीक है, लेकिन generally क्या होता है, कि property tax, municipal tax वगेरा जो भी होता है, वो कौन पे करता है, landlord, छीक है, generally कौन पे करता है, landlord, तो अगर मान लेजिए, इस वक्ती ने, टीने, टेने ने, किराय पे यह घर लिया है, उसने lease करी है, एक साल की, दो साल की lease, या 11 मेने का rent agreement इसने कर रखा है, landlord के साथ, अब मान लेजिए इस घर का property tax का payment बकाया है, काफी time से area चल रहा है, सरकार ने, जो municipal corporations होती है, उसने मान लेजिए, इस घर पे एक notice लगा दिया, इसने किराय पे ले लिया है, एक जनवरी से इसका agreement चालू हो गया, किराय पे ले लिया, मार्च में, मार्च में ये notice आता है, इसकी tenancy कब तक है, December तक है, मान लीजी, इसने जो agreement किया है, वो January से December तक का किया है, और मार्च में एक legal notice आता है, इस property के regarding, कि क्योंकि इसका property tax जमा नहीं हुआ है, इसलिए इस property को seize कर लेगी सरकार, अगर अगले 15 दिन में एक notice आता है, इसके पास, कि अगले 15 दिन में अगर payment नहीं हुआ इस property tax का, तो यह property seize कर ली जाएगी by the government, अब देखो भाई, एक बात समझना, property tax pay करने के लिए, legally bound कौन है, तो bound है कौन हमारा, landlord, यह कौन है, person who is bound by law, to pay, यह bound है, इस payment में interest किसका affect हो रहा है, अगर यह property tax pay नहीं हुआ, और अगर सरकार इस property को seize कर लेगी, तो tenancy किसकी terminate होगी, इसकी, भाई इसने तो tenancy साल भर की कर रखी है, interest किसका impact होगा, tenant का, so he is the person who is interested in the payment, payment में interested कौन है, tenant interested है, tenant का interest impact होगा अगर यह property tax pay नहीं हुआ, so payment में interested कौन है, tenant, legally bound कौन है, landlord, ऐसे situation में, अगर यह tenant pay कर देता है, तो tenant is entitled to recover it from the landlord, यह legally या lawfully landlord से recover करेगा, भले इन नोनों के बीच में, there is no express contract, कोई contract हुआ ही नहीं है, इस बात का, कि property tax pay करनी है, इसका कोई contract नहीं है, लेकिन क्योंकि bound landlord है, but interest impact tenant का हो रहा है, अगर tenant पे कर देगा, तो he'll be able to recover it, that's what 69 says, अब उसकी language को पढ़िये, तो he'll get the whole story, यहा लिखा है, a person who is interested in the payment of money, that is T, which another is bound by law to pay, who is that another, landlord is the another, and who therefore pays it, अगर tenant इसको पे कर देता है, is entitled to be reimbursed by the other, in that case tenant is entitled to get it back, ठीक, I hope that is clear, तो there was no contract, still there is a legal obligation of the landlord, कि उसको उसे वापस payment करना पढ़ेगा, शर्त यह है, जिस वक्ती न पेमेंट किया है, उसका interest होना चाहिए payment में, और यहाँ बिल्कुल उसका interest है, I hope you got this, yes लिखके बता दो भाई एक बार, अगर समझ आ गया है तो, समझ में आ गया है तो एक बार yes लिखके बता दो, तो confirm हो जाया मुझे, आया भाई, और राइट, चलिए, 70 देखिए obligation of person enjoying benefit of non-gratuitous art, अब ऐसे लोगों की बात चल रही है, यह बिल्कुल quasi contract में आएगा बिटा साब, क्योंकि there is no express contract, 68 से लेके 72 तक सबकुछ quasi contract है, 70 देखिए obligation of person enjoying benefit of non-gratuitous art, where a person lawfully does anything for another person or delivers anything to him, not intended to do so gratuitously and such other person enjoys the benefit thereof, the letter is bound to make compensation to the former in respect of or to restore the thing, so done or delivered, देखिए जहां पे भी कोई चीज़ आपको offer करे गई है या आपके लिए रखी गई है और जिस वट्ती ने वो offer करा है, जिसने वो रखा है उसका इंट्रे ओ या उसका view gratuitously करने का नहीं है, gratuitous मतलब free, hookat में देने का उसका कोई intention नहीं है, अगर आपने उन services को या goods को avail कर लिया तो आप bound हैं उसका payment करने के लिए, भले as such कोई contract आपका उसके साथ ना हूँ, लेकिन किसी वक्ती ने कोई चीज या कोई services आपको offer करी है, और वहाँ उसका intention gratuitously करने का नहीं है, gratuitously करने का नहीं है, इसका मतलब पैसे लेने का interest है, जैसे माली जी आपने एक hotel के room में check-in किया, अब वहाँ पे एक छोटा सा refrigerator रखा है, जिसमें बहुत imported drinks और chocolates रखी हुई है, आपने निकाल के वो chocolate खाली, तो you are bound to pay, वहाँ clear intention होता है, gratuitously ना देने का, क्योंकि आपने देखा होगा, generally वहाँ पे एक price list भी साथ में रुदी होती है, कि क्या चीज कितने की है, this is to be shown before the court कि, gratuitously करने का intention नहीं था, अब जैसे मैं आपको YouTube पर पढ़ा रहा हूँ, तो यहाँ मेरा gratuitous interest है, कि भाई मैं free महीं पढ़ा रहा हूँ, यहाँ मेरा कोई पैसे लेने का interest नहीं है, अब मैं आपसे नहीं कह सकता कि चलो बेटा, crash course हो गया, MPCJ का, तो जो आपने इधर उधर crash course purchase कर रखेते, paid वाले, उत्ता पैसा मेर को भी ला दू, यह मैं नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ मेरा interest ही gratuitous नहीं है, लेकिन आप पहले कि आप पर जाके course purchase करते हैं, तो that is gratuitous, तो वो depend करता है, जैसे आपने देखा होगा, malls बगेरा में आप जाते हैं, कोई नहीं चीज आती है, माली जी कोई नहीं drink launch होई है, तो वो simple pack देते हैं, free, रखे होते हैं, you can avail that, तो it is to be shown कि interest gratuitous नहीं था, in that case payment होगी, illustration आता है pre में, कि grains का bag, एक व्यक्ति, एक merchant व्यक्ति के घर के बाहर छोड़ जाता है, वो उन grains को use कर लेता है, अगर वो use कर लेता है, तो bound है पे करने के लिए, तो कि वो merchant है, ट्रेड मैं है, तो उसका intention gratuitous नहीं होगा, I hope you are getting this, so 70 कहता है, जहां व्यक्ति का interest gratuitously करने का नहीं है, उसका intention free में देने का नहीं है, तो वहाँ आपको पे करना पड़ेगा, ठीक, सौरब इसके लिए भी एक बार प्लीज बड़ा given number पे message जाल दो, या call कर लो, तो रिजॉल्व डिस क्वेरी है ना, आप में अगर ऐसा कुछ आ रहा है, suspicious activity और anything like that, एक बार आप connect करोगे, matter solve हो जाएगा, ठीक है, फोन कर लो, बाइचंस call connect ना हो, तो WhatsApp पे message जाल दो, same number पे, यही जो number चल रहा है, इस पे आप WhatsApp डाल दो, युल्ट अ कॉल बाक from the team, and they'll resolve this problem, चलिए, इसके बाद आईए, 71 पे, responsibility of finder of goods, very important, प्री में पूछा जाने वाला, इस particular chapter से, सबसे जादा बार पूछा जाने वाला, section number है, finder of goods की responsibility, कहां दी हुई है, यह आप से पूछा जाएगा, section number, याद रखना 71, a person who finds goods, belonging to another, and takes them into his custody, किसी और के goods, अगर आपको मिल जाते हैं, और आप उसको अपनी custody में ले लेते हैं, तो आपकी वैसी ही responsibility है, जैसी एक बेली की होती है, अभी बेल्मेंट पढ़ेंगे, तो आपको समझ आएगा, normal responsibility होती है, finder of goods की भी, आप सड़क पे जा रहे हैं, किसी का mobile phone पढ़ा मिला, आपने उसको उठा लिया, उठा लिया तो आप उसको use नहीं कर सकते, otherwise IPC में criminal misappropriation हो जाएगा, तो अगर आपने किसी और वैक्ती का mobile phone सड़क पढ़ा मिला, उठा लिया, तो आपकी पहली responsibility यह है, कि आप उन goods की वैसे ही care करें, जैसे आप अपने goods की करते हैं, और rightful owner को ढूँने की कोशिश करें, reasonable efforts करें, और उस goods को वापस करें, that is your responsibility, तो यह बात बताई गई है, 71 में section number बहुत important है भाई इदर, इसके बाद आई है 72 liability of person to whom, money is paid, और thing delivered by mistake और under coercion, coercion के अंडर या गलती से आपको कोई चीज deliver हो गई है, या पैसा आगया है आपके पास, आप उसको use नहीं कर सकते हैं, आपको वापस करना है, compensate करना पड़ेगा, जैसे मान लीजे, Amazon से आपके पड़ोसी ने, एक कोई goods मंगाए, वो parcel Amazon का delivery boy, गलती से आपको deliver कर दिया, मान लीजे, पहले से paid था, already paid था, तो वो गलती से अगर delivery boy आपको deliver कर देता है, आप उसको receive कर लेते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि अब हमारे पास आगया, तो हम ही इस्तेमाल करेंगे, आपकी duty है उसे वापिस करने की, अगर आपने उसको appropriate कर लिया, अपने लिए इस्तेमाल कर लिया, तो you'll have to compensate the rightful person, जिसका actually parcel था, उसको आपको compensate करना पड़ेगा, मान लिजे, आपके पड़ोसी ने सुई की है, जुमाटो से कुछ dish order करी, और गलती से वेक्ति आपको deliver कर गया, तो निप्टा मत देना, और अगर आपने निप्टा दी है वो dish, तो पैसे देने पड़ेंगे, जिसने actually order किया था, भले आप दुनों के बीच कोई contract नहीं है, still you are bound under section 72, एसे कई बार गलती से account में पैसे credit हो जाते हैं, कभी आप में से किसी के साथ ऐसा हुओ है, गलती से account में पैसे आ गये, एक आध दिन में वो वापस भी चले जाते हैं, लेकिन जितना time वो आपके account में रहे, आपने सोचा कि अरे बढ़िया किसी के पैसे हमारे पास आ गए हैं और हम उसको उड़ा दें अगर आपने वो पैसे खर्च कर दिये तो आपको compensate करना पड़ेगा वापिस आपको देने पड़ेंगे rightful owner को ये लिखा है 72 में भले कोई contract ना हो आपके उसके बीच still you are bound to pay that amount है ना ऐसा मेरे साथ एक बार हो चुका है कि मेरे account में गलती से कोई amount credit हो गया था and when I was pursuing law graduation and I was staying in university hostel है ना जैसा कि आप सब जानते हैं मैंने अपना law graduation BHEU से किया है बनारा सिंदू university और three years law में ने वहां से किया है तो तीन साल I was staying in the hostel और मैं शायद first year में ही था अपने graduation के Saturday का दिन था और शाम को 4-5-6 बजे के around मेरे account में गलती से एक amount आ गया ठीक ठाक उस समय के हिसाब से था because I have done my graduation in 2013 I completed my graduation आस से 10 साल पहले 10 से भी जादा so उस समय पांच-छे हजार रुपे मेरे account में आये थे which was a very substantive amount for us being a student 6,000 बिना बाद के आपके account में आ जाएं imagine करके देखिए आप university के boys hostel में रहते हैं और बिना बाद के आपके account में पांच-छे हजार Saturday की शाम को आ जाएं और ये बात आप अपने इनमेट्स से शेयर कर लें कि भाई फोकट के 5000 आ गए हैं तो आप स्थिती समझ रहे हैं मेरी क्या हुई होगी उस समय जान लेने मेठी थी जनता कि भाई साब आस तो Saturday मनेगा पट क्योंकि law entrance में मेरी ओल इंडिया 47 रांग थी और मैंने उसके पहले entrance के लिए law ठिक ठक पढ़ रखा था जिसमें contract was an essential part तो मैंने section 72 पहले से पढ़ रखा थी इसलिए मैंने खुद को भी समझाया और अपने साथियों को भी समझाया कि बटा आज तो आपने score देंगे फिर मंडे को मैं legally bound हूँ इसे वापिस करने के लिए फिर जहां से भी गलती से credit हुआ है bank employee से हो गया होगा जहां भी मेरा account था by mistake तो मैंने खुद को भी समझाया और अपने साथ वालियों को भी इसलिए मैं कहता हूँ जीवन में पढ़ाई जरूरी not just to crack an exam उसके अलावा भी law बहुत जरूरी है लेकिन आप पता नहीं क्यों इस बात को समझने कोई तायार हुई है आपको रोज strategy और motivation ही चाहिए होता है बस concept नहीं पढ़ना चाहते हैं आप आप क्या चाहते हैं रोज strategy 15 day strategy 7 day strategy 3 day strategy भी चाहिए रहे भाई आपको अन सातियर म ने बढ़ाई करी नहीं है तो मैं चाहिए 3 day strategy रोज इनको motivation चाहिए पता नहीं कितने motivation की जरूरत है भारत में मैं समझ नहीं पाता हूँ आजकल आपने देखा होगा controversy चल रही है motivational speakers की मुझे तो वह business ही नहीं समझ आया मैंने भगवान के समाझ तक किसी motivator motivational speaker की speech नहीं सुनी वह आगर आप अपना effort daily basis पर कर रहे हैं that is the best thing to motivate yourself खुद को motivate कभी-कभी होता है ऐसा when you need someone to talk तो वह कोई भी हो सकता है आपका दोस्त हो सकता आपका family member हो सकता आपका mentor हो सकता आपका किसी से भी बात कर नहीं है तो यह जो motivation और strategy की भूख आप लोगों के अंदर है और concept की वि है ना पता निक कहां जा रहे हैं आप किस दिशा में आप जा रहे हैं you have to think on this have to think on this इसलिए भाई मैंने तो entrance से पढ़ाई करता आ रहा हूं मैं concept की पढ़ता आ रहा हूं तो वो जीवन में हमेशा काम आया है उस दिन भी काम आया था section 72 चलिए इस बारे में भी मतब एक separate series start करने वाला हूं वहर भी वोट्ट बी टॉपिंग अधर पढ़ाई नहीं जहां एसी चीजों पर अपने बात करें को कि देखो आईगे एक पात मेरे समझ में आई है कि ना अच्छा पढ़ा के आपको को शायद वो चीजें ना मिलें वैसा आउटकम ना मिलें यह मेरे समझ आ गया है पिछले काफी टाइम से आप इस चैनल को देखोगे बहुत सारे मतब यह सब्सक्राइब यह साल पहले यूपी के लिए भी पढ़ाया उसके पहले भी पढ़ाया वहाद अच्छा अच्छा चीज चालू करूंगा मैं जो सिर्फ मोटिवेशन होगी तो मैं आपको पहले ही बहुत कर दो कि सिर्फ उस से किसी का भला नहीं होगा यह शुड़ ब्लेंड 90% effort 10% motivation and strategy that's how it should be और बहुत extreme तो 70-30 इस से ज्यादा नहीं हो सकता proportion आपने क्या कर लिया उल्टा कर लिया strategy motivation चाहिए 80% effort है आपका 20 पस यहां गाड़ी उतर जाती है tracks से that's the problem और देखो content देने वाला तो जो आप मंगोगे देगा आप जहर खाना चालू कर दोगे लोग जहर बेचना चालू कर देंगे अच्छी पैकिंग में लोग खाओ भी की रा है क्योंकि आपको चाहिए तो इस नोट आलवेज दी फॉल्ट अफ्व दी अधर परस जो यह सब चीजे कर रहे हैं इस नोट बेर फॉल्ट इस यौर फॉल्ट बिकस्यूर कंजूमिंग अट नोवन एस आप कंजूम कर रहे हो सब को चीक है यह गलती आपकी है आप जो जंडा उठा के खड़े हो जा किसी और की रांग का गए इससे बिल्कुल गारेंटे इस बात की मेरे बहुत सारे बच्चे सेलेट हुआ हैं पिशले चार साल में इससे बिल्कुल यह शॉरेंस आपको नहीं दे सकता मैं कि आप भी हो जाओगे अगर आप उतना एफर्ट करोगे जितना उनने किया था तो ह हो पाहोगे अधरवारिस कुछ नहीं हो पाएगा आपका आप ऐसे भी स्ट्राटिजी की वीडियो देखते रहे जाओगे चलिए क्यार सो दाट्स अबाउट क्वाजी कॉंट्राट अब अपन आगे बढ़ते हैं हमारे डैमेजेज या कॉंपनसेशन की तरफ आ जाईए त तो दाट्स दे निक्स तेंग कॉंपनसेशन और डैमेजेज सो ब्रीच का एक कंसिक्वेंस है क्योंकि ब्रीच से भी हम दिस्चार्ज तो दे रहे हैं पार्टीज को पार्टीज का कंट्राक्ट्ट्र रेलेशन्शिप तो खातम हो रहा है ब्रीच से भी लेकिन अगर ऐसे ह छोड़ दिया जाए ब्रीच के बाद व्यक्ति को अगर व्यक्ति को ब्रीच के बाद ऐसे ही छोड़ दिया जाए तो फिर तो यह पूरा कारेकरम जो रचा गया है इंडियन कंट्राक्ट अट का इसका परपजी फोर्पीट हो गया इसी लिए रेमेडी है उसके लिए जिसक यह जो डामेज पे होने हैं इसको पे करने के लिए दो सवालों के जवाब चाहिए होते हैं अलग अलग काटेगरी में यह डिवाइड होगा अभी से कह रहा यह फ्री क्राश कोर्स इस फार बेटर दन पेड पोर्स हों क्यू फॉर इस कॉंप्लिमेंट वही प्रोब्लम वही ना कि संतक्व्त चाहिए है कोर्स नहीं चाहिए बाद समझना यह जो होते हैं कॉंट्राइक में दो थारीके से टॉट में सिर्फ और सिर्फ अनलिक्विडिटेट डामेज होते हैं अनलिक्विडिटेट मतलब जिसको पहले से डिसाइड नहीं किया गया है जब डिस्प्यूट होगा जब राइट का वोईलेशन होगा मैटर कोट के पास जाएगा and the court will determine the amount of damage. That's unliquidated damages. टॉट में हमेशा unliquidated और पहले से decide थोड़ी करेंगे. मैंने एक प्रमाईस लिया, अब यह हम अभी थोड़ी decide करते हैं कि मेरा पलव सी nuisance करेगा, उस nuisance से में disturb होँगा और compensation यह पहले से होता रही है. इसलिए वहाँ scoping नहीं है. टॉट में इसलिए damages कैसे होते हैं हमेशा unliquidated लेकिन अगर मैं बात करूँ contract की क्यूंकि दो parties willingly agree करते हैं इस relationship को create करते हैं इधर पर possibility है damages के liquidated होने की तो damages दो तरीके के होते हैं liquidated और एक unliquidated दोनों तरीके के damages यहां हो सकते हैं contract में अपन contract की बात कर रहे हैं तो liquidated unliquidated दोनों liquidated मतलग stipulated stipulated या फिर specified already specified कर लिया है जिसने parties ने parties ने already specified कर लिया है कि भाई कितना amount देंगे breach के case में मैंने और आपने contract किया आपकी गाड़ी खरीद रहूं पांच लाख रुपे में हमने contract में ही ये बात लिख लिए कि अगर किसी ने भी breach किया आपने या मैंने तो अग्रिवड पार्टी को एक लाख रुपे दिये जाएंगे as compensation पांच लाख का हमने contract किया आपकी गाड़ी मुझे खरीदनी है उस contract के तहत हमने उसी में ये लिख लिया कि भाई अगर हम दोनों में से किसी ने भी अपने obligation का breach किया तो वो सामने वाली पार्टी को एक लाख रुपे आस compensation प्रवाइड करेगा इसको हम कहते हैं liquidated, stipulated या specified तो ये एक हो सकता है इसके regarding जो पूरा principle है वो हमारा section चोहतर है इसकी अभी मैं बाद में बात करूंगा liquidated की इसके अलावा unliquidated जहां party ने कोई amount stipulate नहीं किया, specify नहीं किया या mention नहीं किया हमने बस contract कर लिया मैंने और आपने बस contract कर लिया कि मैं आपको पढ़ाऊंगा, आप मुझे fees pay करेंगे, चीक है, अब हमने ये तो लिखा नहीं कि अगर breach किया दोनों में से किसी ने तो क्या compensation होगा, तो जब भी breach किया जाएगा, चाहे आप करें या मैं करें, दूसरी party court जाएगी, now the court will determine the damages of amount of compensation which is to be paid, it will be decided by the court, court जब decide करता है, that is, unliquidated पहले से specified नहीं थे, जब matter सामने जाएगा, court के तब decide होगा, अब एक बात समझना, इस unliquidated damage को decide करने के लिए, दो चीजें basically decide होनी है, क्या है वो दो बात है, उनको समझ लेंगे तो 73 और इस से related case वे सब समझ आ जाएगा, एक इस बात सबसे जरूरी, unliquidated के case में, जब court के पास मामला आया है, और court को amount of damage determine करना है, दो सवालों के जवाब court को चाहिए, पहला, किस हद तक, किस consequence तक compensate करवाना है, इसको हम कहते हैं, remoteness, सबसे पहले क्या determine करेंगे, कि contract के breach से multiple consequences हो सकते हैं, कहां तक libel है party, जैसे for example, जिएगा, अभी इस year ही ऐसा हुआ था, कि 36 गड़ सिविल जज का examination था, सुभा की timing थी, मेरे खाल, if I am not wrong, 9.30 in the morning was the reporting time, something like that, अब बच्चे भी अलगी हो, जैसा मैंने अभी बताया, aspirants अलगी हैं आज कल के, motivation और strategy वाले बच्चे हैं, तो ये reservation भी ऐसा कराते हैं, और इतना ज्यादा विश्वास है इन इंडियन railway पे, कि बच्चों ने reservation कराए ऐसी train के, जिससे वो exam वाले दिन ही सुभा पहुँच रहे थे, उस शहर जहां इनका exam है, माल लीजे साड़े नौ बज़े रिपोर्टिं पहुचने का buyer train, जब आपने train में reservation कराया है, अपनी seat book की है, आपनी contract किया है railway के साथ, और railway आपको specified time के पहुचाएगा, 6 बज़े अगर उसका arrival है राइपुर, तो 6 बज़े आपको पहुचाना है, 6 बज़े आप नहीं पहुचे, train लेट हो गई, अब ठीक है, वो एक already section 55 भी पढ़ लिया है न, stipulated time compensation आप ले सकते हैं, तो compensation ले तो सकते हैं कैसे, एक सवाल जहां पे भी breach का होता है, जब भी breach होता है contract का, तो एक सवाल यह होता है कि किस हद तक applicable है, अब माल लेजे railway ने जो आपको समय पे नहीं पहुचाया, उसके बहुत सारे consequences है inner chain, सबसे प तो इसके लिए, अब उस train में और भी बहुत सारे लोग travel कर रहे थे, जो XYZ reason से उस place पे जा रहे थे, है न, कुछ हमारी team के members भी उस train में travel करके जा रहे थे, क्योंकि उन्हें promotional activities करनी थी, exam center के बाहर, उनका purpose अलग था, कोई और जा रहा था, जिसकी शादी तय होनी थी, वो breach हुआ, आप इसके multiple consequences हो सकते हैं, बहुत सारे consequences हो सकते हैं, सबसे पहला तो यही कि आप exam में appear नहीं हो पाए, आप exam में appear नहीं हो पाए, इस वज़े से आप अगले कुछ समय और विरोजगार रहेंगे, आपकी नौकरी नहीं लगी, आपकी नहीं लगी, तो क्या उसके लि salary मिल जाती, तो क्या आप railway से compensation में salary ले लेंगे, और retire होते तो pension मिलती, क्या वो भी देने के लिए liable है, या फिर आपकी सरकारी नौकरी लग जाती है, आप जजज बन जाते, आप शादी करते तो आप दहेज भी लेते, आपने तो क्योंकि गाड़ी का color तक सोच रखा है, ह एक्सपेक्ट करते हैं कि वो आपको कम फीस में पढ़ाएं, आपधरी में पढ़ाएं, इसको कहते हैं हाइपोक्रसी, है न, हमें तो सरकारी permanent salary चाहिए, और जो हमें पढ़ा रहे हैं, उनसे आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो पैसा ना दे, है न, जबकि फीस देने वाल सहेज भी चला गया, salary चली ज़िए जिन्दगी भर की, यह भी एक probability है न, यह भी consequence तो उसी का है, यह भी उसी का, तो ऐसे न, किसी भी breach के unlimited consequences हो सकते हैं, पता नहीं कितने consequences हो जाएं, इस चीज के, जैसे माल लीजिए, मुझे एक नए camera की जरूरत है, जिससे मुझे अपनी classes conduct कर रही है, अब मैंने एक vendor को order दिया, भहिया, तू camera दे देना यार, इस दिन पर, अब वो camera उस दिन लेके नहीं आता है, जो date के side हुई, उसकी वजह से मेरा एक important crash course चूट गया है, मैंने एक paid course चला रखा था, वो मैं deliver नहीं कर पाया, या माल लो, YouTube पे मुझे sessions लेने थे, और वो मैं इस purpose से ले रहा था, कि भाई ये sessions मेरे होंगे, इसको देख के student paid courses में convert होंगे, तो मेरे वो sessions impact हो गया, there is a possibility कि कुछ admissions उससे होते हैं, मुझे कुछ revenue मिलता, कुछ मेरा profit बनता, तो क्या मैं उस vendor से किस हद तक loss expect करूँ, किस हद तक वो liable होगा, इसको कहते हैं remoteness, कि आपने breach किया, उसका एक consequence, एक और ऐसे करते करते multiple consequence होंगे, तो सबसे पहले court को ये remoteness decide करनी होती है, कि आगर हमें compensate कराना है breach का, तो किस हद तक हमें compensate करवाना है, इसको ना proximity भी कहते हैं, अगर आपने law of thought पढ़ा हो, तो वहाँ ये principle काफी important होता है, क्योंकि negligence की cases जो हो होता है कि भाई, आपके negligence की वजए से अगर कोई नुकसान हुआ है, तो आप किस हद तक liable है, क्योंकि connection अगर आप देखें, तो direct indirect connection सारे अगर आपन देखें, तो लंबा जा सकता ये खेल, बहुत लंबा, तो क्या हर चीज के लिए वो विक्ति liable है, जिसने contract का breach किया है, the answer is no, आप prudence से सोचेंगे, logical दिमाग लगा के सोचेंगे, आपको खोद ये बात समझ में आएगी, कि the answer is no, ऐसा नहीं हो सका, multiple, अमदल, unlimited consequences के लिए कोई liable थोड़ी होगा, तो सबसे पहले हमको देखनी होती है, हमको answer करना होता है, इस remoteness के regarding, सबसे पहले court को ये देखना होता है, unliquidated damage देते समय, कि किन-किन consequences के लिए हमें liable करना है, और उसके बाद आप क्या decide करते है, quantum, क्या decide करते है, quantum, quantum मतलब पैसा कितना देना है, कितना amount देना है, that's quantum, बात समझ रहे हैं, दो अलग सवालों के जबाब चाहिए court को, पहला ये कि किस-किस consequence के लिए आप liable हैं, और एक particular consequence की आप exam नहीं दे पाए, उसको quantify कैसे करेंगे, monetary term में, कैसे पैसे में convert किया जाएगा, that's the second question, so these two questions are to be decided by the court, while granting unliquidated damages, इनका जो जवाब है, वो section 73 में दिया गया, Indian contract act के, और ये जो कहानी पूरी Indian contract act में रची गई है, ये भी एक case के द्वारा ही रची गई है, अगर आप में से कोई comment में कैस का नाम बता दे, तो मज़ा आ जाएगा, मैं समझ जाओंगा कि आप सिर्फ motivation और strategy वाले नहीं है, आप पढ़ते भी, case का नाम बताओ भाई, 73 किस पे based है, बहुत ही landmark case है, इसके बिना damages होता ही नहीं, pre में भी कई बार पूछाया चुका है यह case, और यहीं पर इन चीजों को discuss किया था, कोट ने, जो मैं आपको बता रहा हूँ, that the court has to decide कि कि किस consequence तक के लिए आप liable होंगे, है ना, किस का नाम बताओ भाई, तुब आगे बड़ें, कोई बता सकता है, case का नाम, damages से related, बहुत important और landmark judgment है, चलिए, Headley versus Bexandale, cases, Headley versus Bexandale, spelling क्या है, case, Bexandale, that's the case, 1854, citation याद करना जरूरी नहीं है, पहले भी इसके बारे में बात की है, मैं सिर्फ इसलिए mention कर देता हूँ, कि by chance आपको फर्दर इस पर पढ़ना है, facts जानने है, चीज़ें समझनी है, तो आपके पास reference के लिए रहे हैं, so that you can read it later on, search वर्ज करके, detail में अगर आप पढ़ना चाहें, तो आप पढ़ सकते हैं, यह बहुत ही landmark case है, इसी पर based है, Indian Contract Act का section 73, of the Indian Contract Act, ठीक है, आप देखिए, हिटले वर्स वेक्जंडेल में होता क्या है, एक mil होती है, जहाँ manufacturing का काम होता है, उस mil का एक particular machinery खराब हो जाती है, उसका एक part खराब हो जाता है, और वो machinery जब खराब होती है, और जिससे production हो रहा था, तो इस mil का contract होता है, ट्रांसपोर्टर के साथ, कि भईया, तुम्हें यह machinery लेके, एक particular destination पे जाना है, ठीक, समय भी decide हुआ था, और यह आपको लेके जाना था, होता यह है, कि यह जो ट्रांसपोर्टर है, यह उस machine को deliver करने में समय ज़्यादा लगा देता है, काफी ज़्यादा समय यह ले लेता है, अब क्योंकि ज़्यादा समय ले लिया, तो वापस repair होके आने में समय ज़्यादा लगा, इस वज़े से मिल को unreasonable time तक बंद रखना पड़ा, एक तो expected time पहले से था, कि आब इतने दिन के लिए जा रही है, तो बंद रहेगी, लेकिन क्योंकि ट्रांसपोर्टर ने इसको delay कर दिया, इस वज़े से कुछ additional days पे भी वो मिल बंद रही, अब क्योंकि मिल बंद रही, production न Now, एक suit file करती है, ये मिल, ये company, किस के against, उस transporter के against, कि भाया, तुमने ये delay किया है, जो की जरूरत से जाधा delay था, and that was your fault, इस वज़े से जो हम profit कमते इस दौरान, क्योंकि आपने delay किया, इस वज़े से हमारी मिल बंद रही, और हम manufacturing नहीं कर पाए, तो profit impact हुआ है, उसको damage मा करती है, that was that, these were the facts of headlay versus backzendale, और इसमें होता क्या है, end में, court ये decide करता है, कि भाई देखिये, जो losses के लिए liable है, वो party जिसने breach किया है, वो सिर्फ उन losses के लिए liable है, जो ordinary course of nature में arise हुए, ordinary course of business में, जो arise हुए है, सिर्फ उसके लिए है, इसके अलावा, अगर कोई special damage होता ह है, तो वो special damage आपको नहीं मिलेगा, वो सिर्फ तब मिलेगा, जब इसकी जानकारी contract करते समय दी गई हूँ, court ने इस case में held किया, कि ठीक है, आपकी वो machinery खराब हुए, आपने दिया, तो वो जो transporter है, उसके part पे हम ये नहीं कर सकते कि उसे ये बात पता हो कि इस वज़े से मिल बंद है, there may be a possibility कि आपके पास दूसरी चीज़ हो, part एक खराब हो गया, मिल थोड़ी बंद हो जाए कि उस वज़े से, तो court ने कहा भईया, ये तो इस presumption पे फिज़े की दूसरा होगा, part आप उससे चला होगे, इस वक्ति को तो जानकारी transporter को आपने expressly ये तो बताया नहीं था कि भईया, इस बज़े से हमारी मिल बंद है, ऐसे cases में वो जो profit है, इसका damage पे नहीं होगा, सिर्फ उतना damage पे करेगा, वो transporter जो ordinary course of business में होता है, यहां से दो principle लेट डाउन होते हैं, उनको ज़रा समझेगा, with example मैं आपको ये बात समझाता हूँ, तो यहां से एक चीज ये arise हुई, कि जो damages होंगे, हेडले वर्सेज बिकसंडेल में भी यही चीज थी, और 73 भी इसी की बात करता है, कि भाई, एक तो आपको damage कौन सा मिलेगा, जो ordinary course of business में होता है, regular course of business में जो loss होता, वो, उसको हम क्या कहते हैं, देखो अब मैं जा रहा हूँ, damages के classification पे, तो उसको हम कहते हैं, general damages, क्या कहते हैं, general damages, general damages क्या होते हैं, जो ordinary course of business में किसी का नुकसान होता है, वो general damage, इसके अलावा कुछ extraordinary हो रहा है, तो उसको क्या कहते हैं, special damage, उसको क्या कहते हैं, special damage, और एक बात ध्यान रखना, ये special damage, तभी पेबल होते हैं, जब contract में enter होते समय पार्टीज को इसका knowledge हो कि हमारे breach से ये consequence भी हो सकता है इस बात की जानकारी होनी चाहिए सिर्फ उस situation में special damage पे किये जाते हैं otherwise नहीं किये जाते एक example से इस बात को और समझ लेते हैं हम देखिए मान लीजिए A और B दोनों travel करते हैं एक बस से एक बस का इनोंने ticket लिया है और उन्हें इस point से travel करके जाना था इस पॉइंट से travel करके इस पॉइंट तक जाना था जिसका उन्हें बस यहां से चलनी थी और वहां तक जानी थी इसका उन्हें ticket purchase किया अब जब यह बस जाती है इस particular point पे पहुंचते हैं यहां यह बस पहुंचती है और जितने भी और passengers थे वो सारे के सारे यहीं उतर जाते हैं यहीं तक उनका destination था वो सबके सब यहीं उतर जाते हैं तो जो बस वाला है वो कहता है अब आगे हम नहीं जा रहे हमको यहां से कहीं और जाना है उनको इस particular point पे जाना था तो बस वाला कहता है कि तुम भी यहीं उतर जाओ अब दो अब A और B को यहां से ट्रावल फुद पैदल चलके डेस्टिनेशन एक ठीक ठाक ट्यूरेशन होता है एक दो किलोमेटर का तो रात का समय था और रात के समय इन दोनों को पैदल ट्रावल करके अपने डेस्टिनेशन तक पहुचना पड़ता है इसमें होता यह है कि B जो है क् थोड़ा सा सरदी का समय भी था B की न तवियत खराब हो जाती है इसको क्या हो जाते हैं है रात में पैदल आने की वजह से हेल्थ पे इंपाक्ट होता है इसके अब A और B सूट फाइल करते हैं ब्रीच ओफ कॉंट्राक्ट का उस बसके अगेंस्ट और वो कॉंपनसेशन के दो अमाउंट्स मंगते हैं एक यह कि जो उनको इतना पैदल चलके जाना पड़ा और जो इसकी तबियत खराब हुई और इसका इलाज बिलाज हुआ 500 फॉर डाट टोटल मिलाके 1000 रुपे यह मांगते हैं एज डैमेज किस से बस कंपनी से 500 रुपे जो इनको पैदल चलना पड़ा और 500 वो जो उसकी तबियत खराब हुई आप जरा common sense लगा के बताईए कितना compensation देने के लिए liable है बसवाला what is your answer what is your answer कितना compensation देने के लिए liable है बसवाला बता हुई कोने का क्याना है पांचसो और पांचसो सिर्फ कौन से वाले पांचसो दिलवा रहे हो यह वाले यह वाले यह वाले यह क्या है ordinary course of business में क्योंकि आपने बीच में छोड़ दी अब obviously पैदल चलके जाना पड़ेगा इसको कहते है जनरल डामेज तबियत खराब होना एक special circumstance है इसलिए यह क्या है special damage क्यों ऐसा क्या रहे है यह general क्योंकि दो लोगों ने travel किया था एक ही कि तबियत खराब हुई है यह special circumstances है यह special loss है और इसकी जानकारी इस point of time पे party को नहीं होती while they were contracting जब यह लोग contract में enter हो रहे थे तब इसका knowledge नहीं था इसलिए कितना amount payable होगा just this 500 जो आपने as general damage मांगा है सिर्फ इतना पे होगा rest of the amount पे नहीं होगा ऐसे ही कुछ illustration आपको 73 में और मिल जाएंगे एक illustration वो मैं आपको बता देता हूँ जिससे आपको पूरी कहानी clear हो जाएगी इस चीज़ के कि किन-किन consequences के लिए liable होते हैं आपके ए और बी के बीच यहां एक contract होता है एस दी supplier of raw material रो माटेरियल सप्लाय करता है ए बी को करना है उसे माल लीजे यह decide हुआ था कि भाई जो raw material सप्लाय करने है वो आपको करना है 15 January 15th January 24 रो माटेरियल सप्लाय करना था लेकिन यह वक्ति delay कर देता है और इसको जब यह contract हो रहा है तब एक को पता है कि इसके पास जो stock बचा है raw material का वो 15 जनवरी तक का ही बचा है और 15 जनवरी तक अगर इसके पास raw material नहीं पहुचा तो यह अपनी manufacturing unit आगे नहीं बढ़ा पाएगा यह manufacturing unit है एक mil है एक factory है जिसके लिए raw material ए उसे सप्लाय करता है बी ने एक के साथ contract किया है कि भाई तो मुझे raw material supply करेगा अब देखो मैं आपको ना 73 overall conclude कर दे रहा हूँ इदर बाकी चीज़ें भी तोकि हमें क्या-क्या decide करना हैं दो बातें रिमोटनेस भी और क्वांटम भी की amount calculate कैसे होगा मैं दोनों एक इलस्ट्रेशन में आपको समझा दे रहा हूँ बाकी फिर आप 73 के सारे इलस्ट्रेशन रीड करेंगे सब एक जैसे ही है उसी की तरह है तो 15 जनवरी को raw material supply होना था मानलीजे iron supply होना था कितना iron supply होना था तो let's say बात हुई थी 100 kg iron supply होना था at the rate of 10 kg at the rate of 10 rupees sorry 10 रुपे कीजी के हिसाब से 100 kg iron supply करना था raw material supply करना था बी के पास ठीक अब 15 जनवरी को इसको पता है कि 15 जनवरी के बाद इसके पास raw material खतम हो जाएगा मानलीजे यह जो raw material supply करता है वो 15 जनवरी को नहीं कर पाता है और instead of that वो supply देता है 25 जनवरी को वो यह supply करता है कितने दिन का डिले किया 10 दिन का अब मानलीजे यह व्यक्ती बी जो है 10 दिन में मानलीजे profit कमाता 200 रुपे का अगर इसकी मिल चलती ठीक ठाक 15 को अगर इसको मिल जाता और भी एक को यह बात तो normal है obviously चीज है कि भाई factory बंद हो जाएगी तो 200 रुपे का profit यह बनाता कितने इन 10 दिन में कितने का profit बनाता 200 र बता है कि क्या यह 200 रुपे को compensate करने पड़ेंगे क्या भी लाइबल है 200 रुपे का वह जो profit बनाता क्योंकि इसको यह जनरल जानकारी है कि भाई यह तो 200 रुपे तो उसके normal course का profit है वो बनाता और यह बात obviously दोनों काफी टाइम से deal करने उनको पता है कि भाई अगर raw material समय प profit बनाता है ठीक तो 200 रुपे के लिए लाइबल होगा है बहुत अब मालेजिए कहानी इसमें और एड होती है कि भाई इसने बोला था कि 15 जनवरी को supply कर देना नहीं तो मिलवान हो जाएगी मेरे पास raw material बचा नहीं यह तो obviously बात दोनों को understood लेकन एक कहानी इसमें और यह भ contract मिलना था सरकारी contract जहां वो normal जो manufacture करके कमाता है उससे थोड़ा ज्यादा कमाता नॉर्मली 200 रुपे यह कमाता है दस दिन के अंदर अगर उसको वो government contract 20 जनवरी को inspection होना था उसकी company में government के कुछ लोग आने थे and if everything was fine तो इसको एक government contract मिलता और इस government के contract से यह बंदा profit बनाता 500 रुपे additional profit कित्ता बनाता 500 रुपे का यह बंदा additional profit बनाता अगर यह government का contract मिल जाता क्योंकि 20 तारिक को inspection होना था इसलिए इसने 15 तारिक दी थी कि यह raw material supply कर देना कि जब सरकारी अफसर आएंगे तो चलती हुए दिखनी चाहिए मिल मेरी लेकिन यह बात बी ने बताई नहीं यह बात बी ने एक को communicate नहीं करी है बताई नहीं है एक को बस यह पता है कि 15 जन्वरी को raw material supply करना है और ordinary course of business में यह है कि 15 को नहीं हुए तो बंद हो जाएगा और फिर ए जब 25 तारिक को यह raw material supply करता है दस दिन बाद तो यह तो ordinary course का हो गया 200 रुपे इसको हम क्या बोलते है general damages यह तो पे करेगा क्या ए लाइबल होगा for the payment of this 500 rupees जो की है क्या special damage क्यों है special damage क्योंकि ordinary course of business नहीं है वो ordinary course of business में तो 200 बनाता अलग से सरकारी contract मिलता उससे वो 500 रुपे बनाता profit that is a special damage that is arising out of a special circumstance क्या ए लाइबल होगा यह 500 पे करने के लिए इस case में so the answer is no क्योंकि हेडले वर्सेस बेक्जंडेल में भी कहा था special damage तब तक recoverable नहीं है कब तक जब तक एक को उसका knowledge ना हो at the time of contract अगर contract करते समय भी यह बात एक को बता देता कि भाई आप 15 को दे देना मेरा ना government contract आने वाला है 20 को यह बात अगर बता देता तब वो special damage भी cover करता तब कित्ता लेता 200 रुपे general प्लस 500 रुपे special दोनों क्लेम करने के लिए इंटाइटल होता बट इस situation में नहीं है क्योंकि उसने बताया नहीं आप पढ़ते हैं अपन 73 यही कहानी जो मैंने आपको बताई यही हैडले वर्स बेक्जेंडेल है किन चीजों की बात कर रहे हैं अपन दो तरीकी के जन्रल स्पेशल जन्रल तो मिले गई लेकिन स्पेशल सिरफ तब मिलेगा जब नॉलेच होगा देखिए 73 पड़ते हैं कॉंपन सेशन फर लॉस और डामेज कॉस्ट बाइच ब्रीच अव कॉंट्राक्ट वन अ कॉंट्राक्ट वाइच विन ब्रोकन अपार्टी हो सफर्स वाइच ब्रीच इस एंटाइटल तो रिसीव फ्रॉम दी पार्टी हुआज ब्रोकन दी कॉंट्राक्ट लिखा है कॉंपन सेशन फॉर एनी लॉस और डामेज कॉस्ट विम देर्वाइच अंडरलाइन कर लीजे विच नेचरली अरोज इन दी यूजवल कोर्स ओव थिंग फ्रॉम सच प्रीच कितने के लिए लायबल हूंगे जो नेचरली अराइज होता है यूजवल कोर्स ओफ थिंग में वो दो सो रुपरे वाला चीक आगे लिखा है और विच दब पार्टी इस न्यू एक तो उसके लिए लायबल हूंगे या फिर किस के लिए लायबल है in that case इसको कहते है special damage in that case special damage भी पेबल होंगे अगर पार्टी को knowledge है contract करते समय चीक तो यही आपका 73 भी कहता है यही हेडले वर्सेस बेक्जेंडेल का भी क्रक्स है आगे लेका है such compensation is not to be given for any remote यह भी बहुत important है such compensation is not to be given for any remote or indirect loss or damage sustained by reason of the breach indirect या remote loss के लिए liable आप नहीं होंगे वो जो मैंने आपको कहा थे ना कि damage जब decide करना है unliquidated तो यह भी तो जितने भी remote या indirect losses है वो आप पे नहीं करेंगे सिर्फ कौन से पे करते हैं जो direct है और special damage कप पे होते हैं जब knowledge हो यह ध्याम रखना general damage और special damage I hope this is clear damage का 74 complete करेंगे तो classification पूरा मैपको अलग से बताऊंगा अब 73 के इलस्ट्रेशन जो है second paragraph क्वाजी contract की बात करता है वहां भी compensate करने का यही तरीका होगा that's it हमने एसारे में भी पड़ा है एसारे में जब भी court को एसारे में जब भी court को damage देना है तो वो court के कौनसे principles को follow करेंगे 73 Indian contract act के principle follow करेंगे so damage पे कर रहो चाहे एसारे में जब चाहे contract में 73 के हिसाब से calculation होगा अच्छा अभी तो हमने बात कर ली यह किसकी बात हो गई remote-ness की quantum कैसे decide होगा कि कितना पे करना है इसके लिए न multiple हमारे पास illustration है आप 73 देखेंगे तो multiple illustration है मैं एक दो example बता देता हूँ सब similar हैं बाकी same example अपन लेते हैं A और B का A को supply करना है raw material किसको B को date decide हुई थी आपकी raw material supply करने की 15 जन्वरी 15 जन्वरी को अगर यह fail हो जाता है अपना obligation fulfill करने में ऐसे case में B अगर market से जाता है purchase करने raw material कहां जाता है open market में जाता है same quality का raw material same quality का iron खरीदने इन दोनों का contract कित्ते का हुआ था 100 kg rate क्या होना था at the rate of rupees 10 per kg 10 रुपे के हिसाब से इसको मिलना था as per the contract अब क्योंकि इसने deliver नहीं किया B market से purchase करता है और market से में जो rate उस दिन उसको मिलता है same quality of iron का वो उसको मिलता है 12 रुपे पर केजी का rate मिलता है plus क्योंकि breach of contract हुआ 15 को इसने जो ढूंडा market में उससे related expense आप क्योंकि तुरंत उसको arrange करना पड़ा माल लिजे 100 रुपे उसके उसमें भी खर्चा हुए अरेंज करने में 100 रुपे खर्च हुए और मिला किस rate पे 12 रुपे के rate अब आप बताईए बी जो है ये compensation claim कर रहा है A से क्या compensation कि भाई जो मैंने 10 रुपे में बात की थी वो में को मिले 12 रुपे के तो total इसने कितने का raw material खरीदा 1200 रुपे का raw material खरीदा plus 100 रुपे inconvenience ढूंडने में जो गाड़ने में जो खर्चा हुआ वो 100 रुपे total 1300 रुपे में इसको वो पड़ा iron अब आप बताईए बी कितना compensation ले सकता है A से common sense है सब कुछ common sense के लावा कुछ नहीं है ज़रा आप बताईए मुझे कितना compensation claim करेगा इससे लेता तो कितने का पड़ता हजार रुपे का अगर यह contract fulfill करता तो कितने का पड़ता हजार रुपे का लेकिन सेम डे मार्केट से खरीदा तो कितने का पड़ा 1200 और 100 रुपे in convenience लगा जो एंड टाइम पे purchase करने में expenses हुए बताईए जरा कितना loss पे करेगा तो इसके लिए आप देखेंगे मार्केट प्राइज माइनस contractual प्राइज अरे बस यही तो खेल है बटा तेरा सो रुपे compensation कैसे ले लोगे भाई हजार रुपे तो आप इसको भी देते ना अगर यह deliver करता तो हजार रुपे तो आप इसको भी देते अभी आपने कितने खर्च किये तेरा सो क्योंकि दो सो रुपे एडिशनल महेंगा मिला और सो रुपे वो तो जो compensation का amount होगा बिटा डाटल भी 300 किदर से आया 200 रुपे जो एडिशनल आयरन के दिये और सो रुपे जो inconvenience हुआ है ना हजार रुपे तो आप इसको भी देते ना हजार तो इसको भी देते ना आयरन सप्लाय करता है तो जो डिफरेंस किस किस चीज का डिफरेंस तो यह क्या होता है market price minus contract price ऐसे निकलता है amount I hope you are getting this market price minus contractual price that's one thing इसमें कोई समस्या तो नहीं है भाई किसी को yes or no बहुत simple सी बात है बहुत simple सा logic है अच्छा अब इसमें ना थोड़ा सा twist भी आता है वो twist क्या आता है थोड़ा उसको समझना उस दिन क्या होता है जिस दिन breach होता है contract का उस दिन market में same quality का iron एक available होता है एक available होता है 12 रुपए में और एक available होता है same quality का 15 रुपए में लेकिन क्योंकि ज्यादा convenient 15 वाला खरीदना था ज्यादा दूर जाने की जरुरत नहीं थी लेकिन बारा में भी अवैलेबल था और जो उस चीज़ को comply करने में खरीदने में जो expense हो रहे हैं वो तो अपन दिलाई रहे हैं यह सो रुपे क्या है expense है यह तो हम दिलाई रहे हैं अब market में उस दिन same quality दो उसने का भी यह तुमने ब्रीच किया है हम क्या जाने अब जो हमको ज्यादा ठीक लगेगा अवेलेबल होगा हम ले लेंगे अवेलेबल दोनों से 12 रुपे में भी same quality अवेलेबल थी 15 इस भाई ने ले लिए 15 वाले तो अब यह चीज कितने की पड़ गई जो 1000 की आनी थी वो कितने की मिल गई इसको 1500 की मिली तो अब यह बंदा claim कितना compensation कर रहा है इस बात को समझना भी अब क्या claim कर रहा है तो भी claim कर रहा है अब 500 रुपे कि भईया लाओ 500 दो बहले अब लेबल 12 और 15 में थी हमने तो 15 वाली खरीदी तो अब हमें कितना चाहिए 500 क्योंकि तुम कि यस और नू कि बताइए यस और नू कि अधा भाई जल्दी नॉट लाइबल क्यों यहां एक concept समझना यहां पर कहते हैं duty to mitigate इस concept को क्या कहते हैं इस concept को बेटा कहते हैं duty to mitigate प्री में सवाल मिलेंगे इससे ध्यान रखना जिस पार्टी के against breach हो रहा है जो aggrieved party है यह उसकी duty है aggrieved कौन है भी है इसकी duty होती है mitigate करने की losses को duty to mitigate losses या damage उसको mitigate करने की responsibility यह है यह नहीं कि आप सामने वाले ने breach किया जान लिलो जैसे माल लीजे आपने आपका pre का exam पड़ा है भुपाल में एक particular point पे आप दूसरे शहर से भुपाल आए आपने hotel में stay किया पाँच किलोमेटर दूर आपका exam center है आपने पहले ही priority basis पे क्योंकि आपने मेरा आज का lecture सुन रखा था तो 36 गड़ जैसा कांड आपके साथ ना हो जाए इसलिए आप well in advance भुपाल पहुंच गए है एक दिन पहले ही MPCJ के और बढ़िया आपने क्या किया एक auto वाले से बात कर ली होटल के नीचे एक auto वाला मिल गया उसके साथ आपने contract किया उसके साथ आपने बात कर ली कि भईया पेपर है मेरा सुबह माल लीजे reporting टाइंग 14 बजए है पांच किलोमेटर ट्रावल करना है आपने well in advance उसको बोला भईया तू तो सुबह साड़े नो बज़े आ लाना है तो जो प्राइज आपकी डिसाइड होई आटो वाले के साथ 200 रुपए 200 रुपए डिसाइड हुए कि आप उसको देंगे यह आपका contract हुआ अगले दिन साड़े नो की जगे पौने 10 हो जाता है वो बंदा नहीं आता है आपने कॉल किया वो मना कर देता भाई सब म मिनीड काड वी धिखा94 दिखारा सर अवेलेबल अपने तुरंत क्या किया beyond okay क्यों कि अब ब्रीज कर दिया अपने क्या कर ली sedan बुक कर ली और sedan की जो price दिखा रहा था that was 500 और olah auto जो available था वो available था looking tao 200 ृपय में आ इसके अलावा mini micro available थी let's a 300 रुपय दिखा रहा था फिर or auto dh epidemic ऑबैग अवेलेबल थी ओला बैग 300 रुपय में आपने booked कॉन्सी करी आपने बुक करी सिडान, 500 रुपे वाली, अब आप बताइए, 200 रुपे की आपकी बात आटो वाले से हुई, आपने सिडान बुक करी 500 की, क्या आप उस आटो वाले से 300 रुपे ऐस कॉंपनसेशन ले सकते हैं, क्या, 300 रुपी की आप कॉंपनसेशन ले सकते हैं, बताइए, यह और मोग क्योंकि आपने तो डान उप पूख कर दिया आपने सिदम उपकर जो नहीं यह लो कहता है लुटा पूरीजनेबल पर्सन की तरह भी करना आप क्योंकि उसने इसका मदब यह हैं को आप तो इससे जाएंगे हम पैसे आइसा नहीं होगा ऑटो अगर अवेलेबल थ 200 रुपए में ओला पे इस हिसाब से compensation मिलेगा आप जाओ चाहे सिदान से चाहे हलिकॉप्टर से court आपको compensation कित्ता दिलाएगा 50 रुपए क्यों 50 रुपए 200 में आपकी बात हुई थी auto available था at the same time 500 रुपए में आपको compensation कित्ता मिलेगा मात्र 50 रुपए अब आपको जिससे जाना आप जाएए इसको कहते हैं duty to mitigate losses यह उस पार्टी की duty होती है जो यहाँ agreed है ध्यान रखना breach का मतलब यह नहीं होता कि अब आप उसकी चान लेने हैं अपना अपने पैसे से जब जाना होता तो तो ओटो जगे रेपडो कर लेते ओला बाइक कर लेते लेकिन क्योंकि अब आटो वाले ने प्रीज किया है तो हम सेडान में जाएंगे फितरत गलत है यह गलत है एस पर लॉबी कि मॉरली भी गलत है लॉबी इस चीसको एंगरेज नहीं करता लॉब हमेशा duty to mitigate losses इंपोज करता है किसके उपर अग्रीव डिवेक्टी के उपर आई होब दो होल कॉंसेप्ट इस क्लिया येस क्या कॉंपेंसेशन मिले यही सब इलस्ट्रेशन दिया अच्छा वाइस से वर्सा भी हो सकता है एक बस वह और देख लो तो पूरे 73 के इलस्ट्रेशन हो जाएं सेम चीज़ अपन लेते हैं कि A ने B के साथ कॉंट्राक्ट किया है रो माटेरियल सप्लाइ करने का 100 kg सप्लाइ करना है अब एक बात समझना जिस दिन डिलेवरी होनी थी इस बार कॉंट्राक्ट करने स्मना कर देता भी मना कर देता इसने रिजेक्ट कर दिया कि भाई जरू नमरी को मिल जाएगा रो माटेरियल इस रेट पे बीने मना कर दिया लेने से कि नहीं चाहिए मुझे जरूरत नहीं है अब एक हो क्योंकि वह रो माटेरियल कहीं और तो बेचे ना अब वह मार्केट में बेचने जाता है और उस दिन जो मार्केट में अवैलेबल प्राइज मिलती है वो मिलती है उसको आठ रुपे के हिसाब से उसको क्या प्राइज मिलती है आठ रुपे में बिखता है क्योंकि end टाइम पे उसने बेचा एक दम गरहक ढूंडा पहले से contract था तू 10 रुपे की बात थी end time पे बेचा इसलिए 8 रुपे के हिसाब से बिका अब ये वेक्ती compensation क्लेम करता है किस से B से तो बताईए जरा कितना compensation देगा B कितना compensation देगा A को 100 किलो की बात हुई थी 10 रुपे के हिसाब से contract price कितनी है यहाँ पे 1000 रुपे actual बिका कित्ते में 800 रुपे actual बिका कित्ता 800 so damage कित्ता मिलेगा 200 रुपे I hope that is clear कोई समस्या नहीं है भाई 200 रुपे में तो वाईसे वर्सा भी सेम चीज होती है ऐसे आपको multiple illustration 73 में बहुत सारे हैं सबको पढ़ना सबका crux लगभग सेम यही मिलेगा जो मैंने आपको समझाया है so that's the story behind unliquidated damages तो यह आपके समझा गया general special और आपके समझा गया यह भी liquidated unliquidated में unliquidated वाला अब बात करते हैं इसकी unliquidated stipulated है सम वहां क्या होगा before we read the language of 74 let us discuss few examples जिससे पूरा concept आपका में clear कर दूँँगा इसके regarding भी चलिए कुछ examples discuss कर लेते हैं इसके liquidated damage के फिर मैं एक बार आपको सारी बात में बता हूँगा देखो भाई जो section हमारा 74 बात करता है liquidated damage के इसमें क्या क्या कहानी बनती है कि आपने पहले से एक amount decide कर रहा है जैसे माल लेजिए for example हम वही example लेते हैं कि 5 लाग की गाड़ी का contract किया है मैंने आपके साथ कि आप अपनी गाड़ी मुझे देंगे और मैं आपको बदले में 5 लाग रोपे दूंगा एक car का contract किया है पांच जन्वरी को ये enforce किया जाना है अगर माल लेजिए और हमने contract में ये भी लिखा है कि जो भी party breach करेगी वो एक दूसरे को कित्ता अब देखो यहां पे क्या होता है parties के बीच में दो तीन amount होते है जैसे A और B के बीच में contract हो रहा है अब जो contract का जो amount है total मान लेजिए वो car की price का है पांच लाग रोपे का पांच लाग रोपे की गाड़ी का contract है और हमने जो sum stipulate कर रखा है ये क्या है contract कित्ते का है और हमने जो penalty stipulate कर रखी है जो compensation specify कर रखा ह है क्योंकि अब हम बात कर रहे है liquidity की लेजसे वो हमने रखा है 50,000 कि भया जिस भी वेक्ती ने breach किया वो कितना तो liquidated damage का amount क्या रखा हमने 50,000 50,000 देना है अब court के पास जब यह मामला पहुचता है ध्यान से सुनना मेरी बात अब दो चार illustration discuss करूंगा पूरा 74 conclude कर लेंगे अ punishment जब court के पास यह मामला पहुचता है तो court को लगता है कि जो reasonable कितना जो reasonable damage इसमें है already लिख रहा हूँ reasonable को और यह है liquidated जो specify किया है जो reasonable damage है वो 50 की है court को यह लगता है court ने conclude किया कि भाई reasonable damage 50,000 मिलना चाहिए लिखा कितना था दो पार्टीज ने 50,000 court case आप से reasonable कितना है 50,000 कितना compensation मिलेगा बताईए जरा लिखा 50 है और reasonable उस case में 50 ही है कितना compensation मिलेगा जल्दी से लिखके बताओ comment में 74 के concept को अपन समझ रहे हैं थो maximum 3 illustration 3 और 4 कितना compensation मिलेगा भाई liquidated 50 है लिखा 50 है और reasonable भी 50 है 50,000 मिलेगा ठीक अब थोड़ी से situation बदलते हैं सेम वही A और B के बीच का contract सेम वही contract की price सेम वही 5,000,000 रुपए लेकिन इस बार इन्होंने जो liquidated damage है liquidated damage जो है यह इनने कुछ exceptional ही रखा है 5,000,000 का contract है गाड़ी का और इनने जो compensation लिख रखा है वो लिख रखा 5,000,000 रुपए liquidated damage कि अगर मैंने खरीदने से मना किया आपने देने से मना किया तो सामने वाली party पांच लाग रुपए देगी जित्ते हां contract है उतना ही देगी ऐसा कर रहा है और reasonable कितना है reasonable वही है जो court ने determine किया reasonable कितना है court के हिसाप से पचास हजार यह court के हिसाप से reasonable है अब आप बताइए इस case में कितना मिलेगा डामेज पार्टी ने जो अगरमेंट में लिखा है वह liquidated damage लिखा है पांच लाग रुपए लेकिन court के हिसाप से reasonable कितना है किसमें पचास हजार कितना मिलेगा बस यहीं पूरा 75 conclude हो जायेगा इतना मिलेगा इदिंद पचास हजार कि पांच लाग है बताये अपचास हजार अभिशेक का करना है पचास हजार बाकि बाकी लोग को क्या लगता है और कोई बता है आपको क्या लगता है अभी शेक्क्रा 50,000 बाकि एक और एक सिच्वेशन और बनती इसमें सेम ए और बी का कंट्राक्ट कंट्राक्ट की प्राइज वही पांचलाक रुपे गा लेगी लिकुडेटेट डामेज जो पाइटी ने डिसाइड किया है इस बार लिक स्थाइड किटना है और इसने अबल डामेज बढICIA फटास हजारा और इसने डर न कला भी यह उस्टीशल के इसमें बता है जलिए प्छले में आप सब ने कहा जो स्थाथ में पारटी यह क्तला मुद bend a week पार्टी ने साधर लिख रख़ा यहीं गेम है पूरा, 74 का, तो इस केस में मिलेगा 25,000, अभे और मोनिका बिल्कुल सही आपने जवाब दिया है, देखो भाई, जहां reasonable और liquidated same हो, यह amount मिलेगा, जहां liquidated exceptionally ज्यादा है, reasonable कम है कोट के हिसाब से, reasonable मिलेगा, लेकिन जहां liquidated some कम है और reasonable ज्यादा है, ऐसे केस में यह मिलेगा, यह ध्यान रखना, यह वाली चीज मिस मत करना, अगर parties ने एक some stipulate किया है, stipulated some ही मिलेगा, बस वो reasonable से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना, जो आपने लिखा है, वही मिलेगा, बस वो reasonable से ज्यादा होना चाहिए, जहां reasonable से ज्यादा है आपका लिखा हुआ loss, जहां reasonable से ज्यादा है agreement में लिखा हुआ damage, उस case में court सिरफ reasonable award करेगा, लेकिन लिखा हुआ अगर कम है, तो फिर यही award होगा, उस case में reasonable नहीं, that's what 74 says, अब ज़रा मेरे साथ 74 पढ़िए, कहां से यह ज्यान की प्र compensation for breach of contract, where penalty stipulated for, जहां आपने specific amount लिख रखा है, when a contract has been broken, if a sum is named in the contract, as the amount to be paid in case of such breach, contract का breach हुआ है, और एक amount specified है, लिखा है, यह जो LD लिखा है ना हम लिखुडिटी डामेज यह हो, और if the contract contains any other stipulation by way of penalty, penalty मतलाब exceptionally ज्यादा लिखती है, आपने रिखा है, यह जो LD लिखा है ना हम जैसे 5 लाग रोपे, the party complaining of the breach is entitled, इसमें जिसके against breach हुआ है, जो अगरिवट पार्टी है, वो कितने compensation के लिए entitled होगी, तो उसके लिखा है, the party complaining of the breach is entitled, कॉमा के बाद देखिये, whether or not actual damage or losses proved, that is also very important, अभी इसकी बाद भी बताऊंगा, actual damage भले हुआ हो या ना हुआ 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 आगे लिखा है, is proved to have been caused thereby, to receive, यह बहुत important है, to receive from the other party who has broken the contract, underline कर लिजिये, reasonable compensation, कौंसा मिलेगा, reasonable compensation, not exceeding, is कौंडलाइन कर लिजिये, not exceeding the amount so named, reasonable मिलेगा, but not exceeding the amount so named, जहां reasonable जादा है, और आपने जो stipulate किया कम है, तो सिर्फ यह मिलेगा, उस case मेरी बाद की हर केस में reasonable मिलेगा, सिर्फ उस case में, जहां आपका stipulated कम है, तो कम मिलेगा, reasonable, that's what 74 says, इसलिए इसकी last line में यह लिखा है, who has broken the contract, reasonable compensation, not exceeding amount so named, reasonable, लेकिन जितना लिखा है, उससे जादा नहीं, may be the penalty is stipulated for, I hope you got this, यह concept कहां से derived हुआ है, I hope you got this, इसका ना exception भी important है भाईया, exception को भी समझ जिए, exception देखिए जरा, exception लिखा है, when any person enters into a bail bond, recognizance, or other instrument of the same nature, under the provision of any law, और under the orders of the central government, or state government, gives any bond for the performance of any public duty, और act in which the public are interest, he shall be liable upon breach of condition of any such instrument to pay the whole sum, आप देखो इसमें कई सारे illustration है, जो आपको हो सकता है, confusing लगें, लेकिन अगर आपने यह concept समझ लिया, तो आपको कहीं confusion नहीं होगा, exception बस ध्यान लखना, generally क्या होगा, जो लिखा है, वो मिलेगा, या reasonable मिलेगा, बस लिखा हुआ, कम नहीं होना चाहिए, और अगर आपने exceptional लिख लिया है, जरुरत से जादा, इसको कहते हैं, अपन penalty, penalty generally play नहीं होती, क्योंकि contract का purpose punish करना नहीं है, contract का purpose है compensate कराना, इसलिए हमेशा कौन सा देते हैं, reasonable, penalty लेकिन कब मिलती है, exceptional situation, exception क्या है, कि अगर आपने सरकार के साथ contract किया है, कोई public duty perform करने का, तो वहाँ जो लिखा है, वही मिलेगा, भले ही वो जादा हो, भले ही वो जादा हो, वो मिलेगा, जैसे किसी वेक्ती ने सरकार के साथ सबक बनने का contract किया, और उस contract को complete नहीं किया, मान लिजे, सड़क बानने का, जो total tender था, वो 50 लाग रुपे का था, लेकिन सरकार ने उसके penalty ज्यादा लगा रखी, 50 लागी लगा रखी, एक करोल penalty लगा रखी, ऐसे case में, उसको पूरा penalty का amount पे करना पड़ेगा, भले ही वो reasonable से ज्यादा हो, क्योंकि वो किस चीज़ का contract है, सरकार के साथ है, public duty, वहाँ पे एक deterrence लगाना जरूरी है, कि आप अपना जो act है, वो perform करेंगे, इसलिए जो exception में चीज़े mention है, उनमें exemplary damage दिये जाते हैं, exemplary मतलब जरूरत से ज़्यादा, exemplary का मतलब होता है, deterrence की तरह, as a penalty वो लगा जाते हैं, कि अगली बारे सब breach मत कर देना, इनको केते हैं exemplary damages, यह सिर्फ as an exception पे होंगे, otherwise हमेशा reasonable होगा, या अगर लिखा हुआ reasonable से कम है, तो वो पे होगा, अब सारे illustration पढ़ोगे, समझे मैं लिए, जिक जहां भी access है, वो नहीं होगा, जो reasonable होगा, वो पे होगा, लेकिन सरकार के साथ या recognizance का अगर contract है, तो पूरा ले लिया जाएगा, वो एक exception है, इस general rule का 74 के, अब अपन conclude करते हैं, damages के types को, मैं आपको 4 damages के, जो kinds होते हैं, वो समझा देता हूँ, सब कुछ 73, 74 से यारा वेटा, ये बस ध्यान रखना, वो इसमें अदुबूद exception बात नहीं, एक है आपका general damage, general damages क्या होते हैं, जो ordinary course of thing में arise हो रहे हैं, 73 में जो पड़ा, और general damage तो आप claim कर ही सकते हैं, general के साथ हमने एक तरीके का damage पड़ा, special damage, जो special circumstances से arise हो रहा है, और special damage पेबल कब होता है, जब parties को contract करते समय knowledge हो, कि उनके breach से ये नुकसान भी हो सकता है, सिर्फ वहाँ पेबल होता है, otherwise नहीं, so that is special, इसके बाद एक category और है damage की, एक होता है nominal damage, और एक होता है exemplary damage, spelling चेक कर लेना यार, हो सकता है, गलत हो मेरी exemplary damage, concept समझ लेना, spelling, spelling तो आप Google करी लेंगे, जैसे आप strategy और motivation कर लेते हैं, हला, देखो, nominal क्या होता है, जो सिर्फ नाम के लिए दिया जाता है, नाम के लिए क्यों, क्योंकि आपका right का violation हुआ, सामने वाले ने contractual obligation का breach किया, आपके right का violation हुआ है, भले कोई actual loss ना हुआ हो, तो भी minimum amount, just to set an example, और just to clarify कि हाँ आपका नुकसान हुआ, आपके right का violation हुआ, भले actual loss नहीं है, लेकिन आपके right का violation हुआ, उसको recognize करने के लिए एक nominal sum, बहुत ही कम sum, 100 रुपे, 200 रुपे, 1 रुपे, इस तरीके से, just to recognize, कि हाँ आपके right का violation हुआ है, उसको अपन कहते है, nominal damage, ये भी ash bay versus white में, इस चीज़ के बारे में कहा case है, ash bay versus white, उसमें ये कहा था कि भले actual loss नहीं हो, लेकिन क्योंकि right का violation हुआ, कुछ ना कुछ हम दे सकते हैं, उसको कहते है, nominal damage, exemplary damage basically होता है, penalty वाला, जो 74 के exception में आप देख रहे हैं, public duty वगेरा perform करनी है, वो भले penalty की तरह है, punishment की तरह है, बट वो भी allow होगा, लेकिन as an exception, इसको कहते हैं exemplary damage, ये एक example set करनी के लिए है, कि सरकारी काम में कोई मजाक नहीं चलेगा, public duty आप perform कर रहे थे, वहाँ मजाक नहीं चलेगा, तो इसको कहते हैं exemplary, ये basically major classification है, damages का general, special, nominal exemplary, I hope the whole story is clear regarding damage, ये सब प्री के सवाल है, ये सब पूछा जाता है, क्या होते हैं, किन circumstances, सब लिखाया हो रहे तर, कोई अदूध अलग, ऐसी कोई बात नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक, तो इस रिगार्डिंग दी, damages, अब एक प्रोविशन और बचा है, हमारा 75, उसको और पढ़ लेते हैं, 75 देखिए, पार्टी राइट फुली, रेसेंडिंग कॉंट्राट्ट, इंटाइटल दू कॉंपनसेशन, तो जब भी आप कॉंट्राट को कैंसल कर रहे हैं, अगर आपने कोई benefit ले लिया है, तो वो आपको वापिस करना पड़ेगा, यह कहता है 64, जो मैंने आपको एक्जैंपल दिया था, कि मैंने आपका consent and influence से आप्टेइन किया, है ना, और मैंने आपको advance एकलाफ रुपे लेकिन दे दिये थे गाड़ी के, तो ऐसे case में मैं उस एकलाफ के लिए entitled हूँ, वो मेरे को वापिस करेंगे आप, यह 64 में लिखा है, लेकिन अगर आपके part पे contract cancellable है, avoidable है, आप अगर उसको cancel करते हैं, तो आप मुझसे compensation लेंगे, non-fulfillment का, that is given under 75, और इसके regarding जो हमने singer वाला case discuss किया था, कि अगर तीन तारिक को, third night को singer गाना गाने नहीं आता है, तो option है, theater manager के पास, कि वो आगे का contract cancel कर दे, अगर वो cancel कर रहा है, तो compensation वसूलेगा, ये बात 75 बता रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ है, a person who rightfully resents a contract, is entitled to compensation for any damage, which he has sustained, through the non-fulfillment of the contract, contract के non-fulfillment से जो भी, नुकसान हुआ है, भले उसने खुद cancel किया है, लेकिन cancel क्यों किया है, क्योंकि आपके part पर non-fulfillment था, right था उसका cancel करने का, उसके पास अधिकार था contract को cancel करने का इसलिए उसने किया है, lawfully entitled था वो, तो ऐसे cancellation से जो नुकसान हराइज हुआ है, जो loss हुआ है, उसकी भरभाई 75 में हो सकती है, that's 75 for you, so I hope section 1 से लेके 75 तक, पूरा आप हम first part complete कर चुके हैं, वापस इस चित्र पे आ जाते हैं, general principle एक से पचित्ता है, formation पूरा पड़ा, discharge पूरा पड़ा, साथ में हमने damages भी पढ़ लिए, so that's how we have completed the first part of the Indian contract act, that is general principle section 1 to 75, अब बहुत brief में अपन कवर करेंगे किसको special, प्री में बहुत कम सवाल पूछे जाते हैं, ऐसा नहीं नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन prelims में कम पूछा जाता है special contract, उसी नजर से पढ़ेंगे, और basic fund अगर आपके clear हो गए हैं contract act के, तो इसको पढ़ने में जादा समस्या आपको नहीं आएगी, एक brief basic में आपको हर contract का बता देता हूँ, अब आजाए अगले chapter पे chapter 8 section 124, यह हो गया आपका part 1 complete, part 2 के discussion पे अपन जा रहे हैं, यहाँ जो कहानी start हो रही है section 124 से start हो रही है, जो बात करता है contract of indemnity, indemnity का मतलब होता है नुकसान की भरपाई करना, इंडेम्निटी का मतलब होता है भरपाई करना, तो indemnity का जो contract है इसमें basically दो parties, यहाँ आपको different समझना पड़ेगा indemnity और guarantee के बीच, पहले ज़रा sections mark कर लीजे जो ध्यान रखने, section 124 ध्यान रखना है जो indemnity के contract को बताता है कि होता क्या है, 125 indemnity holder के अधिकार बताता है, यह important है, 126 guarantee define करता है, बहुत important है, तो अपन दोनों साथ साथ लेके चलेंगे थोड़ा सा, section 124 और section 126, यह किसकी बाद करता है, guarantee के contract की, guarantee और यह किसकी बाद करता है, 124 indemnity, तोनों में अंतर थोड़ा सा है, उसको समझना है, indemnity, indemnity में क्या होता है, यह बाद ध्यान रखना, दो party होती है, और guarantee में जो party होती है, वो हमारी होती है, तीन, guarantee में तीन party, indemnity में दो, indemnity का best example है, insurance, कौनसा insurance, fire insurance, vehicle insurance, होता क्या है, health insurance होता क्या है इसमें कि अगर आपको ये नुकसान हुआ तो हम आपकी भरपाई करेंगे एक difference और समझना 124 की जब आप definition read करेंगे तो यहां लिखा है कि किसी person एक person ये undertaking लेता है मालीजे मैं हूँ वो तो मैं ये undertaking लेता हूँ कि in future आपको अगर कोई नुकसान होता है किसी person के conduct से किसी व्यक्ती की हरकत से अगर आपको नुकसान होता है तो मैं उसकी भरपाई करूँगा that's contract of indemnity दो parties है आप और में मेरे और आपके बीच का ये contract है हमने क्या contract किया अगर किसी तीसरे व्यक्ती के conduct की वज़े से आपको कोई नुकसान हुआ तो उस नुकसान की भरपाई मैं करूँगा इसको कहते है contract of indemnity ठीक अब प्रब्लम क्या है Indian contract act में जब 124 में इस चीज को define किया गया तो लिखा है person के conduct से इसलिए 124 इंडियन contract act का जो है ये किस पर dependent है person के conduct से होने वाले नुकसान अब आप कहेंगे सर माल लीजिये fire insurance है और किसी व्यक्ती की गलती नहीं है तो क्या fire insurance का contract contract of indemnity नहीं है क्योंकि Indian contract act का 124 तो person की बात करता है एक बार जरा read करें 124 मेरे साथ तो यहां लिखा है a contract by which one party promises to save the other from loss caused to him by the conduct of the promiser himself मेरे ही conduct से कोई नुकसान होगा तो भी वरपाई करूँगा यहां फिर लिखा है और by the conduct of any other person is called a contract तो हमारा जो Indian contract act का indemnity वो किस पे confine है person के conduct लेकिन मान लेजी हम fire insurance की बात कर रहे हैं कि बिना किसी के गलती के short circuit से आग लग गई insurance company तो तब भी पैसा देगी तो क्या वो indemnity का contract नहीं है so the answer is yes वो भी है English concept जो indemnity का है बात समझना English law का जो concept है वो broader concept है और Indian law में section 24 में जब indemnity को define किया गया है यह थोड़ा सा narrow concept बताता है लेकिन Indian courts ने multiple judgments में इस बात को held किया है कि जो English law का concept है broader वाला वो ही India में भी applicable होगा और ऐसे सारे contract जिसमें भरपाई की बात है चाहे वो human conduct से होने वाला नुकसान हो या otherwise होने वाला नुकसान वो contract of indemnity माने जाएंगे भारत में this has been held in multiple judgments so हमें जो indemnity भारत में applicable होता है वो भी उस broader sense में होता है जो English law में भले इस तो की literal interpretation अगर आप 124 का करेंगे तो वो थोड़ा सा narrow होई इसलिए यह जो बाकी contracts होते है वेकल का fire का सब कुछ क्या है आपका contract of indemnity एक important सवाल जो यहां आता है वो यह कि क्या life insurance क्या life insurance contract of indemnity है contingent तो है तो validity तो मिल गई section 31 जब पढ़ रहे थे तब ही बताया था क्यों contingent life insurance क्योंकि life insurance का मतलब यह नहीं होता कि मरने पर पैसा मिलेगा death is certain लेकिन death कब होगी that is uncertain और नॉर्मली एक age के पहले अगर आपके मृत्य होती है तो ही claim मिलता है यह contract होता है life insurance का so contingent तो होता है is it a contract of indemnity that's another important question बताओ भाई क्या life insurance contract of indemnity है so the answer is no answer to this question is no it is not क्यों नहीं है पता है क्योंकि indemnity होता है नुकसान की भरपाई और व्यक्ति की मृत्यू होने पर भरपाई नहीं करी जा सकती जो claim का amount मिलता है family को वो sustain करने के लिए मिलता है वो उस इंसान की कमी पूरी नहीं कर सकते आप पैसे से that's the theory behind it एक इंसान की value सिर्फ पैसे में नहीं होती है न अब इसलिए मैंने आपको पहले contingent में भी बताया था कि life insurance करा कॉन सकता वही करा सकता जिसका interest हो मैंने अपने example से भी आपको बताया ही है तो आपका interest मेरी जिन्दगी में आपको अभी ऐसा लगता है कि सिर्फ तब तक है जब तक नाई ना पड़ा दू लेकिन बटा सिरफ प्री थोड़ी निकालोगे मेंस भी दोगे इंटर्व्यू के लिए भी दरी आना है ध्यान रखना यह है ना इंटर्व्यू के लिए भी आना है इसलिए जब तक final PDF में नाम ना मिल जाए तब तक तो गैरंटी है कि मेरी लाइफ में आपका इंटरस्ट होना चाहिए जब तक final selection की PDF में नाम ना ढूंड लो अपना जब तक मेरी जरूरत है आपको जिन्दगी में यह ध्यान लखिएगा लेकन एक बात समझना इंडेम्निटी का मतलब नुकसान की भरपाई किसी व्यक्ति की भरपाई आप नहीं कर सकते फैमिली के लिए एक person human being की जो life है उसको पैसे में quantify करके उस नुकसान की भरपाई कर पाना संभव नहीं है इसलिए life insurance is not a contract of indemnity rather it is a contingent contract and hence it is valid I hope this is clear yes तो यह बात आप जरा ध्यान लखिएगा simple logic पर बेस्ट है बहुत logical बात है कि इंसान की जिन्दगी को भरपाई नहीं कर सकते you cannot make good of a loss of a human life और यहाँ 24 में लिखा है कि नुकसान की भरपाई अब जो देखिए यह जो indemnity हमने पड़ा section 125 बहुत important है rights of indemnity holder when sued क्या अधिकार है indemnity holder की एक ही concept है ध्यान से सुन लोगे समझा जाएगा यहाँ पर concept यह है कई सारे cases भी हैं इसके regarding लेकिन क्या part 2 से ना उतना important नहीं है कि cases वेसे प्री में पूछे जाने के chances हो यह generally नहीं होता बाकी भाई जब आप means के लिए पढ़ेंगे तो सीधे सीधे question आते है और बहुत important है फिर सब कुछ case वे सब indemnity holder बोलते हैं उसको जिसने यह assurance दिया undertaking लिए कि तुमारा नुकसान होगा तो मैं भरपाई करूँगा उसको insurer जिसको अपन कहते हैं उसको indemnity holder कहते हैं और जिस व्यक्ति जिस व्यक्ति के against indemnity हुई है जो normally insured जो आपका sorry जो insured होता है उसको अपन बोलते हैं indemnity holder I'm really sorry by mistake मैंने वो reverse बता दी आपको indemnity holder वो होता है जिसको assurance मिला है आपने अपनी गाड़े का insurance कराया you are the indemnity holder और जो assurance दे रहा है वो indemnity fire है जो assurance दे रहा है वो कौन है वो आपका होता है indemnity fire उसको कहते हैं indemnity fire ठीक तो ये बात आप ध्यान रखिएगा अब इसमें एक बात समझना indemnity holder के अधिकार की बात 25 में कर रहे है indemnity holder मतलब जिसने insurance कराया उसके पास क्या अधिकार है एक question arise होता है कि क्या indemnity fire तभी liable होगा जब नुकसान का payment ये वेक्ति कर दे बात समझना आपकी गाली का accident हुआ आपने repair करा के pay कर दिया खर्चाया 20,000 आपने pay कर दिया क्या तब आप indemnity fire को सीन में ला सकते हैं कि भाईया हमने गाले में नुकसान हुआ था 20,000 रुपे खर्च कर दिया अब तुम हमारे पैसे को reimburse करो क्या तब indemnity fire को सीन में लाया जा सकता है जब आप already आपने वो loss incur कर लिया है या health insurance की अपन बात करें आप बीमार हुए अस्पताल में admit हुए आपने pay कर दिया बिल अब वो बिल आप reimburse कराएंगे indemnity fire से क्या यही हो सकता है या फिर या फिर आप loss incur करें उसके पहले ही आप indemnity fire को bound कर दें जैसे जब आप बस्पताल में admit होने जा रहे हैं तब ही indemnifier सारे expense उठा है जिसको पन cashless केता है आजकल health insurance में आपने देखा होगा दो तरीके के होते हैं cashless होता है cashless मतला you don't need to pay the company will come into scene that is the indemnifier will come into scene and he'll save you from any kind of loss that is another kind of thing as a matter of right if contract में अगर कुछ और लिखा है तो फिर वो होगा general rule would be indemnifier libel होता है जैसे ही loss arise होता है मैं pay करूं या ना करूं मैं सीधे indemnifier से pay करा सकता हूं that is the general rule contract में कुछ और लिखा है parties ने तो obviously अपन contract पढ़ रहे है तो priority agreement को दी जाती है but in the absence this rule will be applicable कि जैसे ही loss हो रहा है पहले ही indemnifier को call किया जा सकता है from saving तो कि actually indemnity indemnity का contract क्या होता है to save the other person from incurring losses यह purpose है इसलिए indemnifier को आप पहले ही call कर सकते है as a matter of general rule ठीक है बाकी contract में अगर कुछ contrary है इसके बाद आते हैं contract of guarantee की तरफ guarantee में देखिए भाई तीन लोग होंगे कौन कौन है तीन लोग गारंटी के contract में एक होता है principal debtor एक होता है creditor और एक होता है surety यह तीन लोग होते हैं जैसे मान लीजिए bank है creditor आप bank के पास गए loan लेने bank के पास कौन गया principal debtor गया loan लेने यह वेक्ति जो loan लेने गया है bank के पास उसको कहते है principal debtor जो अधार देने वाला है वो creditor जो इसकी guarantee लेगा loan की repayment की उसको अपन कहते है surety सो principal debtor जब creditor के पास जाता है अब यह देखो indemnity guarantee पहला difference नहीं हो जाता है यहां दो पार्टी यह तीन पार्टी तब से पहला difference नहीं create हो जाता है इन तीनों के बीच का contract है contract of guarantee इसमें basically क्या होता है creditor principal debtor को पैसे दे रहा है या फिर कोई और किसी भी तरीके का payment या कोई और obligation जो principal debtor को fulfill करना है किसके respect में creditor के respect में और अगर यह fulfill नहीं करता है in case of default यह बात ध्यान रखिएगा अभी अपन क्योंकि surety की responsibilities पढ़ेंगे यह rights पढ़ेंगे तो ध्यान रखना in case of default by the principal debtor who will be liable this surety और surety कब liable होगा in case of default जैसे माल लेजिए bank से loan इसने लिया है principal debtor ने तो पहले एक बात समझना कि surety की liability क्या होगी क्योंकि surety undertaking दे रहा है किसको बैंक को कि यह pay नहीं करेगा तो मुझसे ले रहा मैं पी करूंगा इसके regarding अब यह तो तीनो पार्टी के बारे में contract होता क्या है 126 में लिखा है पढ़ोगे समझ जाओगे कोई technicality नहीं है 127 बहुत important है कि consideration क्या होता है guarantee में किसके लिए consideration जरा समझना देखो भाई principal debtor को क्या मिल रहा है loan creditor को क्या मिल रहा है interest मन लो बैंक interest लेगा उसके बदले में इसको loan दोनों के लिए consideration लेकिन undertaking कौन ले रहा है guarantee में होता क्या है यह surety जो है यह इसको guarantor भी कहते हैं यह व्यक्ति assure करता है creditor को कि अगर इसने default किया अपने काम करने या pay करने में तो मैं pay करूंगा surety पे करेगा यह भाई क्यों hero बन रहा है यह वताइए इन दोनों का तो अपना interest है इसका क्या interest है इस contract में भया पैसा मिल रहा है principal debtor को देने वाला है creditor यह क्यों बीच में आके surety बन रहा है इसके लिए क्या consideration है वो बात लिखी है आपके 127 में और यहां surety का consideration यह है कि इसके कहने पे creditor principal debtor को loan दे रहा है जब principal debtor bank के पास पहुचा और bank ने कहा भई यह surety लेके आ इसका मतलब क्या है creditor को इस पे भरोसा नहीं बैंक इसको loan देने को तयार नहीं है लेकिन जब एक दूसरा वेक्ति आके assurance देता है surety आके यह बात कहता है कि यह default करेगा तो मैं दे दूँगा दे दो इसके कहने पे ही creditor ने loan दिया और 2D में अब दुबारा रिकॉल करना consideration की definition 2D में हमने क्या करा था वेनेटी desire of the promise of the promise or any the promise or any other person has done something or does something or promises to do something इसके कहने पे ही bank loan दे रहा है otherwise नहीं देता that is sufficient consideration for us इसके लिए क्या consideration है कि इसके कहने पे bank राजी हुआ है principal debtor को loan लेने के लिए यह consideration है एक बार read कर लिए 27 anything done or any promise made for the benefit of the principal debtor may be a sufficient consideration to the surety surety के लिए यह sufficient consideration है कि उसके कहने पे bank तयार हुआ है principal debtor को उधार देने के लिए यह sufficient consideration है एक बात यह ध्यान रखिएगा इसके बाद 128 mark कर लिए बहुत important 26, 28, 28 तीनों बहुत important है 28 से surety की liability तो आप देखेंगे उसमें लिखा है surety की जो liability है वो co extensive होती है co extensive का basic meaning यह है कि जिस भी amount के लिए principal debtor liable है मान लिजिए इसने 5,000,000 रुपे का loan लिया है interest इसको उस पे मान लिजिए 25,000 interest देना है तो जो surety liable होगा हो पूरा amount के लिए हो 5,000,000 लोन का भी और 25,000 सब के लिए liable होगा surety जितना creditor को लेना है सब पूरा amount इससे recoverable होगा in case of his default इसको कहते हैं co-extensive I hope you're getting this इसके contrary भी contract हो सकता है हो सकता है contract में यह लिखा हो guarantee कि भाईया मैं तो सिर्फ 2,000,000 तक के लिए liable होगा so that will be a special circumstance कि आपने contract में अलग लिख लिया otherwise generally co-extensive होती है liability co-extensive मतलब जितनी principal debtor की उतनी ही surety की भी अब एक liability के regarding accounting एक important concept है इदर पर उसको जरा समझना बात यह होती है कि हमने कहा surety liable कभ होगा जब principal debtor default करेगा इसका मतलब यह कि माल लीजे 5,000,000 का loan लिया है principal debtor ने और बात हुई है एक जनवरी की कि एक जनवरी को loan या एक जनवरी की ने क्या किया default कर दिया क्या एक जनवरी के पहले bank surety से मांग सकता है क्या उसके तो लक्षन दिखनी रहे हमको पैसे वापिस करने के क्योंकि उसको पूरे एक साल में थोड़ा-थोड़ा amount करके भी करना था और एक जनवरी तक जो remaining है सब पूरा complete करना था दिसंबर आ गया 27 तारिक हो गई है अभी तो बहुत बचा है इसके तो आसार हमको लगनी रह देने के एक काम करो तुम दो क्या creditor surety को compel कर सकता है before his default the answer is no जब तक एक जनवरी जो decided date है उस पर यह बंदा default नहीं करेगा surety की liability arise नहीं होगी लेकिन एक दूसरी चीज़ भी समझना कि जैसे प्रिंसिपल डेटर ने default किया आप मान लीजिए creditor को court जाना है action लेने भाइ court का action क्यों होता है जब आप खुद से काम नहीं कर रहे तो creditor अब creditor क्या पहले principal debtor के against suit file करेगा तभी वो surety के against कर सकता है या फिर क्योंकि principal debtor ने default तो कर दिया है क्या अब creditor directly sue कर सकता है surety को without making principal debtor अब party या इसके against suit file किये बिना या इसको party बनाए बिना क्या creditor directly surety के against suit file कर सकता है that is an important conceptual question and the answer is yes ध्यान रखना creditor court में सीधे suit file कर सकता है surety के against लेकिन default होना जरूरी है जब तक principal debtor की तरफ से default नहीं होगा surety के liability arise नहीं होगी लेकिन एक बार liability arise हो गई तो अब creditor के पास अधिकार इसलिए तो surety बनाया था क्योंकि यह तो court में भी कुछ नहीं होगा इसके against तो इसलिए तो surety बनाया था so creditor directly court किसके against जा सकता है surety के against जा सकता है लेकिन जाएगा कब जब इसकी तरफ से पहले default होना चाहिए इसके बाद सीधे आप section mark कर लीजिए इसमें 129 मार्क कर लीजिए continuing guarantee जो एक लंबे समय के लिए होती है जैसे इस surety ने bank के पास जाके बोल दिया कि अगले एक साल में जो जो भी amount ही मांगे दे देना I'll pay for it यह continuing guarantee कि अगले एक साल तक के लिए इसने guarantee देदी number of transactions पर यह जित्ता भी यह मान लिजे किसी दुकान दार के पास जाके मैंने आपके लिए बोल दिया आपने का सर बुक्स चाहिए रहेंगी मैंने इक स्टेशनरी वाले को बोल दिया भाई 14 जन्वरी को उनका एक्जाम है जब तक जिदनी किताब में यह मांगे दे देना I'll pay for it that is continuing guarantee section नमबर याद रखना 129 revocation भी important है continuing guarantee का 130 बीच में कभी भी रिवोक कर सकते बले मैंने अभी मान लीजे गारंटी देदी शॉरेटी बन गया मैं कि भाई ठीक है 14 जन्वरी तक इनको जो किताब चाहिए दे देना बीच में मैं चाहूं तो रिवोक कर सकता हूं पांच तारिक को मुझे आपके लक्षन समझ में आ गए कि आप पड़बड़ नहीं रहे हो तो वह सकता है मैं अपनी guarantee रिवोक कर दू 133 अब मान लीजिए यह जो contract of guarantee होता है इसमें बात हुई थी पांच लाग लोन और 25,000 इंट्रेस्ट इन दोनों ने creditor और principal डेटर ने अगर आपस में terms vary कर लिए change कर लिए है बिना surety को बताए तो surety अपनी liability से discharge हो जाता है that's what 133 says इसके बाद एक important चीज और mark कर लिजे 142 और 143 guarantee obtained by misrepresentation valid नहीं होगी surety को पूरी जानकारी नहीं दी गलत information दी या फिर concealment के थुरू अगर किया है तो वो भी valid नहीं होगा बस section याद रखिएगा 142 143 145 भी important है इसके बाद 145 उस concept को इदर समझना देखो बाई 145 कहता है कि there is an implied contract of indemnity guarantee के हर contract में एक implied contract होता है indemnity का किसके बीच principal debtor और surety के बीच क्या है ये implied contract of indemnity वो यह है कि भाया creditor को तो पैसे surety देगा अगर principal debtor ने default किया तो ये जो surety है ये उठा के पैसे किसको देगा creditor को ये pay करेगा लेकिन ये क्यों करेगा अपनी जेप से तो ये जब अगर अगर ये विक्ति creditor को liability discharge कर रहा है principal debtor की ये loan का पैसा चुका रहा है creditor को तो इसके पास एक implied indemnity का contract है ये फिर principal debtor से वसूलेगा इसलिए principal debtor और surety के बीच में ये contract है कि अगर principal debtor की वज़े से ध्यान से जुनना principal debtor की वज़े से surety को कुछ loss अकर करना पड़ता है तो उसकी भरपाई principal debtor करेगा इसी को कहते हैं contract of indemnity जहां एक person ये undertaking लेता है कि अगर मेरी वज़े से तुम्हें कोई नुकसान हुआ तो मैं भरपाई करूँगा सब्सक्राइब क्या होता है कि आप अपने गुड्स के बात करते हैं अपन किस चीज की बेल्मेंट तो यह हो गया indemnity guarantee अब आजाईए बेल्मेंट देखिए बेल्मेंट क्या होता है कि आप अपने goods mortgage क्या होता है जब आप immovable property गिरवी रखते हैं बेल्मेंट सिंपल यह है फिलहाल बेल्मेंट में आपने अपने goods किसी दूसरे वक्ति को दिए specific समय के लिए या specific use के लिए किसी specific काम के लिए यह सारे जो contracts होते हैं, bailment के contract होते हैं, जिसमें आप अपने goods किसी दूसरे को देते हैं for a specific time और for a specific purpose, bailer वो व्यक्ति होता है जो goods देता है, bailie वो व्यक्ति है जो goods receive कर रहा है, और उस माल लेज़े आपने मेरी गाड़े मुझसे ली, एक मेने यूज़ करने के लिए, you are the bailie and I am the baila, ठ गाड़े की भी वैसे ही कदर करें जैसे अपनी की करता है क्योंकि इंसानी फितरत है यूमन टेंडेंसी है कि दूसरे का समान आप अलग तरीकिस इस्तिमाल करते हैं लेकिन इंडियन कॉंट्राक्ट एट कहता है वह या बेलर को वैसे ही रखना है जैसे वह खुद के रखता ऐ इसको बेलर के भी गुट्स रखना है यह सब रिस्पॉंसिबिल्टीज है 148 मार्क कर लिए जिए डिफाइन किया है बेल्मेंट क्या होता है बेलर बेली क्या होता है इसके बाद एक इंपॉर्टंट है 150 बेलर दूस्क्लोस फॉल्ट इन गुट्स बेल बहुत इंपॉर्ट अगर मैं आपको कुछ गुट्स बेल कर रहा हूं और मुझे पता है कि उसमें कुछ फॉल्ट है तो मेरी रिस्पॉंसिबिल्टी है आपको वो बताने की मैंने आपको गाले दी मुझे पता है कि भाईया इसका ब्रेक दबाओ तो एकदम से रुख जाती है तुरंत इसलिए ध्यान से चलाना मुझे पता है अगर तो मेरी रिस्पॉंसिबिल्टी है आपको बताने की पहला रूल ये दूसरी ये बात कि अगर मुझे खुद नहीं पता है डिफेक्ट के बारे में तो क्या मैं लाइबल हूँगा अगर मैंने मेरे को पता है डिफेक्ट के बारे में औ आपको goods bail करते से मैं उसकी जानकारी नहीं दी इस वज़े से अगर आपको कोई नुकसान होगा तो मैं उसकी भरपाई के लिए liable होगा ठीक लेकिन ये कब है जब मुझे पता हो अब मुझे ही नहीं पता कोई ऐसा defect मेरी गाड़ी में है और मुझे नहीं पता और उस वज़े जैसे आप गाड़ी ले गए और आपको नुकसान हुआ क्या तब मैं लाइबल होंगा the general rule is no ऐसे किस में मैं लाइबल नहीं होंगा जहां मैं खुद मुझे नहीं पता था लेकिन अगर वो बेल्मेंट हायर का है ध्यान रखना अगर वो बेल्मेंट हायर है हायर मतलब किरा किराय पे बोले तो पैसा जहां पैसे में दिया है फोकट में मेरी गाड़ी ले गए हो तो भी बेल्मेंट है है बेल्मेंट तब भी वहां में कौन से डिफेक्स बताने के लिए लाइबल हूं जिनकी मुझे जानकारी है अगर वो मैंने नहीं बताए उससे नुकसान हुआ तो मैं भरपाई करूँगा लेकिन जहां हायर है किराय पे ले गए हो गाड़ी पैसे दिये हैं मुझे उसके बदले में जैसे जूम कार ले ली आपने तो ऐसे केस में भले ही मुझे नहीं पता हो फिर भी अगर आपका कोई लॉस हुआ है तो I'll be liable for that मैं वहां भी liable हूं क of which the bailer is aware जिसकी जानकारी हो मुझे and which materially interfere with the use of them और जो की एक substantive हो fault और expose the baili to extraordinary risks and if he does not make such disclosure he is responsible for damage arising to the baili directly from such fault कोई भी substantive fault है जिसकी जानकारी मैंने नहीं दी जानते हुए I was aware फिर भी मैंने आपको गाड़ी में वो डिफिट नहीं बताया इसकी वज़े से अगर आपको नुकसान हुआ है तो I'll be liable for the payment लेकिन आगे देखिए second paragraph if such goods are billed for higher the bailer is responsible for such damage whether he was or whether he was or was not aware of the existence of such fault बहले ही पता हो ना पता हो दोनों के इसमें लाइबल होंगे if it is for higher कि यूटूब में पढ़ा रहे हैं तो फिरी पढ़ा रहे हैं तो यहां liability कम है यह फेड़ कोर्स में पढ़ाएंगे तो liability बढ़ जाए तो कैसे आगा है उतर नहीं मतलब इसका यह नहीं है कि मैं तनमेता से नहीं पढ़ाता हूं क्योंकि जब आप एक teacher होते हो तो शायद बड़ा मुश्किल होता है अपने आपको constraint करना कि मुझे कोई बात पता है और मैं आपको आपसे क्लास में वह शेयर ना करूं ऐसा जनरल ही नहीं हो पता है बहुत आलग तरीकी का काविलियत चाहिए ऐसा करने के लिए जो मेरे पास तो नहीं है कि वन फिफ्टी इस दिस हां पिटा मॉनिका खता मुझा आएगा यही कि इसमें आपको बचा नहीं है इदर से question बढ़े कम आते हैं प्रिलिम्स में आपको basic concept सारा बतारा हूं थोड़ा तो खुझ भी पढ़ना पड़ा है और सभी हैं सब यहीं पढ़ा देंगे तो हमारी कि यह सब आपको बढ़ा रहा हूं कांट्रा कि लगभग 35-40 क्लास लगती है मुझे फांडेशन में क्योंकि बहुत कुछ है अभी ही जानतने समझने के लिए कि बैसे कमें अपने पास crash course अपन प्री के लिए कर वें उसके हिसाब से जो इंपॉर्टेंट है that I'm teaching you here 151 बाग अपने सामान की जैसे आप केर करते हैं वैसे ही हाँ I know Monica you are a foundation student इसलिए तो तुम्हें एक्जांपल दिया मैं तुम्हेसा ना हूं ना लगे कि वैसे क्यों दे दिया मैंने सब तो फ्री में मिल रहा था है ना ऐसा नहीं लगना चाहिए हूं पाता है foundation में किस depth और intensity के साथ अ महां सारे class notes होते हैं मेरे वो यहां नहीं मिलें तो 151 है care to be taken by Bailey simple बात आपको वैसे ही करनी है जैसे आप अपने गुद्सकी करते हैं यह नहीं कि दूसरे की है तो बस गटे में कुदा दो गाड़ी है ना अपनी तो बचा बचा के चलाते हैं that you should not do 154 माक कर लिजे liability of Bailey making unauthorized use of goods bail अगर मैंने specific instruction के साथ आपको गाड़ी दी है कि असी के उपर नहीं चलाना है तो आपको वो follow करना है अगर आपने वो follow नहीं किया इस वज़े से कोई नुकसान हुआ तो भरपाई आप करेंगे ठीक तो जो authorized किया है वैसा ही use करना है उतना ही use करना है goods का illustration पढ़ लेना बाई 154 के pre में सीधे-सीधे illustration पूछे जाते है 154 के illustration important है इसके बाद माक करिए 163 bail are entitled to increase or profit from goods bail illustration बहुत important है कई बार pre में पूछा गया है 163 का कि एक व्यक्ति अपनी गाय काउ को दूसरे के पास छोड़के जाता है and the cow gives birth to a calf है ना तो वो जो काफ आया है existence में वो तब आया है जब काउ बेली के पास थी अगर expressly contract में कुछ नहीं लिखा है तो यह जो increase हुआ कि गाय छोड़के गए थे अब she has it has given birth to a calf as well तो वो जो increase हुआ वो किसको बिलॉंग करेगा वो बेलर को मिलेगा या बेली को तो 163 में कहता है it will belong to the bailer जिसकी गाय है उसको भी बिलॉंग करेगा हाँ अगर contract में आपने किस contrary लिख लिए तो फिर वो prevail करेगा general rule would be bailer को मिलेगा 170 और 171 बहुत important है right of lean lean का अधिकार क्या होता है जैसे आपने अपना mobile phone किसी service center किसी repairing वाले को दिया उसने आपको charges बताए उसने आपका phone repair कर दिया अब उसके पास यह अधिकार है कि वो तब तक आप आपका phone अपने पास रख सकता है जब तक आप उसके lawful charges पेना कर दें उसने बताया था भी आप 500 रुपे खर किया उसका जो remuneration है जब तक आप पेनी करेंगे तब तक वो आपके goods को अपने पास रख सकता है यह बात है 170 में वो बेली है उन goods का उस mobile phone का और वो तब तक रख सकता है goods जब तक आप उसके lawful charges पेना कर दें इसको कहते हैं particular lien 170 में और 171 बात करता है general lien सिर्फ डिफरेंस इ दिया गया है जैसे bankers, attorney, जैसे माल लेजे वकील साब के पास आपने case लड़ा, एक वकील साब ने आपका case के कागज उनके पास है, judgment judgment हो गया, आप उनकी fees नहीं दे रहे हैं तो उनके पास अधिकार है, वो case के कागज अपने पास रख सकते हैं जब तक आप उनका पैसाना तो जहां specific लोगों के बारे में बता दिया आ गया है, उसको कहते हैं general lien, बाकी सारे rest of the cases पे particular lien apply होता है, जो 170 में दिया है, section number याद रखना, दोनों के पूछ लिए जाते है, particular lien किसमें हैं और general lien किसमें हैं, So that is about bailment, इसके बाद आईए pledge 172 के उपर देखिए एक subheading लेखिए है, bailments of pledge, तो pledge basically na bailment का ही type है, pledge क्या है, basically bailment का ही एक type है, Pledge bailment से arise होता है, simple सी बात ये है, कि जब आप किसी भी XYZ purpose के लिए अपने goods किसी वेक्ति को देते हैं, तो वो bailment है, जहां मैंने goods किसी और को दिये है, as a security for a loan, वो बन जाता है pledge, आपने mobile phone किसी को गिरवी रख के पैसा उधार लिया, है तो bailment, क्योंकि मेरा phone में किसी वेक्त for the loan में ने दिया है, it is called pledge, गिरवी रखना, immovable property गिरवी रखते है, mortgage, movable goods गिरवी रखते है, pledge, poni और ponner, ponner वो है, जिसने अपने goods दिये है, mobile जिसने गिरवी रखा है, वो ponner है, जिसके पास रखा है, वो poni है, baili के जैसी responsibility होती है, सिर्फ एक दो provision और important है, इसमें 178 और 17 188 देख लिजेगा, बाकी ज्यादा कुछ नहीं आता इससे, इसके बाद आजाएए agency, फिर आते हैं आखरी चीज, that is agency, अब agency तो आप समझते हैं, एक principle होता है, वो अपना agent appoint कर लेता है, कुछ specific कामों के लिए, यह होता है contract of agency, दो चार बाते इसके बारे में ध्यान दूसरे होगा और principal debtor, कौन होता है, तो वो ही है जो आप समझ रहे है principal debtor, जिसने अपना पाम करने के लिए रूसरे वीकति को appoint किया है, तो जिस वकति को appoint किया है वो agent है, जिस ने appoint किया, व호 principal debtor है, यह 182 है, 183 है, हो में employee agent, कौन agent appoint कर सकता है, तो वही व्यकति, जो contract में enter पताता है, person of sound mind होना चाहिए, और age of majority, major होना चाहिए, person of sound mind होना चाहिए, वो ही agent appoint कर सकता है, so 183 is very important, 184 is also important, who may be an agent, same qualification उसके भी है, 185, consideration not necessary, बहुत important, agency के contract के लिए consideration ही required नहीं है, इसलिए मैंने कहाता है यह special contract की category में इसलिए रखे गए हैं, क्योंकि यह strictly general principles को follow नहीं करते हैं कई बार, इसलिए इनको separate deal हिया गया है, so agency में consideration की जरुवत नहीं होती है, यह 85 में लिखा है, फिर section mark कर लिजे 188, 189, extent of agents authority, तो agent की authority उतनी होती है, generally, जितना उसको authorize किया है, लेकिन एक 189 है, important, agents authority in emergency, जैसे माल लीजे मैंने किसी वक्ती को goods दिये है, मैं माल लीजे मैंने पढ़ाना लिखाना छोड़के, mobile का वेपार चालू किया, क्योंकि ऐसा मुझे समझ में है रहा है कि पढ़ा लिखा के तो कुछ भाला जादा होनी पा रहा है, खुद का तुम्हें, मेरा, क्योंकि जन्ता mobile में ज्यादा interested है, तो मेरे दिमाग में आता है कि mobile का business किया जाए, अब माल लिजे मैं mobile agents appoint करता हूँ, जो अलग-अलग शहरों में sale करेंगे, मैंने consignment भेजा अपने agent के पास, अब माल लिजे emergency की कोई situation है, माल लिजे उसे transport करना है कहीं, तो मैंने भले expressly authorized नहीं किया था, लेकिन उसने mobile phone का insurance करा लिया, So that is implied authority in case of emergency, माल लिजे कुछ ऐसा हदसा होरा, जिसमें आग लग रही है, तो जो भी required चीजे हैं, उसको preserve करनी के लिए, save करनी के लिए, जो एक reasonable वक्ति अपने goods के साथ करता, अगर वो काम agent ने कर लिया है, without express authority, तो वो भी उसकी authority में consider किया जाएगा, इसको कहते हैं, 189 में agents authority in emergency, 191 में sub-agent define है, वो भी पढ़ लिजे, मैंने एक agent appoint किया, उस agent ने एक अपना sub-agent appoint, दूसरा agent appoint कर लिया, उसको कहते हैं, sub-agent, pre में जादा कुछ नहीं आता, इससे जैसा मैं कहारा हो न, means में इस सब सवाल बहुत important हो जाते हैं, ratification important है, इसके बाद 196 और 97, 98, ये mark कर लिजे, 196, 97, 98, और 200, ये ratification के regarding, बहुत important है, ratification होता क्या है, उसको समझ लिजे, मैंने एक agent appoint किया, उसको authorize किया, कुछ specific कामों के लिए, अगर मान लिजे, वो कोई ऐसा act कर देता है, जिसके लिए मैंने उसे authorize नहीं किया, जैसे, मैंने भुपाल में हूँ, भुपाल से मै मैं मोबाइल का कारोबार चलू किया, इन दौर में मैंने एक agent appoint किया, phone बेचने के लिए, मैंने expressly उसको authorize नहीं किया था, credit पे, उधारी में देने के लिए, वो उधारी में बेच देता है, अगर मैंने, अब मेरे पास दोनों तरीके से में ratified, unauthorized act अगर उसने कर दिया है, मैं उसको authorize कर सकता हूँ बाद में, इसको कहते है, ratification, यह expressly और impliedly दोनों तरीके से हो सकता है, जैसे माली जी उसने उधारी पे बेच दिये, अब मैंने expressly बोल दिया, ठीक है, third party को मैंने बता दिया, ठीक है, मेरे agent है, कोई बात नहीं तुम दे देना, या फिर impliedly हो सकता ह कि उसने उधारी में बेज दिया, एक installment पे करी, उस वक्ती ने, जिसको उसने credit पे दिया था, और installment मैंने receive कर ली, मैंने accept कर ली, क्या ठीक है, मेरे agent ने दिया था, उसने कहा सर उधारी में दे दिया था, installment बना दिती, उसने मन्तिली, तो यह मन्तिली installment, अगर वो मन्तिली installment मै receive कर लिए है इसका मतलब impliedly मैंने ratify कर दिया मेरे agent के ऐसे act को जिसके लिए वो authorized नहीं था तो यहाँ पर मेरे पास दो option होते हैं या तो मैं उस act को reject कर दूँ या accept अगर मैंने accept कर लिया तो फिर मैं bound हूँ इसको कहते है ratification जैसा इलेक्षन आप पढ़ेंगे उस तरीके की चीज है यह कि अगर unauthorized काम उस विक्ती ने कर दिया agent ने मैं उसको authorized बना सकता हूँ इसी process को हम ratification कहते हैं तो यह ratification बाकि termination वगेरा के बारे में दिया है section 201 में कैसे कैसे terminate होती है अलग-अलग mode है एक बार read करिएगा that will be sufficient जो important provision है वो मैंने आपको mark करा दिये हैं expressly बाकि जैसा मैंने कहा कि part 2 से बहुत ज़्यादा सवाल नहीं आते है basic concepts हमने इन सबके समझ लिये हैं so that's how आपका पूरा Indian contract complete होता है पूरा formation हमने पड़ा फिर हमने discharge पड़ा सबसे ज्यादा दो सवाल बनते हैं prelims में किसी भी स्टेट के judiciary exam में वह ये portion है formation इसलिए सबसे ज्यादा समय हमने इसको दिया है क्योंकि यहां से बहुत सवाल बनते हैं discharge से बनते हैं तो एक reasonable time हमने इसको भी दिया सबसे कम सवाल जनरली यहां से पूछे जाते हैं उस हिसाब से हमने इसको समय दिया लेकिन concept हम सारे समझ गए है important provision आपके पास है एक बार read करिएगा that will be sufficient so that's how we have completed Indian contract act और अब आप किसी भी स्टेट का prelims स्टुडिशनी एक्जाम देने जा रहे हैं तो मेरा विश्वास है कि लगभग लगभग सारे सवालां से बन जाएंगे